हान सेन ने 33-3 डेज पर नजर डाली और अंदर जाने का उसका कोई इरादा नहीं था, इसलिए वह वापस मुडा और स्काई गार्डन की ओर चल पड़ा, यह तो बताने की जरूरत नहीं कि किन शिव और वे, लोग अभी भी 33 दिनों के भीतर हैं, इसलिए अब अंदर जाने स कोई फाइदा नहीं मिल सकता, भले ही, आप खूनी सड़क पर लड़कर जेनेटिक समारक तक पहुँच सकें, लेकिन जेनेटिक समारक को जीतना आसान काम नहीं है, हान, सेन का सीमा तोडने वाला सुपर गौड बॉडी जेनेटिक समारक के सामने बहुत उप्योगी नहीं ह अगर उसने 24 जेनेटिक रून, कोड का इस्तमाल नहीं किया होता, तो वहाँ बहुत पहले ही जेनेटिक समारक में मर गया होता जब हान सेन, स्काई गार्डन में वापस लोटा, तो उसने पाया कि ताइशां कबीला और तियांतियान महल अस्थाई रूप से स्काई गार्डन में बस गए थे जहां तक हुआंग जी कबीला, ड्रैगन कबीला, विध्वनसक कबीला आधी जैसे उपरी कबीलों की बात है, तो नुकसान उतना गंभीर नहीं था और वे सभी अपनी मात्री भूमी को बचाए रखते थे, लेकिन उन्होंने अपने कबीलों के लोगों को हैंगिंग गार्डन में यह चर्चा करने के लिए भेजा कि बड़े ब्रहमाण में मौजूदा स्थिती से कैसे निप्टा जाए इसका कारण यह है कि सबसे पहले उनके पास जाने वाली आत्माएं अपेक्षाकृत कम हैं और दूसरी बात वे देवताओं की सुरक्षा के लिए प्रार्थना करते हैं और कुछ देवता उनके कबीले में प्रकट होते हैं ताकि उन्हें सीमा तोडने वाले जानवरों को मारने और उनके नुकसान को कम करने में मदद मिल सके लेकिन हेंगिंग गार्डन ताइशांग कबीले और तियान-तियान महल देवताओं में बिलकुल भी विश्वास नहीं करते थे और कोई भी देवताओं से प्रार्थना नहीं करता था इसलिए कोई भी देवता मदद करने नहीं आया हाला कि ताइशांग कबीले और जेंटियन महल ने देवताओं के साथ सहयोग किया लेकिन वे अपनी हड्यों में देवताओं पर विश्वास नहीं करते थे इसके अलावा इन तीन जगों पर बहुत सारी जीवन आत्माएं हैं इसलिए उन्हें सबसे अधिक नुकसान हुआ अन्त में केवल हैंगिंग गार्डन बज गया ताइशांग कबीले ने तियान वेटियन को छोड़ दिया और तियानजु ने भी तियान-tियान महल को छोड़ दिया सौभाग्य से ताइशांग कबीले और आकाशिय कबीले मूल रूप से एक परिवार है और बहुत अधिक लोग नहीं है स्काई गार्डन में अस्थाई रूप से बसने को बड़े ब्रहमांड में महान परिवर्तनों के खिलाफ अपनी ताकत को केंद्रत करने के रूप में माना जा सकता है हान सेन 33 वे दिन क्या हुआ स्वर्ब को दबाने वाले महल के स्वामी ने सीधे पूछा जब उसने हान सेन को वापस आते देखा तीस दिन पहले उपर का जीन समारक मूल रूप से दिव्य अराजकता समाज के पुराने अध्यक्ष की संपत्ती थी अब यह अपने मूल स्रोत पर वापस आ गया है और एक मालिखीन चीज बन गया है किसी भी प्रानी को इसका नया मालिक बनने का अफसर मिलता है अब सकारात्मक और नकारात्मक ब्रह्मान के डरावने प्रानी यहां तक की देवता भी आनुवन्शिक स्मारक के नए स्वामी बनना चाते हैं हान सेन ने ताइशां कभीले और आकाश उध्यान में सभी को अपनी ओर देखते हुए देखा इसलिए उसने सीधे मामले का परिणाम फिर से बताया बेशक हान सेन ने यह कहने की हिम्मत नहीं की कि उसने स्त्रोत पर लोटने के लिए 33 दिन का आदेश दिया था जिन लोगों को प्राचीन काल से स्वर्ग और प्रित्वी के खजाने को प्राप्त करने का मौका मिला है उन्हें हमारे लिए अवसर मिल सकता है ताईशांग कभीले के एक बुजर्ग ने कहा जेंटियन गोंग ने जौनडाओ की वकालत की और अपने होटों को सिकोड दे हुए कहा ताईशांग कभीले के न्यौमों के अनुसार दुनिया के सभी खजाने ताईशांग कभीले से संबंधित होने चाहिए है न और सेलेस्टियल कभीले एक ही मूल से आते हैं वे एक दूसरे को पसंद नहीं करते हैं और मतभित पैदा होना आसान है यहां तक की जो बुजर्ग ताईशांग प्रेरण अध्याय का अभ्यास कर रही हैं और ताईशांग वांकिंग के दाइरे में पहुँचने वाले हैं जब वे हेंरी जांग को देखते हैं तो यह अप्रिहार्य है मूड स्विंग होगा हेंरी जांग ने अपनी आखें सिकोड ली और मुस्कुराया यह एक अच्छा शब्द है आपके ताईशांग कभीले की ताकत आस्मान के खिलाफ है उन सीमा तोडने वाले जानवरों से भी अधिक मजबूत है जो 33 दिनों में टकराते हैं इसलिए आप स्वाभाविक रूप से मौके ले सकते हैं यह अफसोस की बात है कि हमारे तियान-तियान पैलेस के शिश्य बहुत कमजोर है यदि आप 33 दिनों में अंदर नहीं जा सकते तो मौके का कोई मौका नहीं है और निश्चित रूप से खजाना केवल आपके ताइशां कभीले के हाथों में आ सकता है सभी ने स्वाभाविक रूप से हेन्री जांग का व्यंग्य सुना उनके लिए अपनी ताकत से 33 दिनों में घुसना असंभव है और वे आनुवंशिक स्मारक को कैसे नियंतरित कर सकते है हान सेन ने आलस से उनकी चर्चा सुनी वैसे भी उसने फिलहाल 33 वे स्वर्ग जाने की योजना नहीं बनाई थी वह उठ गया और जी यानरान और लिंगर को खोजने के लिए कॉन्फरेंस हॉल से बाहर निकलने वाला था हान सेन हम परिणामों पर शोद करने से पहले ही तुम क्यों चले गए ताइशांग कभीले के एक बुजुर्ग ने कहा मैं बुड़ा हो गया हूँ और मेरे पास कोई विचार नहीं है तुम जियाव हुआ से बात कर सकते हो अगर तुम्हारे पास कोई परिणाम है तो मुझे बता देना तुम जो भी मुझ से करवाना चाहोगे मैं करूंगा हान सेन ने जियाव हुआ के कंधे पर थप थपाया बेटा तुम बड़े हो गए हो पिताजी बूड़े हो गए हैं और वे तुम्हारी मा के साथ घर जाने और तुम्हारी बहन की देखभाल करने की योजना बना रहे हैं और अप से परिवार पूरी तरह से तुम पर निर्भर रहेगा पिताजी जियाव हुआ ने हान सेन को अचमभित होकर देखा कड़ी महंत करो अगर तुम्हें क्षमता है तो उपर जाओ अगर क्षमता नहीं है तो भागो अगर तुम जीत नहीं सकते तो अपना चेहरा मत खो यह सब करने से बहतर है अपनी जान गवा दोगे हान सेन ने शियाव हुआ के कान में जुक कर मुस्कराते हुए कहा हाला कि उसने यह बात धीमी आवाज में कही थी लेकिन वहां मौजूद सभी लोग शीर्ष विशेशग्य थे कौन उसकी बाते नहीं सुनेगा सभी जातियों के कई विशेशग्यों के चहरे पर अजीब भाव थे आप लोगों ने अच्छी चर्चा की मैं पहले जाऊंगा हान सेन ने कहा और मीटिंग हॉल से बाहर चला गया मास्टर क्या आपको अभी भी यहां रहने की आदत है जब हान सेन कॉन्फरेंस हॉल से बाहर निकला तो येशा भी बाहर चली गई हान सेन ने अभिवादन किया बुरा नहीं है इसा ने हान सेन को घूरते हुए कहा सोने के सिक्के आपको नहीं भूलना चाहिए था हमारे बीच अभी भी एक लड़ाई है है ना मास्टर आप ऐसा क्यों कर रहे है मेरे परिवार के लिए लड़ना और मारना अच्छा नहीं है हान सेन ने कहा चाकू को देखो इसा अचानक उछल पड़ा चाकू निकाला और हान सेन की गरदन पर वार कर दिया हान सेन की प्रतिक्रिया बहुत तेज थी हाला की इसा पहले से ही जीन ब्रहमान में एक शीर्ष विशेशग्य है फिर भी उसने आखिरकार सीमा नहीं तोड़ी है और हान सेन को कोई खत्रा नहीं है लेकिन वह आखिरकार हान सेन की गुरू है इसलिए हान सेन ने चाकू नहीं लिया बलकि कटे हुए चाकू से बचने के लिए एक कदम पीछे हड गया येशा ने दान्त के चाकू को खोला और एक के बाद एक हान सेन पर वार किये हाला की ताकत नहीं फटी चाको की ताकत और चाको की ताकत वास्तव में चाको के बेहद उचे स्तर पर पहुँच गई थी यहां तक की हान सेन को भी यह स्वीकार करना पड़ा कि तलवार के दाओ की कलात्मक अवधारणा के मामले में ईसा उससे कम नहीं है दंथ चाको का एक सेट खत्म करने के बाद ईसा के हाथ में चाको हान सेन को छूने में विफल रहा इसलिए ईसा ने चाको रोक दिया हान सेन को देखा और कहा मेरे पास सिखाने के लिए कुछ नहीं है आप, अपसे, मास्टर इसे फिर से उल्लेक करने की कोई आवशक्ता नहीं है एक दिन एक शिक्षक के रूप में आजीवन हान सेन ने बोलना समाप्त नहीं किया था जब उसे ईसा ने बाधित किया मैं इतना बूढा नहीं हूँ और आप इतने युवा नहीं है इसलिए मुझे ईशा कहें बोलना समाप्त करने के बाद ईसा ने हान सेन को नजरंदाज कर दिया और रिबेट शिविर की ओर मुड गया हान सेन ने अपना सिर हिलाया और व्यंग्यात्मक रूप से मुस्कुराया इसा को जाते हुए देखने के बाद वह हैंगिंग गार्डन में अपने घर लौट आया जी यानरान लिंगर को अपनी बाहों में लेकर कार्टून देख रही थी हान सेन को वापस आते देख लिंगर जी यानरान की बाहों से उड़ गई और हान सेन की गर्दन से लिपट गई पिता जी आप वापस क्यों आए लिंगर आपको बहुत याद करती है मैं आपका इंतजार करते करते भूखी हो गई मैं ग्रीन स्टार से ग्रिल्ट ड्रैगन मीट और लॉंकलन स्टार से मिल्क कोकोनट जूस खाना चाहती हूँ लिंगर ने अपनी छोटी उंगली मरोडते हुए कहा तुम्हें मेरी याद आती है तुम्हें मेरा बटुआ याद आता है हान सेन ने लिंगर की नाक पर चुटकी ली और मुस्कुराते हुए कहा पिता जी मेरी नाक पर चुटकी मत लो मा ने कहा कि अच्छा दिखने के लिए नाक लंबी होनी चाहिए अगर तुम इसे हर समय दबाओगी तो यह अच्छी नहीं लगेगी भविश्य में कोई भी अच्छा आदमी मुझसे शादी नहीं करेगा लिंगर ने जल्दी से अपने छोटे हाथ से अपनी नाक को ढख लिया और कहा मा तुम से जूट बोल रही है तुम देखो तुम्हारी मा की नाक बहुत लंबी नहीं है क्या उसे तुम्हारे पिता जैसा अच्छा आदमी नहीं मिला हान सेन ने गर्व से कहा लिंगर ने जी यानरान को देखा फिर हान सेन को तो मुझे अपनी नाक की रक्षा करनी चाहिए तुम्हारा क्या मतलब है हान सेन को प्रतिक्रिया करने में थोड़ा समय लगा और उसने लिंगर की खुजली को खरोचने के लिए गुस्से से अपना हाथ बढ़ाया हाला की आकाश उद्यान की रक्षा की गई है लेकिन यह केवल अस्थाई रूप से बेस के पास एक शेत्र रखता है? जैसे जैसे समय बीटता जाएगा उनकी सीमा तोडने की दर बढ़ती जाएगी बेस से निकलने वाले जंगल में हान सेन अपने हाथ में एक सीमा तोडने वाला जीन पकड़े हुए था यह सीमा तोडने वाला जीन ब्लाक एम्परर से आया था और उसके पास इसे अवशोशित करने और परिश्क्रित करने का कोई समय नहीं था आसु के आकार के सीमा तोडने वाले जीन को सीधे अपने पेट में निगलते हुए उसने तुरंट अपने पेट में एक अजीब शक्ती फैलती हुई महसूस की जिससे उसके शरीर की सभी कोशिकाएं तेजी से रुपांतरित हो गई सीमा तोडने वाला जीन प्लस नौ हान सेन के दिमाग में तुरंट यह संकेत गूंज उठा जिससे हान सेन खुश हो गया एक बार में सीमा तोडने वाले जीन में नौ अंक जोडने पर ऐसा लगता है कि एक सौ अंको के पूर्ण मूल्या तक पहुँचना मुश्किल नहीं है जब तक आप एक दर्जन या उससे अधिक सीमा तोडने वाले जानवरों को मारते हैं ब्रहमांड में सीमा तोडने वाले जानवरों की वर्तमान संख्या के साथ एक दर्जन या उससे अधिक सीमा तोडने वाले जानवरों को मारना मुश्किल नहीं होना चाहिए और अकेले स्काई गार्डन में एक दर्जन से अधिक सीमा तोडने वाले जानवर होने चाहिए, हान सेन ने इस बार स्काई गार्डन में सीमा तोडने वाले जानवर को खोजने के लिए बेस छोड़ा ताकि उसका सीमा तोडने वाला जीन एक सौ अंको के पूर्ण मूल्य तक जल्दी पहुँच सके और देखे कि उसके पास किस तरह के बदलाव होंगे चार तरह की आनुवन्शिक तकनीकों की सीमा तोडने की दर उसी हिसाब से नहीं बड़ी है इसके विपरीत सुपर गौड स्पिरिट बॉडी प्रभावित होती दिख रही है और स्पिरिट बॉडी में कुछ बदलाव हुए है आध्यत्मिक शरीर पदार्थ कुछ हूँ नहीं सकते और हान सेन को नहीं पता की बदलाव अच्छा है या बुरा बूम जंगल की गहराई से एक तेज आवाज आई जैसे बहुत दूर से गडगड़ा हटा रही हो दूर की जगह और धमा का कुछ देर तक चला एक विचार के साथ हान सेन एक पल में अंतरिक्ष को पार कर उस थान पर आ गया जहां से आवाज आ रही थी अचानक उसने एक सफेद बाग के आकार का चार पंखो वाला विशालकाई जानवर खून से लत्पत पड़ा देखा शरीर को मौत के घाट उतारते हुए खून बहता रहा और चार पंखो वाले सफेद बाग के उपर आस्मान में हरे पंखो वाला कोट पहने एक आदमी तैर रहा था यहां निंग यू था पिछले बाउंडरी ब्रेकर दंगो के दौरान हान सेन ने इस चार पंखो वाले सफेद बाग को देखा था हाला की सीमा तोडने की दर अधिक नहीं थी लेकिन यहां बहुत तेज थी यहां एक हवा जैसा बाउंडरी ब्रेकर था उस लड़ाई में उसका सिर नहीं काटा गया था बलकि उसे बाहर निकाल दिया गया था अब उसका सिर निंग्यू ने यहां काट दिया था और वहां बहुत आराम से दिख रहा था निंग्यू तुमने आखिरकार उस छोटी हरी तलवार पर विजय प्राप्त कर ली बधाई हो और बड़ी और हान सेन से एक हाथ से भी कम दूरी पर रुक गई उसने हान सेन को एक पुराने कुए जैसी गहरी आखों से देखा और कहा मैं वापस आ गई हूँ तुम और मैं दोनों के बीच अब लड़ाई शुरू हो सकती है क्या हम लड़ नहीं सकते हान सेन ने कंधे उचकाए और कहा तुम्हें पता है मैं शांतिवादी हूँ निंग यो के मुँ के कोने थोड़े मुड़े हुए थे एक चंचल मुसकान प्रकट करते हुए वह पीछे हट गई और हान सेन को देखा और कहा तुम्हारे बेचेन दिलने मुझे ऐसा नहीं बताया यह एक असाधारन समय है और स्काई गार्डन को मेरी और तुम्हारी जरूरत है हान सेन ने कहा मैं इस दिन का बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहा था निंग यो के चहरे पर मुसकान धीरे-धीरे फीकी पड़ गई उसने हान सेन को देखा और शांती से कहा मैं जानना चाती हूँ कि मैं कितनी दूर आ गई हूँ और मैं यह भी जानना चाती हूँ कि तुम कितनी दूर पहुँच गए हो क्या लड़ना जरूरी है हान सेन ने निंग यू को देखा और पूछा ऐसा नहीं है कि हमें लड़ना है लेकिन मैं बहुत लंबे समय से इंतजार कर रही हूं कम से कम मुझे इंतजार करते रहने का एक कारण तो दो निंग यू ने कहा जीन समारक 33 दिन से उपर है और अब ब्रहमान में सभी प्राणी इसके स्वामी बनना चाते हैं आप और मैं जीन समारक पर शर्त लगाते हैं जो भी इसका स्वामी बन सकता है वह जीतता है हान सेन ने कहा निंग्यू ने एक बड़ी कबर की तरह शून्य में 33 स्वर्गों को देखा और आखिरकार उसकी नजर अनुवन्शिक समारक पर पड़ी और उसने लंबे समय के बाद सिर हिलाया यह ठीक है आखिरकार निंग्यू ने मुड कर जाने वाली थी निंग्यू क्या आपके पास सीमा तोडने वाला जीन है हान सेन निंग्यू की पीठ को देखते हुए पूछा मेरे पास है निंग्यू ने रुक कर बिना सिर घुमाए जवाब दिया सीमा जीन को तोडने का क्या फाइदा है हान सेन ने फिर पूछा आपके पास भी सीमा तोडने वाला जीन है क्या आपको नहीं पता कि इसका क्या फाइदा है निंग्यू ने कुछ देर रुक कर जवाब दिया सीमा तोडने वाला जीन मेरे दिव्य शरीर को मजबूत बनाता है बिल्कुल मैं पहले निश्चित नहीं हो पाई थी मुझे नहीं पता कि यहाँ सिर्फ मेरे साथ ही हुआ है यहाँ मेरे आनुवनशिक सुधार में मदद नहीं करता हान सेन ने अपने विचारों की पुष्टी की मैं दूसरों के बारे में नहीं जानती सीमा तोडने वाला जी जीन सिर्फ मेरे दिव्य शरीर पर काम करता है आनुवनशिक तकनीक पर नहीं निग्यू ने कहा और वह चक्मा देकर दूर चली गई और गहराई में चली गई जंगल में जाहिर है वह सीमा तोडने वाले जानवर का शिकार करना और सीमा तोडने वाले जीन को भैतर बनाना भी चाहता था हान सेन की तरह निग्यू का भी तुरंट तैंतीस पर जाने का कोई इरादा नहीं था हान सेन ने जंगल की गहराई में प्रवेश करना जारी नहीं रखा और चार पंखो वाले सफेद बाग के शरीर को वापस जीन में खीच लिया हाला कि चार पंखो वाले लेकिन इस शरीर का आम इंसानों और जीवों पर भी बहुत बड़ा असर था केलाब आखिरकार हैंगिंग गार्डन में मुठी भर दुनिया तोडने वाले ही हैं और यहाँ लाश बहुत काम की है सीमा तोडने वाले जानवर अब बड़े ब्रहमान में हर जगा हैं चूंकि निंग्यू आकाश उद्ध्यान में रुकी थी इसलिए मैं जेंटियन पैलिस जाऊंगी जाने से पहले हान सेन ने ब्लैक एमपरर बीस्ट सोल और फ्लोइंग लाइट ड्रेगन बीस्ट सोल को जी यानरान को सौंक दिया ताकि वहाँ खुद की रक्षा करने की क्षमता रक सके स्ट्रीमर ड्रेगन बीस्ट सोल स्ट्रीमर ड्रेगन गन है और ब्लैक एमपरर बीस्ट सोल कवच जैसी बीस्ट सोल है जिसे जेड से बने काले पूरे शरीर के कवच में बदला जा सकता है जिसकी सीमा तोड़ने की दर 69% है साथ प्रतिशत तक पहुँच गया और इसमें विकास की विशेश्टा भी है लेकिन स्ट्रीमर ड्रेगन गन में ऐसी विशेश्टाएं नहीं है लेकिन हान सेन को नहीं पता की ब्लैक एमपरर कवच को कैसे विक्सित किया जाए हान सेन मैं हाली में असर्ज महसूस कर रहा हूँ जैसे की कुछ बुरा होने वाला है जब हान सेन बाहर जाने वाला था तो जी यानरान ने उसे रोक लिया और कहा यहाँ पहली बार था जब जी यानरान ने हान सेन को बाहर जाने से रोका चिंता मत करो मैं बस एक नजर डालने के लिए जैंटियन पैलेस जा रहा हूँ मैं 33 दिनों तक जाने की योजना नहीं बना रहा हूँ कुछ नहीं होगा हान सेन ने जी यानरान के गाल पर चुटकी ली और मुस्कुराया मुझे उम्मीद है कि ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं बहुत ज्यादा सोच रहा हूँ मेरा तत्वमी मानसा अभी अपने चरम पर नहीं पहुँचा है इसलिए गलत होना सामान्य है जी यानरान ने मुस्कुराने की कोशिश की ऐसा लग रहा था कि वहाँ वाकई बहुत बुरे मूड में थी ठीक है मैं पहले मिस्टर बाई के पास जाऊंगी और मिस्टर बाई से मेरे लिए हिसाब करने को कहूंगी अगर यहाँ वाकई अशुब है तो मैं नहीं जाऊंगी हान सेन ने कुछ देर सोचा और कहा तभी जी यानरान को राहत महसूस हुई उसने सिर हिलाया और कहा यह सबसे अच्छा है आपको पहले मिस्टर बाई के यहाँ जाना चाहिए मेरा इंतजार करो मैं जल्दी ही वापस आ जाऊंगी हान सेन ने छोटे से आंगन से निकल कर मिस्टर बाई के घर जाने से पहले उसके गाल पर चुटकी काटी यहाँ बहुत अशुब है मिस्टर बाई ने हान सेन को देखा और हान सेन के बोलने से पहले उसने हान सेन के चहरे को घूरते हुए तीन शब्द कहे सर, कृप्या सलाह दे हान सेन को आश्चर्य हुआ और उसने सलाह मांगी हाला कि उसने खुद ताववादी आनुवन्शिक तकनीक और थोड़ा सा तत्वमी मांसा सीखा है लेकिन वह इसमें बहुत कुशल नहीं है और वह इस मामले में मिस्टर बाई से बहुत पीछे है अगर हान सेन युद्ध के मैदान में एक बहादूर और अद्वितिय जनरल है और वह युद्ध के मैदान में अजे है तो मिस्टर बाई एक राष्ट्रिय शिक्षक की तरह है जो सबसे उपर खगोल विज्ञान और नीचे भूगोल जानता है मैं यहां नहीं कह सकता कि कौन सा अच्छा है और कौन सा बुरा यह सिर्फ इतना है कि विकास की दिशा अलग है श्री बाई ने 33 हेवन को देखा जो शून्य में एक बड़ी कब्र की तरह लग रहा था और हान सेन से कहा 33 हेवन के अपने मूल फ्रोथ पर लौटने के बाद मैंने ध्यान से गणना की है कि वहां का स्थान एक ऐसी जगा है जहां यिन और यांग मिलते हैं लेकिन अन्य स्थिती सही नहीं है और इसकी आभाब बहुत भयंकर है वे जीव जो 33 दिनों में प्रवेश कर चुके हैं मुझे डर है कि 10 में से 9 को अच्छे परिणाम नहीं मिलेंगे यह सुनकर हान सेन ने राहत की सांस ली और कहा यह पता चला है कि आप 33 हेवन के बारे में बात कर रहे थे और मेरा वहां जाने का इरादा नहीं था अप्रत्याशित रूप से श्री बाई ने अपना सिर हिलाया और कहा मैं देख रहा हूं कि आपके पास एक बेहोश बुरी आत्मा है जो 33 हेवन की प्रतिध्वनी करती है भले कि आप नहीं जाना चाहते हूं आपको 33 हेवन में जाना चाहिए सर क्या आपका मतलब है कि मुझे थर्टी थर्ड हेवन में जाना है अगर हान सेन युवा होते तो वे श्री बाई की बातों पर विश्वास नहीं करते या सोचकर कि अगर वे नहीं जाना चाहते तो कोई उन्हें 33 स्वर्ग जाने के लिए मजबूर कर सकता है हाला कि हान सेन ने बहुत सी चीजों का अनुभव किया है वह जानता है कि एक अजे मजबूत व्यक्ति भी खुद की मदद नहीं कर सकता इसके अलावा हान सेन अब अजे नहीं है श्री बाई ने सिर हिलाया आपको इस बार जाना होगा और यह बेहत खतरनाक है पहले से तैयारी करना बहतर है तो मेरे काम का अन्त क्या है हान सेन ने इसके बारे में सोचने के बाद पूछा श्री बाई थोड़ा मुस्कुराए भविश्य भविश्य है हमने जो तत्वमी मांसा सीखी है वह वर्तमान जानकारी के आधार पर एक उचित अनुमान है और यह वास्तव में भविश्य कि भविश्यवानी नहीं कर सकता है जब तक कोई वास्तविक ईश्वर नहीं है कोई भी प्राणी वास्तविक दुन्या को नहीं देख सकता है मैं सिर्फ एक नश्वर हूँ मैं अंगिनत संभावनाओं के साथ भविश्य के अंत को कैसे जान सकता कौमोरी तुम मुझे बहुत ज्यादा आक रही हो मी बाई की बात सुनकर हान सेन को पता चल गया कि उसकी यात्रा जरूर एक आपदा होगी मी बाई दरसल उसे बता रहे थे कि भविश्य में अंगिनत संभावनाएं है और अंत होने से पहले उसके पास अभी भी एक मौका है हान सेन इस बारे में नहीं सोच रहा था कि क्या वह जिन्दा वापस आ सकता है बल्कि वह क्या था जिसके कारण उसे 33 दिन के लिए जाना पड़ा कम से कम अब तक हान सेन के पास 33 दिन के लिए जाने का कोई कारण नहीं है मिबाई से कुछ देर बात करने के बाद हान सेन ने अलविदा कहा और चला गया चुंकि उसे 33 दिन के लिए जाना पड़ सकता है इसलिए उसे और तयारी करनी चाहिए और बचने की संभावना बहतर होगी हान सेन अब सिर्फ 33 दिन के लिए जाने से पहले सीमा तोड़ने वाले जीन को इकठा करना चाहता है शायद तब यह उपयोगी हो मीबाई ने क्या कहा हान सेन को वापस आते देख जी यानरान ने तुरंत उसका अभिवादन किया और पूछा उसे हमेशा बेचैनी महसूस होती है यह एहसास पहले कभी महसूस नहीं हुआ भले ही पिछली बार हान सेन को एंटी मैटर दुनिया में राजा ने खीचा था दुनिया में दूसरों को लगा की हान सेन मर चुका है लेकिन जी यानरान अभी भी बहुत शांत था और उसे ऐसी कोई बेचैनी नहीं थी मिस्टर बाई ने मेरी लिए इसका हिसाब लगाया कहा कि इस बार मेरे साथ एक आपदा होगी और दस में से नौ बार खुनी आपदा होगी हान सेन ने आधे सच में कहा क्या आपदा जी यानरान ने चिंतित होकर पूछा मिस्टर बाई कोई असली भगवान नहीं है वह सब कुछ कैसे गरना कर सकता है उसने बस इसका हिसाब लगाया इस बार मेरी आपदा एक निकट मृत्यू की स्थिती है हाला कि मैं खत्रे में रहूंगा लेकिन समय आने पर मेरी मदद करने के लिए अच्छे लोग होंगे यह सिर्फ इतना है कि यह अप्रिहार्य है कि आपको बहुत पीडा होगी हान सेन ने गंभीरता से कहा जी यानरान हमेशा उसका पीछा करते समय डरी रहती थी अन्यता जी यानरान तत्वमी मांसा में इतनी रुची नहीं रखती वह जी यानरान को फिर से कैसे डरा सकती थी इन आधे सत्य और आधे जूठे शब्दों ने जी यानरान को बहतर महसूस कराया अगर हान सेन ने कहा कि वह ठीक है तो जी यानरान को धोका देना मुश्किल होगा लेकिन जब हान सेन ने कहा कि वह खुद लूटा गया था लेकिन वह मरेगा नहीं तो जी यानरान को बहुत राहत मिली लिंगर और शियाँ हुआ का अच्छे से ख्याल रखना मैं तियान-तियान पैलेस जाऊंगा और कुछ सीमा तोडने वाले जीन प्राप्त करने के बाद वापस आऊंगा हान सेन ने हमेशा की तरह हलके से कहा बिना कुछ हतरिक्त कहे अन्य था जी यानरान की उत्सुकता के साथ वा निश्चित रूप से कुछ देख पाएगी पिता जी क्या आप वापस आते समय मेरे लिए एक बिल्ली ला सकते हैं मैं एक पालतू जानवर रखना चाहता हूँ हान सेन के जाने से पहले वह पहले लिंगर से मिलने गया और लिंगर ने पलक जपकाते हुए उससे कहा तुम्हें अचानक बिल्ली पालने का ख्याल क्यों आया? हान सेन ने बावेर को संदेह से देखा टॉम एंड जेरी में बेवकूफ बिल्ली बहुत दिल्चस्प है मैं भी एक पालना चाहता हूँ लिंगर ने कहा ठीक है मैं पकड लूँगा जब पिताजी वापस आएंगे तो तुम्हें एक मिल जाएगा हान सेन सहमत हो गया लेकिन वह अपने दिल में सोच रहा था वास्तव में एक बिल्ली का बच्चा है लेकिन यहां बावेर के साथ है और बावेर सामराज्य के महान ब्रहमांड में है आपके पास अभी शाही ब्रहमांड में प्रवेश करने की क्षमता नहीं है इसलिए आपको पहले 33 स्वर्गों से गुजरना होगा। अलविदा कहते समय हान सेन। ने जी यानरान की मा और बेटी पर एक और गंभीर नजर डाली और अपने दिल में कहा कोई बात। नहीं मुझे जिन्दा वापस आना ही होगा। जाने के लिए स्टार टेलिपोर्ट का इस्तिमाल करें लेकिन हान सेन तियान तियान पहलेस नहीं गया बलकि पहले जिया हुआ गया। पत्नी और बेटी लाड़ प्यार के लिए हैं इसलिए स्वाभाविक रूप से उन्हें डराया नहीं। जा सकता लेकिन बेटा अलग है। हान सेन को यह भी डर है कि अगर वह वास्तव में इस दहलीज को पार नहीं कर सकता तो उसे कुछ कबूल करना होगा। कोई रास्ता नहीं है जिसने उसे एक आदमी और। परिवार में सबसे बड़ा बनाया कुछ चीजें केवल उसके द्वारा ही सहन की जा सकती है। पिता जी मैं आपके साथ। 33 दिनों के लिए जाऊंगा। जियाओ हुआ ने हान सेन की ओर देखा और गंभीरता से कहा। अपने पिता को इतना कम मत समझो। भविश्य अनिश्चित है। मैं कोई रास्ता निकाल लूँगा। तुम्हें बस अपनी मा और बहन का अच्छे से ख्याल रखना है। मेंगर, लिंग और नन्ही परिया सभी बिना रिष्टेदारों और कारणों के हैं। बेचारे अगर तुम्हारे पास करने को कुछ नहीं है तो जाकर उनसे मिलो। हान सेन हसा। मेरी बहने मेरे प्रती बहुत दयालू हैं। और मैंने हमेशा उन्हें अपनी बहनों की तरह माना है। जिया हुआ ने कहा। यह अच्छा है, मैं जा रहा हूँ। हान। सेन ने अपना हाथ हिलाया, जेंटियन पैलिस जाने के लिए तैयार। पिता जी, खुद सावधान रहना। मैं अभी भी आपसे गंभीरता से लड़ना चाहता हूँ। मैंने बच्पन से कभी कुछ नहीं मांगा। आपको इस अनुरोध पर सहमत होना होगा। जिया हुआ ने। अचानक कहा। ठीक है, मेरे वापस आने का इंतजार करो। हान सेन ने ज्यादा कुछ नहीं कहा, और सीधे तारो। वाले आकाश का उपयोग करके तियान-तियान महल के बाहर की ओर बढ़ गया। अगर स्वरगदमन महल बाहर से अप्रिवर्तित दिखता है, लेकिन अंदर से धर्ती हिल रही है। अंगिनत लटकते द्वीप धुंद में लिपते हुए हैं, और कई भयानक दुनिया को तोड़ने वाले जानवर निश्क्रिया हैं, और उस शून्य में बारह सफेद जेट टावर और पांच जेट शहर बादलों के उपर तेरते हैं, जैसे मिथकों और किमवदंतियों में प्राचीन परी महिन उस कमीने किन शीव ने कितने प्राण निकाले? हां सेंने चारो ओर देखा, केवल यह महसूस करने के लिए कि हर द्वीप पर भयानक अस्तित्व प्रतीत होता है। एक विचार के साथ, हान सेन का शरीर एक ड्वीप पर दिखाई दिया, यहां तियान तियान पैलेस के ड्वीपों में से एक था, हान सेन को ड्वीप का नाम ठीक से याद नहीं था, यहां पहले तियान गोंग में एक बहुत ही साधारन तेरता हुआ द्वीप था, इस पर ध्य जान देना मुश्किल है। लेकिन अब यह छोटा द्वीप बादलों और धुन्द में लिप्ता हुआ है। जो एक भयंकर और भयानक वातावरण को दर्शाता। है। हान सेन द्वीप में भाग गया और तुरंत द्वीप पर एक बैंगनी क्रिस्टल की मूर्ती खड़ी देखी। क्रिस्टल की मूर्ती बहुत अजीब थी जिसके पीछे एक नीलम क्रॉस था। क्रॉस पर एक बैंगनी क्रिस्टल की मूर्ती एक बैंगनी क्रिस्टल की चेन से बंधी हुई है. मूर्ती एक इंसान की तरह दिखती है, लेकिन इसके पीछे एक पंक है. हाँ, केवल एक पंक, मूर्ती के बाईं और केवल एक पंक है, लेकिन दाहिना भाग खाली है, कुछ भी नहीं तुम वापस आने की हिम्मत करो, एमेथिस्ट मूर्ती ने अपना सिर उठाया, बैंगनी क्रिस्टल की दो आखे अजीब सी रोशनी से चमक रही थी, हान सेन को घूर रही थी, और बोल भी रही थी, ऐसा लगता है कि तुम मुझे पहचानते हो, हान सेन ने एमेथिस्ट मूर्ती को देखा, लेकिन उसे याद नहीं आ रहा था कि उसने इसे कब देखा था एमेथिस्ट मूर्ती अजीब तरह से मुस्कुराई, हमारे और भाग्य की आत्मा के बीच विले अभी शुरू हुआ है, और हमने अभी सीमा को तोड़ा है स्वाभाविक रूप से हम तुम्हारे प्रतिद्वंद्वी नहीं है, हम केवल तुम्हें बायुजिंग के सामने अपनी शक्ती दिखाते हुए देख सकते हैं, लेकिन अभी यह अलग है मैंने जीवन की आत्मा को पूरी तरह से सफलता पूर्वक एकी कृत कर लिया है, और तुम्हें मारना आसान है दिल्चस्प, हान सेन ने मुस्कराते हुए एमिथिस्ट मूर्ती को देखा, और तुरंट कोई कदम नहीं उठाया वहाँ देखना चाहता था कि आत्मा के साथ विलय के बाद यह आदमी कितना मजबूत हो सकता है जल्ध ही तुम्हें यह दिल्चस्प नहीं लगेगा, जैसा कि एमिथिस्ट मूर्ती ने कहा उसका पूरा शरीर अचानक हिल गया, और क्रॉस से उसे बांधने वाली एमिथिस्ट जंजीरे बलपूर्वक तूट गई, और एमिथिस्ट मूर्ती एक जीवेत, व्यक्ती की तरह बह गई जब वह आया, तो उसकी पीठ पर एक पंक उसके शरीर के बगल में मुड़ा हुआ था, जिससे एक रहस्यमय और शक्तिशाली द्रिश्य प्रभाव पैदा हुआ तुम बहुत प्रभावशाली दिखते हो, लेकिन तुम नहीं जानते कि तुम कितने मजबूत हो, हान सेन ने सीमा तोडने वाले को देखा और कहा मुझे डर है कि तुम है, यहाँ पता लगाने का मौका नहीं मिलेगा कि मैं कितना मजबूत हूँ क्योंकि जब मैंने कदम उठाया तो तुम पहले ही मर चुके थे, एमेथिस्ट मूर्ती एक-एक कदम आगे बढ़ी, अपनी छाती पर हतेली रखी और फिर धीरे-धीरे उसे अपने सिर के उपर उठाया, जैसे एक तेज ब्लेड हान सेन पर काट रहा हूँ इसकी कटने वाली शक्ती हवा में एक लहर की तरह लगती है, और कोई शक्ती उतार चढ़ाव नहीं है हालांकी, हान सेन ने अपना बाया हाथ उठाया और अपनी इच्छा से इसे लहराया, शून्य में कुछ तोड़ दिया, पूरे आसमान में एमेथिस्ट फूट पड़े जीजिंग मूर्ती का चहरा अचानक बदल गया, मेरी घातक तल्वार की रोशनी को भेद पाना वाकई कौशल की बात है, लेकिन कोई बात नहीं, आज तुम जरूर मरोगे, जब नीलम की मूर्ती बोली, तो उसके शरीर से बुरी आत्माओं की तरह बैंगनी लपते निकली और उसका शरीर तुरंत एक अजीब बैंगनी दरांती में बदल गया, वह पंख दरांती का ब्लेड है और नीलम की मूर्ती का शरीर हैंडल बन जाता है हान से ने जाओ निंगेर और लुगवांग लोंक्यांग में इसी तरह के रूप देखे हैं और उन्हें नहीं लगता की यह असामान्य है तीस से ज्यादा की ब्रेकिंग दर वाले सीमा तोडने वाले जानवरों में भी इसी तरह की भौती की करण क्षमताय होती है मरो नीलम की मूर्ती द्वारा रुपांतरित मौत की दरान्ती ने अंतरिक्ष को चीर दिया और हान सेन की ओर वार किया इतनी तेजी से की हान सेन को भी सिर्फ एक बैंगनी रंग की किरण दिखाई दे रही थी हान सेन ने सीमा तोड़ने वाले को मारने के लिए सीधे अपनी पूरी ताकत का इस्तिमाल नहीं किया बलकि सिर्फ बरफीली मांसपेशियों और हड्यों की शक्ती को सीमा को तोड़ने दिया जिससे पूरा शरीर एक पवित्र और शुद्ध शरीर में बदल गया नीलम दरान्ती पर वार करने के लिए अपना हाथ बढ़ाते हुए बरफीली जेड जैसी हथिली नीलम दरान्ती के बलेड से टकराई और नीलम दरान्ती अचानक उड़ गई बरफ की मासपेशी और जेड हड़ी की सीमा तोडने की दर अभी तक 30% तक नहीं पहुँची है और नीलम दरान्ती जो 30% से अधिक हो गई है, जाहिर है कि बर्फ की मासपेशी और जेड हड़ी जितनी शक्तिशाली नहीं है नीलम दरान्ती प्रकाश की एक धारा में बदल गई और हान सेन के चारो ओर तेजी से चमक उठी बार-बार हान सेन पर वार करती हुई जैसे कि कोई अद्रिश्य बड़ा हाथ उसे लहरा रहा हूँ हान सेन ने अपनी बरफीली मांस्पेशियों और हड्यों से वापस लड़ा उसने नीलम दरान्ती को बार-बार पीछे धकेला उसे नहीं पता था कि वा कितनी बार उससे टकराया था एक क्लिक के साथ नीलम दरान्ती का बलेड हान सेन की हथेली से खुल गया तूटे हुए नीलम के टुकडे दरार से बाहर निकल आए नीलम दरान्ती ने आखिरकार हमला करना बंद कर दिया और वापस एक मूर्ती में बदल गई पंक की स्थिती में एक दरार थी और किनारे पर आधे पंक बिखर गए थे एमेथिस्ट मूर्ती के चहरे पर कोई आश्चर्य नहीं था लेकिन चहरे पर एक अजीब सी मुस्कान दिखाई दी तुम पहले से ही मर चुके हो, एमेथिस्ट मूर्ती के चहरे पर मुस्कान और भी मजबूत होती गई, जैसे कोई दुष्ट भूत किसी मरे हुए आदमी को देख कर मुस्कुरा रहा हो मुझे क्यों नहीं पता कि मैं कब मर गया हूँ हान सेन ने एमेथिस्ट मूर्ती को देखा मुस्कुराहट के साथ एमेथिस्ट स्टैच्यू ने बेथाशा मुस्कुराया और कहा, मैंने कहा, इससे पहले कि मैं वास्तव में कुछ करू, तुम पहले ही मर चुके थे, प्रचन हसी के साथ, एमेथिस्ट स्टैच्यू ने अपनी हथेली खीची, और एक एमेथिस्ट चेन उसके हाथ में पतली हवा से प्रकट हुई, जबकि एमेथिस्ट चेन का दूसरा छोड हान सेन के शरीर के चारो और लिप्टा हुआ था, हान सेन के शरीर को रोक रहा था, एमेथिस्ट चेन से बुरी बैंगनी लप्ते निकल रही थी, जैसे नरक से लाया गया जहरीला साप, अवर्णनिय रूप से क्रूर और अजीब, एक जीवित चीज की तरह चलो, अपनी आत्मा को मेरा व्यंजन बनाओ, एमेथिस्ट स्टैच्यू ने अपने हाथ में एमेथिस्ट चेन को जोड से खीचा, अपने दिल में जो उसने सोचा था, उसके अनुसार, इस खिचाव से हान सेन की आत्मा, शरीर से बाहर आ जाएगी, लेकिन जब उसने अपनी ताकत लगाई, तो उसने पाया की हान सेन बिना किसी प्रतिक्रिया के, वहीं स्थिर खड़ा था, और उसकी आत्मा उसके शरीर से बाहर नहीं निकली थी, तुम्हारे पास वास्तव में आत्मा पर हमला करने की क्षमता है, तुम्हारी क्षमता दुरलब मानी जाती ह यहां अफसोस की बात है कि तुम मुझसे मिले, हान सेन ने हलके से कहा, यहां तक की जीन स्मारक भी उसकी आत्मा को पकड़ने में विफल रहा, तो एक साधारन सीमा तोड़ने वाला ऐसा कैसे कर सकता है? नीलम की मूर्ती का चहरा थोड़ा बदसूरत था और उसने अपने हाथ में नीलम की चेन को बेथाशा खीचा, लेकिन वहां हान सेन की आत्मा को बिलकुल भी नहीं खीच सका, हान सेन ने एक हाथ से नीलम की चेन को पकड़ लिया, उसकी मासपेशियां सूज गई, और तु चिंच करके तूटे हुए क्रिस्टल में बांध दिया, उसी समय हथेली के एक खिचाव के साथ हान सेन ने नीलम की मूर्ती को खीच लिया, धमा का हान सेन की मुठी ने अपनी और उड़ रही नीलम की मूर्ती पर हमला किया, नीलम की मूर्ती की चाती को सीधे कुचल दिया नीलम की मूर्ती का चहरा विकृत कर दिया और उसका चहरा भै से भर गया हान सेन के हावभाव में कोई बदलाव नहीं आया और उसने लगातार दोनों मुठ्थियों से हमला किया एक मुक्का एमिथिस्ट मूर्ती के शरीर पर लगा, जिससे एमेथिस्ट मूर्ती का पूरा शरीर चकनाचूर हो गया और एक आंसू जैसा बैंगनी क्रिस्टल बाहर निकल आया सीमा तोडने वाले जिजी रीपर को मार डालो और सीमा तोडने वाले जीन की खोज करो हान सेन के दिमाग में यह संकेत गूंज उठा जानवर की आत्मा को प्राप्ट न कर पाने के कारण हान सेन थोड़ा निराश हो गया आत्मा प्रणाली की क्षमता बहुत दुरलब है हाला कि इस जिजी डेथ गौड की ब्रेकिंग रेट केवल 30 से अधिक है जो बहुत अधिक नहीं है लेकिन इसकी आत्मा शक्ती इसे 60 की ब्रेकिंग रेट वाले एक सामान्य सीमा तोडने वाले जानवर से अधिक शक्तिशाली बनाती है सीमा तोडने वाले जानवर के मारे जाने के बाद लटकते द्वीब पर कोहरा तुरंत गायब हो गया हान सेन ने सीमा तोड़ने वाले जीन को हटा दिया और अगले लटकते द्वीप पर उडान भरने ही वाला था कि अचानक उसने बायूजिंग की बारहवी मन्जिलों में से एक को देखा जेड तौवर की चमक चमक रही थी और जेड तौवर से एक आकरती उड़कर बाहर आई हान सेन ने अपनी आखे मून ली और ध्यान से देखा उसकी आखे चमकीली परी की रोशनी से गुजरी और उसने पाया की जेट तौवर से बाहर उड़ते हुए नीले कपड़े में एक परी थी आस्मान में बायूजिंग, बारवी मन्जिल और पांच शहर अमर मेरे सिर को सहलाते हैं और मेरे बाल दीरगायू प्राप्त करने के लिए बंधे हैं, नीले कपड़े वाली परी नाचते हुए बायूजिंग पर उकेरी गई कविताओं को फुसफुसाती है उसकी आकृती जो दुनिया में नहीं हैं, क्या आप भी बायूजिंग में सीमा तोडने वाले हैं, हान सेन ने पूछा क्यों की, उसने नीले कपड़े वाली परी को यहां नीचे उड़ते हुए देखा था, हान सेन इस बात से इनकार नहीं करता, कि उसे अपनी शकल पर नियंतरन रखने क थोड़ी बहुत आदत है, अगर यह कोई बदसूरत राक्षस था जो नीचे उड़ रहा था, तो उसे बहुत पहले ही उसे उड़ा देना चाहिए था, एक सवाल पूछा, मैं कोई सीमा तोडने वाला, जानवर नहीं हूँ, बलकि एक अमर हूँ, बायूजिंग में एक अम थी, लेकिन वास्तव में जमीन पर नहीं उतरी, लेकिन बस उस अलोकिक आवाज में हान सेन से बात कर रही थी, मैंने बहुत से देवताओं को देखा है, लेकिन यह पहली बार है जब मैंने एक परी को देखा है, हान, सेन ने नीले कपड़े वाली परी को ध्यान से देखा और कहा, तुम्हारे शरीर में बाई-यूजिंग की अमर उर्जा, ए, तुम्हें मेरी बाई-यूजिंग का हिस्सा होना चाहिए, तुमने मेरी बाई-यूजिंग में जीवों को क्यो मारा, नीले कपड़े, वाली परी ने हान सेन को घूरते हुए कहा, मैंने जेड उर्जा को अवशोशित करने के लिए बारवी मन्जिल में प्रवेश किया था लेकिन मैंने कोई अमर उर्जा अवशोशित नहीं की हान सेन को यकीन नहीं हुआ की नीले कपड़े वाली परी कोई परी है अगर अमर भी हैं, तो वे सिर्फ अमर कहलाने वाले प्राणी है देवताओं की तरह वे भी सिर्फ एक तरह के आत्मिक प्राणी हैं, जिनकी तुलना असली किमवदंतियों में सर्वशक्तिमान देवताओं से नहीं की जा सक्ती आप जिस जेड उर्जा की बात कर रहे हैं, वह मेरी बाई यूजिंग में अमर उर्जा है बाई यूजिंग के लाग प्राप्त करने के बाद, आप न केवल बदले में कुछ नहीं देना चाहते, बलकि अपनी दयालोता का बदला भी चुकाना चाहते हैं यहां आपकी गलती है, नीले कपड़े वाली परी ने हलके से कहा, मैंने अभी अपनी दयालोता का बदला लिया है, तो क्या हुआ, हान सेन ने तिरसकार पूर्वक कहा, नीले रंग की परी के सिध्धान्त के अनुसार, दूध पीने के बाद, क्या उसे गाए को दानकरता के रूप में नहीं चढ़ाना पड़ेगा, और वहां भविश्य में गोमान्स, नहीं खा पाएगा, मैं जिद्धी हूँ, नीले रंग की परी हान सेन की बातों से सपष्ट रूप से नाराज थी, उसने एक उंगली उठाई, और उसकी उंगली की नोक पर एक छोटी सी परी की रोशनी संगनित हुई, उंगली के एक जटके से परी प्रकाश हान सेन की ओर उड़ गया, हान सेन ने हार नहीं मानी उसका शरीर पवित्र, और क्रिस्टल स्पष्ट था बर्फ जेड की एक मूर्ती की तरह, और उसने परी प्रकाश को मुक्का मारा, हान सेन ने परी प्रका चोटे सितारों में बिखर गया लेकिन बिखरी हुई परी प्रकाश गायब नहीं हुई इसके बजाए इसने परी रेशम के जाल का निर्माण किया जिसने हान सेन के शरीर को परी रेशम के जाल में धख दिया हान सेन ने परी रेशम के जाल को तोड़ने के लिए अपनी ताकत जुटाई लेकिन हान सेन को जल्द ही पता चला कि वह जितना मजबूत इस्तिमाल करेगा परी रेशम का जाल उतना ही मजबूत होता जाएगा बस एक पल में परी रेशम का जाल हान सेन के मास और खून में फंस गया और बरफीली मानस्पेशियों और जेड हड्यों से बना पवित्र और शुद्ध शरीर परी रेशम के जाल से घायल हो गया आपको अपने प्रयासों को बरबाद करने की ज़रूरत नहीं है यह ट्रैपिंग इमोर्टल नेट है जो बाई यूजिंग में मेरी शीर्श दस सीमा तोडने वाली सशस्त्र सेनाओं में से एक है सीमा तोडने की दर असीम रूप से एक सौ परसेंट के करीब है फंसने पर बचने का कोई रास्ता नहीं है और जितना ज्यादा आप इसका इस्तमाल करेंगे फंसा हुआ परी जाल उतना ही कड़ा होगा नीले कपड़े वाली परी ने अपने हाथ में परी रेशम खीचा और तुरंत जाल में फसे परी जाल और हान सेन को एक साथ खीच लिया और शून्य में शून्य की और बढ़ गई बाई यूजिंग उड़ गई हान सेन बुराई में विश्वास नहीं करता था और परी रेशम जाल को जबरन तोड़ने की कोशिश करते हुए बर्फ की मांसपेशी जेड हड़ी तकनीक को चलाना जारी रखता था लेकिन यह चीज अप्रत्याशित रूप से कठिन है और यहाँ वास्तव में वैसा ही है जैसा की नीले रंग की परी ने कहा जितना अधिकवा संघर्ष करता है उतना ही जियानसी का गला घोंटता है जियानसी पहले से ही उसके मास और खून में गला घोंट चुका है और घाव मंद रूप से दिखाई देने वाली हड्या है क्या बाई यूजिंग वास्तव में वह जगा है जहां अमर रहते हैं हानसे ने अब और संघर्ष नहीं किया और नीले कपड़े वाली परी से जोड से पूछा जो फढ़ फढ़ा रही थी और उड़ रही थी बुरा नहीं है नीले रंग की परी ने जवाब दिया तो परी क्या एह हानसे ने फिर पूछा अमर अमर होते हैं अनन्त वर्षों से बहुत पहले वे दुन्या की सभी जातियों से आगे निकल गए हैं भले ही वे प्राचीन देवता हों अमर लोगों के लिए वे सिर्फ एक नवजाच शिशू हैं नीले कपड़े वाली परी की आवाज उदा सीन थी बिना किसी विशेश भावना के लेकिन यह लोगों को सब कुछ अंदेखा करने वाला एक प्रकार का क्रिपालु गर्व महसूस कराता है चुंकि अमर इतना महान है तो बाई यूजिंग अभी भी क्यों है दिव्य कभीले द्वारा कबजा कर लिया गया ऐसा लगता है कि तुम्हारे मुँ में अमर है बस इतना ही हान सेन ने उपहास किया नीले रंग की परी का चहरा आखिरकार बदल गया वह थोड़ी नाराज दिखी और थंडे स्वर में बोली अगर हम बाई यूजिंग में सील नहीं किये गए होते तो सेलेस्टियल कभीले के वे छोटे लोग बाई यूजिंग में कैसे कदम रख सकते थे तुम्हें किसने सील किया हान सेन का दिल हिल गया नीले कपड़े वाली परी के हावभाव थोड़े बदल गये और उसने हान सेन के सवाल का कोई जवाब नहीं दिया उसने बस हान सेन को खीचा जो परी के जाल में फसा हुआ था और बिना कुछ कहे बाई यूजिंग में ओड़ गई बाई यूजिंग में अमर हवा भहती है और शुब हवा स्वतंत्र रूप से भहती है बिलकुल परी लोग की तरह हान सेन पहले भी बाई यूजिंग गए थे लेकिन उस समय बाई यूजिंग उतना शांदार नहीं दिखता था जितना अब दिखता है चाहे वह बारह जेड इमारते हुँ या पांच जेड शहर पैमाना पहले से कई गुना बड़ा है और यह और भी सुन्दर दिखता है रह समय और भव्य हान सेन ने कुछ और सवाल पूछे लेकिन नीले रंग की परी उसने उस पर कोई ध्यान नहीं दिया लेकिन वह हान सेन को जेड तौवर तक नहीं ले गई जहां से वह बाहर आई थी बलकि जेड शेहरों में से एक की ओर उड़ गई जेड शेहर का पूरा शरीर काला था मानो वह काले जेड से बना हो और अंदर का माहौल जेल जैसा गहरा था हान सेन को अभी भी याद है कि काला समराट शेहर से भाग गया था और आखिरकार उसके द्वारा उसका सिर काट दिया गया था काले समराट द्वारा छोड़ी गई जानवर की आत्मा असाधारन है यह सामान्य सीमा तोडने वाले जानवरों की जानवर आत्माओं के बराबर नहीं है और अब यह नीले कपड़े वाली परी मुझे तुरंथ नहीं मारती है लेकिन मुझे इस काले जेट शहर में लाना चाहती है शायद इसका काले समराट से कुछ लेना देना है है ना हान सेन ने चुपके से अपने दिल में कहा हाला कि उसके पास फसे हुए परी के जाल को तोड़ने का एक तरीका था लेकिन वह ऐसा करने कि जल्दी में नहीं था वह बस यह देखना चाहता था कि बाई यूजिंग में यह तठाक्थित परी वास्तव में किस तरह का अस्तित्व है हान सेन ने पहले भी ब्लैक जेड सिटी देखी थी लेकिन यह इस समय ब्लैक जेड सिटी से बिलकुल अलग थी शहर अमर उर्जा से भरा हुआ था और शहर में जेड की मूर्तिया खड़ी थी लड़के और लड़किया विशालकाए जानवर और पक्षी पौधे, फूल और पेड हैं लेकिन ये सभी काले जेड से उकेरे गए हैं पूरे ब्लैक जेड सिटी में जीवन की कोई सांस नहीं है और हर जगा जेड की नकाशी है क्या आप जानते हैं कि कुछ समय पहले यहां का हर पौधा, फूल पक्षी और जानवर सभी जीवित प्राणी थे नीले रंग की परी शहर में उत्री और बिना पीछे देखे हान सेन से पूछा तो अब वे जेड की नकाशी क्यों है हान सेन ने कुछ अनुमान लगाया लेकिन न जानने का नाटक करते हुए पूछा क्योंकि यहां का मालिक मर चुका है नीले कपड़े वाली परी ने अपना सिर घुमाया और जलती आखो से हान सेन को घुरा हे समराठ हान सेन को अचानक याद आया कि नीले रंग की परी किसके बारे में बात कर रही थी नीले कपड़े वाली परी ने ठंडे स्वर में कहा, चूकि तुम जानते हो, तो तुम्हें यह भी जानना चाहिए कि, तुम्हारी मौत के साथ अन्याय नहीं हुआ, क्योंकि तुमने हीदी शहर में करोडो अमर जेड को आजाद होने से रोका, हान सेन कुछ कहना चाहता था, लेकिन उसने काले समराट श तक काले समराट जैसी दिख रही थी, हान सेन अनुमान लगा, सकता था कि यहां व्यक्ती सफेद जेड शहर का मालिक हो सकता है, निश्चित रूप से नीले कपड़े वाली परी, ने सफेद जेड मूर्ती को थोड़ा जुकाया और कहा, भगवान बैदी, हेदी को मारने वा शहर का कोई मालिक नहीं है, यह एक मृत शहर से अलग नहीं है, उसे हेदी और हेदी शहर के साथ यहीं दफना दिया जाए, बैदी की आवाज थंडी थी, मानो उसमें कोई मानविय भावनाएं ही नहूं, नीले कपड़े वाली परी ने सिर हिलाया और कहा, यह सही है, यह अ हर हटाई और अपनी, ताकत वापस पाने में विफल रहा, लेकिन बैदी ने बस उदासीनता से कहा, हेदी का खुद मर जाना ठीक है, लेकिन यह अफसोस की बात है, कि हेदी शहर में अंगिनत जेड अमर सेकडों लाखों वर्षों तक सोते रहेंगे, और जब तक नया बीच की बातचीत सुनी, और कहा, अगर मैं काले समराट शहर में जेड अमर को पुनर जीवित कर सकता, हूँ, तो क्या मैं हमारे बीच की शिकायतों को हल कर सकता हूँ, जैसे ही ये शब्द निकले, नीले कपडे, वाली परी और सफेद समराट की नजरे उस पर पड़ी, औ और नीले कपडे वाली परी ने ठंडे स्वर में कहा, तुम क्या बकवास कर रहे हो, केवल भगवान हेडी ही हेडी शहर में जेड परी को जगा सकते हैं, स्वर्ग, कि देवताओं और आत्माओं का आना बेकार है, आप तो दूर की बात है, मैं बस इतना पूछता हूँ कि, क्या मैं उन्हें जगा सकता हूँ, क्या पिछली शिकायतों को खरीदा और बेचा जा सकता है, हान सेन ने नीले, कपडे वाली परी को अंदेखा किया और बस बैदी को देखा और पूछा, बैदी ने हान सेन को ध्यान से देखा, और थोड़ी देर बात कहा, यदि आप हेड की शहर के सभी युक्सियन को जगा सकते हैं, तो आपके और, बाई यूजिंग के बीच की शिकायते खत्म हो सकती हैं, और हम अब आपको हेडी का सिर्फ काटने के लिए, जिम्मेदार नहीं ठहराएंगे, भगवान बैदी, उसकी बकवास मत सुनो, वह बस हमें फसाने के लिए परी जाल से बाहर निकलना, चाहता है, यह व्यक्ति अंतरिक्ष टेली पोटेशन में अच्छा है, अगर आप इसे बाहर निकाल देंगे, तो इसे फिर से पकड़ना, आसान नहीं होगा, लैनी ने परी से कहा, बाईडी ने कुछ नहीं कहा, लेकिन बस हान सेन को पुरत नहीं है, बस मुझे बताएं कि ब्लैक एमपरर ने इन, जेड इम्मोर्टल्स को कैसे पुनरजीवित किया, शायद मैं उन्हें पुनरजीवित कर सकू, यह देखकर कि नीले कपड़े वाली परीने, खंडन करने के लिए अपना मुंग खोला, हान सेन ने उसे बोलने का मौका नहीं दिया, और जारी रखा, यह कोशिश करने से आपको कोई नुकसान नहीं होगा, है ना, उसे कोशिश करने दो, बाइडी ने कहा, सफेद समराट ने पहले ही अपना मुंग खोल दिया था, हाला कि नीले रंग की परी को विश्वास नहीं, था कि हान सेन ब्लैक एम्परर सिटी में जेड इम्मोर्टल को जगा सकता है, उसने कुछ और नहीं कहा, कृपिया मुझे बताएं, ब्लैक एम्परर इन, जेड इम्मोर्टल को कैसे पुनरजीवित करेगा, हान सेन ने काले जेड जैसे जीवों की और इशारा करते हुए पूछा, आप इन चीजों को भी नहीं जानते हैं, फिर भी आप यह कहने की हिम्मत करते हैं, कि आप उन्हें जगाना, चाहते हैं, नीले कपडे वाली परी ने ठंडे स्वर में कहा, हान सेन की अभिव्यक्ति अप्रिवर्तित रही और उसने नीले, कपडे वाली परी से बहस नहीं की, उस बैदी अभी भी उदासीन दिख रही थी और धीरे से बोली आस्मान में बयूजिंग बारवी मन्जिल और पांच शहर अमर मेरे शीर्ष को सहलाता है और बालों को दीरगायू प्राप्त करने के लिए बांधा जाता है ये चार वाक्य हमारे परिवंच की उत्पत्ती हैं स्वर्ग और प्रित्वी द्वारा कल्पना की गई अमर जेड का एक टुकड़ा मूल रूप से कोई जीवन नहीं था नहीं इसमें बारह मन्जिले और पांच शहर थे जब तक अमर यहां नहीं आए अमर जेड को बारह मन्जिलों और पांच शहरों में बदल दिया और जेड को अमर में बदल दिया तब तक हमारे पास जीवन नहीं था और हम दुनिया में चल सकते थे अमर वह अमर कौन है हान सेन आश्चर इचकित था जेड को जीवित शरीर में बदलने के बारे में बात करना बहुत अतिशोक्ती है लेकिन जेड को जीवित शरीर में बदलने की क्षमता पहले से ही बहुत भयानक है यहां तक की जीन के मंदिर में भगवान भगवान भी पतली हवा से जीवन नहीं बना सकते अमर-अमर होते हैं बाइडी ने हलके से कहा और फिर जारी रखा अमर-अमर बनने के लिए जेड को छूते हैं और बारवी मंजिल पर पांच शेहरों में से प्रत्य के एक जेड अमर को प्रबुध करता है बारवी मंजिल पर पांच शेहरों का स्वामी बन जाता ए? समराट Black Emperor City का शासक है और केवल अमर समराट की आभा उसके शरीर में Black Emperor City में जेड अमर को आत्मजाग रुकता विक्सित कर सकती है अगर Black Emperor पहले नहीं मरा होता तो क्या उस तरह? कि सीमा तोड़ने वाली दर के साथ Black Emperor Black Emperor City में जेड अमर को आत्मजाग रुक बना सकता था? आत्मजाग रुकता उत्पन न करें? हान सेन ने पूछा वही बाइडी ने बहुत ही उत्सा से उत्तर दिया संक्षेप में यह सुनकर हान सेन को थोड़ा उदास महसूस हुआ उसे Black Emperor Beast Soul मिला जो Black Emperor की शक्ती के समान ही होना चाहिए Black Emperor Beast Soul का उप्योग करके Black Emperor City में जेड अमर को जगाया जा सकता है हाला की हान सेन ने जी यानरान को पहले Black Emperor Beast Soul दिया था और वह इसे अपने साथ बिलकुल भी नहीं लाया था अगर वह कहता की वापस जाओ और इसे अभी ले आओ तो नीले रंग की परी और सफेद समराट उस पर कभी विश्वास नहीं करेंगे कैसे तुम Black Emperor City में जेड परी को जगा सकते हो नीले रंग की परी ने हान सेन को घुड़ते हुए ठंडे स्वर में कहा तुम इसे आजमा सकते हो हान सेन ने बहादुरी से कहा हान सेन ने अपने बगल में एक छोटे काले जेड बीस्ट को देखा और कहा क्रिप्या थोड़ी देर रुको मुझे इसे आजमाने दो जैसे ही हान सेन ने कहा उसने रक्त और जीवन तंत्रिकाओं की शक्ती को सक्रिय किया और इसे मूर्ती जैसे काले जेड बीस्ट में डाल दिया रक्त रेखा जीवन तंत्रिका रक्त रेखा कि शक्ती को उत्तेजित कर सकती है और जीवन के विकास को बढ़ावा दे सकती है इससे पहले की हान सेन रक्तरेखा जीवन तंत्रिका का उप्योग करता वह राजा स्तर के प्राणी को भगवान स्तर पर बढ़ावा दे सकता था अब रक्त्रेखा जीवन तंत्री का सीमा को तोड़ती है और अधिक शक्तिशाली है हान सेन भी इसे आजमाना चाहता है उप्योगी हो सकता है यदि यहां बेकार है तो बैदी और अन्य के खिलाफ जाने में देर नहीं हुई है यदि संभव हो तो हान सेन भाई यूजिंग के साथ मौत का जगड़ा करने के लिए तैयार नहीं होगा बैदी के अनुसार बारहवी मन्जिल पर पांच शहरों में सत्रह जेड अमर होने चाहिए इसका मतलब है कि काले समराट के अलावा नीले रंग की परियों की तरह 16 अन्य दुनिया को तोड़ने वाली शक्तिया है हान सेन अकेले जीतने में सक्षम नहीं हो सकते इसके अलावा हान सेन को उस परी में बहुत दिल्चस्पी थी जिसके बारे में बैदी ने कहा था उसके पास जीवन बनाने की ख्षमता थी जो प्राचीन काल से दुलब थी रक्तरेखा जीवन तंत्रिका की शक्ती ने छोटे काले जेट जानवर के शरीर में प्रवेश किया हान सेन सिर्फ एक मरे हुए घोडे की तरह एक जीवित घोडे के डॉक्टर की तरह रक्त और जीवन तंत्रिकाओं के इन्पुट को बढ़ाना जारी रख सकता था दस मिनट से ज्यादा इंतजार करने के बाद भी छोटे काले जेड जानवर की तरफ से कोई हरकत नहीं हुई नीले कपडे वाली परी थोड़ी अधीर थी और कुछ कहने ही वाली थी लेकिन अचानक उसने छोटे काले जेड जानवर पर रक्त वाहिकाओं जैसी लाल नसे देखी नीले कपडे वाली परी ने अपने मुँ तक पहुँचने पर शब्दों को वापस निगल लिया छोटे काले जेड जानवर को घूरते हुए उसके शरीर पर ज्यादा से ज्यादा रक्त वाहिका जैसी नसे देखी हान सेन की अभिव्यक्ती शान्त थी लेकिन उसका दिल थोड़ा उत्साहित था रक्त जीवन तंत्रिका ने काले जेड जानवर पर प्रभाव डाला लेकिन उसे नहीं पता था कि यहाँ प्रभाव कितनी दूर तक पहुँच सकता है चोटा काला जेड जानवर भालू या कुट्टे जैसा दिखता है और इसका फर इतना गोलम टोल है कि यहां बहुत प्यारा ए? जेड नकाशी के रूप में भी यहां कला का एक बहुत ही मनभावन काम है यहाँ सिर्फ इतना है कि यहाँ छोटा काला जेड जानवर पहले से ही खून से लाल है जैसे कि यहाँ खून से संक्रमित हो गया है और यहाँ खून बहने वाला है चोटे काले जेड जानवर का शरीर धीरे-धीरे हिल रहा था इसकी हरकते बहुत कठोर थी, जंग लगे रोबोट की तरह हर बार जब यहां हिलता था, तो इसके शरीर पर काले जेड के खोल पर कुछ दरारे दिखाई देती थी और दरारे और अधिक बड़ी होती जाती थी, तुकड़े-टुकड़े करके चीलती जाती थी और चीलते हुए काले जेड के नीचे गीले काले भूरे बाल वास्तव में उजागर होते थे बैदी और फेरी इन ब्लू की आखे आश्चर्य से भरी थी अगर हान सेण ने छोटे-काले-जेड जानवर को फिर से जीवित कर दिया, तो वे थोड़े हैरान होंगे, लेकिन वे इतने भ्रमित नहीं होंगे वे इसलिए हैरान थे क्योंकि छोटे काले जेड जानवर की वर्तमान उपस्थिती को अब जागरती नहीं कहा जा सकता था तथाक्थित जागरती सिर्फ इसलिए है कि जेड नकाशी में आध्यत मिकता है लेकिन जेड नकाशी आखिरकार जेड नकाशी ही है उनके शरीर अभी भी मृत वस्तुएं हैं और उनके पास वह जीवन चक्र प्रणाली नहीं है जो वास्तविक प्राणियों के पास होनी चाहिए इसे सीधे शब्दों में कहें तो हेदी शहर में तथाक्थित जेड अमर केवल हेदी की कठपुतलिया है जब हेदी आसपास होती है तो उनमें कुछ आध्यात्मिक चेतना हो सकती है जब हेदी नहीं होती है तो वे केवल जेड मूर्तियों का एक समू होते है लेकिन आज के छोटे काले जेड जानवर ने अपने जेड शरीर से छुटकारा पालिया है और उसका असली मास और खून का शरीर है यह अब जागने जितना आसान नहीं है दहाड एक दहाड ने ब्लैक जेड सिटी को हिला दिया और छोटा ब्लैक जेड जानवर सीधा खड़ा हो गया और उपर की ओर दहाडने लगा उसके शरीर पर काले जेड के अवशेश सभी दिशाओं में फैल गए जिससे उस का मास और खून पूरी तरह से दिखाई देने लगा क्या यहाँ वाकई जीवित है नीले वस्तर वाली परी दंग रह गई करोडों साल पहले भी उसने ऐसा चौकाने वाला द्रिश देखा था उस अमर ने उस समय बायूजिंग में आकर पूरे बायूजिंग को बारा मंजि और पांच शहरों में बदल दिया था यहां की हर चीज उस अमर ने बनाई थी मंडप, मीनारे, प्राचीन, शिवाले और जेड शहर हर पौधा और पेड, हर जानवर, पक्षी, कीट और मचली सभी अमर जेड मूर्तियों से बने हैं लेकिन चूंकी अमर की ताकत बायूजि इसलिए अमर ने आखिरकार बारवी मंजिल और पांच शहरों में सत्रह सबसे महत्वपूर्ण जेड मूर्तियों को ही जीवन और आत्मा दी, जहां तक अन्य जेड नकाशी का सवाल है, हाला कि वे भी अमर द्वारा बनाई गई थी, वे जीवित रहने के लिए केवल हैई और उसके सत्रह, जेड अमर की शक्ती पर निर्भर हो सकती थी, और उन्हें वास्तविक जीवन रूप नहीं माना जा सकता था, अब, यह छोटा काला जानवर एक वास्तविक जीवन शरीर में बदल गया है, इस तरह की क्षमता उस परी की तुलना, मेहे जिसने उस समय आइडी को आश्चर्य क्यों नहीं, हुआ, छोटे काले जानवर ने अपना असली शरीर पाया, अपना शरीर हिलाया, इधर उधर देखा, और आखिरकार हान सेन के शरीर, पर उत्रा, और सीधे हान सेन की ओर दोडा, हान सेन परी के जाल में फंस गया, वह बिलकुल भी, हान सेन को चोट, पहचाने का कोई इरादा नहीं था, उसने अपनी जीब बाहर निकाली और हान सेन के चहरे को चाटा, वह बहुत सने ही लग रहा था, मानू वह हान सेन को अपना रिष्टेदार मानता हो, चाटना बंद करो, हान सेन अपने हाथ नहीं हिला सकता था, वह केवल छोटे काले जानवर को अपना चहरा चाटने दे सकता था, और उसे रोकना बेकार था, आखिरकार छोटे काले जानवर के शान्थ होने और उसे चाटना बंद करने का इंतजार करने के बाद, हान सेन ने कहा, क्या हुआ, क्या अब तुम्हें मुझ पर भरोसा करना चाहिए? पिंग जियान, उसे जाने दो, बाईडी ने कहा, नीले रंग की परी की आखों में हैरांगी अभी भी फीकी नहीं पड़ी थी. बाईडी का आदेश सुनने के बाद, वह आखिरकार अपने होश में आई. हान सेन ने खड़े होकर अपने हाथ पेर हिलाए. हान सेन को हिलते देखकर, साधारन, छोटे काले जानवर ने सोचा की हान सेन उसके साथ खेलने जा रहा है, इसलिए वह फिर से खुशी से उचल पड़ा. हान सेन ने उसका सर दबाया. उस आदमी के हाथ पेर छोटे थे और उसके पंजे गर्म पहियों की तरह लहरा रहे थे, लेकिन वह हान सेन के शरीर को छू नहीं सका. छोटा लड़का, पहले जाकर खेलो, हान. सेन ने छोटे काले जानवर से कहा. छोटा काला जानवर हान सेन की बातों को समझता हुआ एक तरफ रेंगता. हुआ चला गया, लेकिन रेंगते हुए हान सेन को देखने के लिए पीछे मुडा, जैसे कि वह अनिच्छुक दिख रहा. हो, आप महामहिम को क्या कहते हैं? बैदी अभी भी उदासीन और भावहीन था, लेकिन उसके शब्द स्पष्ट रूप से बहुत अधिक विनम्र थे. हान सेन, हान सेन ने उत्तर दिया. बैदी ने सिर हिलाया, हान सेन को देखा और. कहां, यदि आप मेरे बायूजिंग में सभी जेड अमर को मास दे सकते हैं, तो न केवल काले समराट का. मामला खत्म हो जाएगा, बलकि आप बायूजिंग में मेरे दोस्त भी बन सकते हैं. मुझे नहीं पता कि बायूजिंग का दोस्त होने का क्या फाइदा है, हान सेन बता सकता था कि बैदी और नीले कपड़े वाली परी जिसे, बोतल परी के नाम से जाना जाता है, छोटे काले जानवर के पुनरजीवित होने से चौक गए थे. इसके अलावा, बैदी जिस बारे में बात कर रहा था वह पूरे बायूजिंग में युक्सियन था, न कि बस हैडी सिटी, जो थोड़ा पेची राहे. बैडी ने कहा, अगर आपको किसी चीज में मदद की जरूरत है, जब तक आप बायूजिंग के परी कानून का उलंगन नहीं करते हैं, भले ही इसका मतलब आपकी जान को जोखिम में डालना हो, आप संकोच, नहीं करेंगे. अच्छा लगता है, लेकिन मुझे कैसे पता चलेगा कि आप समझोते को बनाए रखेंगे, आपको पता होना चाहिए, कि मैंने जेड नकाशी को फिर से जीवित करने के लिए बहुत प्रयास किया है, यहां सभी जीवन को मास, और रक्त में देना निश्चित रूप से एक काम नहीं है, यह एक आसान काम है, दस या आठ साल परियाप्त नहीं हो सकते हैं, हान सेन ने कहा, दस साल या आठ साल मत कहो, हम सौ, या हजार साल तक इंतजार कर सकते हैं, जब तक महा महिम इसे करने के लिए तयार हैं, हम करोडों साल तक इंतजार कर सकते हैं, बैदी ने र रुखकर कहां, जहां तक आपकी चिंता का सवाल है, वह अनावशक है। बैदी के शब गंभीर थे और आकस्मिक नहीं थे, इसलिए उसने पूछा, परी का नियम क्या है। हान सेन ने बारहवी मंजल और पांच शहरों को पहले भी देखा है। हाला कि वर्तमान बारहवी मंजल और पांच शहर अधिक भव्य हो गए। लेकिन बहुत अंतर नहीं है। यह सिर्फ इतना है कि बैदी हान सेन को बारहवी मंजल पर पांच शहरों में नहीं ले गया। पांच शहरों से गुजरने के बाद वह बायूजिंग के सबसे उंचे स्थान पर पहुँचे जहां एक। सफेद जेड की पटिका प्रभावशाली ढंग से खड़ी थी। मैंने सफेद जेड की पटिका पर कई नियम उकेरे हुए देखे। हान सेन ने उन पर नजर डाली। हाला कि कई नियम अजीद थे लेकिन वे वास्तव में बहुत सक्थ थे। वास्तव में एक परी कानून है जो कहता है कि अगर युक्सियन कोई शपत लेता है तो उसे कभी भी उसका उलंगन नहीं करना चाहिए। अन्यथा बाई युजिंग उसका परी शरीर वापस ले लेगा। क्योंकि बहुत सारे नियम थे। हान सेन। उन्हें एक एक करके पढ़ने के मूड में नहीं थे। कुछ नजरों के बाद उन्होंने सफेद जेड की पटिका के निचले। बाई कोने में एक पैटन देखा। सफेद जेड की पटिका के बाकी हिस्से पर केवल शब्द उकेरे गए हैं। केवल। एक कोने पर एक पैटन उकेरा गया है, जो एक छोटा लौकी का पैटन है। हान सेन ने लौकी के पैटन को बहुत परिचित तरीके से देखा, यह बावेर के जन्म से पहले की लौकी की तरह लग रहा था। आकार और आकरती बहुत समान थी। हान सेन ने लौकी के पैटन की और इशारा करते हुए पूछा, स्टील पर लौकी का पैटन क्या दर्शाता है। बाई दी ने कहा, यह अमर द्वारा छोड़ा गया है, जिसने बाई यूजिंग को बनाया है, इसे अमर का निशान। माना जा सकता है, हान सेन को नहीं पता था कि क्या बैदी कुछ छिपा रहा था, या वहाँ वास्तव। मैं नहीं जानता था कि लौकी के निशान का क्या मतलब है। हान सेन ने थोड़ी देर सोचा और फिर से पूछा, मैं बहुत उत्सुक हूँ, वह अमर इतना शक्तिशाली है, मुझे डर है कि एक देवता भी ऐसा नहीं कर सकता, इसकी तुलना में मुझे नहीं पता कि वह कैसा दिखता है और वह किस तरह का मजबूत आदमी। ए, बैदी और पिंगजियान ने स्वाभाविक रूप से हान सेन के विचारों को देखा, लेकिन उन्होंने केवल यह सोचा की, हान सेन अमर की उत्पत्ती के बारे में उत्सुक था, और इसके बारे में कहीं और नहीं सोचा। पिंगजियन ने कुछ हद तक आत्मसंतुष्ट होकर कहा, मुझे नहीं पता की अमर किस जाती के हैं, लेकिन मुझे लगता है की, वे एक महान अस्तित्व होंगे जो सभी चीजों से परे हैं। जैसा की आपने कहा, स्वर्ग के देवता भी इसकी तुलना नहीं कर सकते। प्रतीक्षा की उपस्थिती अमर द्वारा अपने अनुसार बनाई गई है, लेकिन अमर का स्वभाव और रूप मेरे से हजारों गुना बहतर है। तो परी और मैं एक जैसे दिखने चाहिए है ना? वह पुरुष है या? महिला हान सेन ने पूछा, स्वाभाविक रूप से मैं बिलकुल वैसा ही हूँ, वे दोनों महिलाओं की तरह दिखते हैं। पिंग्जियन ने उत्तर दिया, क्या या एक महिला परी है? क्या उसने अपना नाम बताया हान सेन और अधिक उच्छुक? हो गया। एक अमर अमर है, तो आपको नाम की क्या ज़रूरत है? पिंग्जियान ने हान सेन को घूरते। हुए कहा, आप इतनी सारी अपरासंगिक बाते क्यों पूछ रहे हैं? यह अमर कानून बाई यूजिंग की नीव है। भले, यह हम स्वामी हों, हम अमर को नाराज नहीं कर सकते। कानून, अन्यता यह बाई यूजिंग द्वारा मिटा दिया जाएगा। क्या अब आप निश्चिंत हो सकते हैं? चुंकि यहां मामला है, इसलिए मैं उन्जेड अमर को जीवन और शरीर देने के लिए निश्चिंत हो सकता हूँ, लेकिन संभवता आप दोनों को यह भी पता होना चाहिए कि यहां मामला। कुछ दिनों का मामला नहीं है और मेरे पास निपटने के लिए अपनी खुद की चीज़े हैं, इसलिए मैं केवल। कभी कभार ही बाई यू में आ सकता हूँ। बीजिंग में एक बार हम हमेशा के लिए यहां नहीं रह सकते। हान सेन ने कहा, बाई दी ने थोड़ा सिर हिलाया, कोई बात नहीं, जब तक तुम्हें अपना वादा याद है। बस इतना है कि इस बार एक जेड अमर है, क्रिपिया उसे पहले मास और खून देना सुनिश्चित करें। हां, हान सेन पूछना चाहता था कि इस जेड अमर में ऐसा क्या खास है, लेकिन उसने इसके बारे में सोचने के बाद कुछ नहीं कहा। उसे तुरंत उस जेड अमर को देखने में सक्षम होना चाहिए, इसलिए जल्दबाजी करने की कोई जरूरत नहीं है। बाइडी और पिंगजियान ने हान सेन को जेड टैबलेट से दूर ले गए। हान सेन ने सोचा कि वह उसे बयू शहर या अन्य तीन शहरों में ले जाएगा, लेकिन कौन जानता था कि बाइडी उसे बारहवी मन्जिल पर ले गया। अजीब बात है, पिंगजियान और बाइडी के बीच संबंधों को देखते हुए बारहवी मन्जिल में, युक्सियन की स्थिती वुचेंग से कम होनी चाहिए। इतना महत्वपूर्ण युक्सियन वुचेंग के बजाए बयूलों में कैसे हो सकता है। हान सेन हैरान था, लेकिन उसने कोई सवाल नहीं पूछा। वहाँ बस जेड टावरों और शहरों के माध्यम से बैदी। और पिंगजियन का पीछा करता रहा। केवल एक चीज है जो हान सेन को बहुत भ्रमित करती है। बारहवी मन्जिल। पर पांच शहरों में सत्रह मास्ट रस्तर के जेड अमर होने चाहिए, लेकिन अब तक केवल पिंगजियन और बैदी दिखाई दिये हैं, और अन्य जेड अमर शुरू से अंत तक नहीं दिखाए गए हैं। जब वे पहली जेड बिल्डिंग में पहुँचे, तो बैदी और पिंगजियन रुक गए और जटिल आखों से पहली सफेद जेड बिल्डिंग को देखा। हान सेन वाइट, जेड बिल्डिंग की पहली मंजिल से कोई अजन भी नहीं है। जब वह अभ्यास करने के लिए जेंटियन पहले साया, तो उसने वाइट जेड बिल्डिंग में प्रवेश करने का अफसर लिया और साधना के लिए जेड उर्जा को अफशोशित करने के लिए पहली मंजिल में प्रवेश किया। आज की पहली सफेड जेड बिल्डिंग राजसी दिखती है, मुझे नहीं पता की कितनी बार, लेकिन जेड बिल्डिंग का सामान्य लेयाउट नहीं बदला है, यह अभी भी एक साथ मंजिला सफेड जेड बिल्डिंग है। वाइट जेड बिल्डिंग की पहली मंजिल बारवी मंजिलों में सबसे प्राथमिक जेड बिल्डिंग मानी जाती थी और यह केवल कुछ जेड उर्जा प्रदान कर सकती थी अन्य ग्यारवी मंजिलों की तुल्ना में यह थोड़ा सा असाधारन लग रहा था लेकिन बैदी और पिंगक्सियन के हावभाव को देख कर ऐसा लगता है कि पहली मन्जिल में कुछ असामान्य है बैदी जेड टौवर के गेट की ओर चला गया और बैयू टौवर का गेट अपने आप खुल गया हान सेन बैदी के साथ अंदर चला गया और तुरंत महसूस किया कि जेड टौवर में जेड उर्जा पानी की तरह थी शुद्ध और कोमल और यहाँ पहले से अधिक मजबूत थी अगर हान सेन उस समय यहाँ होते तो यहाँ की शुद्ध जेड उर्जा उन्हें सीधे राजा के पद पर पदोन्नत कर सकती थी यहाँ बहुत अच्छी जगह है अगर आप यहाँ आईस मसल जेड बोन तकनीक का अभ्यास करते हैं तो क्या आपको डर है कि आप शीर्श तर तक नहीं पहुचेंगे हान सेन ने मन ही मन अफसोस जताया यह अफसोस की बात है कि इन जेड अमर लोगों ने पहले ही इस जगह पर कबजा कर लिया है और इसे वापस लेना आसान नहीं हो सकता है तौवर के अंदर का, हिस्सा बहुत बदल गया है, न केवल आंतरिक स्थान बड़ा हो गया है, बलकि जेड आभा में जेलिफिश की तरह, उड़ती हुए जेड आत्माएं भी हैं, सेन ने करीब से देखा, वे जेड आत्माएं, शुद्ध जेड उर्जा का संगनन निकली, अगर वे उन्हें निगल सकते, तो वे निश्चित रूप से आईस मसल जेड बोन तकनीक के लिए बहुत मददगार साबित होती, यहां तक की हान सेन की आईस मसल जेड बोन तकनीक, जो पहले ही सीमा को तोड़ चुकी है, अगर उसे उन जेड आत्माओं की मदद मिल जाए तो सीमा तोड़ने की दर को बढ़ाने में इसका बहुत बढ़ा प्रभाव, होना चाहिए, मन्जिल जितनी उन्ची होगी, जेड उर्जा उतनी ही शुद्ध होगी, वे तीनों पहली मन्जिल की सबसे उपरी मन्जिल, पर पहुँच गए और बैदी और पिंगक्सियन रु देखने लगे, हान सेन की, निगाहे उनका पीछा करती रही, और उन्होंने गुमबत पर राहत में उकेरी गई एक जेड मूर्ती देखी, उस पर उकेरे, गए जीव बहुत अजीब थे, यह एक सफेद भेड थी, पूरा शरीर शुद्ध सफेद था, सींग सर्पिल की तरह घुमावदार, थे, यह विनम्र और शांतिपूर्ण लग रहा था, और भेड की जेड नकाशी से अंतहीन जेड उर्जा बह रही थी, जैसे की साफ जरने का पानी, महमहिम, कृपिया इसे पहले एक भौतिक शरीर दे, बाईदी ने गुमबत पर भेड, की जेड नकाशी की और इशारा करते हुए कहा, क्या यहाँ पहली मन्जिल पर जेड अमर शासक हो सकता है, हान सेन ने तुरंत कोई कदम उठाए बिना बाईडी से पूछा, बाईडी ने इनकार नहीं किया, बिलकुल, बाई यूजिंग ठीक, हो गई, यह एक साथ ठीक क्यो नहीं हुई, हान स इनने फिर पूछा, यह महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण बात, यहाँ है कि क्या आप इसे एक शरीर दे सकते हैं, बाईडी ने हान सेन को देखा और कहा, मैं केवल अपनी पूरी कोशिश कर सकती हूँ, लेकिन यह जेड अमर बहुत शक्तिशाली है, और मुझे पूरा भरोसा नहीं, ए, भले ही मैं सन्योक से सफल हो जाऊ, मेरी ताकत बहुत कम हो जाएगी, मुझे डर है कि मैं निकट भविश्य में अन्य जेड अमर को भौतिक शरीर नहीं दे पाऊंगी, पहले से ही हान सेन ने कहा, यह, ठीक है, महमहिम बस जाने दे और इसे करें, बाइडी ने बिना किसी भाव भंगिमा के शांति पूर्वक कहा, बाइडी ने कारण, बताने से इंकार कर दिया, और हान सेन के पास अपनी जिग्यासा को रोकने, अपने खून और नसो को चलाने, और गुंबत पर भेड की जेड नकाशी में सीमा तोडने की शक्ति को चला नहीं था। चुंकि भेड पहली मन्जिल का शासक है युक्सियन यह एक विश्वतोडने वाला प्राणी होना चाहिए जो पिंगजियान से कमजोर नहीं। है। रक्त और जीवन तंत्रिकाएं इसके शरीर को बदल सकती हैं और यहां तक की हान सेन को भी इस। पर कोई भरोसा नहीं है। पिंगजियान और बाइडी दोनों असाधारन लोग हैं और उनकी सीमा तोडने की दर बहुत अधिक। होनी चाहिए। यहां तक की हान सेन भी उन्हें मुश्किल से समझ सकता है। हान सेन ने भाई यूजिंग के युक्सियन को एक शरीर प्राप्त करने में मदद करने के लिए सहमती व्यक्त की जिसका कारण यह था कि वहां भाई यूजिंग की शक्ती का उप्योग करना चाहता था। किन शिव और शेन लुआन हुई की ताकत आश्चर्य जनक है और हान सेन की ताकत का अकेले मुकाबला करना मुश्किल हो सकता है। अगर वह बाई यूजिंग को पा सकता है यूजिंग की मदद से उसे भविश में शेन लुआन हुई का सामना करने में अधिक आत्म विश्वास मिलेगा भेड़ जेड मूर्ती में सीमा तोड़ने वाली शक्ती की एक सतत धारा प्रवाहित हुई आधे घंटे के बाद भेड़ जेड मूर्ती ने बिलकुल भी प्रतिक्रिया नहीं की और काले जेड जानवर पर असामा न्यताएं दिखाई नहीं दी ऐसा लगता है कि रक्त रेखा जीवन तंत्रिका की सीमा तोड़ने कीदर बहुत कम है और इस शक्तिशाली सीमा तोड़ने वाले प्राणी पर प्रभाव बहुत सीमित है हान सेन मन ही मन उदास था लेकिन बात यहां तक पहुँच गई है हान सेन हार नहीं मान सकता अगर वह अब मना कर देता है तो मुझे नहीं पता की बैदी और पिंग्जियन सीधे उसके खिलाफ हो जाएंगे या नहीं रक्त और जीवन तंत्रिकाओं को बाहर निकालते हुए उसने डोंगक्सवान जिंग को खोला और भेड की मूर्ती की संग्रचना का विशलेशन करना शुरू किया पहले भेड के शरीर की संग्रचना को अलग करने की कोशिश की और फिर धीरे-धीरे उसे रुपांतरित किया हाला की डोंग्जवान जिंग की जाकियों के नीचे हान सेन को यह देख कर आश्चर्य हुआ की भेड की जेड नकाशी का शरीर का विक्टन लगभग सही था बिना किसी दोश के जैसे कि यह देवताओं का सावधानी पूर्वक काम था जिसमें कोई दोश नहीं था क्या शक्तिशाली शरीर है हान सेन बहुत खुश था ऐसा नहीं है कि हान सेन ने भेड के शरीर का विशलेशन करने का कोई तरीका खोज लिया लेकिन क्योंकि यह शरीर इतना सही है इसलिए तूटने की दर 95% से अधिक हो सकती है सीमा तोड़ने की दर चाहे कितनी भी अधिक क्यों न हो इसका हान सेन से कोई लेना देना नहीं है भले ही वह शरीर के रहस्य को देख सके लेकिन उसे कोई थोस लाब नहीं मिलेगा लेकिन भेड की मूर्ती शुद्ध जेड शक्ती है और हान सेन को इसकी शारिरिक संग्रचना और जेड शक्ती के काम करने के तरीके से बहुत प्रेरना मिली अगर मैं भेड की जेड प्रणाली की शक्ती संग्रचना से सीखता हूँ, तो यहां मेरी बर्फ की मांसपेशियों और जेड हड़ी की तकनीक को भैतर बनाने में सक्षम होना चाहिए, हान सेन ने अपने दिल में सोचा और चुपके से बर्फ की मांसपेशियों और जेड हड़ी की शक्ती को सक्रिय कर दिया अतीत में उन्होंने बर्फ की मांसपेशियों और जेड हड़ीयों की खेती करने के लिए बाई यूलों की जेड उर्जा को अफशोशित किया हाला कि दोनों की ताकत बिलकुल समान नहीं है, लेकिन दोनों में जेड सिस्टिम की विशेश्टाएं हैं। हान सेन ने भेड की जेड प्रणाली की शक्ती संगरचना की पूरी तरह से नकल नहीं की, लेकिन इसकी कुछ सल्टा उधार ली। एक सीमा तोड़ने वाले प्राणी के शरीर और शक्ती को पूरी तरह से एकी कृत किया गया है, इसके शरीर का अध्ययन, करना इसकी शक्ती का अध्ययन करने के बराबर है, डोंगक सुआन सूत्र का कुछ समय तक पूरी तरह से विशलेशन नहीं किया जा सकता है, और रहस्य क केवल एक हिस्सा धीरे-धीरे विशलेशन किया जा सकता है। उसी समय रक्त और जीवन तंत्रिकाओं का उप्योग भेड की जेड नकाशी के शरीर पर आक्रमन करने के लिए किया जाता है। एक और समझ के रूप में मूल रूप से यह हान सेन के लिए कठिन काम था लेकिन अब इससे हान सेन को लाब हुआ है। हान सेन आसानी से हार मानने को और भी अधिक अनिच्छुक है। भेड का पुनरुथान केवल प्रवृत्ति का लाब उठाना है। इसकी शक्ती को देखना हान सेन का मुख्य उद्देश्य है। भेड का शरीर बहुत परिपूर्ण। ए और हान सेन की प्रगती बहुत धीमी है। लेकिन इसके बावजूद हान सेन ने बहुत कुछ हासिल किया है। इस शरीर की सीमा तोडने की दर्ष शायद मेरी कलपना से अधिक है। यहां एक सौ परसेंट के बहुत करीब हो सकता। हैं अधिक्तम यह केवल बारा परसेंट का अंतर है। एक जेड अमर भगवान पहले से ही इतना भयानक है। यदि बाई, समराट और अन्य सभी के पास ऐसा स्तर है, तो इस बल की ताकत अकलपनिय है। और यह दिव्य परिशद से कमजोर नहीं है। वह अमर किस तरह का चरित्र है, जो इतना भयानक प्राणी बना सकता है। यहाँ पहले, क्या था? किस तरह की शक्ती बाई यूजिंग को यहाँ बंद कर सकती है? हान सेन संदेह से भरा था। हान सेन की बरफीली मानसपेशी और जेड हड़ी पवित्र और शुद्ध हैं, भेड की तरह शुद्ध, लेकिन भेड के शरीर। में एक अजीबोगरीब संदेह होती है, जो भेड के जेड शरीर के घनत्व और ताकत को हान सेन के जेड शरीर के समान बनाती है, हालां कि यहाँ बरफ की मानसपेशी और जेड हड़ी की तुलना में अधिक कठोर और ठोस है? इस चमतकारी संरचना के साथ भेड के जेड शरीर में हान सेन की तुलना में बहुत मजबूत रक्षा होगी, यदि दोनों एक ही प्रभाव को सहन करते हैं, इससे हान सेन को अदभुत महसूस हुआ, उन्होंने भेड के जेड शरीर का विशलेशन करना जारी रखा, रहस्यो को समझने की कोशिश की, यदि बर्फ की मानसपेशी जेड हड़ी भी इस संरचना का उप्योग कर सकती है, तो सीमा तोडने की दर बहुत बढ़ जाएगी, और यह सीधे सौ से अधिक हो सकती है, तीस बटा दस की सीमा सीमा तोडने की शक्ति को भौतिक बनाती है, और सीमा तोडने की उच्चदर को प्राप्त करना भी संभव है, आखिरकार यह एक ऐसा शरीर है, जो पूर्ण सीमा तोडने वाले शरीर के बहुत करीब है, और इसमें ऐसी विशेश्टाएं हैं, जो बर्फ की मासपेशियों और जेड हड़ीयों के समान है, अवसर वास्तव में द अगर वह भेड के शरीर की संगरचना को नश्ट नहीं कर सकता था, तो वह उसमें छिपी गुप्ट संगरचना को भी नहीं देख सकता था, रक्त और जीवन तंत्रिकाएं घुसपैठ करती रही, लेकिन प्रभाव संतोष जनक नहीं था, लगभग दो घंटे के बाद, रक्त और जीवन तंत्रिकाओं ने भेड की जेड नकाशी पर सुई की नोक से भी छोटा एक लाल धबबा, छोडा, जिसे देखने के लिए लगभग एक आवर्धक कांच की आवशकता थी, लेकिन यह इतना छोटा लाल बिंदु था की, हान सेन खुश हो गया, डों थोड़ी सी घुस गई, बस इस छोटी सी बात ने हान सेन को भेड की जेड नकाशी के जेड शरीर का रहस्य देखने दिया, भेड की जेड नकाशी की जेड शरीर संगचना ठोस नहीं है, बलकि अंदर से खोखली है, खोखली संगचना, हान सेन बहुत खुश हुआ, बिजल शक्ति की खपत के बावजूद उसने शक्ति को इसमें रिषने दिया। खोखली संरचना वास्तव में ताकत में सुधार कर सकती है, लेकिन यह पूर्ण नहीं है। भेड जेड शरीर का रहस्य निश्चित रूप से अधिक है उससे कहीं ज्यादा। जल्द ही हान सेन को पता चला की भेड का जेड शरीर पूरी तरह से खोखला नहीं था और रक्त और जीवन तंत्रिकाओं की शक्ति को जल्द ही फिर से बाधाओं का सामना करना पड़ा। और हान सेन केवल घुसने की पूरी कोशिश कर सकता था। भगवान बैदी क्या आपको लगता है कि वह ऐसा कर सकता है। बैदी ने हलके से कहा यह सबसे अच्छा है अगर वह ऐसा कर सकता है। अगर वह नहीं कर सकता तो उसकी शक्ती बहुत अधिक खपत होने के बाद उसे चुटकी लेना बहुत आसान होगा। भले ही उसकी शक्ती मेश परी को बहाल करने के लिए परियाप्त न हो फिर भी वह उन्ही युक्सियन को एक भौतिक शरीर और आत्म जाग्रुकता प्राप्त करने में मदद कर सकता है जो हमारे लिए भी एक बड़ी मदद है बाई यूजिंग मेरे स्वामी बुद्धिमान है तभी पिंग जियान ने बाई दी के इरादों को समझा कोई फर्क नहीं पड़ता की हान सेन परीमेश को बहाल कर सकता है या नहीं या उनके लिए अच्छा होगा और बुरा नहीं होगा हान सेन स्वाभाविक रूप से जानता था कि बैदी उतना बातूनी नहीं हा जितना वह सता पर दिखाई देता था और वह अपनी खुद की ताकत का बहुत अधिक उपभोग करने का इरादा नहीं रखता था कम से कम उसे बाई यूजिंग को मारने के लिए अपनी ताकत बचा कर रखनी थी हालांकी भेड के जेड शरीर के रहस्य ने हान सेन को अपना मन बदल दिया भले ही वह अपनी ताकत खत्म कर दे, फिर भी उसे रहस्य में जाकना था, अन्य था वह इस अवसर को खो देगा, मुझे नहीं पता कि भविश्य में ऐसा कोई अवसर मिलेगा या नहीं एक प्राणी जो एक पूर्णा, सीमा तोडने वाले शरीर के करीब है, उसे बिना हिलडले अध्यान करने दे, ऐसे अवसर निश्चित रूप से अकसर नहीं होंगे भले ही हान सेन ऐसे उननत सीमा तोडने वाले प्राणी को मार सके, यह बेकार है मृत सीमा तोडने वाले जानवर की शक्ती खो गई है, और अनुसंधान मूल्य बहुत कम हो गया है, और विचलन बहुत अधिक है हान सेन के स्तर पर थोड़ा विचार एक बड़ी कीमत चुका सकता है, इसलिए हान सेन लाश का अध्यान करने का जोखे मुठाने को तयार नहीं है डौंगक सुआन जिंग के सहयोग से रक्त और जीवन तंत्रिकाए थोड़ा बहुत अंदर घुज गई और प्रवेश की निश्चत रूप से यह सिर्फ एक खोखली संगरचना नहीं है, हान सेन ने पाया कि भेड के जेड का शरीर न केवल खोखला है, बलकि इसमें खोखली संगरचना के कई रूप भी है संगरचनाओं का सन्योजन है, चूकि भेड के जेड का शरीर एक मृत वस्तू की तरह गतिहीन होता है, इसलिए यह जानना मुश्किल है कि इन संगरचनाओं का उप्योग किसलिए किया जाता है, हान सेन ने लगातार चार दिन और पांच रात काम किया और लगभग अपनी ताकत खोदी, इसलिए उसके पास रुकने के अलावा कोई विकल्प नहीं था, ऐसा नहीं है कि हान सेन बीच में आराम नहीं करना चाहता, लेकिन भेड़ जेड शरीर वास्तव में अजीब है, जब तक हान सेन की ताकत थोड़ी शिथिल होती है, भेड़ जेड शरीर की संग्रचना अपने आप ठीक हो जाएगी, इसलिए हान सेन केवल जारी रख सकता है, अन्यता मौजूदा परिणाम भी गायब हो जाएंगे, यहां देखकर की हान सेन ने बहुत अधिक वजन कम कर लिया है, उसकी आखे खून से लाल हो गई है, और उसकी आखों की कोठरिया धनसी हुई है, ऐसा लग रहा है कि उसने जरूरत से ज्यादा टाकत खींच ली है, बैदी और पिंग्जियन थोड़ा हिल गए, उन्हें उम्मीद नहीं थी कि हान सेन अपना सर्वश्रेष्ट प्रदर्शन करेंगी, और वे उनके द्वारा कोई कदम उठाने के अवसर का लाब उठाने से भी नहीं डरते थे, इससे उन्हें हान सेन के प्रती और अधिक लगाव महसूस हुआ, मुझे वास्तव में खेद है, मेरी सीमा तोड़ने की दर अभी, भी बहुत कम है, और अब मैं इस जेड अमर के शरीर को हिला नहीं सकता, हान सेन ने एक, व्यंग्यात्मक मुस्कान के साथ अपना सिर हिलाया, कोई बात न चीजों के बारे में बात करो, बैदी ने रुक कर कहा, तियांगों में बहुत से जीव हैं, जो जीवन और आत्मा से जुड़े हुए हैं, अगर तुम्हें उनकी जरूरत है, तो बस शिकार पर जाओ, इससे तुम्हें, कुछ मदद मिलनी चाहिए, बहुत बहुत धन्यवा हान सेन को तुरंत बहुत अच्छा लगा, न केवल उसे भेड के जेड शरीर के कुछ रहस्य मिल गए, बलकि उसे सीमा तोडने वाला जीन भी मिल गया, जिसे एक पत्थर से दो पक्षियों को मारने वाला कहां जा सकता है, हाला कि हान सेन की शक्ती बहुत कम हो गई है, अग अगर वह अब सीमा तोडने वाले का शिकार करता है, तो उसे सीमा तोडने वाला खा सकता है, इसलिए हान सेन पहले अपनी ताकत ठीक कर सकता है, और फिर सीमा तोडने वाले का शिकार करने पर विचार कर सकता है, बैदी के जाने, के बाद केवल पिंग्जियन ही पहली मंज पर हान सेन के साथ रहा यहां की जेड क्यूई शुद्ध और दोश्रहित है और यह तुम्हारे शरीर की रिक्वरी के लिए बहुत फाइदे मंद होगी तुम्हें पहले यहां आराम करना चाहिए पिंग्जियन ने जेलिफिश जैसी जेड आत्माओं की ओर इशारा किया और क लेकिन इसे सिर्फ इसलिए मत खाओ क्योंकि तुम जेड क्यूई के लालची हो वे जेड क्यूई आत्माओं हालाकि वे शुद्ध जेड क्यूई का सार हैं उन्होंने पहले से ही आध्यत्मिक जेतना का एक निशान पैदा कर दिया है अगर तुम उन्हें खाओगे तो ना स एकिक्रित हो जाएगी बलकि उसका हलका सा निशान भी तुम्हारे शरीर में समा जाएगा अगर तुम्हारी आध्यात्मिक चेतना भी तुम्हारी आत्मा में एकिक्रित हो जाएगी तो यह तुम्हारे लिए अच्छी बात नहीं होगी तुम्हारी सलाह के लिए शुक्रिय अगर इसे विदेशी आध्यात्मिक ज्ञान के साथ एकी कृत किया जाता है तो इसकी अपनी आत्मा में कई समस्याइं पैदा होंगी और यहां आत्मव्यक्तित्व के इनकार का कारण भी बन सकता है जो वास्तव में बहुत ख़तरनाक है यहां ऐसा है जैसे एक व्यक्ति के पास दूसरे व्यक्ति की याददाश है और दोनों तरह की याददाश इस व्यक्ति को प्रभावित कर रही है जिससे इस व्यक्ति को अपने बारे में संदे होगा कि वह कौन है हलके वाले विभाजित व्यक्तित्व की ओर ले जा सकते हैं और भारी वाले इसे नकार देंगे आंकार व्यक्तित्व खास तौर पर हान सेन जैसे लोगों के लिए अगर उनकी आत्मा में कोई दोश है तो जब वे किसी असली ताकतवर व्यक्ति से लड़ेंगे तो इस दोश के कारण उनके हारने की संभावना है इसलिए जब तक कि यह आत्माओं को भस्म करने की क्षमता वाला प्राणी न हो अधिकांश प्राणी अन्य प्राणियों की आत्माओं को मिलाने के लिए तयार नहीं होते जीवन की आत्मा के अस्तित्वा ने हमेशा हान सेन को बहुत हैरान किया है यह किस तरह की चीज है और यह प्राणियों को जीवन की आत्मा के साथ विलै क्यों कर सकती है नकेवल प्रभावित नहीं होती है बलकि सीमा को तोड सकती है और मजबूत बन सकती है हान सेन ने अपनी भस्म शक्ती को बहाल करने के लिए ZQE को अवशोशित किया क्योंकि ZQE बहुत शुद्धौर विशाल था हान सेन ने इसे आइस मसल ZBone तकनीक के साथ अवशोशित किया और शक्ती बहुत जल्दी ठीक हो गई आधे दिन में यह फिर से अपनी चरम अवस्था में पहुँच गया हान सेन उन लटकते द्वीपों पर सीमा तोडने वालों का शिकार करने जा रहा था उसने पहले ही पिंग जियान से पूछ लिया था और सीमा तोडने वालों का बाई यूजिंग से कोई लेना देना नहीं था बाई यूजिंग ने भाग्य की आत्मा के आक्रमन के कारण सील तोड़ दी लेकिन भाग्य की आत्मा पिंग्जियन और बैदी को प्रभावित करने के लिए परियाप्त नहीं थी अंदर का जेड अमर एक ही चीज नहीं है यह सिर्फ इतना है कि वे बायूजिंग में युक्सियन से डरते हैं ताकि वे शांती से रह सकें पिंग्जियन के पहले प्रकट होने का कारण हान सेन द्वारा मारे गए सीमा तोडने वाले के कारण नहीं था बलकि इसलिए था क्योंकि हान सेन ने ब्लैक समराट को मार दिया था पहली मंजिल से निकलने के बाद हान सेन एक तैरते हुए द्वीप की ओर बढ़ गया चूंकि उसके पास सीमा तोडने वाले का शिकार करने और उसे मारने का अवसर था इसलिए हान सेन के पास इसका अच्छा उप्योग न करने का कोई कारण नहीं था वह यह भी जानना चाहता था कि सीमा तोडने वाले जीन सुपर मॉन्स्टर में कितने भरे होंगे आत्मा शरीर का किस तरह का प्रभाव होता है पिंग जियान ने हान सेन का पीछा किया और हैंगिंग आइलेंड की और बढ़ गया नाम के लिए वह हान सेन को सीमा तोडने वाले का शिकार करने में मदद कर रहा था अगर हान सेन को कुछ हो गया वास्तव में वह हान सेन को भागने से रोकने के लिए हान सेन की निगरानी कर रहा था हाला कि हान सेन ने अच्छा प्रदर्शन किया लेकिन उन्होंने अपनी सतर्कता पूरी तरह से कम नहीं की हान सेन भागना नहीं चाहता था, अन्य था, जब वह था तब भीपरी जाल में फंस कर, उसके पास भागने की क्षमता होगी लटकते द्वीप की ओर उड़ते समय, हान सेन ने अन्जाने में शून्य पर नजर डाली, जहां 33 दिन स्थित थे, जब से 33 दिन प्रकट हुए हैं, तब से समय समय पर भयानक जीव इसमें भागते रहे हैं, लेकिन उस तरह की क्षमता वाले जीव बहुत कम हैं, इसलिए उन दिनों में अधिक हैं, और फिर कम और कम, जैविक जटके के बाद से 33 दिन, हान सेन ने कई दिनों तक 33 दिनों पर ध्यान नहीं दिया था, लेकिन आज उसका दिल अचानक हिल गया, जैसे की कुछ उसे आकरशित कर रहा था, और उसने अवचेतन रूप से 33 दिनों की ओर दे हान सेन का चहरा सदमे से पीला पड़ गया, सामराज्य के ब्रहमांड की ओर से एक छोटी लड़की एक उड़ने वाली मचली पर सवार थी, अपनी बाहों में एक लाल, बिल्ली का बच्चा पकड़े हुए और 33 स्वर्ग की ओर उड़ रही थी, बावेर, हान सेन ने तुरंथी लड़की, को बावेर के रूप में पहचान लिया, यह तो छोड़िये की उसके बगल में फेयू और किट्टी भी थे, इसलिए, यह स्वीकार करना बिल्कुल असंभव था कि वहाग गलत थी, बावेर, मैं नहीं जा सकती, हान सेन के पास यहाँ, सोचने का समय नहीं था कि बावेर 33 दिनों के लिए क्यों जाएगी, और सीधे तारो वाले आकाश के टेलिपोर्ट, का उप्योग करके तियान-तियान महल से बाहर निकल गई और उसी समय चिल्लाई, पिंगजियान ने सोचा की हान सेन भागना चाहता है, इसलिए उसने तुरंथ जाल लगाने वाले परी जाल को बाहर निकाल दिया, जिसने तुरंथ ही आसपास के स्थान, को सील कर दिया, जैसे कि तारो वाला आकाश रेशम के जाल के नीचे एक पिंजरा बन गया हो, जिसमें हान सेन फंस गया हो, हान सेन ने इसके बारे में सोचा भी नहीं, और सीधे एक सुपर स्पिरिट बॉडी में बदल गया, लगभग एक सौ की तूटने की दर वाली बाधा तोडने वाली सशस्त्र परिजाल उसके शरीर से होकर गुजरी, और कोई भी सुपर स्पिरिट बॉडी नहीं थी जो हान सेन को रोक सके, पिंगजियान हैरान रह गया, और तभी, उसे पता चला की हान सेन के पास फंसी परिजाल की बेडियों से भागने की क्षमता थी, हान सेन ने तारों वाले आकाश को हिलाया, एक पल में शून्य में भाग गया, 33 दिनों की अद्रिश्य बाधा के, पास आया, और बाउर की दिशा में चिलाया, बाउर, अंदर मत जाओ, लेकिन ऐसा लगता है कि उसके और बाउर के बीच एक बड़ी कब्र की तरह केवल 33 दिन है, लेकिन वास्तव में यह दो अलग-अलग दुनियाएं हैं, और उसकी आवाज बाउर को बिलकुल भी नहीं सुनाई देती, यह देखकर कि बाउर उडने वाली मचली की पीट पर बैठा, 33 दिन की बाधा को आसानी स पार कर गया, और 33 दिनों के भीतर एक बड़ी कब्र में गायब हो, गया, हान सेन हैरान और क्रोधित हो गया, हाला कि मुझे अभी भी याद है कि श्री बाईने मेरे दिल, मैं क्या कहा था, अगर वहां 33 दिनों के लिए प्रवेश करता है, तो एक तबाही होगी, और यह एक संकीर्ण भागने का अंत हो सकता है, लेकिन इस समय, हान सेन को इससे कोई फर्क नहीं पड़ा, उसने अपने दांत पीस लिए और 33 दिनों की और भागा, 33 दिनों की बाधा सुपर भगवान और आत्मा शरीर के लिए बेकार थी, इसलिए हान सेन आसानी से अंदर भाग गया, जिस क्षण उसने बाधा पार की, हान सेन को एक बहुत बड़ा चूशन बल महसूस हुआ, यहां तक की, उसका सुपर गौड स्पिरिट बोडी भी चू नीच लिया गया, दिंग, एक करकश धनी के साथ, हान सेन का शरीर चटानी जमीन से टकराया, लेकिन हान सेन को जो अजीब लगा, वह यहां था कि उसका शरीर सीधे चटान में डाला गया था, यहां सही है, यहां प्लगिन था, और, जल्धी हान सेन को एहसास हुआ कि उसके शरीर में कुछ गडबड है। डॉंग अक्सुआन आभा ने खुद को स्कैन किया और हान सेन लगभग आश्चर्य में उच्छल पड़ा। हान सेन आसपास के वातावर्ण से कोई अजनबी नहीं है। हर जगह जमीन में हत्यार डाले गए हैं जैसे हत्यारों का एक अंथीन ज स्वर्ग होना चाहिए जिसे तलवारों का स्वर्ग भी कहा जाता है। हान सेन यहां युद्ध के देवता को मारने में था। युद्ध के देवता की आत्मा प्राप्त की और यहां इंच एश तलवार भी खीची। यह सिर्फ इतना है कि हान। सेन इस बार आया था लेकिन यहां पहले से बिलकुल अलग था। उसका शरीर हत्यार में बदल गया और उसे हत्यारों के जंगल में डाल दिया गया। हान सेन ने अपने शरीर को बहाल करने के लिए अपनी शक्ती का उप्योग करने की कोशिश की लेकिन उसने सभी प्रकार की शक्ती का उप्योग किया लेकिन यहाँ बेकार था, यहाँ तक कि सुपर गौड स्पिरिट बॉडी भी उसके शरीर को सामान्य नहीं कर सकती थी, हान सेन को अब खुद को ध्यान से जांचना था, हालांकि वह एक हत्यार बन गया, वह अभी भी सभी प्रकार की शक्ती का उप्योग कर सकता है, लेकिन उ परतमान उपस्थिती तुरंत, उसके दिमाग में प्रतिबिम्बित हुई, गहरे काले रंग का चतुषकोनिय ब्लेड वाला शरीर, यहाँ तक की हैंडल भी काले कोईले, के रंग का है, दूर से देखने पर ऐसा लगता है, जैसे जमीन में आग की छड़ी डाली गई हो, प गया, हान सेन को अपने दिल में बेहद अजीब लगा, गदा एक तरह का हत्यार है जिसका इस्तमाल इंसानों द्वारा, शायद ही कभी किया जाता है, हालांकि हान सेन ने गदा का इस्तमाल किया है, लेकिन यह सिर्फ आकस्मिक उप्योग के लिए है, और उसने कभी भी असल गदा तकनीक का अभ्यास नहीं किया है, तीन हत्यार जिन में वह सबसे, अच्छा है, वे हैं धनुष और बान, चाको और तलवार, लेकिन वह इन तीन हत्यारों में नहीं बदल गया है, बलकि एक गदा बन गया है, और यह अभी भी एक अगोचर गदा है, ऐसा लगता है कि अपने स्रोत, पर लोटने के 33 दिनों के बाद, इसने अपनी असली शक्ती दिखाई, जब मैं इसमें प्रवेश करता था, तब भी, मैं बिंग रेन तियान की शक्ती से दबा हुआ था, और एक गदा में बदल गया था, वे अन्यजीव, जो अंदर घुसे, मुझे डर है कि वे सभी मेरी तरह ही हत्यारों में बदल गए हूंगे, अपने दिल में, सोचते हुए, हान सेन ने अपनी ताकत इकठी की और अपने शरीर को चट्टान से बाहर जाने देना चाहता था, भले ही वह अब एक गदा है, लेकिन उसकी ताकत से उढ़ना मुश्किल नहीं होना च वह गदा शरीर को चट्टान से उडाने, मैं विफल रहा और यहां गतिहीन रहा, हान सेन बुराई में विश्वास नहीं करता है और अपनी पूरी ताकत से डौंगकसुआन सूत्र चलाता है, डौंगकसुआन आभा के नियंत्रण से चार फुट लंबी गदा की तो बात ही चोडिये यहां तक, कि एक तार्किय युद्धपोत या एक ग्रह भी डौंगकसुआन की आभा से नियंत्रित होकर प्रकाश की गती से उड़ सकता, हाला की कोई फर्क नहीं पढ़ता कि वह कितना शक्तिशाली है, हान सेन ने बहुत कोशिश की, गदा का शरीर, केवल हिंसक रूप से हिल गया और ब्लेड की हलकी सी आवाज आई, लेकिन यहां अभी भी चटान से एक, इंच भी बाहर नहीं निकल पाया, अपने प्रयासों को बरबाद मत करो, तुम अब बिंग्रेंटियन के नियोमों की शक्ती से, एक हथियार में बदल गए हो, जब तक तुम्हा भव और नामुम्किन है, हान सेन के दिमाग में, एक आवाज गुनजी, हान सेन चौक गया, और डोंगक सुआन आभा का उप्योग करके चारों और खोज की, लेकिन कोई अन्या, प्राणी नहीं मिला, क्या तुम इसे इतने करीब से नहीं देख सकते, क्या बेवकूफ आद हान सेन को अचानक समझा गया, डोंगक सुआन की, आभा ने फिर से नजर डाली, और जल्द ही उसे कुछ हजीब लगा, एक तलवार उससे तीन मीटर से भी, कम दूरी पर एक चट्टान पर अटकी हुई थी, तलवार का सिर्फ एक फीट लंबा बलेड और मूट बाहर यह एक प्राचीन कांस्य तलवार थी जिसके मूट के अंत में एक अंगूठी थी, उपर एक लाल तलवार का लटकन भी है, तलवार का शरीर बैंगनी लाल है, यह तामबे से बना हुआ लगता है, आकार बहुत बढ़िया है, लेकिन यह तलवार की उगरता को नहीं खोता ह यहां तक कि जो लोग तलवार नहीं जानते वे भी बता सकते हैं कि यहां एक अच्छी तलवार है, शायद एक मशूर तलवार भी, इस समय तामबे की तलवार का लटकन हवा में लहरा रहा था, जो काफी सुन्दर लग रहा था, हान से ने डौंगकसुआन की आभा वाली त विचारों की एक अजीब लहर को बाहर निकाल रही थी, जिसने अपने विचारों के माध्यम से हान सेन से समवाद किया, वह तामबे की तलवार होनी चाहिए, हत्यारों के स्वर्ग, में प्रवेश करने वाले प्रत्यक प्राणी को बक्षा नहीं जाएगा, और वह एक हत्य हत्यार बन जाएगा, यहां तक की देवता, भी, जब तक कोई हमें बाहर नहीं निकाल सकता, हम हमेशा जमीन में फसे एक हत्यार ही रहेंगे, तामबे की, तलवार ने एक और भेजा सोचा, चुंकि ब्लेड हेवन में प्रवेश करने वाले सभी जीव हत्यार बन जाएंगे तो और कौन? यहां आकर हमें बाहर निकाल सकता है, हान सेन ने व्यंग्यात्मक मुस्कान के साथ जवाब दिया, तामबे की तलवार ने थंडे स्वर में कहा, यहां वास्तव में अज्ञानता है, यहां सच है कि बाहरी लोग हत्यार बन जाएंगे, लेकिन इस हत्यार के आक स्वदेशी जीव हैं, क्या वहां है? हान सेन ने आश्चरि से पूछा, पिछली बार जब वह बिंग्रेंटियन आया था, तो उसने कोई भी देशी जीव नहीं देखा था, बिंग्रन जीन के अलावा, यहां कोई अन्य देशी जीव नहीं है, और अब जब वह भी हत्यार जीन प्रजाती का सदस्य बन गया है, तो वहां वास्तव में, यहां नहीं सोच सकता कि कोई भी देशी जीव कहा है, बेशक वहां है, जिटोंग तलवार की आवाज तिरसकार पूर्वक आई, तुम सच में अज्ञानी और मूर्ख हो, 33 दिन दो ब्रहमांडों का केंद्र है तुम सकारात्मक और नकारात्मक ब्रहमांडों से एक ही समय में जीवन शक्ती प्राप्त कर सकते हो, जीवन रूप सकारात्मक लोगों की तुलना में अधिक सम्रिद्ध है, विरोधी ब्रहमांड कुछ नहीं से भेतर है, इसलिए कोई स्वदेशी जीव कैसे नहीं हो सकता, हान सेन को लगा की मूल स्रोत पर लोटने के 33 दिनों के बाद एक नए जीवन का जन्म होना सामान्य बाद है और तामबे की तलवार ने जो कहा वह गलत नहीं था महामहिम अच्छी तरह से सूचित और जानकार है आप एक असाधारन अस्तित्व होना चाहिए लगाना चाहता था तामबे की तलवार ने गर्व से कहा यह देवता आकाश और प्रित्वी में एक अजे प्रतिद्वन्द्वी है उसे स्वर्गिय राजा और लाओ जी कहा जाता है आप मुझे स्वर्गिय राजा या लाओ जी कह सकते हैं ओ, हान सेन इसे स्वाभाविक रूप से सुन सकता था जिटोंग तलवार सिर्फ बक्वास थी भले ही उसने दो ब्रहमांडों में किसी प्रसिद्व व्यक्ति को न देखा हो लेकिन उसे इसके बारे में सुनना चाहिए था जियान मिंग स्पष्ट रूप से उसका फाइदा उठाना चाहता था जूनियर, तुम कौन हो? यह देखकर की हान सेन ने कोई जवाब नहीं दिया जिटोंग जियन ने खुझ से पूछा मैं बस एक मामूली व्यक्ति हूँ मैंने कोई बड़ा काम नहीं किया है इसलिए मेरे पास करने के लिए कुछ भी नहीं है मजे के लिए कुछ देवताओं को मारना भूख लगने पर खाने के लिए कुछ सीमा तोडने वाले जानवरों को भुनना और जब मैं ठक जाता हूँ तो देवताओं और अराजक्ता समाज के उपाध्यक्ष को मेरे कंधे दबाने देना, हान सेन ने कहा बस इसे उड़ा दो, जिटोंग जियान ने घेना से नाक भौ सिकोडी यह सोच करकी हान सेन उसकी तरह बकवास कर रहा था, जान बूच कर अपनी असली पहचान नहीं बता रहा था हान सेन ने अब तामबे की तलवार पर ध्यान नहीं दिया, और डोंगक सुआन आभा को फैलाया, तामबे की तलवार द्वारा उलिखित मूल प्राणियों को खोजने की कोशिश की, उसकी ताकत के साथ यहां अपनी तलवार खीचने के लिए एक मूल निवासी को जबरन नियंतरित करना मुश्किल नहीं होना चाहिए, लेकिन जब डोंगक सुआन की आभा फैली, तो हान सेन को एहसास हुआ की चीजें उतनी सरल नहीं थी, जितनी उसने कलपना की थी हथियारों के आसपास के जंगल ने एक शक्तिशाली, आभा को बाहर निकाल दिया, और प्रत्येक हथियार की अपनी आभा थी डोंगक सुआन की आभा आभा की एक श्रिंखला से कमजोर हो गई थी, और यह केवल दस मील से कम तक फैली हुई थी, और यह फैलना जारी नहीं, रख सकती थी यह सिर्फ अवलोकन क्षमता है, यदि आप स्वदेशी प्राणियों को नियंत्रित करने के लिए आभा का उप्योग करना चाहते हैं, तो दूरी केवल कम होगी हान सेन की रहस्य में आभा को महसूस करते हुए, तामबे की तलवार ने फिर कहा, अपने प्रयासों को बरबाद मत करो, यह मत कहो कि हत्यारों के जंगल में घुसना तुम्हारी शक्ती के लिए मुश्किल है, भले ही तुम घुस सकते हो, उन मूल निवासियों को नियंत्रित करना असंभव है वे मूल निवासी बिंग्रेंटियन के संग्रक्षण में हैं, यदि आप उन्हें ले जाते हैं, तो वे बिंग्रेंटियन के नियोमों से दब जाएंगे यह सुनकर हान सेन ने भौहें, सिकोडी, यदि आप उन मूल निवासियों को नियंत्रित करने के लिए शक्ती का उप्योग नहीं कर सकते हैं, तो आप उन्हें कैसे आने और हमें बाहर निकालने दे सकते हैं, जैसे ही तामबे की तलवार कुछ कहने वाली थी, उसने अचानक एक छोटी सी फुस्फुसाहट की और फिर ब्लेड थोड़ा कामपने लगा वास्तव में, हान सेन ने इसे तामबे की तलवार से पहले ही महसूस कर लिया था, जिससे हान सेन थोड़ा हैरान हो गया उनसे पांच सौ मील से भी कम दूरी पर एक छोटी लड़की थी जो केवल साथ या आठ साल की लग रही थी, कवच पहने हुए थी, और लड़ रही थी ब्लेड के जंगल से चलो क्या यह थर्टी-थर्ड हेवन का निवासी है आप इसे कैसे देखते हैं यह एक मानव लड़की है हान सेन को थोड़ा अजीब लगा 33 दिनों में प्रारंभिक अवस्था में लौटने से पहले उसने 33 दिनों में एक भी मानव आकृती नहीं देखी थी लेकिन अब उसने एक छोटी लड़की देखी जो एक मानव जैसी लग रही थी जिसने स्वाभाविक रूप से उसे थोड़ा आश्चर यचकित किया यदि मनुष्य यहां जीवित रह सकते हैं तो उसे यहां एक मानव रूप बनाये रखने में भी सक्षम होना चाहिए लेकिन वास्तव में वह एक गदा बन गया है तामबे की तलवार ने ब्लेड को बुरी तरह से हिलाया और तलवार की हलकी आवाज की जाहिर तौर पर छोटी लड़की को यहां आने के लिए आकर्शित करने की कोशिश की हान सेन के दिमाग में एक विचार के साथ डोंग जुआन की आभा ने तुरंत लड़की को घेर लिया हान सेन लड़की को अपने पास लाने की कोशिश करना चाहता था धमाका हाला की जिस क्षन डोंग जुआन की आभा ने लड़की को छुआ हान सेन को लगा जैसे उसके शरीर को बिजली का जटका लग रहा हो डॉंग जुआन की आभा एक पल में ढह गई और उसका शरीर काप उठा अगर अभी उसके पास मुं होता तो वह दर्द से चिलाता जरूर जिटोंग जियान ने खुशी से कहा हाँ हाँ मैंने तुम्हें बहुत पहले ही चेतावनी दी थी अगर तुम बूड़े आदमी की बाते नहीं सुनोगे तो तुम अपनी आखों के सामने कश्ट सहोगे अब तुम्हें पता है कि यह कितना शक्तिशाली है हान से नाराज नहीं हुआ और हलके से बोला ऐसा लगता है कि तुमने भी यहीं किया है वरना तुम्हें कैसे पता चलता तामबे की तलवार ने सूंग कर कहा और कुछ नहीं बोला लेकिन तलवार को चीखने के लिए ब्लेड को हिलाना जारी रखा जिससे छोटी लड़की उसके पास आ गई हान सेन तामबे की तलवार का उद्देश्य जानता था लेकिन उसने उसकी तरह अपना शरीर नहीं हिलाया बलकि बस बगल से देखा तुम क्या कर रहे हो या उसका ध्यान आकरशित करने और उसे लिभाने के लिए जल्दी से कुछ आवाज निकाल रहे हो तामबे की तलवार ने बलेड घिलाते हुए हान सेन से कहा क्या या उसे आकरशित करने के लिए परियाप्द नहीं है हान सेन ने कहा जिटोंग्जियान ने तुरंत गुस्से में कहा, जितनी ज्यादा आवाजे निकालोगे, उसे आकरशित करने की संभावना, उतनी ही ज्यादा होगी, अगर तुम महंत नहीं करोगे, तो बाद में मुझसे मत लड़ना, मैं इसे तुमसे कैसे छीन, सकता था, लेकिन अगर वह खुद ही मेरे पास आई, तो मै खुद को दोश नहीं दे सकता, हान सेन, हसा, तुम्हारी बहन, तुम अभी भी बिना कुछ किये खाना चाहती हो, दुनिया में ऐसी कोई अच्छी चीज नहीं है, और मैं अब ऐसा नहीं करूंगा, बोलने के बाद तामबे की तलवार कामपना बंध हो गई, जो तुम चाह हान सेन ने अच्छे तरीके से कहा, तामबे की तलवार ने ठंडी खराटे लिए और फिर कोई आवाज नहीं आई, छोटी लड़की को तामबे की तलवार की आवाज सुनाई दी और वह इस तरफ आ रही थी, लेकिन तामबे की तलवार के कामपना बंध होने के बाद, से भटक गई, मैं आपको बता दू, आसपास बहुत से आदिवासी नहीं है, और आप दस, दिन और आधे महीने में एक से भी नहीं मिल पाएंगे, यदि आप इस अवसर को चूक गए, तो मुझे, नहीं पता कि आपको कब तक इंतजार करना होगा, आपको स्पष्ट से घबरा गया था, हान से ने कोई आवाज नहीं की, लेकिन डॉंग जुआन की आभा वाली छोटी लड़की को देखा, यहाँ देखकर की हान से ने बात नहीं की, जीटोंग जियान ने फिर से कहा, आप मेरे साथ सहयोग करें, और छोटी लड़की को लुभाएं, तब सभ को लाब होगा यदि आप केवल मुफ्त भोजन खाना चाहते हैं तो मैं सहमत नहीं हूंगा मैं अभी भी यही कहता हूं जो आप चाहते हैं हान सेन ने उत्तर दिया तामबे की तलवार गुस्से से काम प्रही थी लेकिन छोटी लड़की को दूर-दूर तक चलते हुए देख कर हान सेन ने अभी भी कोई जवाब नहीं दिया सब तामबे की तलवार ने अपने दांत पीस्ते हुए कहा मैंने उसे यहां आकरशित किया है मुझे मत पकड़ो आखिरकार हान सेन के जवाब का इंतजार किये बिना उसने बेथाशा ब्लेड को हिलाया और तलवार की आवा नहीं सुन पाएगी। सौभाग्य से छोटी लड़की बहुत दूर नहीं गई। तलवार की आवाज सुनने के बाद उसने कुछ देर तक सुना और फिर तटोलते हुए इस तरफ चली गई। कुछ ही देर बाद छोटी लड़की हान सेन और तामबे की तलवार के आसपास गई। उसकी बड़ी आखे इधर उधर घूम रही थी। जाहिर तौर पर तलवार की आवाज के स्त्रोत की तलाश। में। तुम बस चुपचाप इंतजार करो और मैं अपनी आजादी वापस पाने के बाद तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। तामबे की तलवार ने आवाज निकाली। गदा की आवाज सुनकर छोटी लड़की ने आश्चर्य जताते हुए अपना सिरहान सेन की ओर। घुमाया जैसे कि वह कुछ देर के लिए अपना मन नहीं बना पाई थी और पहले उस तरफ जाना चाहती। थी। तुम बेशर्म जिटों तलवार गुस से काप रही थी। और तलवार की आवाज भी थोड़ी तेज थी। तुम बुरे नहीं। हो। अगर मैं सही हूं तो यहां के आदिवासी अपने हथियार नहीं निकाल सकते हैं ना। तुम इतने उच्शुक हो। क्या तुम्हारा मतलब है कि यहां के आदिवासी सिर्फ एक की हथियार निकाल सकते हैं। हान सेन ने कहा। तुम क्या बकवास कर रहे हो। मुझे नहीं पता था कि ऐसी कोई चीज होती है। तामबे की तलवार रुकी और। फिर बोली। उसकी इस तरह की प्रतिक्रिया देखकर हान सेन को और भी यकीन हो गया कि यह सच था। चूकि अगर मुझे पहले निकाला जाता है। तो मैं बाद में तुम्हारी मदद करूंगा। हान सेन ने अपनी गदा हिलाई और तेज आवाज की। मैंने उसे आकरशित किया है। इसलिए मुझे उसे पहले मुझे बाहर निकालने देना चाहिए। तामबे की तलवार ने भी ताकत लगाई जिससे तलवार की आवाज तेज हो गई। या इस बात पर निर्भर करता है कि वह किसे पसंद करती है। अगर कोई तुम्हें पसंद नहीं करता है तो तुम उसे मजबूर नहीं कर सकते। हान सेन ने और मेहनत की मूल रूप से हान सेन की ताकत मजबूत थी और तामबे की तलवार ने छोटी लड़की को आकरशित करने से पहले वह पहले से ही बहुत सारी उर्जा बरबाद कर चुका था और काली गदा की आवाज ने तुरंत तामबे की तलवार को दबा दिया। यहां देखकर की छोटी लड़की गदा की तेज आवाज से आकरश पिर से तेज हो गई, हान सेन की गदा की आवाज को जबरदस्ती दबा दिया, और हान सेन ने कमजोरी, नहीं दिखाई, और गदा की आवाज फिर से बढ़ा दी, आँ, दोनों ने हार मानने से इनकार कर दिया, लेकिन, लड़की चिल्लाई और अपने कानों को अपने हाथों स धक लिया, जैसे की दर्द में उसने अपना सिर घुमाया और भाग गई, मत, मत भागो, हान सेन और जिटोंग जियान एक साथ चिल्लाएं, लेकिन छोटी लड़की उनके विचारों को बिलकुल भी नहीं सुन सकी, तुम्हारी बहन, यह सब तुम्हारा दोश है, छोटी लड की को बिना किसी निशान के भागते हुए, हथियारों के जंगल में, गायब होते देख, तामबे की तलवार का फेफडा फटने वाला था, और हान सेन को कोसने लगा, यदि आप दोश, देना चाहते हैं, तो खुद को दोश दे, क्या यह ठीक नहीं होगा, यदि आप मुझ से नहीं लडेंगे, हान सेन, ने हलके से कहा, मैंने इसे आकरशित करने की पूरी कोशिश की, मैं इसे आपके पास क्यों आने दूँ, जिटोंग, जियान की ने कहा, तो हर कोई अपनी क्षमता पर निर्भर करता है, आप मुझे दोश नहीं दे सकते, हान सेन, ने कहा, जब स स्वरगिय राजा अपनी स्वतंत्रता वापस पा लेता है, तो वह निश्चित रूप से आपको नश्ट कर देगा, आपको टुकडों में फाड देगा, और आपकी हड्यों को राख में बदल देगा, तामबे की तलवार को पता लग रहा, था कि गुस्सा करना बेकार है, हान सेन ने डोंगक सुआन क्यूई फील्ड के साथ आसपास के क्षेत्र की खोज की, दस, मील के दाइरे में छोटी लड़की के अलावा कोई अन्यमूल निवासी नहीं था, छोटी लड़की के भाग जाने के, बाद वह दो मील दूर एक विशाल तीन-चार मीटर उंचे हे हेलमेट के अंदर कुछ साधारन दैनिक, जरूरत की चीजे थी और कुछ पानी और फल थे, मुझे नहीं पता था कि छोटी लड़की को ये चीजे कहां से मिली, वैसे भी दस मील के दाइरे में हान सेन को न तो कोई नदी मिली और न, ही कोई पौधा केवल हतियार, छोटी लड़की कहां से आई, वह यहां कैसे बची, हान सेन ने मन ही मन, सोचा, अगले कुछ दिनों तक, छोटी लड़की ने फिर से इस क्षेतर में जाने की हिम्मत नहीं की, जाहिर है, क्योंकि वहां पिछली बार दर गई थी, छोटी लड़की के अलावा, कोई और प्राणी न यहां समय समय पर जोड से दहाडता था, और कसम खाता था कि स्वतंत्रता, प्राप्त करने के बाद, वहां हान सेन की एंठन को छील देगा और उन्हें टुकड़े टुकड़े करके तलवार के पहाड़ पर पहन देगा, हान सेन ने उसकी बात अंसुनी कर दी और छोटी की केवल साथ या आठ साल की है, लेकिन वहां बहुत मजबूत और तेज है, वह एक छोटे तेंदुए की तरह हतियार वन के माध्यम से चक्कर लगाती है, और हर दिन दूर हतियार वन में इंतजार करने जाती, है जब वहां वापस आती, तो वहां कुछ पानी और फल लाती और कभी कभी कुछ तूटे हुए बरतन, यह अफसोस, की बात है की हान सेन की डौंगक सुआन आभा हतियारों के जंगल से अवरुध थी, इसलिए बाहर विस्तार करना मुश्किल, था और उसे नहीं पता था की छोटी लड़की कहा गई, मैंने कहा बूढी जियान, क्या व मात्र मूल निवासी है, साथ या आठ दिनों के बाद, हान सेन को अभी भी कोई अन्य मूल निवासी, नहीं मिला, इसलिए हान सेन ने तामबे की तलवार से पूछा, तुम बूढी और सस्ती हो, तुम्हारा पूरा परिवार बूढा, और सस्ता है, जिटोंग जियान ने श जिटोंग जियान ने अपने दांत पीस लिए, लेकिन उसे लगा कि उसे डांटना बेकार है, इसलिए उसने ठंडे स्वर में कहा, स्वर्ग के राजा ने तुम्हें बहुत पहले ही बता दिया था कि यहां बहुत से मूल, निवासी नहीं है, और तुम दस दिन और देड मह जिने में एक से भी नहीं मिल पाओगे, इस स्वर्गिय राजा से लड़ना और उस छोटी लड़की को डराना बस मरने के समान है, तुम मुझे दोश नहीं दे सकते, एक, आदिवासी केवल एक ही हतियार निकाल सकता है, वह छोटी लड़की तुम्हें ले गई, क्या यहां रहना मेरे लिए अकेलापन, नहीं होगा, हान सेन ने कहा, तुम कुछ और दिन इंतजार नहीं करोगे, दूसरे मूल निवासी आएंगे, और तुम उस, समय मुसीबत से बाहर निकल पाओगे, जीटोंग जियान ने नाक सिकोड़ते हुए कहा, लेकिन उसने जो कहा वह भी एक, छिपी हुई स्विकारोकती थी कि एक मूल निवासी केवल एक ही हत्यार निकाल सकता है, मैं सिर्फ एक छोटा व्यक्ती, लेकिन तुम स्वर्ग के राजा हो, स्वर्ग के राजा के पास स्वाभाविक रूप से बड़ी क्षमता होनी चाहिए, तुम, मुझे मूल पासियों के आने का इंतजार क्यों नहीं करने देते और उन्हें पहले मुझे बाहर निकालने देते, हान सेन ने कहा, अरे, तुम बहुत खूपसूरत हो, जिटोंग जियान ने सोचा कि अगर वह अभी थूक रहा था, तो वह, निश्चित रूप से हान सेन के चहरे पर जियाओ जियान, हमारे लिए इस तरह से लड़ने का कोई रास्ता नहीं है, किसी को भी फाइदा नहीं होगा, क्यों न हम शर्त लगाएं और तै करें, कि कौन बाहर निकाला, जाएगा, हान सेन ने मन ही मन मुस्कुराते हुए तामबे की तलवार से कहा, तुम किस तरह की च कि कोशिश कर रहे हो, जिटोंग जियान को सपष्ट रूप से विश्वास नहीं, था कि हान सेन इतना इमानदार होगा, कोई चाल नहीं है, हम शर्त लगाएंगे कि यहां आने वाला मूल निवासी पुरुष है या महिला, अगर यहां एक महिला है, तो कृप्या चुप रह और मुझे उसे भैकाने दे, अगर यहां एक पुरुष है, तो मैं आपसे नहीं, लडूंगा और आप उसे भैकाएंगे, इससे पहले की हान सेन अपनी बात पूरी कर पाता, उसे तामबे की तलवार ने, तोक दिया, तुम महिलाओं को क्यों भैकाना चाहते हो, लेकिन मु पुरुषों के पास आओगे, जिटोंग जियान ने खुद से सोचा, मैं बेवकूफ, नहीं हूँ, मैं इतने दिनों से यहां फसा हुआ हूँ, और मुझे केवल वह छोटी लड़की मिली, जो एक स्थानिय, निवासी है, सबसे ज्यादा संभावना है कि यहां आने वाला व्यक्ति वही होगा, ठीक है, फिर यह तै हो गया, किसी को भी पश्चाताप करने की अनुमती नहीं है, जो कोई पश्चाताप करेगा, उसका कोई बेटा नहीं होगा और कोई, व्यभिचार नहीं होगा, और एक पत्नी को हर दिन धोका दिया जाएगा, हान सेन बहुत सीध थे और तुरंद सहमत हो गये, रुको, जिटोंग तलवार को लगा कि कुछ तो ठागलत, और खुच से सोचा, यहां आदमी इतनी आसानी से, कैसे सहमत हो सकता है, वहां कुछ दिनों से यहां है, और उसने केवल एक छोटी लड़की को एक आदिवासी के रूप में देखा, वहां जानता था कि उसके यहां आने की सबसे अधिक संभावना थी, यहां एक छोटी लड़की है, लेकिन वहां मेरे साथ इस तरह की शर्त लगाना चाहता है, और उसने जान बूच कर मुझे एक लड़का चुनने के, लिये कहा, और जब मैंने एक लड़की को चुना, तो वहां इतनी आसानी से सहमत हो गया, यह सपश्ट है, कि उसने मेरे लिए एक गड़ा खोदा था, यह सही है, इस आदमी के पास एक साजिश होनी चाहिए, जो प्राणी तैतीस दिनों में भाग सकते हैं, वे निश्चित रूप से बहुत कमजोर नहीं है, और उन सभी के पास कुछ कौशल है, शायद उसकी धारणा में कुछ विशेश ताएं हैं, इसलिए उसने पहले ही महसूस कर लिया है कि उसके पास पुरुशा रहे हैं, यहां रास्ता यहां है, इसलिए मैंने अपने कूदने के लिए एक गड़ा खोदा, यह सही है, यहां ऐसा ही होना चाहिए जितना अधिक जीटोंग जियान इसके बारे में सोचता था, उतना ही उसे लगता था, कि इसमें कुछ भी गलत नहीं था, क्या बात है, क्या तुम अपनी बात से पीछे नहीं हटना चाहते? हमने, एक शाप की कसम खाई है, और जो कोई भी इस से पीछे हटेगा, वह, हान सेन ने कहा, रुको, रुको, तुम ही थे जिसने अभी कसम खाई थी, लेकिन मैंने कुछ नहीं कहा, मैंने अभी तक फैसला नहीं किया है, तामबे की तलवार ने अपने दिल में व्यंग्य के साथ कहा, मैंने अपना मन बदल लिया है, अगर यह एक आदमी है, तो मैं आऊंगा, महिला तुम्हारे उपर है, क्या तुम सच में एक आदमी चाहती हो, हान सेन ने, पूछा, यह देखकर की हान सेन इस बार इतना सपष्ट नहीं था, जिटोंजियान को और अधिक यकीन हो हाँ, मुझे बस एक आदमी चाहिए, तुम्हें सच में, महिलाए नहीं चाहिए, हान सेन ने फिर पूछा, अगर तुम नहीं कहते हो, तो तुम नहीं चाहते, महिलाए तुम्हारी हैं, और पुरुष मेरे हैं, जैसा कि तुमने कहा, जो कोई भी पश्चाताप करेगा, उस करता है, तो उसे हर दिन धोका दिया जाएगा, तामबे की तलवार, ने हान सेन को कोई मौका न देने की कसम खाई, ठीक है फिर, हान सेन ने असहाय होकर कहा, हान सेन की कमजोर आवास सुनकर, जीटों जियान मदद नहीं कर सका, लेकिन आत्मसंतुष्ट महसूस कर रहा था, सिर्फ इसलिए, कि तुम मुझे धोका देना चाहते हो, तुम्हारे पास कोई IQ नहीं है, तुम इसके लायक हो, जल्द ही, जीटों जियान, ने दूरी में कदमों की आवास सुनी, और बहुत खुश हुआ, जैसा की उम्मीद थी, कदम उस छोटी लड़की के, नहीं है, जल थी, तामबे की तलवार ने उस व्यक्ति के आने का आभास कर लिया, उसकी धारणा क्षमता मजबूत थी, हाला कि, यहां हान सेन की तुलना में थोड़ी खराब थी, लेकिन फिर भी यहां बहुत मजबूत थी, लेकिन उस व्यक्ति की, उपस्थिती को महसूस करने के बाद तामबे की तलवार ने लगभग खून की उल्टी कर दी हाला की जो व्यक्ति आया था वह छोटी लड़की नहीं थी वह अभी भी एक महिला थी लेकिन वह छोटी लड़की से बहुत बड़ी थी और वह एक वयस्क महिला थी जियाओ जियान मुझे जाने देने के लिए धन्यवाद फिर मैं विनम्र नहीं होने जा रहा हूम हान सेन थोड़ा मुस्कुराया फिर गदा के शरीर को हिलाया और हिलने की आवाज की जिससे वयस्क महिला उसके पास आ गई क्या तुम मुझे धोका दे रहे हो यदि आप एक आदमी को चुनना चाहते हैं तो एक आदमी को चुने यदि आप एक महिला चाहते हैं तो एक महिला को चुने मैंने आपको पहले चुनने के लिए कहा था यदि आप यह फिर से कहते हैं तो यह अनुचित होगा हान सेन हसे उसकी समवेदी क्षमता वास्तव में तामबे की तलवार से अधिक मजबूत है और उसने इस वयस्क महिला को बहुत समय पहले देखा है अन्यथा वह तामबे की तलवार के साथ दाव नहीं लगाता लेकिन इस समय हान सेन इसे कभी स्वीकार नहीं करेगा यह देखकर की तामबे की तलवार चुप थी हान सेन ने महिला को आकरशित करने के लिए गदा को हिलाने की पूरी कोशिश की महिला ने गदा की आवाज सुनी और वास्तव में इस तरफ आ गई जब वह करीब आई तो उसने हान सेन को देखा लेकिन कौन जानता था कि तामबे की तलवार ने अचानक तलवार की तेज आवाज की और इसने तुरंट हान सेन का ध्यान आकरशित किया महिला का ध्यान लानत है क्या तुम भूल गए हो कि तुमने शपत ली है? क्या तुम्हें डर नहीं है कि अगर तुम बेटे को जन दोगे तो तुम सेक्स नहीं करोगे और अगर तुम किसी पतनी से शादी करोगे तो तुम्हें हर दिन धोका दिया जाएगा हान सेन ने गुस्से में कहा कौन? जानता है कि जिटोंग जियान ने उदासीन्ता से मुस्कुराते हुए कहा, दरो मत, दरने की क्या बात है? वैसे भी, मैं पत्नी से शादी करने की योजना नहीं बना रहा हूँ, बेटा पैदा करने की तो बात ही छोड़ो. बेशर्म, हान, सेन के पास शाब देने के अलावा कोई विकल्प नहीं था. मैंने तुमसे सीखा है, जिटोंग जियान खुशी से मुस्कुराया. गदा और तलवार दोनों अपने शरीर को हिला रहे थे, उस महिला को आकर्शित करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन पिछली बार से सीखे गए सबक के साथ, उनमें से किसी ने भी बहुत ज्यादा हरकत करने की हिम्मत नहीं. ही, जब हान सेन सोच रहा था कि महिला को अपने पास कैसे आकर्शित किया जाए, तो उसने अचानक तामबे, कि तलवार पर चमकती हुई रोशनी देखी, जैसे कोई चमकता हुआ सूरज. हाला की प्रकाश का कोई शक्ती प्रभाव नहीं था, लेकिन इसका प्रभावशाली तरीका और द्रिश्य प्रभाव पूर्ण अंख थे. ऐसा लग रहा था कि दिव्य तलवार प्रकट हुई और. अपने स्वामी को बुलाया, जिसने तुरंत महिला का ध्यान आकरशित किया और महिला उच्सुकता से तामबे की तलवार की ओर. चली गई. हान सेन ने थोड़ा सा भौहे सिकोडी खुद को चमकने देना चाहता था, ताकि महिलाओं को आकरशित किया. जा सके. लेकिन उसका काला गदा शरीर बिलकुल भी प्रकाश नहीं छोड़ सकता. हाला कि उसकी आनुवंशिक तक्नीक अभी भी वहा. है, इसे चट्टान में डाला गया है और तलवार के नियमों द्वारा दबा दिया गया है. इसे बाहर निकाले जाने. से पहले, विभिन आनुवंशिक तक्नीकों की शक्ती गदा पर ही काम करना मुश्किल है. इसके अलावा, अब महिला की नजरे तामबे की तलवार पर टिकी हुई है और वह उसे बिलकुल भी नहीं देखती, भले ही वह अब चमकता हो. यहां बेकार है. अजीब है, तामबे की तलवार ने ऐसा कैसे किया? उसकी तलवार रोश्नी क्यों छोड़ती है? हान सेन ने महिला को तामबे की तलवार की और बढ़ते देखा, लेकिन कुछ देर तक कोई रास्ता नहीं सोच पाया. मेरे साथ लड़ो, तुम अभी भी थोड़ी कोमल हो. तामबे की तलवार ने विजेता की मुद्रा में हान सेन पर विजेई प्रहार किया. हान सेन का दिल हिल गया. हाला कि वहां अपने शरीर को चमकने नहीं दे सकता था. वहां लंबे. समय से फैंग यिन्यन और फैंग फैफी के साथ था और उसे लै के बारे में थोड़ा बहुत पता था. हान सेन के दिमाग में एक विचार के साथ उसने गदा शरीर के कमपन को मजबूत किया. लेकिन इस बार कमपन बहुत लैबध कमपन बन गया, जिसमें गदा की अलग-अलग उचाई, लंबी और छोटी आवाजे थी. तामबे की तलवार से आकरशित हुई महिला ने एवेन्यू की लै के समान ध्वनी सुनी और अचानक कुछ संदेह के साथ अपना सिर घुमाया. ध्वनी के स्त्रोत की तलाश में और तुरंथ हान सेन द्वारा परिवर्तित काली गदा को देखा, उसकी आखों में आश्चर्य की जलक थी. तामबे की तलवार फिर से रुख गई, हान सेन और फिर तामबे की तलवार को देखते हुए. चुनाव करना मुश्किल लग रहा था. तुम मुझ से लड़ने पर जोड देते हो, है ना, जिटोंग जियान गुस्से में था. या, तुम हो जिसने नियमों का पालन नहीं किया. यह महिला मेरी है, हान सेन ने भी बिना किसी कमज और दूसरी चमकीली. कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किस पर नजर डालते हैं. ऐसा लगता है कि इसका एक असाधारन मूल है. महिला थोड़ी देर के लिए हिच-किचाई, थोड़ी देर के लिए हान सेन को देखा और थोड़ी देर के लिए तामबे. की तलवार को देख जैसे कि मुझे नहीं पता की कैसे चुनना है. जब दोनों महिला को आकरशित करने की पूरी कोशिश कर रहे थे, तो उन्हें अचानक हतियार के जंगल से दहाडने की आवास सुनाई दी, जिससे महिला का. चहरा अचानक बदल गया. हान सेन और जिटोंग जियान भी चौक गये. उन्हें नहीं पता था की क्या हुआ. उसी समय, उन्होंने जगह को महसूस किया और पाया की एक विशाल जानवर कृपांदान तिदार बाग की तरह उस छोटी लड़की का पीछा कर रहा था जिसे उन्होंने पहले देखा था. छोटी लड़की की गती स्पष्ट और भाग गई, जिससे कृपांदान तिदार बाग लगभग. हर बार उसे पकड लेता था, लेकिन असफल रहा. यह स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है की छोटी लड़की हान सेन और अन्य लोगों की और भाग रही है. एक नजर में हान सेन ने देखा की छोटी लड़ की, क्या करने की कोशिश कर रही थी? हाला कि उसकी हरकते तेज थी और उसका दिमाग काफी चतुर था, फिर भी, वह विशालकाय जानवर से छुटकारा नहीं पा सकी. यहां से भागते हुए, दस में से वे विशालकाय जानवर से लड़ने के लिए एक हतियार निकालना चा है कि आप मारे जाएंगे. वैसे भी दो मूल निवासी है. इस बार मैं आपको पहले जाने दूँगा, कामबे की. तलवार ने अचानक उसके शरीर पर प्रकाश को रोक दिया और वह कामपना बंद कर दिया. महिला ने जानवर की. दहार सुनने के बाद उसने जल्दी से समय, तामबे की. तलवार ने अचानक अपनी रोशनी और तलवार की आवास को रोक लिया और एक साधारन चीज की तरह हो गई. महिला ने अवचेतन रूप से इसे देखा. हान सेन. हान सेन के दिमाग ने जल्दी से कई कोनों को घुमाया. जैसे ही तामबे की तलवार की आवास को रोक दिया. यह तामबे की तलवार से ज्यादा साधारन लग रही थी. आग की छड़ी की तरह. हान सेन अच्छी तरह से जानता. था कि तामबे की तलवार वाला आदमी इतना दयालू नहीं होगा. उसने अचानक हार मान ली और महिला को उसे बाहर निकालने दिया सबसे अधिक संभावना है कि यह छोटी लड़की और विशाल जानवर की अचानक उपस्थिती से संबंधित था. तुम्हारा क्या मतलब है? मैं तुम्हें इसे अपने साथ नहीं ले जाने दूँगा और मैं इसे तुम्हें दे दूँगा. लेकिन तुम इसे नहीं चाहते हो. क्या तुम इमानदारी से मेरे खिलाफ हो? जिटों तलवार चिल्लाई. महिला ने देखा कि स्याही की गदा भी साधारण हो गई थी और उसका चहरा थोड़ा बदल गया. उसने बाए और दाए देखा और दहाड को करीब आते हुए सुना. उसने अपने दांत पीस और तामबे की तलवार की ओड़ दोड़ी. हाला की अब गदा. और तलवार ने अपना आकरशन खो दिया है. लेकिन तामबे की तलवार का आकार हैंसेन की आग की छड़ी से कहीं ज्यादा मजबूत है. महिलाओं की सुन्दर्ता की प्रकृती ने एक भूमी का निभाई. औ को अपनी पूरी ताकत से चटान पर कूदते हुए दोनों हाथों से तलवार की मूठ. पकड़े हुए देखकर वह तामबे की तलवार को बाहर निकालने ही वाली थी. लेकिन तामबे की तलवार ने गुस्से से दहारते हुए कहा चले जाओ. इसे बाहर मत निकालो. बार दरने के बाद छोटी लड़की आएगी. इसलिए वह उस महिला के लिए हान सेन से प्रतिसपरधा करेगा. लेकिन अब छोटी लड़की स्पष्ट रूप से हत्यार खीचने के लिए आ रही थी. और वह छोटी लड़की को और अधिक चुनना. चाहता था. लेकिन उसे महिला ने अचानक बाहर खीच लिया और तलवार इंचिंच करके चटान से बाहर खीची गई. जिस क्षण महिला ने तामबे की तलवार खीची, तलवार पर बैंगनी लाल लपते फूट पड़ी, मानो तलवार से अनंत शक्ती निकल. कर महिला के शरीर में प्रवाहित हो ग जमीन से बाहर निकाले जाने का मतलब यह नहीं, था कि वहाँ अपनी आजादी. पूरी तरह हासल कर पाएगा. जाहिर तौर पर तामबे की तलवार और महिला के बीच एक खास संबंध था. विशालकाई जानवर द्वारा पीछा किये जाने पर छोटी लड़की पहले ही पास में भाग चुकी थी. विशालकाई जानवर को कुछ आभास हुआ. इसने तामबे की तलवार और बैंगनीला लप्तों से जलती हुई महिला को देखा और फिर छोटी लड़की को छोड़कर. पीछे मुड़कर भाग गया. कुछ भयानक देखा. छोटी लड़की एक पल के लिए स्तब्ध रहे गई. फिर महिला के हाथ. में तामबे की तलवार को देखा. एक विचारशील नजर दिखाते हुए. फिर उसकी आखे तेजी से घूमी और उसने हतियारों. के बीच खोच की. जलती छोटी लड़की की नजर हान सेन की काली धातू की गदा पर पड़ी. जाहिर. ए? उसे अभी भी याद है कि यह धातू की गदा और तामबे की तलवार थी जो अजीब सी आवाज कर रही थी. तामबे की तलवार पकड़े हुए महिला की और फिर से देखते हुए. छोटी लड़की ने अपने होंट. काटे और अपनी दो छोटी हतिलियों से गदा के हैंडल को पकड़ते हुए हान सेन की और तेजी से दोड हान सेन के चहरे पर एक अजीब सा भाव था. उसे नहीं पता था कि छोटी लड़की द्वारा बाहर निकाला. जाना अच्छा था या बुरा. यह सिर्फ इतना है कि छोटी लड़की ने पहले ही बिना किसी हिचकिचाहट के दोनों हाथों का इस्तमाल किया था और धीरे धीरे उस काले धातु के गदा को बाहर निकाला जिसे हान सेन ने बदल दिया था. चोटी लड़की की उचाई धातु की गदा के बराबर थी और दोनों हाथों से गदा के हैंडल को बाहर निकालना मुश्किल था. इसलिए उसे हैंडल को छोड़ना पड़ा. दोनों हाथों से चोटी लड़की ने बाहर निकाला हान। सेन ने केवल नियौमों की एक भयानक शक्ती को महसूस किया जो उसकी और चोटी लड़की की और बढ़ रही। थी जिससे उसकी आत्मा की शक्ती का एक निशान चोटी लड़की में प्रवाहित हो गया। लड़की की आत्मा ब्राण का एक निशान प्राप्त किया और चोटी लड़की ने भी उसकी आत्मा ब्राण का एक निशान प्राप्त किया। आत्मा च्छाप प्राप्त की, लेकिन वह इसे परिश्कृत और अवशोशित करने में सक्षम नहीं थी। आत्मा च्छाप का वह निशान उसकी आत्मा में थोड़ा बेमेल लग रहा था, जैसे चावल का धेर, लोहे की रेत का एक, दाना उसमें समा गया। इसके बजाए, यहां हान सेन की आत्मा थी जिसने तुरंथ छोटी लड़की की आत्मा च्छाप को अवशोशित और परिश्कृत किया और उसकी अपनी आत्मा का हिस्सा बन गई। इससे एक असामान्य स्थिती पैदा हो गई। हाला की, छोटी लड़की ने हान सेन को बाहर निकाला, लेकिन वह एक महिला और तामबे की तलवार जैसी शक्ती के साथ प्रतित्वनित नहीं हो सकी। छोटी लड़की ने दोनों हाथों में काले रंग की धातु की गदा पकड़ी हुई थी। जैसे की आग की छड़ी पकड रही हो बिना किसी असामान्यता के और बिना किसी शक्ती के उतार चढ़ाव के। दूसरी और महिला और तामबे की तलवार ने प्रारंभिक सन्यन पूरा कर लिया है और महिला के शरीर पर बैंगनी लाल तामबे के कवच का एक सेट भोतिक हो गया है जो पूरी तरह से उसके लंबे आकार को धक रहा है और उसके हाथ में जो तामबे की तलवार है वह भी ए महिला ने उस छोटी लड़की को देखा जो हान सेन को धंडी और हरिदैहीन आखों से गले लगा रही थी और उसने अपनी तलवार सीधे छोटी लड़की की ओर खीची तलवार की रोशनी एक हिंसत बिजली की धार की तरह थी और इसने एक पल में छोटी लड़की को मारा छोटी लड़की ने अवचेतन रूप से इसे रोकने के लिए अपने हाथों में धातु की गदा को उठाया केवल एक आवाज सुनने के लिए छोटी लड़की को गदा के साथ उड़ते हुए भेजा गया और उसी समय हवा में खून की एक श्रिंखला उड़ गई मुंग से धार निकली धमाका छोटी लड़की का शरीर और हान सेन द्वारा रूपांतरिद धातु की गदा हथियारों के जंगल में गिर गई जिससे लंबे भालों की कई पंक्तिया तूट गए और धुआ उपर उठ गया तुम बहुत कमजोर हो मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम जो इतनी कमजोर हो सैनिकों की संत बनोगी महिला तामबे की तलवार हाथ में लेकर कदम दर्ग्दम चोटी लड़की की और बढ़ी हाला कि चोटी लड़की बहुत कमजोर थी लेकिन महिला का इरादा उसे जाने देने का नहीं था यह तो बताने की जरूरत ही नहीं कि चोटी लड़की उसके लिए कितनी बड़ी खत्रा थी जिस चीज ने उसे वास्तव में खत्रे में डाला वह थी काली धातु की गदा जिसे छोटी लड़की ने अपने हाथ में कसकर पकड रखा था हाला कि वह गदा साधारन दिख रही थी और उसमें कोई शक्ती नहीं थी लेकिन महिला अच्छी तरह जानती थी कि गदा से एक बार हत्यारों की अकल पनिय आवाज निकलती थी जो उसे तामबे की तलवार की तरह बुला रही थी पीतल की तलवार बहुत शक्तिशाली होती है और साधारन काली धातू की गदा निश्चित रूप से कोई नश्वर चीज नहीं है वह लड़की को धातू की गदा पर वास्तव में महारत हासल करने से पहले ही मार देना चाहती थी ताकि उसके पास कोई और मौका न रहे मुझे दोश मद दो अगर तुम्हें दोश देना है तो इस क्रूर दुनिया को दोश दो बिंग सिर्फ एक ही हो सकता है बिंग रें तियान में शेंग या तो तुम मरो या मैं मरू महीला ने तामबे की तलवार उठाई और उस छोटे लड़के पर वार किया जो जमीन पर खड़े होने के लिए संघर्ष कर रहा था भयानक तलवार की रोशनी सब कुछ काटती हुई लग रही थी एक अजे चमक बिखेर रही थी छोटी लड़की की आखे जंगली चमक से भरी हुई थी हाला की वह जानती थी कि यह प्रभावी नहीं होगा फिर भी उसने अपने हाथ में कसकर पकड़ी हुई धातू की गदा उठाई जब उस पर पहली बार हमला किया गया था तब उसका एक हाथ पहले से ही टूटा हुआ था और वह अपनी तरफ से शक्तिहीन होकर लटकी हुई थी जब वह बंदूक के जंगल में दुरगट नाग्रस्थ हुई तो उसके पूरे शरीर पर निशान थे और कुछ अभी भी खून बह रहा था ऐसी छोटी लड़की जमीन पर आधे घुटनों के बल बैठी एक हाथ से आग की तरह एक धातु की गदा को जोर से उठाया और बैंग मिलाल चमक का सामना किया कब तामबे की तलवार की तलवार की रोशनी धातु की गदा पर वार करती है और छोटी लड़की अवचेतन रूप से अपना सिर नीचे करती है और अपने शरीर को सिकोडती है यहाँ सोचकर की वहा भयानक शक्ती की बंबारी को सहन करेगी लेकिन जल्द ही छोटी लड़की को मार दिया गया यहाँ देखकर चौक गई की धातु की गदा के वजन के अलावा उसे बल का कोई मजबूत प्रभाव महसूस नहीं हुआ इसके विपरीत बैंगनी लाल चमकदार तलवार की रोशनी धातु की गदा से टकराने के बाद तुरंत कांच की तरह बिखर गई और बाहर निकल गई जबकी काली धातु की गदा पूरी तरह से ठीक थी और गदा का काला शरीर तेजी से क्रिस्टल स्पष्ट बर्फ जेड के रंग में बदल रहा था जब तामबे की तलवार का ब्लेड वास्तव में धातु की गदा से टकराया तो धातु की गदा एक पारदर्शी बर्फ जेड गदा में बदल गई थी और दोनों बलेड तकराय जिससे कामपने वाली आवाज आई कामबे की तलवार अप्रत्याशित रूप से चावल के दाने के आकार के अंतर से तूट गई लेकिन बर्फ जेड गदा को बिलकुल भी नुकसान नहीं हुआ छोटी लड़की खुश थी और अपने छोटे हाथ में बर्फ जेड गदा पकड़ कर उसने महिला पर हिंसक रूप से वार किया महिला ने उससे मिलने के लिए अपनी तलवार उठाई और लगातार कई बार टकराई हर बार जब वह टकराती तो तामबे की तलवार पर चावल के दाने के आकार का एक अंतर रह जाता बेवकूफ बुद्धिहीन सुअर क्या तुम सिर्फ काटने के लिए क्रूर बल का इस्तमाल करते हो तामबे की तलवार चौक गई और क्रोधित हो गई तामबे की तलवार उसके शरीर के बराबर थी और तलवार को नुकसान पहुचाने का मतलब था उसके शरीर को नुकसान पहुचाना बस अपनी जान से खेल रहा था हाला की उसके विचारों की आवाज महिला को बिलकुल भी सुनाई नहीं दे रही थी अचानक तामबे की तलवार पर रोशनी चमक उठी लेकिन हान सेन और छोटी लड़की को मारने के बजाए उसने महिला के शरीर को जबरन दूर की ओर खीचा और जल्धी चकित महिला हत्यारों के जंगल में गायब हो गई अगले अध्याय को लोड करने के लिए उपर खीचे महिला को पीटते हुए देखकर छोटी लड़की ने खुशी से बर्फ के जेड गदा को गले लगा लिया लेकिन बर्फ के जेड गदा पर बर्फ के जेड का रंग धीरे-धीरे फीका पड़ गया वापस अपने मूल काले रंग में बदल गया जैसे की आग की छड़ी हान सेन की ताकत का विस्फोट पूरी तरह से इसलिए नहीं था क्योंकी वहा चोटी लड़की को मरते हुए नहीं देख सकता था बलकि इससे भी महत्वपूर्ण बात यह थी कि जब चोटी लड़की को चोट लगी थी तो चोटी लड़की की आत्मा में हान सेन की आत्मा की छाब भी काम परही थी जब तक हान सेन आत्मा के उस निशान को वापस नहीं ले सकता अगर छोटी लड़की को मार दिया जाता है और उसकी आत्मा तूट जाती है तो उसकी आत्मा भी तूट जाएगी लेकिन अभी तक हान सेन ने कोई रास्ता नहीं सोचा है कि कैसे अपनी आत्मा के निशान को वापस लिया जाए हाला कि अभी भी एक संभावना है कि छोटी लड़की के मरने के बाद उसकी आत्मा के निशान को अलग कर दिया जाएगा और हान सेन को वापस कर दिया जाएगा लेकिन यह केवल एक संभावना है और हान सेन जोखिम नहीं लेना चाहता है मैंने उस महिला से सुना कि यह छोटी लड़की सैनिकों की संथ है और वे किस तरह के सैनिकों के संथ के लिए लड़ रहे हैं क्या यह कहा जा सकता है कि सैनिकों का तथाक्थित संथ हत्यारों के स्वर्ग का शासक है? यदि ऐसा है तो छोटी लड़की और वह महिला स्वर्गिय तल्वार द्वारा गर्भित पवित्र आत्मा होनी चाहिए और उनकी लड़ाईया स्वर्गिय तल्वार के वास्तविक स्वामी को निर्धारित करने की संभावना है हान सेन अपने दिल में अनुमान लगा रहा था क्योंकि लड़की पर आत्मा का निशान अंकित था हालाकि हान सेन में पहले से ही उड़ने की क्षमता थी लेकिन वहाँ जल्दी में नहीं गया छोटी लड़की ने हान सेन को गले लगाया और खुशी से कहा अपसे तुम मेरी पवित्र सैनिक हो और तुम्हारा नाम होगा चलो इसे जियाव हेई कहते हैं हान सेन ने लगभग अपना पुराना खून ठूक दिया उसे आखिरकार एहसास हुआ कि लिटल यिन्यन और दूसरों के असहाई और उदास भावों का क्या हुआ जब उसने उनका नाम रखा हान सेन अपने विचारों के माध्यम से छोटी लड़की से समवाद करना चाहता था लेकिन उसे ऐसा लगा जैसे कोई शक्ती छोटी लड़की के साथ उसके समवाद को रोक रही है जिससे छोटी लड़की उसके विचारों को बिल्कुल भी महसूस नहीं कर सकती तलवार आकाश के नियमों को धिकार है यहाँ क्या करने की कोशिश कर रहा है चुंकि छोटी लड़की ने मुझे चुना है तो यहाँ विचारों के संचार को क्यों रोकता है हान सेन थोड़ा उलजन में था लेकिन इसके बारे में सोचने के बाद शायद उसे इसका कारण समझ में आ गया सैनिकों के इन तथाक्थित संतों द्वारा अपने स्वयं के संत सैनिकों को चुनने के बाद उन्हें अपने स्वयं के संत सैनिकों की शक्ती को समझना और लड़ना जारी रखना चाहिए नियम पवित्र सैनिकों को संतों के साथ समवाद करने से रोकेंगे चू कि फिल्हाल मानव रूप में वापस बदलने का कोई तरीका नहीं है और आत्मा की छापके उस निशान को वापस लेना मुश्किल है इसलिए मैं केवल इस छोटी लड़की को अपने साथ ले जा सकता हूँ हान सेन ने सोचा डौंगकसवान सूत्र की शक्ती का उपियोक करके छोटी लड़की को ढग दिया और सीधे उसे ले गया उसने छोटी लड़की को आकाश में उड़ते हुए देखा छोटी लड़की की आखे चोडी हो गई उसने धातु की गदा पकड़ी और जोर से चिलाया ज्यो हे तुम क्या चाहती हो तुम काली हो तुम्हारा पूरा परिवार काला है हान सेन उदास महसूस कर रहा था लेकिन वह छोटी लड़की को यह नहीं समझा सकता था इसलिए वह केवल उसे अंदेखा कर सकता था और अपनी उडान को तेज कर सकता था वह नहीं जानता था कि बावेर कहा है और यह भी नहीं जानता था कि बावेर उसकी तरह बिंगरेन तियान में एक हतियार बन गई है या वह बिंग रेंटियन को छोड़ चुकी है इसलिए हान सेन केवल उड़ते समय ही खोज कर सकता था उड़ते समय हान सेन ने रक्त और जीवन तंत्रिकाओं की शक्ती को छोटी लड़की के शरीर में रिसने दिया ताकी उसकी चोटो को ठीक करने में मदद मिल सके बिंग रेंटियन के दूसरी और महीला को तामबे की तलवार से घसीता गया और आखिरकार हजारों मील तक घसीते जाने के बाद उसे रोक दिया गया मैं सैनिको की संथ हूँ सैनिको की भावी संथ चूकि तुम मेरी जन्मजाद सैनिक बन गई हो इसलिए तुम्हें मेरे आदेशों का पालन करना होगा महीला ने तामबे की तलवार पकड़े हुए गुसे से चिलाया हम्म तामबे की तलवार एक ही जटके में महीला के हाथ से चूट गई तलवार का शरीर हवा में लटक गया जिससे भव्य बैंगनी लाल लपते जल रही थी जिससे सब कुछ बैंगनी लाल हो गया चूकि तुम मेरी जन्मजाद सैनिक बन गई हो इसलिए मेरी आग्या का पालन करना तुम्हारा भाग्य है महिला ने एक भी कदम पीछे हटे बिना गर्व से ताम्बे की तलवार को देखा जैसे कि वह दुनिया की नायक थी और ताम्बे की तलवार को उसकी आग्या का पालन करना चाहिए पुछी ताम्बे की तलवार अचानक चली गई और तलवार एक पल में महिला की चाती के आरपार हो गई और तुरंत खून बहने लगा जिससे महिला की आखे चौडी हो गई दोनों हाथों में तामबे की तलवार पकड़े हुए वह अविश्वास में लग रही थी और चाती में घुसे चाको को घूर रही थी तामबे की तलवार असंभव तुम मेरी जन्मजात पवित्र सैनिक हो तुम मुझे चोट नहीं पहुचा सकती तुम मुझे नहीं मार सकती मेरी मौत तुम्हारी मौत है महिला के बोलने से पहले तामबे की तलवार उसके दिल से होकर उसके पीछे से गुजर गई और महिला की मौके पर ही तुरंत मौत हो गई और उसका शरीर जमीन पर गिर गया तामबे की तलवार हवा में लटकी हुई थी और महिला के शरीर पर तामबे का कवच चमक के निशानों में बदल गया और तामबे की तलवार की ओर दोड़ा यहां तक की उसकी आत्मा भी तलवार से कट गई आभा के टुकडों में बदल गई तामबे की तलवार की ओर दोड़ी तामबे की तल्वार के बादचमक और आभा को अवशोशित करते हुए तल्वार का शरीर धीरे-धीरे रहस्यमें लंबे बैंगनी बालो वाली महिला में बदल गया अगर हान सेन यहां होते तो वे निश्चित रूप से जोर से चिलाते क्योंकि यह बैंगनी महिला लगभग जीरो जैसी ही है वे बिलकुल एक जैसे दिखते हैं लेकिन थोड़े अधिक परिपक्व आकर्शन के साथ जो जीरो की लड़कियों वाली शैली से थोड़ा अलग है यह स्पष्ट रूप से दानव पूर्वज असुर है अगर हान सेन यहां होते तो उन्हें विश्वास नहीं होता कि अश्लील शब्दों से भरी तामबे की तलवार को दानव पूर्वज द्वारा बदल दिया जाएगा मैं तुम्हें जीवित रखना चाहता था लेकिन तुमने मुझे धमकी देने की हिम्मत की असुर तुम अपनी मौत खुद मांग रहे हो असुर ने महिला के शरीर की ओर देखा भी नहीं मानो वहां बेकार का कच्रा हो असुर ने उस दिशा की ओर देखा जहां से वहां पहले भाग रहा था और एक अजीब अभिव्यक्ती के साथ खुद से बड़बडाया उस धातु की गदा को प्रित्वी पर किसने घुमाया मेरा शरीर पहले से ही ब्रहमाण में सबसे उपर माना जाता है और मैंने जो तल्वार का हत्यार बदला है वह धातु की गदा के प्रभाव का विरोध नहीं कर सकता धातु की गदा का शरीर बेहट शक्तिशाली होना चाहिए वह कौन होगा यह अफसोज की बात है एक बोने जैसा मूर्ख मेरी शक्ति का उप्योग करना बिल्कुल नहीं जानता है वह केवल क्रूर बल से टक्रा सकता है अन्यथा छोटी लड़की को मारना कितना मुश्किल है मैं अभी 33 दिनों में ठीक हो गया हूँ और सभी स्वर्गाकाश की आत्मा के जन्म में छोटी लड़की की आत्मा शक्ति बहुत अच्छी है और उसके पास सभी विरोधियों को हराने और तलवार की तलवार का स्वामी बनने का मौका हो सकता है अगर वह उसे बाहर निकाल सकती है तो मेरी ताकत से उसे पवित्र सिंहासन पर चड़ने में मदद करना मुश्किल नहीं है यह अफसोस की बात है कि इसे उस कमीने ने नश्ट कर दिया अशुरा ने अपने चहरे पर अफसोस जताया हान सेन की धातु की गदा के बारे में सोचते हुए असुर की आखों में घ्रिना की जलक दिखाई दी अगर हान सेन ने इसे तोड़ फोड नहीं की होती तो वह छोटी लड़की को नहीं खोती और इस बेवकूफ महिला द्वारा असहाय रूप से बाहर खीची जाती मुझे तुम्हें खोजने मत दो या तुम हैरान हो जाओगे असुर ने सोचा की अगर वहां हान सेन से फिर से मिलती है तो वहां हान सेन को असहाय महसूस कराएगी स्वाभाविक रूप से असुर ने नहीं सोचा था कि वहां धातु की गदा से कमतर होगी कोई माइने नहीं रखता था हान सेन के मन में इतने विचार थे कि पलत जपकते ही वह तामबे की तलवार के बारे में भूल गया वह यहां केवल बावेर को खोजने आया था इसलिए अन्य लोगों को स्वाभाविक रूप से इसकी परवाह करने की आवशक्ता नहीं है अकेले उसे जटोंग तलवार की असली पहचान बिलकुल भी नहीं पता है हान सेन के अनुमान के अनुसार तामबे की तलवार एक घिनोना चहरा वाला एक असब्या आदमी या एक मनहूस मिनोटौर होना चाहिए वैसे भी या एक सुन्दर महिला नहीं हो सकती हान सेन को कभी भी बदसूरत चीजों में दिल्चस्पी नहीं रही है लेकिन उसने कभी नहीं सोचा था कि तामबे की तलवार राक्षस पूरवज असुर द्वारा बदल दी जाएगी छोटी लड़की के साथ आकाश में उड़ते हुए बावेर का पता लगाने की उम्मीद करते हुए लेकिन बिंगरेन आकाश पहले की तुलना में कई गुना बड़ा लगता है हान सेन लंबे समय तक उड़ता रहा लेकिन फिर भी बावेर की आकरिती नहीं देखी इससे उसका दिल और भी डूब गया अगर बावेर एक हत्यार बन जाता है तो मुझे डर है कि उसे ढूंडना मुश्किल होगा हान सेन ने खुद से सोचा जैसे ही वह इसके बारे में सोच रहा था उसने अचानक हत्यारों के जंगल से हत्यारों की कापती हुई आवाज सुनी कुलहाडी हान सेन छोटी लड़की के साथ विशाल कुलहाडी की ओर उड़ गया और देखा कि विशाल कुलहाडी तीस मीटर से अधिक उन्ची थी लेकिन कुलहाडी दो मंजिला इमारत जितनी बड़ी थी और उसे नहीं पता था कि किस तरह का प्राणी इतनी विशाल कुलहाडी का उप्योग कर सकता है लेकिन विशाल कुलहाडी के कामपने से देखते हुए उसे हान सेन की तरह ही एक जीवित प्राणी से बदल दिया जाना चाहिए हान सेन आखिरकार रुख गया छोटी लड़की अभी भी धातु की गदा पकड़े हुए थी जिसे हान सेन में बदल दिया गया था वह जाडू पर सवार एक छोटी चुडैल की तरह लग रही थी और उसने जाने से इनकार कर दिया हान सेन को बहुत बड़ा सिरदर्द महसूस हुआ वह ऐसा व्यक्ती नहीं है जो क्रूर हो सकता है वह छोटी लड़की को चोट नहीं पहुचाना चाहता था लेकिन यह कोई समस्या नहीं है कि चोटी लड़की उसका पीछा कर रही है आखिरकार सैनिकों का एक और संत मिल गया लेकिन ऐसा लगता है कि आपने बहुत बेकार हतियार चुना है दूर से एक आवाज आई यह कवच पहने हुए और हाथ में चाकों पकड़े हुए एक यूवक था हाला कि उसकी सासे अजीब थी लेकिन वह छोटी लड़की और तामबे की तलवार निकालने वाली महिला के समान था उसे भी सैनिकों का संत होना चाहिए बिना किसी देरी के लड़के के हाथ में चाकों ने छोटी लड़की पर वार किया छोटी लड़की धातू की गदा से कूद गई दोनों हाथों से धातू की गदा पकड़ी और लड़के के हाथ में चाकों का सामना किया हान से ने बर्फ की मासपेशी जेड हड़ी तकनीक को संगनित किया गदा के शरीर को बर्फ के जेड के रंग में बदल दिया और चाकू से टकराया सिर्फ एक टककर से लड के के हाथ में चाकू तुरंत तूट गया और बर्फ की जेड़ गदा अभी भी बिना रुके सीधे लड के सिर पर जा, गिरी, एक धमाके के साथ, लड के का सिर बर्फ की जेड़ गदा से कुचल गया, अगले सेकंड में एक अविश्वसनिया, बात जिस लड़के का सिर कुछला गया था, वह थोड़ा आभा में बदल गया और छोटी लड़की की ओर डॉड़ा, जिससे छोटी लड़की को सूपर हार्मोन का इंजेक्शन लगा हुआ लग रहा था लगभग 15 साल की उम्र में जैसे जैसे छोटी लड़की बड़ी होती गई, उसके शरीर से एक अजीब सी शक्ती उम्री और यह हान सेन की गदा में भी समा गई, जिससे गदा और भी मजबूत हो गई हान सेन को थोड़ा आश्चर्य हुआ उसने पाया की उसकी शारिरिक शक्ती वास्तव में बढ़ गई थी हाला की सीमा तोड़ने की दर में कोई बदलाव नहीं आया था, लेकिन शारिरिक शक्ती में व्रिद्धी उसके लिए भी बहुत फाइदे मंद थी यहां बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं अपने शरीर को मजबूत करने से ज्यादा अपने शरीर को फिर से बनाना चाहता हूँ हान सेन ने थोड़ा उदास होकर सोचा इसके बारे में सोचते हुए, उसने अचानक दूर से रात में एक भयानक तलवार की रोशनी देखी तलवार की रोशनी एक तूफान की तरह थी, जो हत्यारों के एक बड़े जंगल को नश्ट कर रही थी हान सेन की रहस्य मैं आभा ने अतीत को घेर लिया और उसने पाया की दो संथ, एक पुरुश और एक महिला लड़ रहे थे महिला के हाथ में हत्यार एक अजीब सी दिखने वाली तलवार थी और दूसरा सैनिक संथ जो बंदूग का इस्तिमाल करता था वह पहले ही महिला के हाथ में तलवार से कट चुका था बंदूग के साथ और जल्द ही वह आदमी थोड़ा सा आभा में बदल गया और महिला के शरीर में विलीन हो गया तलवार के साथ और भी मजबूत हो गया कुछ मिंटों के बाद तलवार पर चमक और भी सम्रिद्ध हो गई जब हान सेन ने तलवार देखी तो उसका दिल धड़क उठा तलवार की सांस ने हान सेन को परिचित महसूस कराया, लेकिन वह निश्चित नहीं था क्या किन शिव भी एक हतियार बन गया है, हान सेन ने तलवार को संदेह से देखा तलवार का शरीर सीधा है, लेकिन दोनों तरफ के ब्लेड दानतेदार है, जो थोड़ा भयानक और भयानक दिखता है, जैसे की आप इसके करीब जाने पर घायल हो जाएंगे लेकिन तलवार पर आभा किन शिव के समान ही थी, किन शिव और शेनरान हुई, के सदस्य तैतीस दिनों के भीतर थे, लेकिन उन्हें हतियारों में प्रतिभाशाली नहीं होना चाहिए किन शिव यहां तलवार कैसे, बन सकता है हान सेन को आश्चर्य हो रहा था, तलवार था में महिला ने पहले ही छोटी लड़की को देख, लिया था, उसकी आखे उदासीन थी, और उसने अपनी तलवार घुमाई और उस पर वार किया महिला ने तलवार इतनी तेजी से घुमाई की छोटी लड़की ने बिलकुल भी प्रतिक्रिया नहीं की इसलिए हान सेन को तलवार का सामना करते हुए खुद ही उचलना पड़ा कब? तलवारों और गदाओं ने वार का आदान प्रदान किया दानतेदार ब्लेड ने वार की आगदा बर्फ जैसी गदा पर तलवार का निशान छोड़ती हुई लेकिन तलवार को कोई नुकसान नहीं हुआ क्या यहाँ वास्तव में किन? शियू है, हान सेन का दिल धड़क उठा महिला को फिर से अपनी तलवार घुमाते हुए देखकर इस बार हान सेन ने एक हाथ से आकाश को कवर करने की शक्ती को संगनित किया और तलवार पर वार किया सोने और जेड के टकराने की एक और आवाज आई बर्फ की जेड गदा पर गहरा निशान बन गया लेकिन आरीदार तलवार को कोई नुकसान नहीं हुआ तलवार पकड़े हुए महिला ने फिर से हमला नहीं किया उसकी आखे थोड़ी अजीब लग रही थी उसने हान सेन को घूरते हुए कहा तुमने बिना मरे मेरी दो तलवारों के वार को रोप कर बहुत प्रगती की है किन्शिव हान सेन एक पल के लिए चौक गया हाला की महिला की आवाज एक महिला की थी लेकिन उसकी आवाज का लहजा और लहजा सपष्ट रूप से एक पुरुष का था जाहिर है किन्शिव ने पहले ही इस सैनिक संत को नियंतरित कर लिया था न कि उसने दानतेदार तलवार को नियंतरित किया था मुझे उम्मीद नहीं थी कि मैं तुम्हें फिर से यहां देख पाऊंगा लेकिन यहां अच्छा है तुम्हें खत्म करने के बाद वानर अब और नहीं बंधेगा महिला ने कहा अपने तलवार उठा कर हान सेन पर वार किया हान सेन उड़ गया छोटी लड़की के कपड़ों को छेद दिया उसके शरीर को हुक किया उसे आकाश में ले गया और दूर जाने के लिए तारों वाले आकाश का उप्योग किया लेकिन जब हान सेन का स्टार ट्रेक समाप्थ हुआ तो उसने देखा कि एक महिला उसके सामने आ गई थी और आरिदार तलवार ने उसका सिर काट दिया तुम बच नहीं सकते किन शिव ने ठंडे स्वर में कहा अगर तुम बच नहीं सकते तो लड़ो छोटी लड़की को पीछे छोड़ते हुए हान सेन ने अपनी पूरी ताकत से विसफोट किया और सीधे चार प्रकार की सीमा तोड़ने वाली आनुवनशिक तकनीकों को सक्रिय किया चार प्रकार की आनुवनशिक तकनीकों की शक्ती के तहट गड़ा का शरीर और गड़ा का ब्लेड टकराया लेकिन एक दरार कट गई लगातार कई वार के बाद गड़ा का शरीर और अधिक जखमी हो गया मुझे नहीं पता कि यह काम करेगा या नहीं हान सेन ने बरफीली मांसपेशियों और हड्यों की ताकत से एक खोखली संगचना बनाने कि कोशिश की ताकी गड़ा की वार सहने की क्षमता को बढ़ाया जा सके प्रभाव स्पष्ट रूप से बहुत अच्छा नहीं है और गड़ा के शरीर पर अभी भी अधिक से अधिक निशान है नहीं यह आभा किन शियों की आभा है लेकिन शक्ती किन शियों की नहीं लगती हान सेन को अपने दिल में बहुत अजीब लगा दांतेदार तलवार वास्तव में बहुत मजबूत है लेकिन इसमें काले क्रिस्टल कवच से जुड़ी शक्ती नहीं है जिससे हान सेन को बहुत अजीब लग रहा है क्लिक दांतेदार तलवार से गदा के शरीर पर एक और निशान था जिसने हान सेन को भी उड़ा दिया और एक धाल से टक्राया गदा का शरीर धाल को भेद कर धाल में घुज गया छोटी लड़की कहीं से उड़कर आई दोनों हाथों से गदा के हैंडल को पकड़ा और हान सेन को धाल के छेट से बाहर निकाला तुम यहां क्यों परेशानी खड़ी करने आये हो हान सेन उड़ास था दान्तेदार तलवार पकड़े और छोटी लड़की के सिर की ओर वार करने वाली महिला को देख कर हान सेन केवल बरफीली मानस्पेशियों और जेड हड्यों की सीमा तोडने वाली शक्ती को बाहर निकाल सकता था और उसे जबरन रोक सकता था दान्तेदार तलवार मूल रूप से हान सेन दान्तेदार तलवार से लड़ने के लिए जीन स्टोरी की शक्ती का उप्योग करना चाहता था लेकिन जीन स्टोरी की शक्ती बहुत हिंसक थी शक्ती द्वारा उत्पन केवल शौक वेव ही छोटी लड़की को तुक्डे तुक्डे कर सकती थी जब गदा और तलवार एक दूसरे से टक्राई तो हान सेन और छोटी लड़की उड़कर बाहर आ गए छोटी लड़की के मुँँ से खून बह रहा था लेकिन उसकी आखे अभी भी जंगली रोशनी से भरी हुई थी उसने हान सेन को पकड़ लिया और जमीन से उठने के लिए संघर्ष किया हान सेन ने छोटी लड़की को अंदेखा किया और अपने विचारों के साथ दान्तिदार तलवार से समबाद किया मैं किन शियाओ हूँ लेकिन मैं सिर्फ एक क्लोन हूँ मैं बिंग रेन तियान के शासक के लिए लड़ने के लिए यहां आई हूँ महिला ने किन शियाओ के लहजे में कहा क्या तुम पहले से ही सत्रहवे स्वर्ख तक नहीं पहुँची हो तुम पहले स्वर्ख के स्वामी के लिए प्रतिस परधा करने के लिए यहां वापस क्यों आना चाहती हो हान सेन को अचानक समझ में आ गया कि वह किन्शियाओ की तरह क्यों महसूस कर रहा था और किन्शियाओ की तरह नहीं हमशकला किन्शियू ने कहा तुम्हें बताना ठीक है 33 दिनों में प्रारम भिक अवस्था में लोटने के बाद कोई भी प्राणी 33 दिनों का स्वामी बनने और आनुवन्शिक टैबलेट में महारत हासिल करने के योग्य हैं लेकिन इसके लिए एक शर्थ है जीन समारक के लिए लडाई को समझने के योग्य है मैं समझ गया हान सेन ने अपनी आखे थोड़ी सिकोड ली किन शिवकी उसे यहाँ बताने की इच्छा ने उसके मजबूत आत्मविश्वास को दिखाया और वह हान सेन के सच जानने और उसके साथ प्रतिसपरधा करने से नहीं डरता था अब जब तुम इसे समझ गये हो तो मुझे अपनी असली ताकत दिखाओ और मुझे दिखाओ की तुम कितने मजबूत हो महिला ने कहा और हान सेन और छोटी लड़की पर फिर से वार किया तुम्हें अपने साथ निपटने के लिए किसी असली ताकत का इस्तिमाल करने की जरूरत नहीं है हान सेन ने भेड के जेड शरीर की खोखली संग्रचना उधार लेते हुए जबरन आइस मसल जेड बोन तकनीक का प्रदर्शन किया मैंने आइस जेड गदा के बाहर एक ठोस आइस जेड मास्क देखा आइस जेड मास्क को एक छटे जैसी शटकोनिय संग्रचना में व्यवस्थित किया गया है जो हान सेन और छोटी लड़की को कवर करता है इसके अलावा इसने सिर्फ बर्फ के जेड कवर को चीर दिया और इसने हान सेन और अंदर की छोटी लड़की को चोट नहीं पहुचाई सीमा तोडने की दर आखिरकार 30% से ज्यादा हो गई है सीमा तोडने की शक्ती को मूर्त रूप देने के दाइरे तक पहुच गई है हान सेन बहुत खुश था इतनी सारी तलवारे बेकार नहीं थी उसने आखिरकार भेड के जेड शरीर की कुछ विशेशताओं का इस्तमाल अपनी बर्फ की मांसपेशी जेड हड़ी तकनीक पर किया ताकि बर्फ की मांसपेशी जेड हड़ी की सीमा तोडने की शक्ती एक ठोस शरीर में संघनित हो जाए महिला ने ठंडी सांस ली और आरीदार तलवार ने फिर से बेथाशा वार किया एक के बाद एक तलवारें एक हिंसक तुफान की तरह हान सेन ने तलवार के हमलों को रोकने के लिए एक के बाद एक बर्फ के जेट कवर को संधनित किया, लेकिन बर्फ का जेट कवर भी बार-बार तूट गया कितना शक्तिशाली किन्शिव, भले ही यह सिर्फ एक क्लोन है जिसे तलवार में बदल दिया गया है, इसमें पहले से ही इतनी शक्ती है मुझे नहीं पता कि असली किन शिव कितना शक्तिशाली होगा अगर वह वास्तव में तलवार में बदल जाए हान सेन ने मन ही मन सोचा लेकिन बरफीली मांसपेशियों और हड्यों की शक्ती में सफलता रुकी नहीं भेड के जेड शरीर में कई तरह की खोखली संगचनाएं होती हैं हान सेन अब जो इस्तिमाल कर रहे हैं वह सिर्फ एक छटे जैसी संगचना है वह बरफ की मांसपेशी जेड हड्डी में और अधिक खोखली संगचनाओं को एकिकरित करने की कोशिश कर रही हैं जैसे जैसे बरफ की मांसपेशी जेड हड्डी तकनीक की सीमा तोडने की दर अधिक से अधिक होती जाती है वैसे वैसे तलवार के निशान जो आरी की तलवार बरफ के जेड कवर पर छोड सकती है छोटे और छोटे होते जाते हैं जब बर्फ की मासपेशी जेड हड़ी तकनीक की सीमा तोड़ने की दर 60% तक पहुँच गई, तो भौती की कृत बर्फ के जेड कवर पर एक रहस्यम है और सरल रून दिखाई दिया. रून का आका रजीब है, सामान्य पात्रों से बिलकुल अलग है, लेकिन यह बर्फ के जेड के अर्थ से भरा है, जो अवर्णनिय रूप से शुद्ध और स्वच्छ है. बर्फ की मासपेशी जेड हड़ी तकनीक से संगनित सीमा तोड़ने वाले तावीज के साथ, दानतेदार, तलवार अब भौती की कृत बर्फ के जेड कवर को काटने में सक्षम नहीं थी, और हान सेन अब आखिरकार नुकसान में, नहीं था, किन्शिव, अगर तुम मुझ मारना चाहती हो, तो खुद ही कर लो, एक क्लोन के लिए मुझे, मारना बहुत भोलापन होगा, हान सेन ने दानतेदार तलवार को घूरते हुए कहा, लेकिन महिला ने फिर कुछ नहीं कहा उसने, एक के बाद एक तलवार से हान सेन पर वार किया, लेकिन उन सभी को बर्फ जेड गदा की सीमा तोडने, वाली शक्ती ने रोक दिया, और वह फिर से गदा को चोट नहीं पहुचा सकी, 33 दिनों से अधिक समय, तक एक आदमी आनुवनशिक स्मारक के सामने खडा था, आनुवनशिक स्मारक को घूर रहा था, लंबे समय तक बिना हिलेडुले, इस समय जीन समारक अंगिनत छोटी स्क्रीन से बनी एक बड़ी स्क्रीन की तरह है, और जीन समारक पर चित्र, लगातार बदल रहे हैं, द्रिश्यों में से एक हान सेन और महिला के बीच लडाई है, और आदमी की आखें, इस लडाई को देख रही हैं, जब आदमी लडाई देख तो उसने अचानक जेनेटिक टैबलेट पर एक चमकदार, रोशनी चमकती देखी, नकेवल आदमी, बलकि दोनों ब्रहमांडों में अंगिनत जीव, सभी ने कब्र जैसे 33 स्वर्ग को देखा, और जेनेटिक टैबलेट पर रोशनी आग की लप्टों में फट गई, राज स सकारात्मक और नकारात्मक ब्रहमांडों को रोशन करती है, जेनेटिक टैबलेट पर रोशनी कमजोर होने के बाद, सकारात्मक और नकारात्मक ब्रहमांड ने पाया की प्रकाश का स्त्रोत जेनेटिक टैबलेट, पर शब्दों की एक पंक्ती थी, सत्रहवे स्वर्ग का शासक किन्शिव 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 होने का हकदार है उसने वास्तव में इतनी जल्दी पहले स्वर्ग पर कबजा कर लिया और सत्रहवे स्वर्ग का स्वामी बन गया 33 स्वर्गों के बारे में जानने वाला बूढा प्राचीन व्यक्ति चौक गया। लगभग उसी समय किन शिव की आकृती आनुवन्शिक स्मारक से बाहर आई और उसने आनुवन्शिक स्मारक के सामने खड़े आदमी को देखा। तो मुझे आशा है कि मैं तुम्हें फिर कभी नहीं देखूंगा। मंदर के स्वामी ने हलके से कहा। तुम दर रहे हो, दर रहे हो कि मैं आनुवन्शिक स्मारक का स्वामी बन जाऊंगा। क्या अफसोस है तुम मंदर के स्वामी हो और तुम पहले से की आनुवन्शिक मंदर के मालिक हो इसलिए तुम अब आनुवन्शिक स्मारक के स्वामी नहीं हो सकते अन्य था, तुम मुझे बहुत परेशानी दोगे परेशानी, किन शिव ने कहा भले ही मैं यहां न रहू, तुम आनुवन्शिक स्मारक के स्वामी नहीं बन पाऊगे, मंदिर का स्वामी भावशून्य रहा तुम्हें क्या लगता है कि मुझे कौन रोक सकता है तुम्हारे अधीन विनाशकारी स्तर के देवता तुम्हें पता होना चाहिए कि वे मुझे नहीं रोक सकते किन शिव ने आत्मविश्वास से कहा शायद नहीं, शायद नहीं अगर तुम कोशिश नहीं करोगे तो तुम्हें कैसे पता चलेगा इसके अलावा, इस दुनिया में कई शक्तिशाली प्राणी हैं, मंदिर के भगवान अभी भी उदासीन दिख रहे थे तुम जिस शक्तिशाली प्राणी की बात कर रहे हो, उसका मतलब वह नहीं है, किन शिव की नजर भी जीन टैबलेट पर लगी तस्वीर पर पड़ी और हान सेन पर पड़ी हान सेन के पास पहले से ही एक पूर्ण लाब है बर्फ की मांस्पेशियों और हड्यों की सीमा तोडने की बढ़ती दर के साथ, दांतेदार तलवार अब बर्फ के जेड कवर पर तलवार के निशान नहीं छोड सकती है हालां की बर्फीली मांस्पेशियों और जेड हड्यों की सीमा तोडने की दर केवल साथ पसेंट से अधिक तक पहुँच सकती है और सुधार जारी रखने का कोई तरीका नहीं है भेड के जेड शरीर से प्राप्त खोखली संगचना केवल बर्फ की मांस्पेशियों और जेड हड्यों को इतनी दूर तक ले जा सकती है अपने असली शरीर को अपने आप मेरे पास आने दो जब हान सेन अपने दिमाग से किन शीव के अवतार के साथ समवाद कर रहा था तो उसके शरीर में तबदील बर्फ की जेड गदा अचानक उड़ गई बर्फ की जेड रोशनी की एक चमक लेकर महिला के माथे पर वार किया आम तौर पर सैनिकों के संत और संत सैनिक ने आत्मा के निशानों का आदान प्रदान किया है और एक समरिध है और दूसरा क्षतिग्रस्थ है यदि सैनिक का संत मारा जाता है तो संत सैनिक भी एक साथ रह जाएगा दानतेदार तलवार को तोड़ना आसान नहीं था, लेकिन महिला के सिर को कुचलना बहुत आसान था महिला की आंखों में एक थंडी रोशनी चमक उठी, उसने दोनों हातों से तलवार की मूठ पकड़ी और अपने हात में दानतेदार तलवार से हान सेन की बरफीली जेड गदा पर वार किया जब तलवार कट गई तो महिला का शरीर आरीदार तलवार द्वारा अवशोशित हो गया और यहां आरीदार तलवार के साथ विलीन हो गया एक भयानक तलवार की रोशनी के साथ बरफीली जेड गदा पर वार किया कब बरफीली जेड गदा के बाहर बरफीली जेड आवरण इस तलवार से टुकडो में कट गया आरीदार तलवार बरफीली जेड गदा के शरीर से टकराई और अचानक बरफीली जेड गदा में कट गई जब वह बरफीली जेड गदा को काटने वाली थी तलवार पर लगा बल गायब हो गया अगले ही सेकंड में आरिदार तलवार धुए में बदल गई और हवा के साथ बह गई और उसी समय हान सेन के दिमाग में एक आवाज आई मैं जेनेटिक्स मारक के सामने तुम्हारा इंतजार करूंगा हान सेन को पता था कि उस समय किन शिव का असली शरीर उसका इंतजार कर रहा होगा और कोंग इतना क्रूर बलवाला क्लोन नहीं था चू की किन शिव ने कहा था कि वह 33 दिन मेरा इंतजार करेगा तो उसके लिए पहले स्वर्ग में आने का कोई रास्ता नहीं है और मैं इस अवसर का लाब उठा कर पहले स्वर्ग का स्वामी जीत सकता हूं हान सेन ने मन ही मन सोचा हाला कि हान सेन को इस बात की ज्यादा परवाह नहीं है कि वह स्वामी बन सकता है या नहीं या आनुवनशिक स्मारग भी जीत सकता है जब तक वह बावेर को पा सकता है वह अभी 33 दिनों के लिए छोडने को भी तयार है लेकिन चीजें उल्टी हो गई लेकिन उसे बावेर कभी नहीं मिली और सैनिको के कई संतों से मिला हर बार जब सैनिको के संत का सिर काटा जाता है तो छोटी लड़की का शरीर थोड़ा मजबूत हो जाता है और वह उसी के अनुसार बड़ी होती है कुछ ही दिनों में छोटी लड़की 15 या 16 साल की लड़की की शकल में बड़ी हो जाती है, गती और ताकत भी बहुत ज्यादा होती है, यह सिर्फ, इसलिए है क्योंकि उसके पास हान सेन की आत्मा छाप को परिश्कृत करने की क्षमता नहीं है, वह हान सेन के साथ प्रतिध्वनित नहीं हो सकती ह और हान सेन की शक्ती उधार नहीं ले सकती है, इसलिए सैनिकों के अन्य संतों के विप्रीत, उसके पास सैनिकों के पवित्र कवच का एक सेट है, आप केवल अपने शरीर से लड़ सकते हैं हान सेन ने कुछ और दिनों तक खोज की, लेकिन बावेर इसे नहीं पा सका, लेकिन उसने देखा कि आनुवनशिक गोली फिर से चमक रही थी, और पच्चीसवा स्वर्ग भी लोगों द्वारा कबजा कर लिया गया था, और एक गुरु प्रकट हुआ पच्चीसवे दिन का शासक, समराट रेन क्या यह रक्त जीवन संप्रदाय से मानव समराट है, नाम देखकर हान सेन हैरान रह गया इन दो शब्दों का उप्योग करने की हिम्मत करने वाला एक मात्र व्यक्ती रक्त जीवन संप्रदाय का नेता था, जो अभ्यारने में मनुष्यों का पूर्वज था सामराज्य के महान ब्रहमाण में मनुष्य रिंदी शब्द को देखकर बेहत क्रोधित हो गए उन्होंने कभी किसी को इतना घमंडी नहीं देखा था कि वहा खुद को समराट कहने की हिम्मत करे शेश तैस दिनों के लिए प्रतिसपर्धा और भी भयंकर होती जा रही थी आतंकवादी जीव लगातार तैस दिनों पर हमला कर रहे थे स्वर्व की पहली परत पर कबजा करने और एक प्रमुक अस्तित्व बनने की कोशिश कर रहे थे हान सेन ने लगभग पूरे बिंग्रेंटियन की खोज की लेकिन वह अभी भी बावेर का पता नहीं लगा सका नहीं उसे अगले स्वर्व का प्रवेश द्वार मिला जिससे उसे बहुत अजीब लगा अचानक हान सेन को एक संभावना का ख्याल आया और उसका चहरा बहुत बदसूरत हो गया क्या यह कहा जा सकता है कि वे जीव जो 33 दिन भागे थे वे सभी पहले स्वर्ग में प्रवेश नहीं कर पाएं बलकि क्रमशा 33 दिन में प्रवेश कर गए अगर ऐसा है तो बावेर को ढूंडना बहुत मुश्किल होगा मुझे यह भी नहीं पता की बावेर किस स्वर्ग में प्रवेश कर गया है इसके अलावा 33 दिन की प्रारंभिक अवस्था में वापसी के बाद जो अंतरिक्ष चैनल खोला गया था वह बहुत पहले ही अस्थित्व में नहीं रहा है मेरे पास बागी 33 दिनों में प्रवेश करने का कोई रासा नहीं है एक मात्र तरीका शायद इस स्वर्ग का स्वामी बनना और सीधे जीन स्मारक में जाना है अगर बावेर भी फर्स्ट लेयर की मास्टर बन जाती है तो शायद हम उसे वहाँ देख सकें बावेर को न पापाने के कारण हान सेन के पास सैनिकों के संतों से लड़ने के अलावा कोई विकल्प नहीं था सैनिकों के संत मजबूत और कमजोर थे और उनकी शक्ती मुख्य रूप से उनके हतियारों से आती थी यह जितना मजबूत होता है उतना ही शक्तिशाली होता है यह जितना कमजोर होगा उतना ही कमजोर होगा बिंग्रेंटियन के पास अंगिनत हतियार है और एक शक्तिशाली हतियार को बाहर निकालना आसान नहीं है सभी लोगों को हान सेन और तामबे की तलवार जैसे शक्तिशाली अस्तित्व को बाहर निकालने का अवसर नहीं मिलता है पूरे रास्ते लड़ते हुए वह लगभग किसी भी प्रतिद्वंद्वी से नहीं मिला और सभी संत जो सैनिकों से मिले उनका सिर सीधे उसके द्वारा काट दिया गया हाला की चूकी छोटी लड़की सोलह या सत्रह साल की लग रही थी इसलिए वह बड़ी नहीं हुई जियाओ हेई तुम वाकई कमाल हो हान सेन द्वारा एक और सैनिक संत को मारने के बाद लड़की ने उसे गले लगाया और खुशी से कहा हाला की हान सेन नाम से बहुत असंतुष्ट था उसके पास लड़की से समवाद करने का कोई तरीका नहीं था इसलिए वह केवल नाम पर ही सहमती दे सकता था मैं बिंग्रेंटियन का स्वामी कैसे बन सकता हूँ हान सेन इस सवाल के बारे में सोच रहा था 33 दिनों में सातवे स्वर्ग पर कबजा कर लिया गया है लेकिन हान सेन को अभी तक कोई सुराग नहीं है वह केवल इतना जानता है कि सैनिकों के उन संतों को मारने से हतियारों के आकाश का स्वामी बन सकता है लेकिन उसने संतों के इतने सारे सैनिकों को मार डाला है और गुरु बनने का कोई संकेत नहीं है और पिछले दो दिनों में उसे केवल सैनिकों का ऐसा संत मिला ऐसा लगता है कि सैनिकों के संतों को लगभग मार दिया जाना चाहिए क्या गुरु बनने के लिए सैनिकों के सभी संतों को मारना जरूरी नहीं है हान से ने फिर सोचा यह अजीब है, मैंने तामबे की तलवार क्यों? नहीं देखी, उस आदमी की शक्ती काफी भयानक है, इसकी शक्ती के साथ हत्यारों के स्वर्ग में कुछ शोर मचाने. मैं सक्षम होना चाहिए, लेकिन हमने इसे क्यों नहीं देखा, आनुवन्शिक गोली से प्रकाश की एक और किरण निकली, और यहाँ पता चला कि प्रकाश की देवी ने साथ्वे स्वर्ग पर कबजा कर लिया और साथ्वे स्वर्ग की शासक बन गई. हर बार जब कोई गुरू पैदा होता है, तो हान सेन उदास महसूस करता है, क्योंकि उसने कभी बाउर को प्रकट होते नहीं देखा, जो बहुत बुरी खबर है. बाउर, चिंता मत करो, हान सेन चिंतित था जब उसने. अचानक आकाश से एक बैंगनी तलवार की रोशनी आती देखी. यह तामबे की तलवार थी जो कई दिनों से गायब थी. हाला की, हान सेन ने केवल तामबे की तलवार देखी, लेकिन सैनिकों के संत को तामबे की तलवार पकड़े हुए. नहीं देखा. बेशर्म बूढे गदा, क्या तुम इस राजा के साथ शर्ट लगाने की हिम्मत करते हो? तामबे की तलवार. हान सेन से बहुत दूर नहीं, उड़ी और रुखने से पहले हान सेन के विचारों से समवाद किया. हान लिन. को नहीं पता था कि तामबे की तलवार वास्तव में दानव पूरवजद्वारा रुपांतरित की गई थी. इसलिए जब उसने इसे उड़ते हुए देखा, तो उसने मुस्कुराते हुए पूछा, तुम क्या शर्ट लगाना चाहते हो? अब पूरे बिंगरेन स्वर्ग में सिर्फ तुम और मेरे आसपास के दो सैनिक संथी बचे हैं. अगर तुम अपनी इच्छा से एक को मार दोगे, तो दूसरा बिंगरेन तियान का स्वामी बन सकता है, जिटोंग जियान ने कहा. तुम मेरे साथ जुआ खेलना चाहते हो, और जीतने वाला बिंगरेन्टियन का स्वामी बन जाएगा, हान सेन तामबे की तलवार का इरादा समझ गया. तामबे की तलवार ने सिरहिलाया और कहा बिंग्रेंटियन के नियोमों के कारण आपने और मैंने उन दो सैनिकों के संतों की आत्माओं को जकड लिया है एक सम्रिध है और दूसरा क्षति ग्रस्थ है यदि आप और मैं लड़ते हैं तो एक को मरना होगा अन्यथा यह असंभव होगा तलवारे बनाने वाला गुरू हाला की मेरे पास सैनिकों के संतों को मरने का एक तरीका है लेकिन आपको और मुझे उनके साथ नश्ठ होने की जरूरत नहीं ए? इसलिए भले ही आप शर्थ हार जाए आपको अपने जीवन के लिए भुकतान करने की जरूरत नहीं है जब तक आप अपने सैनिकों को आत्मस मर्पन करते है आप एक संत हो सकते है और अगर आप जीत भी जाते है? तो आप हमेशा के लिए उससे जुड़े नहीं रहना चाते है ना? मेरी विधी आपको उसके साथ अपनी आत्मा के बंधन को तोड़ने में भी मदद कर सकती है जिटोंग जियन ने अपने होटों से यह कहा लेकिन वह अपने दिल में सोच रहा था सैनिक के संत का पहले ही सिरकाट दिया गया है और मैं उसे अपने अंदर समाहित कर चुका हूँ भले ही मैं हार जाओ आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा लेकिन मैं असुर निश्चित रूप से नहीं हारूंगा यह दिल्चस्प है मुझे नहीं पता कि यह किस सरा का तरीका है हान सेन बहुत दिल्चस्पी रखता था वह नहीं चाहता था कि छोटी लड़की मर जाए और वह छोटी लड़की का पवित्र सैनिक नहीं बनना चाहता था शायद तामबे की तलवार की विधी उसे छोटी लड़की की आत्मा में अपनी आत्मा की चाप वापस ले जाने में सक्षम बना सकती है विजेता तै होने के बाद मैं स्वाभाविक रूप से आपको विधी बताऊंगा जिटोंग जियान ने कहा ठीक है आप कैसे दाव लगाना चाहते हैं हान सेन ने पूछा तामबे की तलवार ने हान सेन को चारा लेते हुए देखा और खुद से कहा आपका भोतिक शरीर अद्वितिय है आपको इस संबंध में बहुत आश्वस्त होना चाहिए मुझे थोड़ा आत्मविश्वास है हान सेन भी विनम्र नहीं था यहां तक की किन शियू के अवतार द्वारा परिवर्तित तलवार भी उसकी बरफीली मांसपेशियों और हड्डियों को चोट नहीं पहुँचा सकी जिस से पता चलता है कि वहां कितना मजबूत था तामवे की तलवार ने कहा चूकि यहां मामला है तो आप और मैं एक साथ शक्ती की बंबारी को कैसे सहन कर सकते हैं पीछे हटना और हारना कैसा रहेगा आपने जिस बल की बंबारी का उलेख किया है क्या हमें एक दूसरे पर हमला नहीं करना चाहिए अन्या हान से ने तामवे की तलवार के शब्दों में कुछ गडबड सुनी और भौहे सिकोडते हुए कहा होश्यार तामवे की तलवार ने मुस्कुराते हुए कहा तैती स्वर्ग रहस्य में है और वहां कई रहस्य में चीजे हैं हथियारों के स्वर्ग में रहस्य में चीजे अंगिनत हथियार है इन दिनों मैंने गलती से एक भयानक हथियार की खोज की है हत्यार की शक्ती भयानक और असीम है यह सब कुछ चकनाचूर कर सकती है आप और मैं इसे एक शर्थ के रूप में लेंगे इसकी शक्ती की बंबारी के तहट पहले पीछे हटने वाला हार जाता है क्या आप शर्थ लगाने की हिम्मत करते हैं? हान सेन ने पहले तामबे की तलवार की बेशर्मी देखी है और जानता है कि तामबे की तलवार उसकी तरह एक ऐसा आदमी है जो जीतने के लिए कुछ भी कर सकता है अगर वह अचानक यहां शर्ट लगाने आया है तो कोई साजिश होनी चाहिए मैं पहले देखना चाहता हूँ कि यह किस तरह का हतियार है हान सेन ने सहमत होने की हिम्मत नहीं की तामबे की तलवार बहुत सीधी थी ठीक है तुम मेरे साथ आओ जैसे ही तामबे की तलवार ने यह कहा वह उड़ गई और बिंग्रेंटियन की दिशा में चली गई तामबे की तलवार को उड़ता देख लड़की को कुछ सूझा और उसने जल्दी से दोनों हाथों से काली बड़ी गदा पकड़ ली यकिनन अगले ही पल बड़ी गदा हवा में उचली जिससे लड़की तामबे की तलवार का पीछा करने लगी जियाओ हेई तुम कहा जा रही हो लड़की गदा से दूर जा रही थी और हाला की वह जानती थी की हान सेन जवाब नहीं देगा फिर भी उसने पूछा एक गदा और एक तलवार तेजी से उड़ी लेकिन तामबे की तलवार को एक जगा गिरने में आधे दिन से ज्यादा लग गया हान सेन ने धर्ती की घाटी में एक बहुत बड़ा लोहे का हतोडा देखा हतोडा ग्रे और काला था ऐसा लग रहा था कि यहाँ पिक आईरन से बना है यहाँ भारी और भद्दा लग रहा था इसे जोर से घुमाने की बात तो दूर अगर इसे इमारत पर हलका साभी रखा जाए तो यहाँ इमारत को कुचल सकता है घाटी में इतना भयानक विशाल हतोडा घुसा होने से यहाँ विशाल घाटी इसके विपरीत एक छोटे गड़े की तरह दिखती है जो थोड़ा डरावना है तामबे की तलवार विशाल हतोडे के करीब नहीं पहुँची और पास के एक लंबे भाले की ओर उड़ गई तलवार सीधे लंबे भाले पर क्षैतिज रूप से लगी और तुरंत लंबे भाले को तोड़ दिया और भाले का तूटा हुआ आधा हिस्सा विशाल हतोडे की ओर उड़ गया धमा का जब बंदूक का शरीर अभी भी विशाल हतोडे से लगभक सौ मीटर दूर था तो यह अचानक एक अद्रिश्य शक्ती द्वारा एक पल में तुकडों में बिखर गया क्या चौकाने वाली ताकत है हान सेन ने विशाल हतोडे को घूरते हुए कहा तामबे की तलवार ने गर्व से कहा इस विशाल हतोडे में एक भयानक जटका शक्ती है आप मजबूत होने का दावा करते है इसलिए आप मेरे साथ इसमें प्रवेश करने की हिम्मत करते है क्या यह सच नहीं है कि जो लोग हार मान लेंगे हान सेन ने हलके से पूछा बुरा नहीं है तामबे की तलवार ने जवाब दिया तो तुम और मैं एक साथ अंदर जाएंगे हान सेन ने तुरंट सहमती व्यक्त की और विशाल हतोडे की ओर उड़ गया लड़की ठीक है यहां देखकर की हान सेन सहमत हो गया तामबे की तलवार बहुत खुश हुई हालांकी विशाल हतोडे का जटका बल सीधे तूटी हुई गदा के शरीर को चकनाचूर करने के लिए परियाप्त नहीं है लेकिन जटका बल की विशेशताएं जटका बल को और अधिक मजबूत बना देंगी यह जितना मजबूत होगा यह जितनी देड़ तक इसमें रहेगा जटका लगने पर यह उतना ही मजबूत होगा और लगातार प्रभाव में चाहे शरीर कितना भी मजबूत क्यों न हो यह इसका समर्थन नहीं कर पाएगा अकेले ही आपके पास एक सैनिक संथ है एक गदा और एक तलवार एक साथ विशाल हथोडे की ओर उड़ी उठा अंजाने में गुनगुना रहा था और यहां तक की उनकी आसपास का स्थान भी एक लहर और लहर जैसा लग रहा था जो नगन आंखों को दिखाई दे रहा था जाहिर है कि यहां तक की अंतरिक्ष भी जटके की ताकत से विकृत हो गया था उसी समय जब जटके की शक्ती उत्पन्ध हुई हान सेन के शरीर के बाहर एक बर्फ जेड ढाल बन गई जो खुद को और उसमें लड़की की रक्षा कर रही थी जटके की शक्ती को अलग कर रही थी हालां कि तामबे की तलवार ने किसी भी शक्ती का उप्योग नहीं किया और केवल जटके की शक्ती से लड़ने के लिए भौतिक शरीर पर निर्भर था तामबे की तलवार का ब्लेड हिलता रहा जिससे तलवार की चीक की आवाज निकली इस तरह की कमपन शक्ती बहुत अजीब है लहरों की तरह एक लहर दूसरी लहर को धकेलती है जिससे लहरें बड़ी और बड़ी होती जाती है शरीर पर जटका देने वाले बल के कार्य करने के बाद पहले तो प्रतिरोध करना मुश्किल नहीं होता है लेकिन जैसे जैसे जटका देने वाला बल लगातार बनता जाता है, जटके का आयाम और आवरित्ती बड़ी और बड़ी होती जाएगी बर्फ की मांसपेशी और जेड हड़ी की मूल तंग संगरचना ने वास्तव में जटका बल की कारवाई के तहट एक अंतर बनाया बर्फ के जेड कवर पर धीरे-धीरे महीन रेखाएं दिखाई देने लगी, जो किन शीव के विभाजित हमले का विरोध कर सकती थी और जैसे-जैसे जटका जारी रहा, वे महीन रेखाएं अधिक से अधिक स्पष्ट होती गई क्या शक्तिशाली जटका बल है? हान सेन ने अपने दिल में प्रशंसा की, लेकिन वह घबराया नहीं उसने बर्फ के जेड कवर की स्थिर्ता बनाए रखने और बर्फ के जेड कवर पर जटके के बल के प्रभाव को कम करने के लिए बर्फ के जेड कवर मैं एक छत्ते की संगचना का उप्योग किया निश्चित रूप से छत्ते की संगचना का उप्योग करने के बाद बर्फ के जेड कवर पर कमपन बल का प्रभाव बहुत कम होता है जिटोंग तलवार ने यह सब देखा लेकिन उसके दिल में बस व्यंग्यात्मक भाव था यदि आपको लगता है कि आप जटके की शक्ती का विरोध कर सकते हैं तो आप बहुत भूले हैं यह उलेक करने की आवश्चक्ता नहीं है यह कि यह विशाल हथोड़ा न केवल जटके की शक्ती है अच्छा शो अभी है चलो शुरू करते हैं, उसने हान सेन को यहां फुसलाया, इसलिए उसे जीत का यकीन था जैसे ही वहां आगे बढ़ी, तामबे की तलवार विशाल हथोडे की ओर उड़ गई सुपर गौड जीन, केवल बारा पंखो वाले अंधेरे सेराफिम के बारे में लेखक की राय का प्रतिनिधित्व करता है यदि आपको लगता है कि इसकी सामगरी राष्ट्रिय कानूनों और संघर्षों का उल्लंगन करती है, तो कृप्या इसे हटा दे हमारी स्थिती केवल एक स्वस्थ और हरित पठन मंच प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध है आप सभी का धन्यवाद हान सेन ने शांती से तामबे की तलवार को देखा, यह जानते हुए कि वह निश्चित रूप से चाले चलेगा अन्यथा वह उसे यहां नहीं लाता मुझे पता है कि मुझे पता है, लेकिन हान सेन अभी भी शांती से देख रहा है और तामबे की तलवार को रोकने का कोई इरादा नहीं है तामबे की तलवार विशाल हथोडे के पास आई और फिर मुस्कुराई और हान सेन से कहा आपकी और मेरी ताकत के साथ मुझे नहीं पता की विजेता का फैसला करने से पहले हमें यहां कितने समय तक रहना होगा समय कीमती है इसलिए बहतर होगा की मैं और अधिकाग लगाऊं जो भी हो हान सेन ने शान्ती से तामबे की तलवार को देखा यहां देखना चाहता था कि वहाग क्या करना चाहता था अगर यहां वास्तव में काम नहीं करता है तो हान सेन यहां बैठ कर नुकसान का इंतजार नहीं करेगा वह पहले भाग जाएगा शर्त के लिए या नहीं हान सेन इसे गंभीरता से नहीं लेता है वैसे भी भले ही वहाँ हार जाए हान सेन इसे स्वीकार करने का कोई इरादा नहीं रखता ए? तामबे की तलवार विनम्र नहीं थी उसने अपना शरीर उल्टा कर दिया और विशाल हथोडे के सिर पर मूट से वार किया कब? जब लोहे के हथोडे पर प्रहार किया गया तो उसने वजरपाद जैसी आवाज की जिसने जटके की शक्ती को और भी भयानक बना दिया जैसे की उग्र समुद्र की लहरेंग हान सेन के आइस जेड कवर ने जटके की बढ़ती शक्ती का बमुश्किल विरोध किया लेकिन जटके में आत्मा को हिला देने वाली शक्ती मिश्रित थी जो आइस जेड कवर की सुरक्षा को अंदेखा कर सीधे उसमें गुस्पैठ कर रही थी हान सेन का सुपर गौड स्पिरिट बॉडी बेहत शक्तिशाली है और स्पिरिट बॉडी बहुत स्थिर है हथोडे के सोल शौक की शक्ती उसकी मदद नहीं कर सकती लेकिन लड़की से मिलना इतना आसान नहीं है उसने सीधे मुऊं से खून ठूका अपना सिर पकड़ कर चिल्लाने लगी हथोडे में वास्तव में आत्मा पर हमला करने की ख्षमता है लड़की की दर्दनाक शकल देखकर हान सेन हैरान रह गया यह देखकर की हान सेन ठीक लग रहा था जिटोंग जियान को थोड़ी निराशा हुई लेकिन यह केवल थोड़ी निराशा थी उसने नहीं सोचा था कि आत्मा की इस शक्ती से हान सेन को हराया जा सकता है लड़की की दर्दनाक शकल तामबे की तलवार की उम्मीद के भीतर थी उसने हान सेन को यहां फुसलाया और वह लड़की जिसके साथ वह वास्तव में निपटना चाहती थी वह लड़की थी सैनिकों के संत और संत सैनिक के बीच एक आत्मा का बंधन है जब संत मर जाता है तो संत सैनिक भी गिर जाएगा हान सेन को हराने कि तुल्ना में एक लड़की को मारना स्पष्ट रूप से बहुत आसान है इसलिए तामबे की तलवार ने हथोड़ा बनाने का ऐसा तरीका निकाला आत्मा कमपन की शक्ती सीधे लड़की पर हमला करती है हान सेन चाहे कितना भी मजबूत क्यों न हो यह बेकार था सामान्य शक्ती आत्मा कमपन का विरोध नहीं कर सकती थी और उसने यह भी गणना की की हान सेन के लिए लड़की को बाहर रखना असंभव था अगर हान सेन ऐसा करता तो उसके लिए लड़की को मारना आसान होता लड़की को साथ छेदों से खून बहता देखकर तामबे की तलवार ने हतोडे पर और भी जोर से मारा और उसे मारते हुए कहा तुम्हारा शरीर वास्तव में मजबूत है इतना शक्तिशाली जटका बल तुम्हें चोट नहीं पहुचा सकता लेकिन छोटी लड़की की हालत बहुत अच्छी नहीं लगती आपकी चिंता के लिए धन्यवाद वह ठीक है हान सेन तुरंत एक सूपर स्पिरिट बॉड़ी में बदल गया और उसका गदा शरीर एक धधकते सफेद रंग में बदल गया अवरुद्ध क्या आप हान सेन है सूपर स्पिरिट बॉड़ी को देखकर तामबे की तलवार ने तुरंत हान सेन की असली पहचान पहचान ली और बहुत थोड़ा हैरान हुई तो क्या हान सेन हैरान नहीं था वहां बहुत से लोग थे जो उसे जानते थे जिटोंग जियान चुप थी उसने जान बूच कर अपने व्यक्तित्व और बोलने के तरीके को क्यों बदला इसका कारण यह था कि वहां नहीं चाहती थी कि लोग उसे दानव पूरवज अशूरा के रूप में पहचाने लेकिन उसे यहां हान सेन से मिलने की उम्मीद नहीं थी अशूरा जिस शक्ती में सबसे अच्छा है वह शूरा सूत्र की कारण शक्ती है जो लोग परिवार द्वारा विशेश रूप से पारित की गई गैरस्वरगिय शक्ती है वह शक्ती कर्म से दूशित सभी चीजों को मार सकती है लेकिन शुद आत्मा शरीरों पर इसका बहुत कम प्रभाव पड़ता है एक बार जब कोई प्राणी मर जाता है तो शरीर में आत्मा पुनरजन्म लेती है और दूसरा जीवन बन जाती और पिछले जीवन के कर्म मूल रूप से साफ हो जाते है आत्मा स्वयकारण और प्रभाव से दूशित नहीं होती है या कारण और प्रभाव से दूशित होना बेहद मुश्किल है और हान सेन का सुपर गौड स्पिरिट बौडी खुद ही आत्मा की शक्ती के बराबर है और यहां आत्मा के आधार पर एक कदम आगे है यहां तक कि असुर भी हान सेन का सामना करने को तयार नहीं है जिसके पास यह शरीर है यह सिर्फ इतना है कि इसने असुर को थोड़ा शर्मिंदा कर दिया उसकी असुर शक्ती उस बिंदू तक पहुँच गई थी जहां वह देवताओं को मार सकती थी लेकिन वह अभी भी हान सेन के बारे में निश्चित नहीं थी हान सेन ने सोचा कि तामबे की तलवार चलेगी लेकिन कौन जानता था कि तामबे की तलवार ने हथोड़े से टकराना बंद कर दिया और लंबे समय तक कोई हलचल नहीं हुई इससे पहले कि वह अचानक बोले अगर मैं तुम्हें तलवार का मालिक बनने का मौका दू तो क्या तुम सहमत होगे मेरी एक शर्थ है हान सेने थोड़ा सिर हिलाया यह नहीं जानते हुए कि तामबे की तलवार क्या करने की कोशिश कर रही थी लेकिन उसने फिर भी पूछा क्या शर्थें लेकिन जिटोंग जियान ने यह कहने से पहले लंबे समय तक चुप रहा इसे भूल जाओ भले ही तुम मेरी बात से सहमत न हो तुम्हें भविश्य में यह करना होगा आखिरकार भले ही हान सेन समझ पाए या नहीं आध्यात्मिक प्रकाश का एक निशान तलवार से अलग हो गया था श्रीर जिससे आध्यात्मिक प्रकाश लड़की की ओर तेरने लगा और वह सीधे उड़ गई हान सेन ने इसे बेवज़ा देखा उसे नहीं पता था कि तामबे की तलवार का क्या मतलब है जब वह अपने होश में आया तो तामबे की तलवार बिना किसी निशान के गायब हो गई थी और आध्यत्मिक प्रकाश के निशान लड़की के शरीर में घुज गए जिससे लड़की के शरीर में अजीब औगरीब बदलाव होने लगे और पूरे शरीर से रहस्यमी मंत्र उठने लगे अगर आस्मान में कोई बड़ा हत्यार है तो अंगिनत हत्यार कापते हुए आवाज करते हैं मानों अपने समराट के आगमन का स्वागत कर रहे हूं यहां तक की भयानक हत्होडा भी ऐसा ही है उसी समय जीन की गोली भी चमक उठी और लेखन की एक नई पंक्ती दिखाई दी पहला स्वर्गिय शासक पवित्र आत्मा हान सेन ने देखा की हत्यारों की हवा लड़की की और आस्मान में इकठी हुई उसके शरीर के चारों और लिप्ती हुई उसके शरीर में घुल मिल गई और मास और खून के ऊपर कवच का जन्म हुआ उन कवचों को ध्यान से देखने पर वे कई छोटे हत्यारों से बने हैं जो आपस में जुड़े हुए हैं और लड़की के शरीर पर आभा और भी मजबूत होती जा रही है जैसे जैसे लड़की का शरीर विक्सित होता गया हान सेन को भी शक्ती प्रतिक्रिया का एक निशान मिला जिसमें दुनिया के सभी प्रकार के हत्यारों की इच्छा शक्ती शामिल थी जिससे हान सेन को एक पल में सभी प्रकार के हत्यारों की सबसे आदिम इच्छा शक्ती और रन्नीती, मिल गई, सभी ने जनरल को समझ लिया, क्या ऐसे लाब हैं, हान सेन थोड़ा खुश हुआ, हाला कि ये समझ, हान सेन के लिए बहुत काम की नहीं है, वह कई तरह के हतियारों में पारंगत है, लेकिन अब उसके, पास मूल आधार पर कुछ और समझ है, और वह अ अधिक प्रकार के हतियारों में पारंगत है, एक और फाइदा, यहां है कि हान सेन के शरीर को भी विभिन हतियारों द्वारा बप्तिस्मा दिया गया था, हाला कि इसने सीमा तोडने, की दर को बढ़ाने में बहुत मदद नहीं की, लेकिन इसने उसके शरीर को मजबूत बन दिया, 33 दिनों के बाद प्रकाश की एक किरण नीचे गिरी और सीधे विक्सित लड़की को रोशन किया, उसे तुरंट अपने अंदर समाहित कर, लिया, मूल रूप से सैनिक संत के पवित्र सैनिक के रूप में हान सेन को भी साथ में भीजा जाना, चाहिए था, लेकिन हान सेन और लड़की के बीच का रिश्टा थोड़ा खास है, लड़की अपनी आत्मा में उसकी छाप के निशान को एकी करित करने में विफल रही, लेकिन उसने लड़की की आत्मा की छाप के निशान को पूरी तरह से परिश्कृत कर दिया, जिसके कारण जीन समारक ने हान से को लड़की के जन्मजात पवित्र सैनिक के रूप में नहीं माना अगला अध्याय लोड करने के लिए उपर खीचे एस लड़की को प्रकाश किरण में उपर जाते देख हान सेन अभी भी नीचे था और हान सेन चौक गया अगर वह साथ नहीं दे पाता तो क्या वह हमेशा के लिए तलवार के आस्मान में फंस नहीं जाता हान सेन ने एक शब्द भी नहीं कहा वह हवा को चीरता हुआ एक पल में लड़की को पकड़ लिया और किरण में घुज गया लेकिन प्रकाश किरण और लड़की का शरीर अवास्तविक लग रहा था हान सेन हवा में कूद गय और प्रकाश किरण से गुजर गया हान सेन लगातार कई बार कोशिश करने को तयार नहीं था लेकिन वह सफल नहीं हो सका और वह लड़की से बिलकुल भी नहीं मिल सका लड़की भी उचसुकता से हान सेन को पकड़ने के लिए आगे बढ़ी लेकिन यह भी बेकार था वह ह हान सेन को बिल्कुल भी छू नहीं सकती थी, और उसका शरीर प्रकाश किरण से बंधा हुआ था, इसलिए वहाँ बाहर नहीं निकल सकती थी. यहाँ देखकर कि लड़की ब्लेड सकाई से बाहर निकलने वाली थी, हान सेन चौक गया और चिंतित हो गया. वहाँ बहुत क्रोधित था, लेकिन उसे खुद को शांत करना था. लड़की पलक जपकते ही ब्लेड सकाई छोड़ देगी. उसके पास उसे जाने देने के लिए कोई समय नहीं बचा था. नकारात मक्ता इस एक मात्र अवसर को बर्बाद कर देती है. शांत होने के बाद हान सेन को अचानक लड़की के शरीर में एक अजीब उतार चढ़ाव दिखाई दिया. उतार चढ़ाव लड़की की आत्मा से आया था. सटीक रूप से कहें तो यहां हान सेन की आत्मा की छाप थी. आत्मा का ब्राण लड़की द्वारा परिश्कृत नहीं किया गया. था बलकि लड़की की आत्मा में अंतर नहित था और हमेशा हान सेन की आत्मा के संपर्क में रहा है. हान सेन की भावनात्मक उत्तेजना के कारण आत्मा का उतार्च धाव भी बहुत बड़ा हो गया है जिस क्षण हान सेन ने आत्मा को देखा लड़की ब्लेड स्काई से बाहर उड़ने वाली थी उसके पास संकोच करने का समय नहीं था अपने दिल में एक निर्णय के साथ उसने संकोच नहीं किया उसने सीधे सुपर गौड स्पिरिट बॉड़ी को सक्रिय किया एक आत्मा शरीर में बदल गया और लड़की के अतीत की ओर दोड़ा जिस क्षण लड़की बिंग्रेंटियन को छोड़ने वाली थी हान सेन द्वारा रुपांतरित आत्मा उसकी आत्मा की चाप में भाग गई और पलग जपकते ही लड़की के साथ गायब हो गई दोनों ब्रहमांडों में तैतीस दिनों में भागते हुए तैतीस दिनों के नियंतरन के लिए होड करते हुए मजबूत पुरुष हैं और एक के बाद एक स्वामी पैदा होते हैं जीन ब्रहमांड में विश्व तोडने वालों की संख्या सामराज्य ब्रहमांड की तुलना में बहुत कम है लेकिन विकास के मामले में जीन ब्रहमांड खराब नहीं है स्वगोशित आत्मा तबाही मूल स्रोत पर लोटने के 33 दिन बाद आनुवनशिक ब्रहमांड छलांग और सीमा से आगे बढ़ गया है और कई सीमा तोडने वाले पावर हाउं सुभरे हैं हाला कि सीमाओं को तोडने की दर अधिक नहीं है उनकी क्षमता बहुत मजबूत है और उनकी प्रगती भी तेज है जीन यूनिवर्स में पहले से ही एक मजबूत आदमी है जिसने 33 दिनों के भीतर एक भयानक प्रतिष्ठा अरजित की है जो की इंपीरियल यूनिवर्स के मजबूत आदमी से कमतर नहीं है लोर्ड जेंटियन पैलिस यू शांकसिन गुजू रेंडी अमर लौकी टेंग ताइशांग पैट्रियार्क और अन्य शक्तिशाली पुरुष जो ब्रहमान से परिचित है सभी ने 33 दिनों में अंगिनत मजबूत पुरुषों के खिलाफ लडाई लड़ी है शासक के पद के लिए होड लगाई है लेकिन अब तक 16 स्वर्ग हैं जिनके शासक हैं और रेंडी को छोड़ कर कोई भी अगले स्वर्ग को जीतने में सक्षम नहीं है जो जीन ब्रहमान में बहुत प्रसिद्ध नहीं है श्री जिन सिक्का कहा गया श्री जिन सिक्का ने पहले स्वर्ग को जप्त करने के लिए कारवाई क्यों नहीं की अगर मास्टर जिन सिक्का यहां है तो वह निश्चित रूप से 33 स्वर्ग में प्रवेश करने में सक्षम होगा जीन ब्रहमान को उम्मीद है कि उसके अपने ब्रहमान का एक मजबूत आदमी आकाश का शासक बन जाएगा सबसे बड़ी उमीद स्वाभाविक रूप से सोने के सिक्के पर तिकी है लेकिन सोने का सिक्का बिना किसी नशान के गायब हो गया है जो हुआ, तुम्हारे पिता क्या कर रहे हैं? इतना समय हो गया है, उन्होंने अभी तक कोई सफलता क्यों नहीं पाई है, वांग युहांग ने शियाव हुआ को देखा और बुद बुद आया, आकाश उध्यान में कई शक्तिशाली लोग भी हैरान है कि हान सेन ने अभी तक आकाश पर विजय क्यों? नहीं प्राप्त की है, हान सेन की ताकत के साथ ऐसा कोई कारण नहीं है कि वां आकाश पर विजय प्राप्त ना कर सके, नहीं, मैं अब और इंतजार नहीं कर सकता, मैं 33 देज में जा रहा हूँ, या देखने के लिए कि वहां बच्चा मिकी वहां क्या कर रहा है, वांग युहांग खुद को रोक नहीं सका, खड़ा, हो गया और बोला, जाओ, तुम कैसे जा रहे हो, तु तुमने सीमा भी नहीं तोड़ी है, और सीमा तोडने वाले, साधारन जानवर भी 33 दिनों तक सीमा पार नहीं कर सकते, तुम कैसे घुश सकते हो, तांग जहनलियू ने वांग, युहांग को खीचा और कहा, 33 दिनों में हमला करना बहुत खतरनाक है, कई सीमा तोडने वाले जानवर तैतीस दिनों के बाहर लगभग मर चुके हैं, वांग युहांग की तो बात ही छोड़िये, मैंने सीमा पार कर ली है, मुझे, जाने दो, शियाव हुआ ने कहा, हान यान ने उसे जल्दी से रोका, जियाव हुआ, तुम नहीं जा सकते, मेरी, भाभी पहले से ही मेरे भाई के मामलों के बारे में चिंतित है, अगर तुम फिर से गए, तो तूम, नहीं जान पाओगे कि तूम जीवित रहोगे या नहीं, क्या तूम अपनी मा को जीवित रहने दोगे, जियाव हुआने, तुरंत शब्द सुनते ही शर्मिंदगी दिखाई, जी यानरान हाल ही में हान सेन के मामले को लेकर बहुत दुखी है, और उसे लगभग हर दिन बुरे सपने आते हैं, अगर वह फिर से गायब हो जाता है, तो जी यानरान, को चिंता करने का तरीका नहीं पता है, मैं सीमा तोडने से बहुत दूर नहीं हूँ, कुछ और दिन प्रतीक्षा, करो, और जब मैं सीमा तोड़ दूँ, तो जाओ, और देखो कि वहाँ बच्चा सानमू क्या करता है समराज जीकिंग ने, आत्मविश्वास से कहा, तेईसवे स्वर्ग में क्या हो रहा है, तुम्हारे लिए इंतजार करने से बहतर है कि मेरे लिए, इंतजार किया जाए, मैं न जादा रखता है, लेकिन आप सीमा को तोड़ नहीं सकते, और आपके पास तैती स्वर्ग पर हमला करने की योग्यता नहीं है, अगर यहां वास्तव में संभव नहीं है, तो आप श्री बाई से जाने के लिए, क्यों नहीं कहते, हान यान ने थोड़ी देर सोचा और कहा, बहस करना बंद करो, अगर तुम ऐसा कहते हो, तो मैं जाओंगा, वांग युहांग ने जोर से कहा, मैंने सब कुछ कह दिया है, आप सीमा को तोड़े बिना, तैती स्वर्ग में प्रवेश नहीं कर सकते, इसलिए परेशानी मत करो, चाचा, तांग जहनलियू ने कहा, मैंन सीमा को तोड़ा, वांग युहांग ने कहा, सभी की नजरे तुरंत वांग युहांग पर तिक गई, वांग युहांग को हंसने और मजाक करने की आदत थी, और उसने नहीं देखा कि वह कैसे अभ्यास करता है और शिकार करता, ए, वह सीमा को कैसे तोड़ सकता है, चाचा, यह कोई मजाक नहीं है, 33 दिनों तक कोई पिछला दर्वाजा नहीं है। तांग जहनलियू ने अविश्वास से वांग युहांग को देखा और कहा। वास्तव में वांग युहांग ही नहीं, सभी कमोबेश संदिग्ध थे। वांग युहांग ने आ भरी और कहा, यहां कोई बाहरी व्यक्ति नहीं है, वे सभी आश्रे से भाई है, इसलिए मैं इसे आप से नहीं छिपाऊंगा, मैं पहले भी आत्मा से ग्रसित हो चुका हूँ। तो यहां कैसे? संभव है, तुम अच्छे नहीं हो। ठीक है। तांग जनलियों ने सोचा की वांग युहांग मजाक कर रहा है, और मुस्कुराया और वांग युहांग के कंदे पर थप्थपाना चाहता था, लेकिन इससे पहले की उसका हाथ वांग युहांग के कंदे. पर पढ़ता, वह हवा में जम गया और उसी समय उसके अधूरे शब्द और मुस्कान भी जम गई मैंने देखा कि वांग युहां का शरीर बदल रहा था और ऐसा लग रहा था कि उस पर एक अजीब सी चमक बह रही है उसके सिर के ऊपर एक पारदर्शी मुकुट दिखाई दिया आकरशन एक दुष्ट देवता की तरह लग रहा था वांग युहां के सामान्य हंसने और मजाग करने वाले रूप से बिलकुल लालक यह कैसे हुआ सभी ने चिंता से वांग युहां को देखा उन्हें इस बात से कोई एतराज नहीं था कि वांग युहां एक सीमा तोड़ने वाला बन जाएगा, लेकिन एक सीमा तोड़ने वाले की इच्छा शक्ती को हत्या के विचार से आसानी से नियंतरित किया जा सकता है? उन्हें डर था कि वांग युहांग खुद को खो देगा वांग युहांग ने अपना सिर हिलाया और कहा, चिंता मत करो, तुम देख रहे हो कि मैं ठीक नहीं हूँ, मेरी आध्यात्मिक चेतना पूरी तरह से आत्मा द्वारा व्याप्त नहीं है, और मेरा शरीर पूरी तरह से रुपांतरित नहीं हुआ है, इसलिए मुझे पूरी तरह से सीमा तोड़ने वाला, जानवर नहीं मुझे केवल आधा मानव आधा जानवर बार माना जा सकता है आत्महीं मुसकान के साथ। Wang Yohang ने कहा इसमें कुछ भी गलत नहीं है। वैसे भी मैं शाधी करने की योजना नहीं बना रहा। भूए? आधा जानवर आधा जानवर होता है। यह सिर्फ मुझे प्रशिक्षन का बहुत समय बचाता है और इतना कठिन नहीं होना चाहिए आप तीस तीन दिन तक नहीं जा सकते लेकिन मैं जा सका जिसे एक अच्छी बात माना जाता है? आप थोड़ी देर प्रतीक्षा करें मैं पहले जाकर देखूंगा यह कहकर वांग युहांग बेश से बाहर चला गया चाचा जल्दी जाओ और जल्दी वापस आऊ तुम और उस लड़के मिकी के वापस आने का इंतजार करो तांग जिनलियो ने वांग युहांग की पीठ पर زोर से कहा पीछे देखे बिना वांग युहांग ने अपना दाहिना हाथ उपर उठाया एक ओके इशारा किया और फिर बेश से बाहर निकल गया बहुत आजादी से चल रहा था बेश से बाहर निकलने के बाद वांग युहांग उड़ गया और हवा को चीर कर 33 दिनों की और भागने वाला था लेकिन अचानक उसे लगा कि उसके पैर डूब रही है नीचे देखने पर पता चला कि लिंगर उसकी जांग को गले लगा रहा था और अचानक डर से काम पुठा जो शरीर अभी अभी उपर उड़ा था वह सीधे हवा से नीचे गिर गया और चीख निकल गई लिंगर तुम क्या कर रहे हो वांग युहांग जमीन से उठे लिंगर को उठाया और घूरती आखों से पूछा मैं तुम्हारे साथ पिताजी को खोजने जाऊंगा लिंगर ने चौड़ी आखों से कहा मैं जिस जगा जा रहा हूँ वह बहुत खतरनाक है तुम नहीं जा सकते बस घर पर आज्याकारी होकर इंतजार करू मैं तुम्हारे अविश्वस्निय पिता को जल्द ही वापस धूंद लूँगा वांग युहांग ने लिंगर से कहा लिंगर ने अपना सिर जुकाया और पूछा तुम मुझे हरा भी नहीं सकते तुम क्यों जा सकते हो और मैं नहीं वांग युहांग ने अपना मुझ खोला लेकिन बोल नहीं सका जैसे कि उसका गला किसी चीज से जकड़ा हुआ था वह अविश्वस्निय रूप से असाहज लग रहा था छोटी बेहन परेशानी खड़ी करना बंद करू जियो हुआ दोड कर लिंगर को वापस ले गया लिंगर ने अपने गाल फुलाएं और दुखी दिखी लेकिन उसने वांग युहांग के साथ 33 दिनों तक जाने के बारे में बहस नहीं की तभी वांग युहांग ने फिर से भीड के साथ अपने हाथ हिलाए और आकाश में उड़ गया लेकिन चाहे उसने इसे कैसे भी देखा उसकी गती पहले की तुलना में बहुत कमजोर लग रही थी और उसे नहीं पता था कि यह एक भ्रह्म था निंग्यू क्या आपको लगता है कि मेरे चाचा तैतीस दिनों में तूट सकते हैं तांग जैनल्यू ने निंग्यू को चिंतित होकर देखा और पूछा अब उनमें से निंग्यू सबसे मजबूत है उसने न केवल सीमा को तोड़ा है बलकि सीमा को तोड़ने की उसकी दर भी बहुत अधिक है पहले कुछ लोगों को उम्मीद थी कि निंग्यू स्थिति को देखने के लिए 33 डेज में जा सकती है लेकिन निंग्यू ने साफ मना कर दिया कुछ लोगों को समझ में नहीं आया कि निंग्यू ने क्यों मना कर दिया उन्हें लगा कि वह डर गया है, लेकिन जो लोग उसे वास्तव में जानते थे, वे जानते. थे कि उसका इनकार डर के कारण नहीं हो सकता, और उसके लिए कोई कारण होना चाहिए. निग यू ने वांग युहांग को देखा जो 33 हेवन्स की ओर उड रहा था और और कहा, मैं वांग युहांग को नहीं देख. पा रहा हूं. क्या हो रहा है? वांग युहांग 33 हेवन्स क्यों गया? की निग्रानी कर रहे थे और वे सभी वांग युहांग को जानते थे और उन्होंने पाया की वांग युहांग 33 देज बैरियर के बाहर दिखाई दिया जो चल रहा है उसे देखने के लिए तुरंत यहां आए हान सेन अभी तक वापस नहीं आया है मेरे चाचा उसे देखने के लिए 33 डेज गए थे तांग जहनलियू ने जवाब दिया ताइशांग कभीले के एक बुजुर्ग ने भौहे सिकोडते हुए कहा क्या यहां बकवास नहीं है यहां मत कहो कि 33 दिन बेहत खतरनाक होते हैं बात बस इतनी है कि 33 दिनों की बाधाएं ऐसी नहीं है जिन्हें कोई भी आम प्रानी तोड सकता है जो प्रानी बाधा को छूते हैं वे बाधा की शक्ती से नश्ट हो सकते हैं हाला की ताइशांग कभीले के बुजर्ग के शब्द सुखद नहीं थे लेकिन वहां वांग युहांग के बारे में सोच रहा था इसलिए किसी ने उसे दोश नहीं दिया तांग जहनलियू ने कहा चाचा उसने पहले ही सीमा तोड़ दी है सीमा तोड़ो तुमने सीमा कैसे तोड़ी ताइशांग कभीले के बुजर्ग थोड़े स्तब्ध थे उन्होंने तांग जहनलियू को देखा और पूछा तो तांग जहनलियू ने वांग युहांग के सीमा तोड़ने के लिए भाग्य की आत्मा द्वारा वश में किये जाने की कहानी सुनाई यह सुनने के बाद ताइशांग कभीले के बुजर्ग ने अपना सिर हिलाया और कहा उसने अभी अभी सीमा तोड़ी है और वहां अभी तक भाग्य की आत्मा के साथ पूरी तरह से एकिकरित नहीं हुआ है उसकी सीमा तोड़ने की दर बहुत कम है उसकी सीमा तोड़ने की दर का उलेख नहीं करना है यहां तक की साथ पसेंट से अधिक की सीमा तोड़ने की दर वाला एक सीमा तोड़ने वाला जानवर भी जल्दी से अंदर नहीं जा सकता है। आपको 33 दिन दूर कई सीमा तोडने वाले जानवरों को देखकर परिणाम पता होना चाहिए कि आप उसे क्यों नहीं रोकते। यदि वहां घायल हो जाता है और 33 दिन दूर सीमा तोडने वाले द्वारा उसका फाइदा उठाया जाता है तो वहां मौत की स्थिती में होगा। चूंकि मेरे चाचा ने जाने की हिम्मत की है इसलिए हमें विश्वास है कि वहां खुद की रक्षा कर सकते हैं। समराड जीकिंग ने कहा आत्मविश्वास आत्मविश्वास के लिए टाकत का मिलान करने की आवशक्ता होती है आखिर वे सिर्फ महमान थे और यह हैंगिंग गार्डन का अपना मामला था इसलिए वे और कुछ नहीं कह सकते थे लेकिन उन्हें वेंग युहांग का 33 दिन तक चौंकना पसंद नहीं आया और यहां तक की उन्हें लगा कि वेंग युहांग शायद कभी वापस ना आए 33 दिन तक हर कोई बड़ी कब्र को देखता रहा 33 दिन के बाहर काफी सीमा तोडने वाले जानवर थे फाइदा उठाने के लिए जान बूच कर वहां रुकें अगर 33 दिन के प्रभाव से सीमा तोडने वाले जीव गंभीर रूप से घायल हो गए तो यहां उनका मौका है जब वैंग युहांग 33 दिन पहुचे तो उन्होंने तुरंट कई लोगों का ध्यान आकरशित की आसीमा तोडने वाले लेकिन कोई भी कदम उठाने की जल्दी मैं नहीं था आखिरकार वे नहीं जानते थे कि वांग युहांग कितना मजबूत था और उन्होंने उसके घायल होने से पहले 33 दिनों पर हमला करने का इंतजार किया बहुत देर नहीं हुई थी वांग युहांग ने 33 दिनों पर नजर डाली अपनी हथेली पकड़ी और उसके कदम के नीचे एक भारी लोकोमोटिव दिखाई दिया जैसे ही उसने अपनी हथेली से एकसी लेटर घुमाया इंजन गर्जना करने लगा निकास पाइप फट गया और डैशबोर्ड पर रोशनी जल उठी पूरा भारी लोकोमोटिव एक अजीब चमक बिखेडता है बिलकुल किसी साइन्स फिक्षन फिल्म में भविश्य के रत की तरह जैसे ही वांग युहांग ने अपनी हथेली घुमाई प्रोपेलर से लप्ते निकली और भारी लोकोमोटिव प्रकाश की धारा में बदल गया और तैतीस दिनों की और बढ़ गया धमा का भारी लोकोमोटिव अद्रिश्य अवरोज से टकरा गया और गाड़ी का अगला हिस्सा टुकडों में बिखर गया वांग युहांग का खून और भी ज्यादा बह रहा था लेकिन उसने फिर भी एकसी लेटर नहीं छोड़ा उसकी आखें थंडी रोशनी से जल रही थी और वहां अभी भी बेसबरी से जैकार कर रहा था भारी लोकोमोटिव का इंजन गर्जना करता रहा और इंजेक्टर में लप्ते फूट पड़ी जिससे तूटा हुआ भारी लोकोमोटिव अद्रिश्य अवरोज से टकरा गया दुर्भाग्य से भारी लोकोमोटिव चाहे कितना भी जोड़दार क्यों न हो वह अभी भी आधा अंग आगे नहीं बढ़ सका काईशांग कबीले के बुजुर्ग ने सिरहिलाया और कहा उसकी सीमा तोडने की दर बहुत कम है तैतीसवे दिन में भागना असंभव है और अब वह आधा तग्रस्थ हो गया है अगर वह पीछे नहीं हटा तो मुझे डर है कि वह कुछ ही समय में उन सीमा तोडने वाले जानवरों में से एक बन जाएगा उसके पेठ में खा गया तांग जहनलियू और अन्य लोगों ने भी वांग युहांग के लिए ठंडे पसीने बहाए हाला कि उन्हें उस पर भरोसा था लेकिन अद्रिश्य अवरोध वास्तव में बहुत मजबूत था इंजन लगातार दहाडता रहा और इंजेक्टर ज्वाला मुखी विस्फोट की तरह बार-बार लपते उगलता रहा और वांग युहांग के सिर पर एक मुकुट दिखाई दिया जो आधा मानव आधा दुन्या तोडने وाला जानवर बन गया यह देख कर की उसके आसपास के सभी सीमा तोडने वाले जानवरों ने उसे घेर लिया था ताइशांग कबीले के बुजुर्ग ने आहां भरी यह खत्म हो गया है मानो ताइशांग कबीले के बुजुर्गों की अटकलों की पुष्टी करते हुए चारो ओर की सीमा तोडने वाले जानवर एक ही समय में दहाडते हुए भेडियों और बागों की तरह वांग युहांग की ओर दोडे जैसे कोई भूत नरक से भाग निकला हो दो ब्रहमांडों में कई जीव हैं जो 33 दिनों तक देख रहे हैं यह स्थिती देखकर सभी ने सोचा की वांग युहांग मरने वाला है बड़ी जीन ब्रहमांड में आदमी वास्तव में अधे काका गया है उस तरका आदमी 33 दिन को मारने की हिम्मत करता है सामराज्य के बड़े ब्रहमांड में प्राणी अपने दिल में चुपके से हसा लेकिन अगले ही पल कुछ अविश्वस्निय हुआ मैंने देखा की राक्षसों के एक समूह की तरह सीमा तोडने वाले जानवर बेथाशा नाच रहे थे वे वांग युहांग पर जपट पड़े जो 33 दिनों से हमला कर रहा था लेकिन उन्होंने वांग युहांग पर हमला नहीं किया लेकिन वे सभी पागल हो गए अपनी ताकट जुटाते हुए अपने शरीर से अद्रिश्य बाधा को मारा यह एक शूर्वीर समूह की तरह था जो आत्मघाती हमला कर रहा था धमाका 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 भयानक सीमा तोडने वाले जानवर वांग युहांग के पीछे से भागे एक-एक करके वांग-युहांग के प्रभाव स्थान से टकराते हुए, खून के छिंते उड़ाते हुए, मानुवे वांग-युहांग के लिए 33 दिनों में प्रवेश करने के लिए मार्क को खोलने के लिए अपने जीवन का उप्योग करना चाहते थे एक पल के लिए खून पूरे आस्मान में उड़ गया, शुन्य को लाल रंग में रंग दिया, और दो ब्रहमांडों में कई लोगों ने अपने मुंग खोल दिये, उन्हें लंबे समय तक बंद करने में असमर्थ अगला अध्याएं लोड करने के लिए उपर खीचे आसपास के कई सीमा तोड़ने वाले जानवरों में से केवल कुछ सीमा तोड़ने वाले जानवर जिनकी सीमाओं को तोड़ने की दर अधिक थी या जिनके पास विशेश शक्तियां थी, वे अद्रिश्य बाधा की ओर नहीं दोड़े, बलकि अपने चहरों पर संघर्ष किया. जैसे कि वे किसी चीज का विरोध करने की पूरी कोशिश कर रहे हों, या ऐसा लग रहा था कि वे वास्तव में वांग युहांग की ओर दोड़ना चाहते थे, और उनकी अभिव्यक्ती बहुत अजीब थी. अधिकांश सीमा तोडने वाले जानवर वांग युहांग की ओर दोड़े, जैसे रानी के प्रती वफादार निडर शूरवीर, अद्रिश्य बाधा की ओर दोड़े और लगभग. मास और रक्त का उप्योग करते हुए, वांग युहांग को तीन में एक रास्ता खोलने के लिए मजबूर किया. 13. दिनों के बीतने में सकारात्मक और नकारात्मक ब्रहमान में अंगिनत प्राणी खोपड़ी सुन्द कर देते हैं. अजीब बात है, 33. दिनों की अद्रिश्य बाधा एक प्रतिबंध नहीं है, जिसे संख्या पर भरोसा करके तोड़ा जा सकता है, लेकिन उन सीमा तोड़ने. वाले जानवरों ने वांग युहांग के लिए एक मार्क खोल दिया, जिससे वांग युहांग उसमें प्रवेश कर गया. अंतरिक्ष चैनल के प्रकट होने का समय बहुत कम था, और वांग युहांग के पास उन गंभीर रूप से घायल सीमा तोड़ने. वालों पर ध्यान देने का समय नहीं था. उसने बस गैस पर पैर रखा और भारी इंजन एक पल में. प्रकाश की धारा में बदल गया और तैतीस दिनों में भाग गया. वांग युहांग के तैतीस दिनों तक भाग जाने. के बाद वे सीमा तोड़ने वाले जानवर जो पागल लग रहे थे, धीरे-धीरे सामान्य हो गए. और वांग युहांग ने भी चुक्के से राहत की सांस ली, यह सोचकर सौभाग्य से जीन ब्रहमान में सीमा तोड़ने वाले जानवरों की सीमा तोड़ने की दर अधिक नहीं है. अन्य था मेरा सूपर दिव्य शरीर उन्हें प्रभावित करने में सक्षम नहीं हो सकता है. वांग युहांग अच्छी. तरह से जानता है कि उसका शरीर बहुत खास है. जब वहां बच्चा था, तो इस विशेश शरीर ने उसे आम बच्चों से बहुत अलग बना दिया थ था. हर कोई सोचता था कि वांग युहांग बहुत बदकिस्मत आदमी था और वहां अलोक प्रिय था. आश्रे में प्रवेश करने के बाद वहां आसानी से अजीब जीवों की घेराबंदी को भड़का सकता था. यदी सौ लोग अलग अलग दिशाओं में भागते हैं, तो विदेशी जीव निश्चित रूप से उसका पीछा करेंगे. इस तरह की असामान्यताओं ने वांग युहांग के विकास पत को बेहत कठिन बना दिया. दूसरे लोग उसे बदकिस्मत कमीने मानते हैं, बाहरी. लोगों की तो बात ही छोड़िये, यहां तक कि वांग परि जा सकता है कि वे बहुत निराश है. वांग युहांग जीवित रहने में सक्षम था. वांग परिवार द्वारा प्रदान किये गए संसाधनों से लाब उठाने और अपना. पिछवाड़ा पोंचने के अलावा, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वांग युहांग की प अभी भी कठिनाईयों को पार करने और जीवित रहने के लिए अपनी ताकत पर भरोसा कर सकता है. हाँ, उसका लक्ष केवल इस तरह के विनम्र तरीके से जीना है और फिर भी उसने एक ऐसी कीमत चुकाई है जिसकी आम लोग कलपना भी नहीं कर. सकते, लेकिन केवल वांग युहांग ही जानता है कि वह कोई बदकिस्मत कमीना नहीं है. वह अपने शरीर का अध्यन कर रहा है. हालां कि कोई वास्तविक परिनाम नहीं है. इस शरीर के मालिक के रूप में उसके पास अभी भी कुछ सुराग है. वांग युहांग खुद नहीं जानता कि अपने शरी गलत और अनुचित रूपक का उप्योग कर सकता है उसके शरीर को गलत तरीके से हार्मोनल असंतुलन के रूप में वर्नित किया जा सकता है बेशक यह असंतुलन खुद को संदर्भित नहीं करता है लेकिन उसके हार्मोन जो सभी जीवित चीजों या हार्मोन के समान पदार्थों को प्रभावित कर सकते हैं, क्योंकि वांग युहांग खुद भी मुझे यह पता नहीं चला है कि इस पदार्थ को क्या कहा जाए इसलिए मैं केवल रूप को के रूप में समान गुणों वाले हार्मोन चुन सकता हूँ हालांकी इस पदार्थ का हार्मोन की तुलना में जीवित चीजों पर अधिक शक्तिशाली प्रभाव पड़ता है वांग युहांग की सामान्य स्थिती में उसका शरीर आसपास के प्राणियों को प्रभावित करेगा उन प्राणियों में इस पदार्थ के स्राव और एकाग्रता को कम करेगा और वे प्राणी उसके प्रती घेना या शत्रूता महसूस करेंगे इसे ही उसे अशुप भूत और जाडू तारे का कारण कहा जाता है जैसे जैसे वांग युहांग बड़ा होता गया उसका प्रभाव और भी मजबूत होता गया और वह और भी अधिक परेशान करने वाला होता गया और यहां तक कि वह अजीब जीवों को भी आकरशित कर सकता था जो उसे घेर लेते थे दूसरे लोगों और वर्तमान को अंदेखा कर देते थे जब तक वह हान सेन और अन्य लोगों से नहीं मिला तब तक वांग युहांग को लगा कि उसके साथ राक्षस जैसा व्यवहार नहीं किया जा रहा है इसलिए उसे हान सेन और अन्य लोगों के साथ रहना पसंद था बाद में जब उसने सुपर दिव्य शरीर प्राप्त किया तो वह वास्तव में अपने शरीर को समझ गया और इस शरीर के कारण उसने एक विशेश सुपर दिव्य शरीर सुपर हार्मोन प्राप्त किया सुपर दिव्य शरीर प्राप्त करने के बाद वांग युहंग सुपर हार्मोन के स्राव को नियंत्रित कर सकता है मूल रूप से सभी जीवित चीजों में इस तरह के सुपर हार्मोन होते है यदि वह जीवित चीजों में सुपर हार्मोन को प्रभावित करके उन्हें फीका करदेता है, तो आसपास के जीव उससे नफरत करेंगे और उसे मार भी डालेंगे. एक कटर दुष्मन के रूप में उसे अवश्य ही उससे नफरत करनी चाहिए. जल्दी से मारा जा सकता है और वह उसे मारने के. ली आकाश के हमले को भी अंदेखा कर सकता है लेकिन जब वांग युहांग सुपर हार्मोन की सांद्रता बढ़ाता है तो उसके पास एक अद्वितिय आकर्शन होगा विप्रीत लिंग का उलेख नहीं करना यहां तक कि समान लिंग भी अनिवार्य रूप से उसके प्रती आकर्शित होगा और वह उसके लिए सब कुछ बलिदान कर देगा अपनी जान जोखिम में डाल देगा संकोच न करें यहां एक भयानक और अजीब क्षमता है अगर आम लोगों को इस तरह की शक्ती मिल जाएं तो वे खुश हो सकते हैं इस तरह की शक्ती से वे आसानी से किसी भी विपरीत लिंग को प्राप्त कर सकते हैं और विपरीत लिंग को अपना गुलाम बनाना भी बहुत सरल है लेकिन वांग युहांग खुश नहीं था कि उसे यह शक्ती मिली है जब उसने अंगिनत जीवों को अपने प्रतिगर्मी में देखा तो उसे घ्रना हुई वह एक राक्षस की तरह महसूस करता था केवल हान सेन के राक्षसों के बीच ही वह महसूस कर सकता था कि वह अभी भी एक इंसान है यह तब तक नहीं था जब तक कि वह जीवन की आत्मा से ग्रस्त नहीं हो गया और सुपर हार्मोन के शरीर ने सफलता पूर्वक सीमा को तोड़ दिया की वांग युहांग इस शक्ती को पूरी तरह से नियंत्रित करने और इसे स्वतंत्र रूप से हैरफेर करने में सक्षम था सुपर हार्मोन के प्रभाव में दुनिया को तोड़ने वाला प्राणी भी उसके प्रती अतुलनिय रूप से बहुत स्नेह रखेगा और उसकी आखों और मुस्कान के लिए अपनी जान भी जोखिम में डाल देगा बस इतना है कि वांग युहांग को अभी भी इस तरह की शक्ती पसंद नहीं है अगर ऐसा न होता क्योंकि श्री बाई ने गणना की थी कि हान सेन 33 दिनों में तबाही मचा देगा तो जिन्दा वापस आना मुश्किल हो सकता था वांग युहांग शायद कभी दूसरों को यह न बता पाए कि उसके पास इतनी शक्ती है लेकिन इस बार वह केवल सूपर हॉर्मोन की शक्ती पर भरोसा करके 33 दिन में प्रवेश कर सकता है उसके पास जाने का कोई और रास्ता नहीं है आसपास के माहौल को देखने के बाद वांग युहांग थोड़ा चौंके बिना नहीं रह सका और उसने देखा कि यह एक सीधी सडक थी, सडक को छोड़कर आसपास का इलाका अंतहीन पीली रेच से ढखा हुआ था वांग युहांग ने एक भारी मोटर साइकल चलाई और यह देखने के लिए आसमान की और भागना चाहा कि वह कहा है लेकिन पाया की वह उड़ने की क्षमता खो चुका था और भारी मोटर साइकल और वह दोनों ही जमीन पर ही आगे बढ़ सकते थे निशिद वायू शक्ती वांग युहांग ने भारी इंजन स्टार्ट किया और सीधी सडक की ओर चला गया और तुरंथ उसके सामने सडक के दोनों और अजीब जीवों का एक समूह दिखाई दिया जो एलियन प्रजाती और आनुवन्शिक प्रजाती की तरह लग रहे थे वे बिच्छों की तरह लग रहे थे लेकिन वे उसके भारी इंजन से बड़े थे और उनमें से बहुत सारे थे वांग युहांग उन बिच्छों पर ध्यान देने के मूड में नहीं था यदि इतने सारे बिच्छों को एक एक करके मार दिया जाता तो उसे नहीं पता था कि उन्हें मारने में कितना समय लगेगा वह केवल एक उद्देश के लिए यहां आया था जितनी जल्दी हो सके हान सेन को खोजने के लिए और वह उन बिच्छों पर समय बरबाद नहीं करना चाहता था सुपर हॉर्मोन फिर से सक्रिय हो गया लेकिन इस बार वह खुद को प्रभावित कर रहा था सुपर हॉर्मोन के प्रभाव में वांग युहांग की अस्तित्व की भावना कमजोर और कमजोर होती गई वह एक भारी मोटर साइकल पर उन बिच्छों से आगे निकल गया लेकिन बिच्छों ने उसे पूरी तरह से अन्देखा कर दिया उसकी उपस्थिती भारी इंजन आगे बढ़ गया लेकिन सभी बिच्छों ने आखे मून ली जैसे की उन्हें उसमें कोई दिल्चस्पी नहीं थी वांग युहांग ने पूरे रास्ते सरपड दोड लगाई सड़क पर आगे पीछे गाड़ी चलाते हुए यहां तक कि बिच्छों के डंग से गुजरते हुए भी कोई भी बिच्छु उस पर वार नहीं करता था लेकिन लंबे समय के बाद वांग युहांग का चहरा बहुत बदसूरत हो गया यहां सड़क अंथीन लग रही थी चाहे उसका भारी इंजन कितनी भी तेज या कितनी भी दूर क्यों न चले उसके सामने अभी भी एक सीधी और अंथीन सड़क थी यहां एक अंथीन रेगिस्तान है धमाका हान सेन को लगा जैसे उसके शरीर को किसी अद्रिश्य शक्ती ने बाहर निकाल दिया हो और वह बिंग शेंग शेंग के शरीर से अलग हो गया हो और एक बलद्वारा चूसा गया हो क्या यह अभी भी काम नहीं कर रहा है हान सेन बहुत निराश था वहाँ पहले से ही बिंग शेंग शेंग की आत्मा में छिपा हुआ था लेकिन वहाँ अभी भी बाहर निकाला गया था जब चूशन बल गायब हो गया तो हान सेने डोंगक सुआन की आभा के साथ आसपास के वातावरन को स्कैन किया और पाया की वह बिंगरेन स्वर्ग में वापस नहीं गिरा था और आसपास का दृशिस पश्च रूप से बिंगरेन स्वर्ग के भीतर नहीं था यह है हान सेन ने यहां के द्रिश्य को पूरी तरह से देखने के बाद अचानक एक अजीब अभिव्यक्ती दिखाई फैन चेंटियन हान सेन यहां के तारों वाले आकाश से कोई अजन भी नहीं है यह सपश्ट है कि उसने एक बार जान दावटियन के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी और यहां आनुवनशिक टैबलेट पर दिखाया गया है कि फैन चेंटियन का पहले से ही एक गुरू है जो कैयोस सोसाइटी का उपाध्यक्ष है राश्ट्रपती को स्वर्ग में दफनाया जाएगा फैन चेंटियन की शक्ती के दमन को महसूस करते हुए यह पिछली बार की तुलना में अधिक मजबूत था जब वह अभी अभी अंदर आया था तब भी वह कुछ शक्ती का उप्योग कर सकता था लेकिन जब वह जमीन पर उत्रा तो उसके शरीर पर मौजूद शक्ती बिना किसी निशान के गायब हो गई यहां तक कि धातु की गदा में बदल गया शरीर भी अपने मूल आकार में वापस आ गया है और पूरा शरीर अप्शक्ती का एक निशान भी इस्तिमाल नहीं कर सकता बिलकुल एक साधारण व्यक्ती की तरह? यह यहां क्यों गिरा? नश्वर स्वर्ग में पहले से ही एक स्वामी है और तारकिक रूप से कहें तो विदेशी प्राणियों को प्रवेश करने की अनुमती देना असंभव होना चाहिए हान सेन को लगा कि कुछ गड़बर है उसकी और जू दावटियन की दुश्मनी थी और अब वहाँ फैंचेंटियन का स्वामी बन गया है और फैंचेंटियन की शासन शक्ती में बहुत सुधार हुआ है जिससे वहाँ एक साधारन व्यक्ती की तरह हो गया है अगर दफनाए गए दावटियन ने उसे यहाँ पाया तो वह सबसे अधिक संभावना मर जाएगा यहाँ जहां गिरा वह अच्छा नहीं है यह यहाँ क्यों गिरा हान सेन ने अपने नितम्बो को थप थपाया और जमीन से उठ गया जैसे ही उसने अपना सिर उठाया वह दंग रह गया उसके सामने थोड़ी दूर पर एक विशालकाई सुनहरा पक्षी उसे ठंडी निगाहों से घूर रहा था जिसकी दो चिडियाए ठंडी बिजली की बलेड जैसी थी हान सेन का दिल धड़क उठा वह विशालकाई सुनहरे पक्षी से अप्रिचित नहीं था 33 स्वर्ग अभी अभी ठीक हुआ था और यह सुनहरा पक्षी 33 स्वर्ग में सबसे पहले गुसा था उसे उम्मीद नहीं थी कि वह इसमें घुस जाएगा नश्वर दुन्या के भीतर हाला की फैंचेंटियन पर जांग दावटियन का शासन था जाहिर है कि यह भी विफल रहा लेकिन मुझे नहीं पता कि यह क्यों नहीं मरा या जांग दावटियन ने इसकी जान बक्ष दी इस समय विशाल का इस सुनहरा पक्षी एक बड़े पेड की चोटी पर सक्ती से खड़ा था लेकिन उसका शरीर पहले जैसा विशाल नहीं था यह केवल एक व्यक्ती जितना लंबा था और इसके पंक सोने से बने लग रहे थे यह एक नजर में असाधारन था लेकिन हान सेन का दिल हिल गया हाला कि यह सुनहरा पक्षी शक्तिशाली है यहां तक कि मैं भी नश्वर दुन्या की शक्ती से दबा हुआ था और यह कोई अपवाद नहीं है भाई पक्षी, तुम्हारा नाम क्या है? हान सेन ने मुस्कुराते हुए विशाल सुनेरे पक्षी से कहा मैं सुनेरे पंखो वाला रौक हूँ कोई पक्षी भाई नहीं सुनेरे विशाल पक्षी ने उदासीनता से कहा क्या इस दुनिया में सुनेरे पंखो वाला रौक है हान सेन ने आश्चर्य से सुनहरे विशाल पक्षी को देखा, उसे जो छोटा लाल पक्षी मिला, उसमें पेंग का खून था, लेकिन सुनहरे पंखो वाले रॉक का नहीं, बलकि कुन पेंग का खून था. फिर भी यहाँ सिर्फ मिश्रित खून है लेकिन छोटे लाल पक्षी का मिश्रित खून बुरा नहीं है इसका दूसरा प्रकार का खून फीनिक्स का खून है अगर फीनिक्स और कुनपेंग के संकर वन्शज भविश्य में बड़े हो सकते हैं तो वे निश्चित रूप से शुद्ध नसल के फीनिक्स और पेंग से कमजोर नहीं होंगे सुनेरे पंखो वाला रौक कुछ नहीं बोला लेकिन हान सेन को सकती से घूरता रहा उसकी आभा से हान सेन को महसूस हो रहा था कि वहाँ गती पकड रहा है और किसी भी क्षण उस पर हमला करने के लिए तयार है यहां केवल अफसोस की बात है कि सुनेरे पंखो वाले रौक की शक्ती स्पष्ट रूप से फैन चेंटियन की शक्ती से दब गई थी अन्य था इसे बिलकुल भी गती प्राप्त करने की आवशक्ता नहीं होती और एक यादरिच्छिक जटका दुनिया को नश्ट करने के लिए पर्याप्त होता क्यूंकि सुनेरे पंखो वाला रौक और मैं नश्वर है और शक्ती का उप्योग नहीं कर सकते तो क्या इसका मतलब यहाँ नहीं है कि इसे मारने का यहाँ मेरा सबसे अच्छा मौका है हान सेन के दिल में भी हत्या का इरादा था सुनेरे पंखो वाले रौक की सीमा तोड़ने की दर्सपष्ट रूप से 95% से अधिक है जैसा कि इस तथे से देखा जा सकता है कि यह 33 दिन की अद्रिश्य बाधा को आसानी से तोड़ देता है यदि यहाँ बाहर होता तो हान सेन के लिए इसे मारना आसान नहीं होता यह एक अच्छी बात है जो शरीर से लड़ने में अच्छा है सुनेरे पंखो वाले रौक के मन में स्पष्ट रूप से ऐसे ही विचार थे और वह हान सेन को देख रहा था भले ही उसका शरीर मानक से परेशक्ती का उप्योग नहीं कर सकता था लेकिन हान सेन के स्वभाव और कलात्मक अवधारणा को मिटाया नहीं जा सकता था गोल्डन विंग्ड रौक ने भी देखा कि हान सेन से निपटना आसान नहीं था इसी लिए उसने सीधे हमला नहीं किया एक व्यक्ती और एक रौक ने एक दूसरे को बहुत देड तक घूडते रहे और अचानक वे एक साथ आगे बढ़ गए गोल्डन विंग्ड रौक ने अपने पंक फैलाएं जो साथ या आठ मीटर लंबे थे और एक सुनरी बिजली की तरह फड़ फड़ाते हुए उसकी ओर दोड़े अगर यहाँ पहले होता जब शरीर का शरीर सुनरे पंको वाला रौक आता तो अंतरिक्ष उसकी शक्ती से टुकड़े टुकड़े हो जाता लेकिन इस नश्वर दुनिया में यहाँ एक नश्वर पक्षी से अलग नहीं है हान सेन को मारने के लिए इसे अपने शरीर की ताकत पर निर्भर रहना चाहिए हान सेन कूद गया लेकिन वह केवल दो मीटर उन्चा कूदा ऐसा इसलिए है क्योंकि उसका शरीर बहुत मजबूत है औसत इनसान यहां एक मीटर उन्ची छलांग लगा सकता है उसे सुपरमैन माना जाता है आसमान में उड़ते हुए सुनरे पंखो वाले रॉक से लड़ते हुए हान सेन ने हवा में एक पक्षी की तरह चतुराई से एक चाप बनाया सुनरे पंखो वाले रॉक के तीखे पंजों से बचते हुए और उसी समय लात मारी यह उसकी पीठ पर उत्रा और तुरन सुनरे पंखो वाले रॉक को कुत्ते की तरह लात मारी और सिर के बल जमीन पर गिर गया बिना किसी हिचकिचाहट के हान सेन ने युद्ध की कुलहाडी की तरह वार किया सुनेरे पंखो वाला रौक प्रतिक्रिया करने में धीमा नहीं था पक्षी के पंख चाकू की धार की तरह घूमे हान सेन की जांग की ओर बढ़ते हुए जो अभी तक जमीन पर नहीं उतरी थी हान सेन के पैर जमीन पर पढ़ने से पहले उसने अपनी कमर से बल लगाया पक्षी के पंखों पर अपने हाथों से एक आत्मा बंदर उल्टा हो गया अपनी ताकत के साथ यह फिर से हवा में उठ गया और सुनहरे पंखों वाले रॉक की पीट पर सवार हो गया एक व्यक्ती और एक पक्षी तुरंट एक गेन में घुज गये यदी दो ब्रहमांडों के लोग पक्ष और विपक्ष इसे देखते तो वे कभी विश्वास नहीं करते यह दो भयानक जीव निकले जो ब्रहमांड में घूम रहे थे यहां बस बदमाशों के बीच की लड़ाई थी धमाका हान सेन ने सुनहरे पंखो वाले रॉक के चहरे पर मुक्का मारा जिससे उसके मुँ से सुनहरे पक्षी का खून छलकने लगा सुनहरे पंखो वाला रॉक भीस पश्ट था इसके पंक हान सेन के शरीर के चारो और लिपते हुए थे और यहाँ जमीन पर लुढ़क गया जिससे हान सेन जमीन पर गिर गया हान सेन ने दोनों हाथों से गोल्डन विंग्ड डैपेंग की गर्दन पर मौझूद बारीक बालों को बेथाशा पकड़ा जब वह गिरा तो उसने तुरंत गोल्डन विंग्ड डैपेंग की गर्दन से दो मुठी बाल पकड़ लिए आँ, हान सेन और गोल्डन विंग्ड रॉक एक साथ चिलाए जब हान सेन को फैंका गया तो उसकी पीठ लगभग तूट गई थी जबकि गोल्डन विंग्ड रॉक के पंक उखड गए थे और दर्द सीधे दिल और फेफडों तक गया था वापस बुलाए जाने पर हान सेन तुरंत पीछे मुडा अपनी पीठ को आधार बना कर और अपने पैरों को गोल्डन विंग्ड रॉक के पेट की और जोर से मारा गोल्डन विंग्ड रॉक पक्षी की प्रतिक्रिया आश्चर्य जनक नहीं थी पक्षी के पंजों की एक जोडी हान सेन के पैरों से तकराई और उसी समय उसके पंक ब्लेड की तरह हान सेन की गर्धन कि ओर जूल गए एक व्यक्ति और एक पक्षी लड़े और आकाश पक्षी के पंखों और तूटे कपड़ों से भरा था और समय समय पर चीखे सुनाई दे रही थी तुमने मुझे पंख से मुक्का मारा मास पर मुक्का मारा और पंखों में खून लग गया और यहां बताना कठिन था कि किसका पल्डा भारी था सुनहरे पंखो वाले रॉक का शरीर बहुत मजबूत है हान सेन से ज्यादा खराब नहीं आखिरकार हान सेन की सहन शक्ती और शरीर बहतर है हान सेन सुनहरे पंखो वाले रॉक की पीठ पर सवार हो गया और एक के बाद एक पक्षी के सिर पर मुक्का मारा सुनेरे पंखो वाले रौक के शरीर पर बहुत सारे पंख गिर गए और बाई और दाई और मास और खून उजागर हो गया और उसका दिमाग पहले से ही चक्कर खा रहा था वापस लड़ने की शक्ती के बिना हान से ने उसके सिर और गरदन पर मुक्कों और मुक्कों से प्रहार किया सुनेरे पंखो वाले रौक का सिर बहुत कठोड़ था हान से ने इसे थोड़ी देर तक कुचल दिया और पाया की इसे तोड़ा नहीं जा सकता, इसलिए उसने लगातार एक दर्जन से अधिक बार इसकी गर्दन पर प्रहार किया और अंत में इसकी गर्दन की हड़ी तूट गई और उसकी सांस फूल गई सीमा तोडने वाले जानवर सुनहरे पंखो वाले देपिंग का शिकार करना और सीमा तोडने वाले जीन की खोज करना नश्वर स्वर्ग में शक्ती के आशीरवाद के बिना जीवन शक्ती बहुत नाजुक हो गई सुनहरे पंखो वाला रॉक सिर्फ तूटी हुई गर्दन से मारा गया था अगर यहां बाहर है तो भले ही इसे आधे में विभाजित किया जाए यहां इसे मारने में सक्षम नहीं हो सकता है हान सेन ने पलट कर जमीन पर लेट कर सांस ली उसका शरीर बहुत थका हुआ था मॉटल वर्ल्ड जैसी जगह में वह एक साधारन व्यक्ती की तरह महसूस करता था जो पठार पर आया था और उन्चाई की बीमारी के अनुकूल नहीं हो सकता था उसका शरीर आसानी से थक जाता था थोड़ी देर आराम करने के बाद हान सेन उठे और गरुड रॉक के शरीर को साफ करना शुरू कर दिया उसके मास को फाड दिया और अंदर की सीमा तोडने वाले जीन को खोदा यह एक आंसू के आकार का सुनहरा क्रिस्टल था जो बहुत खूबसूरत लग रहा था हान सेन ने बिना किसी हिचकिचाहट के सीमा तोडने वाले जीन को निगल लिया और अचानक अपने शरीर में एक अद्भुत शक्ती फैलती हुई महसूस की जिसने उसकी थकान को थोड़ा और बढ़ा दिया दूर जाने के बाद पूरा शरीर जीवन से भरा हुआ लग रहा था सीमा तोडने वाला जीन प्लस दस उसके दिमाग में एक अनुस्मारक गूंज उठा और सुनहरे पंखो वाला रॉक वास्तव में असाधारन था और इसने सीधे सीमा तोडने के दस संग जोडे मैंने पास में कुछ जलाऊ लकडी काटी सुनहरे पंखो वाले रॉक की जांगो को काटा उन्हें धोया और उन्हें उपर से भून दिया हाला की मास और खून सीमा तोडने वाले जीन को नहीं बढ़ा सकते हैं फिर भी यह फाइदे मंद है खास कर उच्चस्तरिय सुनहरे पंखो वाले रॉक के लिए तेज सीमा तोडने वाले जानवर के बारे में कहा जा सकता है कि उसके पास सभी लाब है लेकिन कोई नुकसान नहीं है सौभाग्य से यह एक नश्वर दुनिया है अन्यथा सुनहरे पंखो वाले रॉक के माज को भूनना आसान नहीं होगा इसने हान सेन को भी सतर कर दिया इस तरह की जगा में उसका जीवन बहुत नाजुक हो गया ऐसा शरीर नश्वर दुनिया से कैसे बाहर निकल सकता है यदि आप यहां रहते हैं तो आपको जल्द या बाद में जांग दावटियन द्वारा खोजा जाएगा और आप मर जाएंगे हान सेन ने अपने सिर को आग पर रखा खुद से सोचते हुए थोड़ी देर बाद हान सेन ने अपना सिर उठाया यह देखना चाहा कि क्या सुनहरे पंखो वाले रॉक के पक्षी के पैर अच्छी तरह से भुने हैं और क्या इसे पलट कर भूनने की जरूरत है लेकिन जब उसने उपर देखा तो वहां न केवल दंग रह गया जिस पक्षी के पैर को उसने आग पर भूना था उसमें इस समय केवल एक हड़ी बची थी और केवल थोड़ी मात्रा में तवचा और मास रैक से जुड़ा हुआ था जिससे हड़ी गिरने से बच गई हान सेन को अचानक अपने दिल में ठंडक महसूस हुई इतनी नजदीकी से उसने पक्षी के पैर पर लगे मास को कुतर दिया अगर वह चीज पक्षी के पैर की बजाय उसकी गर्दन पर कुतर दी तो हान सेन को नहीं पता था कि क्या होगा उसने इधर उधर देखा लेकिन आसपास कोई जीव नहीं दिखा रात में जंगल बिलकुल काला था हान सेन अब एक साधारण व्यक्ती था और वह बहुत दूर तक नहीं देख सकता था उसे नहीं पता था कि जंगल में क्या है अपने दांत पीस्ते हुए हान सेन ने सुनेरे पंखों वाले रॉक के दूसरे पैर को काट दिया और भूना जारी रखने के लिए उसे आख पर रख दिया जंगल से घिरे होने के कारण यहां चलना ज्यादा खतरनाक होगा आप किसी ऐसी चीज को बाहर निकालने की कोशिश क्यों नहीं करते जो पक्षी के पैरों को कुतरती हो और अगर आप खुद को और दुश्मन को जानते हैं तो आप के पास जीतने का भैतर मौका होगा अंधेरे में रहने वाले दुश्मन की तुलना में उजले पक्ष के दुश्मन से निपटना हमेशा भैतर होता है पक्षी के पैर को फिर से भूना इस बारहान से ने चीजों के बारे में सोचने के लिए अपना सिर नीचे नहीं किया बलकि पक्षी के पैर को ध्यान से देखा यह देखना चाहता था कि उसके पक्षी के पैर को किसने कुतर दिया जैसे जैसे जलाओं लकडी नाचती गई पक्षी के पैरों की खुश्पू धीरे-धीरे बाहर निकलती गई और भुना हुआ तेल चटकने लगा और मास से एक सुनहरा तेल निकला जैसे की उस पर शहद लगा हो। कभी कभार चहचहाहट के अलावा कोई हलचल नहीं थी। क्या ऐसा हो सकता है कि वह चीज मुझे देखे जाने से डरती है इसलिए वह खुलेयाम सामने आने की हिम्मत नहीं करती। हान सेन ने इस बारे में सोचा लेकिन उसे थोड़ी राहत महसूस हुई। अगर उस चीज में वाकई कोई शंका है तो जाहिर है कि वह इतनी डरावनी नहीं है जो निस्संदे उसके लिए अच्छी खबर है। एक पल सोचने के बाद हान सेन ने अपनी सीट पीछे कर ली और पहले की तरह सोच में डूबा हुआ सिर जुकाए हुए भाव। से देखा लेकिन वह चुपके से अपनी आखों के कोने से भुने हुए पक्षी के पैर की स्थिती पर ध्यान दे रहा था। पक्षी के पैर जितने भुने जाते वे उतने ही सुगंधित होते। ऐसा लग रहा था की वे लगभग। भुन चुके थे लेकिन कुछ भी दिखाई नहीं दिया। उस चीज ने पक्षी का पैर खाया, क्या यहां भरकर नहीं? चला जाएगा, हान सेन सोच रहा था कि क्या ऐसी कोई संभावना है, जब उसे अचानक महसूस हुआ कि किसी? चीज ने उसकी पीठ पर कॉलर को छुआ है. हान सेन की पीठ काम पुठी, उसका पूरा शरीर काम पुठा, और वह जल्दी से घूम गया, लेकिन जब उसने अपना सिर घुमाया, तो उसने पाया कि उसके पीछे कुछ भी नहीं था, सब कुछ खाली था, और जंगल से अभी भी 30 से 40 मीटर की दूरी थी, जिसे एक, नजर में साफ देखा जा सकता था, वास्तव में कुछ भी नहीं था, हान सेन ने जल्दी से अपना सिर गुमाया और भुने हुए पक्षी के पैर को देखा, इसे देखते ही उसका चहरा बहुत भद्दा हो गया, भुने हुए, पक्षी का पैर फिर से कुतर दिया गया था, केवल एक मात्र पैर की हड़ी शेल्फ पर लटक रही थी, अभी भी आसपास कुछ भी नहीं था, भूत भी नहीं, क्या बक्वास है, यह नश्वर दुनिया है, जान दाउटियन को, छोड़कर सभी अन्य प्राणियों को नश्वर दुनिया से नीचे गिरा दिया जाना चा की वास्तव में इतनी तेज गती रख सकता है, सभी पक्षियों के पैर चबाना और मेरी नाक के नीचे से बिना किसी निशान के भाग जाना, हान सेन को इस, पर विश्वास नहीं हुआ, उसका शरीर पहले से ही बहुत मजबूत माना जाता है, ब्रहमान में सबसे उपर माना जाता है, ऐसा कहा जाता है कि उसी दमित स्थिती में बहुत कम प्राणी होंगे जो उससे तेज हो सकते हैं, अभी अभी उस चीज के पास स्पष्ट रूप से मुझ पर हमला करने का मौका था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, उसने सिर्फ भुने हुए पक्षी का पैर खाया क्योंकि उसे मुझ में कोई दिल्चस्पी नहीं थी और वह सिर्फ भुने हुए, पक्षी का पैर खाना चाहता था, बिल्ली और चुहे का खेल कैसा रहेगा, हान सेन ने भौहें सिकोडी और सोचा, चारो और, देखा, लेकिन केवल सन्नाटा देखा, खामोश रात में एक दबाव है, और आसपास का जंगल नरक की खाई जैसा, यह इतना अंधेरा है कि कोई नहीं जानता कि इसमें किस तरह का भयानक अस्तित्व छिपा है, अगर यह कोई आम इंसान होता, तो इस तरह का मनोवग्यानिक दबाव उसका दिल तोडने के लिए काफी होता, लेकिन हा दिया, इस बार उसने चीज को बाहर आने के लिए लुभाया नहीं, पकने के बाद उसने उसे खुद उठाया और चबाने के लिए अपने मुह में डाल लिया, अचानक हान सेन के मुह के पास से एक थंडी रोशनी चमकी, और हान सेन के हाथ में पकड़ी हुई ग्रिल्ड ब हाला कि यह सिर्फ एक पल के लिए था, लेकिन हान सेन ने बहुत पहले से तयारी कर रखी थी, अपनी निगाहों के नीचे उसने अभी भी साफ तौर पर देखा कि थंडी रोशनी क्या थी, और वह थोड़ा स्तब्ध होने, से बच नहीं सका, ग्रिल्ड बर्ड स्टेक हवा में तीन मीटर से भी कम की दूरी पर उड़ गया, और जमीन पर गिरने से पहले उस पर लगा मास कुतर दिया गया था, जिससे सिर्फ हड्या जमीन पर बिखरी रहे, गई थी, जबकि थंडी रोशनी दूर के जंगल में उड़ गई और गायब हो गई, यह सब पलक जपकते ही, हो गया, हान सेन ने उस जगह को देखते हुए थोड़ा भौहे सिकोडी जहां ठंडी रोशनी गायब हो गई थी, और उसकी आखों में आश्चर्य जलक रहा था, जिस चीज ने उसका मास छीना, वह हतेली के आकार का एक, छोटा सफेद चुहा निकला, यह कहना थोड़ लगता है कि यह एक छोटा सफेद चुहा है, हाला कि यह पूरी तरह सफेद है, लेकिन इसका शरीर अपेक्षाकृत पतला है, एक छोटे सफेद नेवले जैसा, यह किस तरह का प्राणी है, यह हान सेन को आश्चर्य जकित करने के लिए परियाप्त नहीं है, हान सेन को वास को पकड़ने के लिए हवा में कूदा, तो जाहिर है कि उसके पास हवा की शक्ती थी, अन्य था वह इतनी तेजी से नहीं उड़ पाता, दूर, यह एक नश्वर दुनिया है, ऐसे प्राणी, कैसे हो सकते हैं, जो हवा की शक्ती का उप्योग करके उड़ सकते हैं, हान सेन है अरान था, यह बहुत अजीब था, सैध्धान्तिक रूप से नश्वर दुनिया के स्वामी, जान दावटियन के अलावा, किसी अन्य प्राणी को नश्वर दुनिया में, असाधारन शक्ती का उप्योग करने में सक्षम नहीं होना चाहिए, लेकिन इस छोटे से सफेद को तोडने के लिए, परियाप्त मजबूत है, हान सेन को कोई जवाब नहीं सूझा, इसके बाद हान सेन ने एक एक करके बचे हुए पक्षी, कि मास को भूना, प्रत्येक भूनने के बाद हान सेन थोड़ी देर के लिए मुडता था, और जब वहां मुडता, था, तो भून हुआ मास खा जाता था छोटे सफेद चुहे की भूख जाहिर तौर पर बहुत अच्छी थी और सुनेरे पंखो वाले रॉक का सारा मास उसने खा लिया और कुछ भी नहीं बचा हान से ने बारबे क्यूं नहीं खाया लेकिन वह नाराज नहीं था इसके बजाए वह थोड़ा दिल्चस्पी ले रहा था यह छोटा सफेद चुहा नश्वर दुनिया को तोडने की उसकी उम्मीद हो सकता है आग बुझाने के बाद हान सेन उठकर चला गया जान दावटियन के उसे खोजने से पहले हान सेन जितना संभव हो सके उतने सीमा तोडने वाले जीन एकत्र कर चाहता था शायद यह उप्योगी हो हाला कि फैंचेंटियन खतरनाक है लेकिन यह एक अफसर भी है यहां सीमा तोडने वाले जानवर भी बेहत कमजोर हो गय है और शिकार करना और मारना आसान है दस मील से अधिक चलने के बाद हान सेन को एक और सीमा तोडने वाला जानवर मिला यह एक विशाल हाथी था जो जेड की तरह सफेद था और चांदी की तरह हाथिदात की एक जोड़ी थी हान सेन ने बहुत अधिक प्रयास नहीं किया और केवल दस मिनिट में उसने विशाल हाथी का सिर कुचल दिया सीमा तोडने वाले जानवर सफेद मू हाथी का शिकार करना और सीमा तोडने वाले जीन की खोज करना हान सेन ने सीमा तोडने वाले जीन को खोद निकाला लेकिन उसे निगलने के बाद उसने सीमा तोडने वाले जीन के केवल दो अंखी बढ़ाए यह ग्यात नहीं है कि विशाल हाथी की सीमा तोडने कीधर बहुत कम है या कोई और कारण है सीमा तोडने वाले की तुरंट खोज जारी रखने के बजाए हान सेन ने हाथी का मास काड़ दिया और सबसे अच्छी सून के मास को कटार पर चड़ा दिया जो पहले से ही सुगंधित था। हान सेन ने बस पलट कर देखा और जब उसने पीछे देखा तो उसने पाया कि भुना हुआ हाथी की सून का मास गायब हो गया था वह आदमी वास्तव में पीछा कर रहा था हान सेन ने खुद से सोचा और फिर हाथी के मास के कुछ और टुकड़े भून लिए लेकिन नतीजा वही रहा हर बार जब हान सेन पलता, तो भुना हुआ हाथी का मास गायब हो गया मुझे नहीं पता की छोटा सफेद चुहा अपने छोटे शरीर से इतना मास कैसे खा सकता था हान सेन ने कई टन वजन वाले विशाल हाथी का आधा हिस्सा भून दिया, लेकिन चुहों ने उसे पूरा खा लिया हान सेन ने बचे हुए हिस्से को नहीं भुना, बलकि उठकर चला गया हान सेन के चले जाने के बाद, उसने पलट कर देखा की बचा हुआ हाथी का मास अभी भी वहीं था और खाया नहीं गया था वह आदमी इतना खास है, क्या वह कच्चा मास भी नहीं खाता, हान सेन थोड़ा हैरान था अगर वह चीज पहले कच्चा मास नहीं थी, तो केवल एक की संभावना है, शायद वह किसी और का पालतू जानवर है इसलिए उसे पका हुआ मास खाने का मौका मिला है, अन्यथा छोटा सफेद चुहा कभी भी मास या कुछ और भूनने में सक्षम नहीं होगा बेशक, यह भी संभव है कि छोटे सफेद चुहे ने पहले कच्चा मास खाया हो लेकिन हान सेन के बार्बेक्यू ने उसके मुह में अपना मुह डाल लिया, इसलिए वह अब कच्चा मास नहीं खाता अगर यहाँ पहली संभावना है, तो फैंचेंटियन जैसी जगा पर इस तरह के पालतू जानवर को रखने वाला एक मात्र व्यक्ती ब्यूरियल दावटियन है, हान सेन ने खुद से सोचा बहुत देड तक रुखने के बाद, हान सेन उठा और सीमा तोडने वाले की तलाश जारी रखी बाउंडरी ब्रेकर द्वारा मारे जाने के बाद, उसने जो कुछ भी भुना जा सकता था, उसे भून लिया, लेकिन मास चुहों ने खा, लिया लंबे समय के बाद, छोटा सफेद चुहा अब इतना डरा हुआ नहीं लग रहा था, और वह साहसपूर्वक हान सेन के करीब आ गया हर बार जब हान सेन मास भूनता था, तो वह उसे दूर से देखता था जैसे ही मास भून जाता है, हान सेन के फिर से मुढने से पहले, वह नहीं कर सकता वा और बादल की तरह उस पर जपटने और उसे खाने के लिए प्रतीक्षा करें, और यह अविश्वस्निय रूप से तेज है लेकिन, कोई फर्क नहीं पड़ता की उसने इसे कैसे खाया, उसका पेट एक अथा खाई की तरह फूला नहीं खाने के, बाद, छोटा सफेद चुहा फिर से दूर भाग गया और हान सेन को दूर से देखा, नजदीक आने का कोई इरादा नहीं दिखाया सफेद आखो वाला भेडिया नहीं सफेद आखो वाला चुहा हान सेन ने मन ही मन को कोसा वह छोटे सफेद चुहे की शक्ती उधार लेना चाहता था लेकिन उसने साथ या आठ सीमा तोडने वाले जानवर खाए थे, लेकिन वह अभी भी छोटे सफेद चुहे की शक्ती नहीं पा सका था भरोसा चलो इसे धीरे-धीरे करते हैं हान सेन के पास सीमा तोडने वाले को शिकार करने और मारने के अलावा कोई विकल्प नहीं था जबकि वह छोटे सफेद चुहे से समवाद करने की कोशिश करता रहा ताकि वह पूरी तरह से अपनी सावधानी छोड़ दे हाला कि वह चुहों को सफलता पूर्वक भैकाने में सक्षम नहीं है हान सेन की सीमा तोडने वाली जीन बहुत बढ़ गई है उसके पास पहले से ही सीमा तोडने वाली जीन के तैताली संख है दस दिन और आधे महिने के बाद वह ब्रेकिंग जीन की पूरी सीमा तक पहुँचने में सक्षम हो जाएगा यह सिर्फ इतना है कि सीमा तोडने वाले को ढूनना सपष्ट रूप से इतना आसान नहीं है हान सेन इस बार बहुत दूर तक चला लेकिन उसे अभी भी सीमा तोडने वाला नहीं मिला है उसमें बहुत सारे साधारन जीव देखे हैं हान सेन को उन साधारन जीवों में कोई दिल्चस्पी नहीं है अपने रास्ते पर जब वह एक छोटी सी धारा के पास आया हान सेन धारा के किनारे पानी पी रहा था लेकिन उसने उपर की और कदमों की आवाज सुनी उपर देखा और एक जाना भचाना चहरा देखा क्या यह तुम हो दोनों लगभग एक साथ चिल्लाए और साथ ही साथ एक सतर्क लड़ाई की मुद्रा भी बनाई नाले के उपरी हिस्से से नीचे की और एक आदमी चल रहा था जिसने काले कपड़े पहने थे लेकिन उसका चहरा बहुत कोमल लग रहा था ऐसा लग रहा था कि इसमें कुछ खास नहीं था लेकिन हान सेन जानता था कि इस सौमेता के नीचे कितना भयानक दिल छिपा है प्राचीन दानव तुम यहां क्यों हो? हान सेन ने अपने सामने वाले आदमी को देखा और पूछा तुम यहां क्यों हो? प्राचीन दानव ने हान सेन को मुस्कुराते हुए देखा और पिछली बार की तरह पीछे हटने का इरादा नहीं किया हान सेन के दिमाग में अंगिनत विचार कौन धे? क्या प्राचीन दानव कोई बेतरतीब नश्वर है या कोई विशेश कारण है? उसने अभी कुछ समय पहले ही सीमा को तोड़ा है और ऐसा लगता है कि उसके पास तैंतीस दिनों में घुसने की क्षमता नहीं है रुको! थर्टी-थर्ड हेवन जैसी बड़ी जगह में जान दावटियन नश्वर स्वर्प का स्वामी क्यों बन गया? और प्राचीन दानव भी यहां क्यों आए? दिव्य अराजकता समाज के तीन उपाध्यक्षों में से दो यहां है अगर महान स्वर्गिय दानव भी यहां है तो यहां वाकई दिल्चस्प होगा हान सेन ने मन ही मन सोचा प्राचीन दानव की अभिव्यक्ती शांत थी और उसके चहरे से कुछ भी नहीं दिख रहा था मैं यहां गलती से आया हूँ आप क्या कहते हैं हान सेन ने बिना किसी विशेश भावना को प्रदर्शित किये सहजता से कहा गुमो जैसे महान ग्यान वाले एक मजबूत व्यक्ती के सामने हान सेन जो जूट बोलने में अच्छा नहीं था उसका जूट बोलने या उसका परीक्षन करने का कोई इरादा नहीं था वैसे भी इतना बड़ा सच प्राचीन दानव को संदिक्ध बना सकता है अगर प्राचीन दानव वास्तव में किसी उद्देश से यहां आया था और हान सेन फिर से यहां आया तो मुझे डर है कि प्राचीन दानव यहां मानने को तयार नहीं हो सकता कि वह यहां गलती से आया है जिससे प्राचीन दानव इमानदार महसूस करेगा मैं भी गलती से आया था प्राचीन दानव ने भावशून्य भाव से कहा हान सेन को प्राचीन दानव के भाव में कोई असामान्यता नहीं दिखी वह जानता था कि उससे कोई भी खबर प्राप्त करना मुश्किल होगा इसलिए उसने कहा क्या तुम मुझे पिछली बा जेनेटिक टैबलेट के बारे में जानकारी देना चाहते हो क्या मैं कबूल करूं प्राचीन दानव ने मुस्कुराते हुए कहा क्या कबूल नामा मैंने तुम्हें धोका देने के लिए कभी एक शब्द भी नहीं कहा मैंने जो कुछ भी कहा वह सच था इसलिए मुझे दबी हुई है और मैं तुम्हारा कुछ नहीं कर सकता हान सेन ने प्राचीन दानव को घूरते हुए कहा प्राचीन दानव ने कुछ भी नहीं छिपाया सिर्फ हिलाया और कहा मेरे पास यह विचार है नश्वर दुनिया के नियौमों द्वारा सीमित हाला कि सीमाओं को सच में हान सेन अनिरनीत था बस प्राचीन दानव को देख रहा था प्राचीन दानव ने अपना हाथ हिलाया और कहा मेरे साथ मत लड़ो अब हम सभी नश्वर दुनिया में हांस गए हैं अगर हमें नश्वर दुनिया ने खोज लिया तो हमारे पास कोई रास्ता नहीं दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है हम खुद को क्यों परेशान करते हैं नर्भक्षन के बारे में क्या या इस बात पर निर्भर करता है कि तुम्हें मेरे साथ दोस्ती करने की इमानदारी है या नहीं हान सेन ने कहा कदम दरकदम प्राचीन दानव के उत्पीडन की ओर हाला कि उसका शरीर पहले जैसा मजबूत नहीं है लेकिन उसकी आभा और कलात्मक अवधारना अभी भी मौजूद है आकाश के नीचे कलात्मक अवधारना को अपने आशिरवात के रूप में लेकर वह जो भी कदम उठाता है वह शत्रंज की बिसात पर सितारों के गिरने जैसा होता है जिससे प्राचीन दानव पर बहुत दबाव पड़ता है प्राचीन दानव के हावभाव बदल गए वह हान सेन के बारे में थोड़ा जानता था वह जानता था कि अगर यहाँ आदमी कुछ करना चाहता है तो वह जोखे मुठाएगा भले ही वह आग से कुछ करना चाहे वह कभी भी उसकी बातों से मूर्ख नहीं बनेगा जब तक कि वहाँ कुछ वास्तविक न कर ले अन्य था या केवल हान सेन के साथ एक लड़ाई होगी यहाँ देखकर की हान सेन उसके सामने चलने वाला था प्राचीन दानव ने एक रहस्य में मुस्कान दिखाई और कहा क्या आप दफन दावटियन और फैन चेंटियन के रहस्यों को जानना चाहते हैं ये शब्द हान सेन के दिल पर लगे और हान सेन की गती घुट गई और उसकी गती रुख गई मुझे बताओ हान सेन स्थिर खड़ा रहा और प्राचीन दानव को थंडेपन से देखता रहा लेकिन उसकी आभाने खुद को रोक नहीं पाया और वहां अभी भी प्राचीन दानव पर ही अटका हुआ था प्राचीन दानव ने कुछ देर सोचने के बाद कहां वास्तव में स्वर्ग के समराट की तरह जांग दावटियन भी तैतीस स्वर्ग में गर्ब धारन किये गए प्राणियों में से एक है और जांग दावटियन का जन्व स्वर्ग के समराट से पहले हुआ था और वहां तैतीस स्वर्ग का पहला प्राणी था जिस स्थान पर उसका गर्ब धारन किया गया वह यहां नश्वर दुनिया है आगे बढ़ो हान सेन को अचानक दिल्चस्पी हुई और उसने मन ही मन कहा निश्चित रूप से यह कोई सन्योग नहीं है कि प्राचीन दानव यहां आया था प्राचीन दानव बात करने में बहुत सहज था और उसने आगे कहा स्वर्ग का समराट तैतीस स्वर्ग का पुत्र है लेकिन वह 33 स्वर्ग का सबसे शक्तिशाली प्राणी नहीं है इस नश्वर दुनिया की भी 33 दिनों में एक अत्यंत विशेश थिती है किस तरह की स्थिती हान सेन ने पूछा राश्ट्रुपती की 33 दिनों की योजना के अनुसार फैंचेंटियन 33 दिनों के लिए कब्रिस्तान है उन प्राणियों को दफनाने के लिए जो पुनरजन्म के चक्र में फिर से प्रवेश नहीं कर सकते हैं प्राचीन दानव ने कहा आपका क्या मतलब है कि जो प्राणी पुनर्जन्म में फिर से प्रवेश नहीं कर सकते हैं, क्या सभी आत्माएं मृत्यू के बाद पुनर्जन्म में प्रवेश नहीं कर सकती हैं, हान से ने भौहें सिकोडते हुए पूछा सिध्धांत रूप में इसमें कुछ भी गलत नहीं है, लेकिन कुछ आत्माएं बहुत शक्तिशाली होती हैं, शरीर के मरने के बाद भी आत्मा में मौजूद जानकारी पूरी तरह से मिट नहीं जाएगी और उसके कुछ निशान अभी भी पीछे रह जाएंगे अगर इस तरह की आत्मा पुनर्जन्म और पुनर्जन्म में प्रवेश करती हैं, तो यहां दुन्या के नियोमों में खामिया पैदा करेगी और इस तरह की चीज शासक के साथ होने की अनुमती नहीं है, चाहे वह जीन मंदिर हो या मेरे भगवान की अराजकता इसलिए इन असामान्य आत्माओं से निपटने के लिए एक जगह होनी चाहिए और यहां जगह नश्वर लोगों की दुनिया है, प्राचीन दानव ने कहा और फिर हान सेन ने प्राचीन दानव को जारी रखने का संकेद दिया प्राचीन दानव गंभीरता से कहा, तो जब राश्ट्रुपती ने तैतीस तीन दिन की स्थापना की, तो उन्होंने सबसे पहले नश्वर स्वर्ग में प्राणियों को जन दिया, यानि जांग दावटियन और फिर जांग दावटियन हमारे शेनरान एसोसियेशन के उपाध्यक्षब बन गए उसके बाद स्वर्गिय समराट, ड्रैगन समराट, असुर, आदी, तैतीस स्वर्गिय आत्माओं में पैदा हुए, हान सेन ने बिना कुछ कहे गुमों को देखा, लेकिन उसके चहरे पर अधीरता दिखाई दी इतनी देर तक बात करने के बाद भी गुमों मुद्दे पर नहीं आया प्राचीन दानव ने हान सेन की अभिव्यक्ति देखी, लेकिन उसने इसे गंभीरता से नहीं लिया उसने बस जारी रखा, अगर मैंने इसके बारे में नहीं सोचा, तो जब ब्रहमान फिर से शुरू होगा तो राश्ट्रपती खुद को यहां दफना देंगे तुम्हारा मतलब है कि अराजक समाज के अध्यक्ष का शरीर यहां दफन है हान सेन चौक गया और रविश्वास में प्राचीन दानव को देखने लगा प्राचीन दानव ने थोड़ा सिर हिलाया यह सिर्फ मेरा अनुमान है और अभी तक इसकी पुष्टी नहीं हुई है क्योकि मेरे यहां आने के कुछ समय बाद ही जान दावटियन ने फैचेंटियन पर फिर से कबजा कर लिया है और यहां का स्वामी बन गया है उसके द्वारा खोजे न जाने के लिए मैं केवल गुप्त रूप से खोज कर सकता हूँ मुझे मत बताओ तुम्हे कोई सुराग नहीं मिला हान सेन को विश्वास नहीं हुआ की प्राचीन दानव बिना किसी सुराग के यहां आने का इतना बड़ा जोखे मुठाएगा क्या कोई सुराग नहीं है मुझे एक संदिक्ध जगा मिली है लेकिन मैं अभी तक इसकी पुष्टी नहीं कर पाया हूँ प्राचीन दानव ने गहरी आवाज में कहा यह कहा है हान सेन ने पूझा अगर शेंरान सोसाइटी के अध्यक्ष का शरीर वास्तव में वहा है तो यहाँ वास्तव में एक बहुत बड़ा खजाना है कोई नहीं जानता कि पुराने अध्यक्ष पर अभी भी किस तरह की भयानक चीजें बची हुई है यह इस तारे के ठीक ऊपर है और मेरे पास सटीक स्थान का अनुमान लगाने का कोई तरीका नहीं है प्राचीन दानव ने कहा तो फिर तुम्हें कैसे पता कि यहाँ इस तारे के ऊपर है हान सेन ने अविश्वास में प्राचीन दानव को देखा क्योंकि जान दाव्टियन अक्सर मास्टर बनने से पहले यहां आया करता था लेकिन मेरे अवलोकन के अनुसार इस ग्रह के बारे में कुछ भी खास नहीं है प्राचीन दानव ने गंभीरता से कहा हान सेन स्वाभाविक रूप से समझ गया कि उसका क्या मतलब था चुंकि यह ग्रह बहुत साधारन है लेकिन जान दाव्टियन अक्सर यहां आता है यह केवल यह दिखा सकता है कि यहां असाधारन चीजे हैं यदि आप रुची रखते हैं तो हम पुराने राश्ट्रपती के शरीर को खोजने के लिए एक साथ काम कर सकते हैं अन्य था आप और मैं लंबे समय तक यहां गतिरोध में रहेंगे जब जान दाव्टियन अनुवनशिक गोली से वापस आता है तो मुझे दर है कि आप और मैं मौट से बच नहीं पाएंगे प्राचीन दानव ने जारी रखा ठीक है फिर मैं आपके साथ फिर से सहयोग करूँगा हान से ने सिरहिलाया लेकिन वह अपने दिल में सोच रहा था चूकी यह अराजक समाज के अध्यक्ष का विश्राम स्थल है इसलिए महान स्वर्गिय दानव का यहां आना वास्तव में संभव है वह जानती है कि प्राचीन राक्षसों से कम चीजे नहीं है और शायद हम वास्तव में उससे मिल सकें प्राचीन दानव ने ज्यादा कुछ नहीं कहा और दिशा पर बहस करने के बाद उसने कहा मैंने इस नदी के उपरी हिस्से की पूरी यात्रा की है और अब हम सहायक नदियों के साथ नीचे की ओर देख रहे हैं। शायद हमें कुछ मिल जाए। हान सेन को कोई आपत्ती नहीं थी और वह प्राचीन दानव के साथ नीचे की ओर चला गया। धारा एक बड़ी नदी की सहायक नदी थी। कुछ देर धारा के साथ चलने के बाद उसने पाया की धारा आगे एक जील में विलीन हो गई थी। जील के दूसरी और एक बड़ी नदी दहाड रही। है या वही बड़ी नदी होनी चाहिए जिसके बारे में प्राचीन दानव ने कहा था। प्राचीन दानव नदी के मुहाने पर खड़ा था और जील को देख रहा था। कुछ देर बाद उसने कहा इस जील में कुछ हजीब है। शायद जील के पीछे कोई और रहस्य हो। मुझे डर है कि मुझे जील के नीचे जाकर देखना चाहिए। हान सेन जील को घुरता रहा। हाला कि वह प्रित्वी की नसों और अन्य शिक्षाविदों के बारे में ज्यादा नहीं जानता था। लेकिन अपनी गहरी आध्यात्मिक समझ से वह महसूस कर सकता था कि इस जील में कुछ खास है। प्राचीन दानव पहले ही पानी में घुस चुका था और जील की ओर गोता लगा रहा था। हान सेन भी उसके पीछे-पीछे गया। जील का पानी थंडा और आराम दायक था और उसमें कुछ खास नहीं था। बाहर से जील पन्ना हरा दिखाई। देती है। आम तौर पर पन्ना हरा जील बहुत गहरा नहीं होता है। और जील जितनी गहरी होती है, उतनी ही गहरी होती है। लेकिन इस पन्ना हरे जील का कोई तल नहीं था। उन दोनों ने लगभग चार्या 500 मीटर तक गोता लगाया। लेकिन वे अभी भी जील के तल को नहीं देख पाए। यदि यह नश्वर दुनिया के बाहर है, तो चार या 500 मीटर की बात तो दूर 40-50,000 मीटर भी। उन पर कोई प्रभाव नहीं डालेंगे। हाला कि नश्वर दुनिया के भीतर 4-500 मीटर गोता लगाने से पहले ही उनकी बहुत ताकत खर्च हो चुकी है। प्राचीन दानव ने हान सेन को इशारा किया जैसे कि उसने कुछ खोज लिया हो और हान सेन से उसके साथ गोता लगाने के लिए कहा। हान सेन ने सिर हिलाया और प्राचीन दानव के साथ बगल में गोता लगाने के लिए चला गया। थोड़ी देर बाद उसने जील के नीचे एक बड़ी पानी के नीचे की दरार देखी जो एक चटान की तरह थी। चटान पर उतरते हुए प्राचीन दानव ने चटान के तल को देखा। नीचे का पानी बिलकुल काला था नरत की खाई की तरह और उसे नहीं पता। था कि यह कितना गहरा था। हान सेन भी नीचे देख रहा था लेकिन उसे लगा की अंधेरे में एक जोड़ी आखे उसे घूर रही हैं। वह थोड़ा भौहे सिकोडने से खुद को नहीं रोक सका और अपने बगल में। प्राचीन दानव को देखा। प्राचीन दानव ने सपश्ट रूप से कुछ महसूस किया और हान सेन की ओर देख रहा। था। हाला कि वे पानी के नीचे एक दूसरे से समवाद नहीं कर सकते थे। लेकिन वे दोनों साफ दिल वाले लोग थे। और वे तुरंत एक दूसरे की आखों से एक दूसरे का मतलब समझ गए। थोड़ा सिर हिलाते हुए, दोनों ने एक। साथ चट्टान के नीचे पानी में गोता लगाया। जगह जितनी खतरनाक थी, उतनी ही संभावना थी कि यह वह जगह। थी जिसकी उन्हें तलाश थी। वे सभी अब नश्वर शरीर हैं, और उनकी पांच इंद्रिया दैमिय रूप से कमजोर हैं। गहरे काले पानी में उनकी आखें जील में बिलकुल भी नहीं जा सकती हैं, और वे यह भी नहीं देख। सकते हैं कि उनके सामने क्या है, इसलिए वे केवल महसूस करके ही नीचे गोता लगा सकते हैं। यह सिर्फ इतना है कि हान सेन की आध्यात्मिक समझ अभी भी है, और उसे हमेशा लगता है कि अंधेरे में वो आखे हर समय उसे घूर रही हैं, जैसे कोई जहरीला साप जो अंधेरे में लोगों को चुनता है। पानी के उतार चढ़ाव के साथ हान सेन को केवल असपश्ट रूप से महसूस हो सकता था कि प्राचीन दानव पास में था। लेकिन वह उसका सही स्थान नहीं जानता था, इसलिए वह केवल गोता लगाना जारी रख सकता था। अचानक हान सेन के दिल में एक चेतावनी संकेत था। उसने अब और संकोच नहीं किया, अपने शरीर को हिंसक रूप से घुमाया, और एक मचली की तरह किनारे की ओर भागा। लेकिन अभी भी एक कदम बहुत देर हो चुकी थी। मुझे केवल यहां महसूस हुआ कि मेरे एक पैर में साप जैसी कोई चीज उलजी हुई थी, और फिर मेरा शरीर अचानक डूब गया, जील के पानी को तोड़ कर नीचे की ओर बढ़ गया। पानी हिंसक रूप से उचला, और हान। सेन के पीछे एक सफेद जाग जैसा पानी का स्तंब बन गया। यहां पानी में वैक्यूम द्वारा बनाया गया एक। तमाशा था जो उसके बहुत तेजी से गिरने और फिर पानी के प्रवा से फिर से भरने से बना था। हान सेन ने अपने पैर पर कुछ पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया। यह थंडा और चिकना लग रहा था, कलाई। जितना मोटा और मचली के शल्क या साप के शल्क लग रहे थे। उसे नहीं पता था कि यह साप है या कुछ और। दो बार जोड से खीचने के बाद यह चीज इतनी कसी हुई और शक्तिशाली थी कि इसे बिलकुल भी नहीं खीचा जा सकता था। हान सेन ने अपने हाथ को चाकू की तरह इस्तिमाल किया और। इसे कुछ और बार काटा लेकिन फिर भी कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। अचानक उसकी आखों के सामने एक प्रभामंडल दिखाई। दिया जिससे उसे कुछ द्रिष्टी वापस पाने में मदद मिली। उसने देखा कि उसके पैर के चारो और कोई चीज लिप्टी हुई थी, जो एक सपाट बेल थी, जैसे कि साप या मचली, और वह नहीं बता सकता था कि यह क्या था। सिर जैसे कोई अंग दिखाई नहीं दे रहे थे। और प्राचीन दानव हान सेन से बहुत दूर नहीं था। हान सेन की तरह उसे भी अजीब चीज ने नीचे खीच लिया था। जिस जगह पर वे दोनों गिरे थे, वह दो सफेद पानी की धाराओं की तरह थी। और जिस जगह से रोशनी आ रही थी, वह उनके पैरों के नीचे थी, वह एक धुंदली नीली रोशनी थी, और यह वह जगह भी थी जहां से अजीब। चीज ने उन्हें दूर खीच लिया था। गिरने की गती बहुत तेज थी, इसलिए नीली रोशनी तेज हो गई और चमकीला। और जल्द ही हान सेन स्पष्ट रूप से देख सकता था कि क्या चमक रहा था। यहां एक कांस्य स्मारक, निकला और कुरसी के नीचे केलप का एक बड़ा तुकड़ा उग रहा था। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें, तो आप पाएंगे कि यहां केलप बिलकुल नहीं बलकि वह अजीब चीज है जो हान सेन और प्राचीन दानव को सताती है। कांस्य पटिका से धुंधली नीली रोशनी निकल रही है। मुझे नहीं पता कि कांस्य पटिका यहां कितने सालों। से खड़ी है। यहां नदी के पानी से घिस गई है, लेकिन जंग का कोई निश हान सेन ने कांस्य पटिका पर तीन शब भाग्य का समारक उकेरे हुए देखे। हान सेन अभी भी देख रहा था, लेकिन उसने देखा कि केल्प जैसे राक्षसों के समूह उन्हें घुमा रहे थे और उलजा रहे थे। न तो प्राचीन दानव और नहीं हान सेन में गर्दन, आदी सभी कसकर बंधे हुए थे और उसे ममी की तरह खीच कर भाग्य के समारक में पटक दिया गया। धमा का गुमो और हान सेन दोनों ही सीधे कांस्य समारक से टकरा गए। टकर से उनकी नाक से खून बहने लगा, उनके चहरे विकृत और विकृत हो गए और उन तूट गई थी। लेकिन जल्द ही उन्हें पता चला कि कांस्य समारक के पास कोई पानी नहीं था। हान सेन संघर्ष करने वाला था, लेकिन उसने प्राचीन राक्षस को फुसफुसाते हुए सुना, हिलना मत, यह दुष्ट देवता की दाढ़ी। ए? जितना जोर से तु मर जाओगे। हान सेन ने देखा कि प्राचीन राक्षस वहा, सीधा खड़ा था, उन अजीब चीजों को अपने उपर उलजने दे रहा था, लेकिन फिर भी नहीं हिल रहा था। इसलिए उसे पता था कि उसने खुद से जूट नहीं बोला था, इसलिए वहा तुरं स्थिर हो गया, लेकिन उन दिश्ट देवताओं की दाड़ी ने उन्हें जाने नहीं दिया क्योंकि वे स्थिर थी, वे अभी भी उनके चारों और लिप्ती हुई थी, और यह और भी कस्ती जा रही थी, हान सेन को लगा कि उसकी हड्या तूटने वाली है, प्राचीन राक्षस उस से ज्यादा भेतर नहीं है, हान सेन ने धीमी आवाज में कहा, इस तरह से आगे बढ़ने का, कोई रास्ता नहीं है, क्या बाहर निकलने का कोई रास्ता है, चुंकी भाग्य की पटिका और दिश्ट देवता की मूंचे, यहां दिखाई देती है, इसलिए बहुत संभावना है कि श्री राश्त्रपती का शरीर यहां हो, हमें सही जगा मिल गई, है, प्राचीन दानव ने चमकती आखों से कहा, तुमने सवाल का जवाब क्यों नहीं दिया, मैंने तुमसे पूछा था कि, क्या इन लानतमलामत वाली चीजों से छुटकारा पाने का कोई तरीका है, अ गला घोंटने के बाद प्राचीन दानव की सांस पहले से ही थोड़ी फूली हुई थी, लेकिन फिर भी उसने शांती से कहा, क्या तुम मरने का नाटक करोगे, मरे हुए होने का नाटक करो, हान सेन को नहीं पता था कि प्राचीन दानव का क्या मतलब, था, यदि तुम मरने का नाटक कर सकते हो, तो तुम जीवित रह सकते हो, अन्यथा तुम केवल मर सकते, हो, प्राचीन दानव ने कहा कि जब उसने अपनी आखे बंद की और अपना सिर जुकाया, तो ऐसा लगा की, वह एक बार मर चुका है, और उसके पूरे शरीर में सांस नहीं थी, क्रिप्या इस पुस्तक का पहला डोमेन, नाम याद रखें, साहित्य संग्रहालय के मोबाइल संसकरन की वेबसाइट, M, 1351 अध्याए हान सेन किनारे से देखते हुए अवाक रहे गए, प्राचीन दानव वास्तव में मरना, चाहता था, उसने एक पल में अपनी सांस खो दी, उसके आ अधिक गहन थी, उच्च अभिनय कोशल और मृत्यू की सच्चाई, यहां तक की जाओ वेई लाओ लूओ भी उसके, सामने टिक नहीं सकते, यहां तक की हान सेन, एक अंदरूनी सूत्र, यह नहीं बता सकता कि वहाँ वास्तव में, मर चुका है या मरने का नाटक कर रहा है यह कहना अजीब है कि प्राचीन दानव की मृत्यू के, बाद, उसके शरीर के चारो और लिप्ते दुष्ट देवता की मून्चे बहुत धीली हो गई, हाला कि वे अभी तक उसके शरीर से नहीं निकली है, लेकिन वे और अधिक कसी नहीं है तुम बस मरने का नाटक क्यों नहीं करते, मैं भी ऐसा कर सकता हूँ, हान सेन ने अपने दान पीस लिए और अपने शरीर के कार्यों को जबरिन नियंत्रित किया, उसने अपनी सारी सांस और प्रतिक्रियाओं को रोक दिया, और यहां तक की उसका दिल भी लगभग चलना बंध हो गया, हाला कि सभी प्रकार की क्षमताओं को फैन चेंटियन द्वारा दबा दिया जाता है, लेकिन खुद को नियंत्रित करने की क्षमता एक शारिरिक प्रवृत्ती है, कोई विशेश शक्ती नहीं हान सेन भी इस ख्षेत्र में विशेश अग्य है निश्शेत रूप से दुष्ट देवता की दाधी, जो बुरी तरह सिकुडी हुई थी, हान सेन की सांस और तापमान गायब होने के बाद कसना बंध हो गई, लेकिन थोड़ी धीली हो गई यहां वास्तव में प्रभावी है, लेकिन हम हर समय यहां मृत होने का नाटक नहीं कर सकते, है न? हम सभी अब नश्वर शरीर हैं, और हम यहां मृत होने का नाटक नहीं कर सकते, भले ही हमारे शरीर ठक गए हो, हान सेन प्राचीन दानव से पूछना चाहता, था, लेकिन उसे डर था कि वह कुछ गलत कर देगा कारवाई के बाद, यह दुष्ट देवता की दाढ़ी का ध्यान आकर्शित करेगा, इसलिए मुझे इसे सहना होगा और प्राचीन दानव के पहले कदम उठाने का इंतजार करना होगा हान, सेन जानता था कि प्राचीन दानव तयार होकर आया होगा, चूकि वह दुष्ट देवता की दाढ़ी के अस्तित्व को जानता, था, लेकिन फिर भी यहां आया, उसके पास इससे निपटने का कोई तरीका होना चाहिए, उसे बस इंतजार करना था, और देखना था कि प्राचीन दानव क्या करता है? दोनों ने बिना हिलेडुले मृत शरीर होने का नाटक किया, लेकिन दुष्ट देवता की दाढ़ी ने वास्तव में उन्हें धीरे-धीरे छोड़ दिया, वे दोनों कांस्यस मारक के आधार पर गिर गए, गिरने से हान सेन को चोट लगी, लगभग दो घंटे के बाद, चारों और दुष्ट देवता की दाढ़ी कांस्यस मारक के आधार पर सिकुड गई थी, लेकिन हान सेन ने अब अपनी, सांस रोक ली है और उसकी धारनाक्षमता बेहत कमजोर हो गई है, मुझे नहीं पता की उनके पास दुष्ट, देवता क की कोई दाढ़ी है या नहीं, अचानक हान सेन ने प्राचीन दानव की आवास सुनी, यह स्पष्ट था की कोई उठ रहा था और प्राचीन दानव के अलावा कोई और नहीं होगा, हान सेन ने सीधे हिलने की हिम्मत नहीं की, लेकिन अपनी आखे, खोली और प्राचीन दान प्राचीन दानव को देखा। उसने देखा कि प्राचीन दानव पहले ही उठ चुका। था और उसे क्रोसलेग्ड देखा, बिलकुल ध्यान में एक प्राचीन बुद्ध की तरह अपने हाथों से मुहर को पकड़े हुए। और उसके होंट थोड़े हिले, लेकिन कोई नहीं। इसके विपरीत, हान सेन ने केवल अपनी आखें खोली और उसके चारों। और दुष्ट देवताओं की दाढ़ी उसे फिर से नोटिस करने लगी, जैसे समुद्री साप। आम तौर पर दुष्ट देवताओं की दाढ़ी उसकी और मुड गई। हान सेन जानता था कि प्राचीन दानव तयार था, लेकिन वह समझ नहीं पाया की। प्राचीन दानव ने यह कैसे किया। प्राचीन दानव धीरे-धीरे जमीन से उठ खड़ा हुआ, हमेशा की तरह सहजता से, लेकिन उन्दुष्ट देवताओं की दाढ़ी ने उस पर फिर से हमला नहीं किय प्राचीन दानव मुस्कुराया और हान सेन से, कहां, मिस्टर हान, चलो पहले एक कदम उठाते हैं, और देखते हैं कि क्या कोई नियती है, ऐसा कहने के। बाद, प्राचीन दानव कांस्यस मारक के पीछे चला गया, और जल्द ही गायब हो गया। हान सेन उसका पीछा करना चाहता था, लेकिन दुष्ट देवताओं की दाड़ी उसके चारो ओर थी, हान सेन केवल अपने दिल में आवेक का विरोध कर सकता था, अपनी सांस को रोक सकता था और मृत होने का नाटक करना जारी रख सकता था, मुझे दर है कि मैं अभी प्राचीन दानव की विधी नह सीख पाऊंगा, मैं इन दुष्ट देवताओं की दाड़ी के उलजाव से कैसे छुटकारा पा सकता हूं, कांस्यस मारक के पीछे क्या है, क्या यह उस मकबरे का प्रवेश द्वार है, जहां देवताओं और अराजकता समाज के पुराने अध्यक्ष को दफनाया गया है, हा अलाकि वह जानना चाहता था कि प्राचीन दानव कहा गया और उसे क्या मिला, हान सेन जानता था कि अब, चिंतित होना बेकार है, इसलिए वह केवल शान्थ हो सकता है और कोई रास्ता खोज सकता है, चर्मराहट जब हान सेन इस बारे में सोच रहा था कि दुष्ट देवता की दाड़ी से कैसे छुटकारा पाया जाए और प्राचीन दानव के पीछे कैसे जाए, तो उसने अचानक कुछी दूरी पर एक अजीब सी आवाज सुनी, जैसे रात में, दान्थ पीसने की आवाज क्या? हान सेन ने अपनी पाचों इंद्रियों को नियंत्रित किया और एक मृत व्यक्ती होने का नाटक किया वह बिल्कुल भी नहीं समझ पाया कि यह क्या था, लेकिन अगर उसने खुद को नियंत्रित नहीं किया, तो वह फिर से दुष्ट देवता की दाड़ी को छू लेगा हान सेन अपने दिल में जिजक रहा था, सोच रहा था कि क्या उसे अपनी आखें खोल कर देखना चाहिए कि आवाज क्या है, लेकिन उसने सुना कि आवाज उसके करीब आ रही थी, और जल्द ही ऐसा लगा कि वह उसके बगल से आ रही है चर्मराहट की आवाज उसके कानों में गूंजी, जैसे किसी ने उसके बालों को छुआ हो, हान सेन कुछ नहीं कर सका अब और बरदाश्ट नहीं कर सकता उसने अपनी आखें खोली और चौक गया उसकी आखों के ठीक सामने एक सफेद चाया बैठी हुई थी यह छोटा सफेद जानवर था जो चुहे और नेवले जैसा दिख रहा था यह हान सेन के सामने बैठा हुआ था इसके दान्ट थोड़े खड़-खड़ा रहे थे और यह चर्मराहट की आवाज कर रहा था हान सेन को और भी ज्यादा आश्चर्य इस बात से हुआ की छोटा सफेद चुहा अपने दान्ट पीस रहा था और उसके चारो और अपने पंजे लहरा रहा था लेकिन इससे दुष्ट देवता की मून्चों की प्रतिक्रिया नहीं हुई दुष्ट देवता की मून्चे मुड़ी और दूर तक नाची लेकिन वे पास नहीं आई इसका मतलब चुहों से डरना लगता है भले ही हान सेन ने अपनी आखे खोली और अब मृत शरीर होने का नाटक नहीं किया लेकिन दुष्ट देवता की दाढ़ी बस उसे घूर रही थी और पहले की तरह भागती नहीं थी जिससे हान सेन थोड़ा हैरान हुआ यह छोटा सफेद चुहा वास्तव में असाधारण है यह देखकर की हान सेन ने अपनी आखे खोली है छोटे सफेद चुहे ने अपना सिर घुमाया और कांस्यस मारक की तरफ रिंगने लगा वह जिस दिशा में गया वह बिलकुल प्राचीन राक्षस की दिशा जैसी ही थी हान सेन जलदी से उठा और छोटे सफेद चुहे के पीछे भागा दिश्ट देवता की डाढ़ी ने हान सेन की सांसों को महसूस किया और वे सभी उत्तेजित हो गए वे खुद को रोक नहीं पाए और दौड कर आगे बढ़ना चाहते थे लेकिन एक निश्चित दूरी तक दौडने के बाद वे सभी रुक गए जैसे की वे सफेद चुहे के बहुत करीब जाने की हिम्मत नहीं कर रहे थे हान सेन बहुत खुश हुआ और उसने छोटे सफेद चुहे के साथ चलने के लिए अपनी गती बढ़ा दी छोटे सफेद चुहे की गती हान सेन की तुलना में बहुत तेज थी और वह पलक जपकते ही कांस्यस मारक के पीछे मुढ गया। हान सेन उसके पीछे भागा और। पाया की कांस्यस मारक के पीछे प्राचीन राक्षस की कोई आकरिती नहीं थी और हान सेन की कलपना के अनुसार। कोई छेद नहीं था। यहां बिना किसी अंतराल के एक पूरा कांस्यस मारक ह अजीब बात है कांस्यस मारक में कोई प्रवेश द्वार नहीं है प्राचीन राक्षस कहा गया हान सेन ने चुपके से भौहे सिकोडी जब हान सेन सोच रहा था तब तक छोटा सफेद चुहा कांस्यस मारक के आधार से कूद कर नीचे गहरे पानी की लहरों में जा गिरा था पानी की लहरों में दुष्ट देवता की कई मुँचे नाच रही थी छोटे सफेद चुहे के नीचे कूदने के बाद दुष्ट देवता की दाढ़ी तुरंत बिखर गई और पीछे हट गई और किसी ने उसे चुने की हिम्मत नहीं की हान सेन के पास जाने के लिए कोई और रास्ता नहीं था उसने अपने दाद पीस कर छोटे सफेद चुहे के साथ नीचे कूद गया और फिर देखा की छोटा सफेद चुहा पानी के नीचे मुड़ा हुआ और गोता लगा रहा है हान सेन भी नीचे कूदा और तुरंथ देखा की दुष्ट देवताओं की दाधी कांस्यस मारक के आधार के नीचे उग रही थी जैसे कांस्यस मारक के आधार में समुदरी शैवाल की जड़े हुँ या किसी छेद में छिपा हुआ जहरीला साप का आधा हिस्सा जो नीचे घनी तरह से भरा हुआ हो पता है कितने दुष्ट देवताओं की दाधी परजीवी होती है छोटा सफेद चुहा साथ या आठ मीटर नीचे गोता लगाता है और जहां भी जाता है वहां दुष्ट देवताओं की दाधी वाले वे सभी आधार होते हैं इतने घने की कांस्यस मारक के आधार का असली रूप दिखाई नहीं देता छोटा सफेद चुहा दुष्ट देवता की दाधी में घुज गया और दुष्ट देवता की दाधी घबराहट में इधर उधर बिखर गई तभी हान सेन ने देखा की दुष्ट देवता की दाधी में एक बाल्ती के आकार का छेद था जिसे पहले दुष्ट देवता ने घनी तरह से भर दिया था मूँचे इसे नहीं देख सकती यहां देखते हुए की छोटा सफेद चुहा पहले ही अंदर घुस चुका था और दुष्ट देवता की मूँचे एक दूसरे से सटने लगी थी हान सेन ने जल्दी से उसका पीछा किया लेकिन जैसे ही उसका शरीर छेद में आधा घुसा उसके बगल में दुष्ट देवता की मूँचे उलज गई और उसके पैरों को जकड लिया हान सेन जानता था कि संघर्ष करना बेकार था इसलिए उसने मृत होने का नाटक करने का शांदार तरीका अपनाया और फिर से अंदर जाने से पहले दुष्ट देवता की मूँचों के धीले होने का इंतजार करने वाला था ऐसा लगता है कि गुफा में किसी भी दुष्ट देवता की मूँचे नहीं है इसलिए चिंता की कोई बात नहीं है हान सेन मरने का नाटक कर रहा था लेकिन उसे लगा कि उसके सिर के उपर किसी ने पैर रखा है और फिर उसने चर्मराहट की आवाज सुनी जो छोटे सफेद चुहे की थी जैसे ही आवाज आई हान सेन ने अचानक अपने पैरों को धीला महसूस किया और अपनी आजादी वापस पाली उसने अब और संकोच नहीं किया और जल्दी से छेद में घुज गया छोटा सफेद चुहा भी उसके सिर से नीचे कूद गया उसके चार छोटे पंजे फढ़ फढ़ाए और उसका छोटा सा बट मुढ गया और आगे की और जूल गया हान सेन छोटे सफेद चुहे का पीछा करते हुए अंदर तैरने लगा छेद बहुत उबढ खाबढ था और ऐसा लग रहा था कि इसे किसी जानवर ने खोदा है यह किसी इंसान द्वारा बनाई गई जगा जैसा नहीं लग रहा था अचानक सामने तैर रहा छोटा सफेद चुहा अचानक गायब हो गया जैसे कि टेलिपोटेशन गायब हो गया हो जब हान सेन सोच रहा था कि छोटा सफेद चुहा कहा गया तो उसका शरीर डूब गया और वह सीधे नीचे गिर गया धमाका हान सेन को केवल अपने बट पर किसी नुकीली चीज से वार महसूस हुआ और वह दर्थ से उच्छल पड़ा तब उसे एहसास हुआ कि यहाँ एक कांस्य कक्ष था और कक्ष में कई हड्या बिखरी हुई थी वह सीधे एक नुकीली हड्डी पर गिरा जो उसके गधे में हसी हुई थी हान सेन ने हड्डी को बाहर निकाला और उसे जमीन पर फैंक दिया उसने देखा कि छोटा सफेद चुहा कांस्य कक्ष की दीवार के चारों और घूम रहा था लेकिन उसे नहीं पता था कि वह क्या कर रहा था हान सेन ने गुप्त कमरे को ध्यान से देखा और पाया कि वहां कोई दर्वाजा नहीं था केवल उसके सिर के उपर आया था गुप्त कमरे में केवल हड्यों का धेर है और कुछ नहीं है हान सेन ने हड्यों के धेर को ध्यान से देखा और उन्हें देखते हुए खुद से बदबदाया उन हड्यों की संगचना को देखते हुए यह एक मानव प्राणी नहीं होना चाहिए, बलकि एक चौपाया जानवर होना चाहिए मुझे लगता है कि यहां राश्ट्रपती शेन लुआन का अवशेश हो सकता है फिर यहां यहां कैसे मर गया एक हड़ी उठाओ और हड़ियों के धेर को अलग करो और देखो कि क्या तुम्हें कुछ उप्योगी मिल सकता है थोड़ी देड तक पंजे मारने के बाद हान सेन को अचानक एक खनकने की आवाज सुनाई दी जो धातू की आवाज जैसी थी हड़ियों के टकराने की आवाज से बिलकुल अलग थी हान सेन ने जल्दी से उसे कुछ और बार खीचा और निश्चित रूप से उसने हड़ी के अंदर एक धातू जैसी चीज देखी जो जंग लगी लोहे की छड की तरह लाल थी हान सेन ने जंग लगी लोहे की छड को बाहर निकाला केवल यह महसूस करने के लिए कि यह लोहे की छड नहीं बलकि लोहे की म्यान थी यह बहुत लंबे समय से जंग लगी हुई थी और पूरा शरीर लाल जंग से धका हुआ था मैं अब म्यान का मूल रंग नहीं देख सकता हाला कि म्यान काफी भारी था इसलिए हान सेन ने म्यान को एक छड़ी के रूप में इस्तमाल किया और थोड़ी देर के लिए हड्यों को खंगाला लेकिन कुछ नहीं मिला इस हड्यों के रेर में म्यान क्यों है यह हड्या किस तरह के जीवों की है हान सेन को आश्चर्य हुआ जब उसने फिर से चर्मराहट की आवाज सुनी अपना सिर घुमा कर देखा उसने देखा कि वह छोटा सफेद चुहा कांसय गुप्त कमरे के एक कोने में कुछ काट रहा था और उसके छोटे नितम अभी भी समयसमें पर एंट रहे थे हान सेन उस छोटे सफेद चुहे के पास गया और अंदर देखा तो पाया की वहां महल के कोने पर स्थित कांसय स्तंब को अपने दान्तों से काट रहा था उसने स्तंब को सेब के आकार के छेद से काट लिया था और छोटा सफेद चुहा काटता रहा चुहे द्वारा काटे गए छेद को देखते हुए मैंने पाया की कांसिस तंब के अंदर वास्तव में खोखला था चुहे द्वारा काटे जाने के बाद उसमें से एक काला बैंगनी तरल बया निकला जैसे कि वह सालों से चूलहे पर जमा हुआ हो महीने भर में जमा हुए तेल के दाग ओसत दरजे के हैं हान सेन ने अपनी नाक की नोक से एक बद्बू महसूस की जो सपश्ट रूप से काले बैंगनी तरल से निकल रही थी ऐसा लग रहा था कि चूहा तरल की गंद को सहन करने में असमर्थ था इसलिए उसने कांस्यस तंब को काटना बंद कर दिया और दूर एक जगह पर चला गया छेद को घूरते हुए उसने छोटी आखों से काटा बद्बूदार तरल अभी भी छेद से बह रहा था हान सेन ने अपनी नाक को धक लिया और कुछ देड़ तक उसे देखता रहा फिर अचानक उसका चहरा बदल गया जैसे कि उसने अनुमान लगा लिया हो कि वह तरल क्या है क्या यह हो सकता है कि ये तरल पदार्थ किन्वित और विक्टित पदार्थ है हान सेन ने काले बैंगनी तरल को एक अजीब भाव से देखा और जितना अधिक वह इसे देखता उतना ही वहाई से महसूस किया गट बंधन के अनुसार लाश के पिघलने के बाद बनने वाले तरल को लाश का तेल कहा जाता ए? यहाँ सिर्फ इतना है कि हान सेन को नहीं पता कि ये लाश के तेल किस तरह के जीव के शरीर के हैं और वे कांस्यस तंब में कैसे मर गए लेकिन एक बात तै है यहाँ जगा बहुत खतरनाख है धमाका तरल पदार्थ के बाद ऐसा लगा कि कुछ भी बह गया कांस्यस तंब की भीत्री दीवार में फंस गया और तुरंत बाहर नहीं निकल सका हान सेन ने एक हड़ी उठाई और उसे कुछ बार छेद में डाला थोड़ी देर बाद बदबूदार तरल पदार्थ के साथ छेद से कुछ और बाहर गिर गया हान सेन ने उस चीज को काले बैंगनी तरल पदार्थ से बाहर निकाला इससे पहले की वह देख पाता की यह क्या था उसके दिमाग में एक अनुसमारक गूंज उठा सीमा तोडने वाला जीन पाया गया अभी भी एक सीमा तोडने वाला जीन है इसलिए कांस्यस तंब में मरने वाला प्राणी एक सीमा तोडने वाला प्राणी होना चाहिए हान सेन चुपके से चौक गया चीज को तरल पदार्थ से बाहर निकाला और उसे साफ किया। एक क्रिस्टल क्लियर जेड आंसु ने सीमा तोडने वाले जीन को आकार दिया। हान सेन ने छेद में हड़ी से कई बार छेद किया, जिससे सारा काला बैंगनी तरल बाहर निकल गया। और कुछ हासल नहीं हुआ। और जब तरल उसमें से बहना बंध हो गया, तो छोटा सफेद चुहा फिर से भागा और छेद के साथ अंदर घुज गया। भाई, तुम अंदर जा सकते हो, लेकिन मैं नहीं। हान सेन ने मुठी के आकार के छेद को देखा और निराश होकर कहा। पहले तो हान सेन ने सोचा की छोटा सफेद। चुहा उसकी बाते नहीं समझ पाएगा, लेकिन कौन जानता था की छोटे सफेद चुहे का सिर जल्धी छेद से। बाहर आ गया, बड़ी-बड़ी आखों से उसे घुड़ते हुए, आखों से अचानक प्रकाश की दो किरने निकली और जमीन पर गिरी हान सेन पर, अगली बार हान सेन ने महसूस किया कि उसके सामने का छेद तेजी से बढ़ा हो, गया था और थोड़ी देर बाद यह एक इ कांसे ने चारों, ओर देखा, तो कांस्य गुप्त कमरे में सब कुछ बड़ा हो गया, और वह तुरंट समझ गया कि यह छेद नहीं था जो बड़ा हो गया था, लेकिन चुहे की आखों में प्रकाश की किरन ने उसे छोटा कर दिया, था और वह मदद नहीं कर सका और अधि सफेद चुहा घूम, गया और फिर से छेद में रें गया, इस बार हान सेन ने कोई और बकवास नहीं की, और बस छोटे सफेद चुहे का पीछा किया, कांस्य स्तंब के अंदर की बद्बू बहुत तेज थी, इसलिए हान सेन केवल अपनी, नाक पकड़ कर छोटे सफेद च सफेद चुहे के पीछे चल सका, कांस्य स्तंब के अंदर आंतरिक सरपिल पैटर्न के वृत है, एक व्यक्ति और एक चुहा उन सरपिल पैटर्न के साथ ऊपर चड़ गये, जिससे हान सेन के शरीर पर बहुत, सारा काला और बैंगनी तरल निकल गया, जब वह कांस्य स्तंब के शीर्ष पर चड़ गया, तो हान सेनने, पाया की पूरे कांस्य कक्ष में कांस्य स्तंब और कांस्य किरने सभी केंदर में थी, जो सभी दिशाओं में फैली, एक नस बना रही थी, और उन्हें नहीं पता था कि यहां कहां ले जा सकती है, छोटा सफेद चुहा इन कांसे क पायपों से बहुत परिचित लग रहा था, और अपने छोटे नितंबों को पकड़ कर आगे, रेंग रहा था, अरे, तुम कहां जा रहे हो, हान सेनने चुहे का पीछा करते हुए पूछा, वहाँ पहले, धीरे-धीरे दोड़ता था, लेकिन अब वहाँ चुहे के कारण छ रखपा रहे थे, स्वाभाविक रूप से छोटा सफेद चुहा बोल, नहीं सकता था, वहाँ बस एक निश्चित दूरी तक दोड़ा और उसके सामने रुक गया, हान सेन के पकड़ में, आने के बाद वहाँ दोडता रहा, अज्याद समय तक दोडने के बाद, छोटा सफे चुहा नीचे जुका और एक खोखले, कांसे के खंभे से नीचे फिसल गया, हान सेन ने नीचे देखा और पाया की कांसे के खंभे के अंदर, कुछ भी नहीं था, लेकिन भीत्री दीवार पर काली सूखी राख की एक परत थी, संभवता यह उन लाशों का, सूखा उत्पा चुहे की भीत्री दीवार से नीचे, फिसलते हुए, मुझे जल्द ही कांसे के खंभे के नीचे एक चुहे का बिल मिला, जहां छोटा सफेद चुहा इधर उधर, देख रहा था, जाहिर तौर पर उसके गुजरने का इंतजार कर रहा था, चुहे के बिल से छेद करके हान, सेन ने पाया कि यह एक कांस्य हॉल था, हॉल में एक चौकोर तालाब था, तालाब में साफ पानी का आधा हिस्सा था, साफ पानी में एक हरी बेल उग रही थी, और बेल पर हठेली के आकार का एक, छोटा सा नीला लोकी भी था, चीक, चीक, चोटा सफेद चुहा तालाब की और भागा, अपना सर घुमाया और हान सेन पर चलाया और फिर तालाब में कूद गया, जैसे कि उसमें नहा रहा हूँ हान सेन को नहीं पता था कि छोटे सफेद चुहे का क्या मतलब है इसलिए वह उसे यहां तक लाया और नहाने भी आया हान सेन तालाब में लौकी की लताओं को देखते हुए तालाब की ओर चला गया छोटा सफेद चुहा तालाब में इधर उधर तेड़ता रहा और वहां से जाने का इरादा नहीं रखता था जाहिर है वह फिर से नहीं जाने वाला था एक पल के लिए सोचने के बाद हान सेन ने तालाब में प्रवेश करने की कोशिश की पूल के पानी से शरीर के दूशित होने के बाद हान सेन को अचानक ऐसा लगा जैसे उसका पूरा शरीर आग की लप्तों से जल रहा हो और उसका पूरा शरीर किसी अद्रिश्य गर्मी से जल रहा हो हान सेन हैरान रह गया यह स्पष्ट रूप से पानी का एक पूल है इसमें आग की विशेष्टाए कैसे हो सकती है पूल से बाहर कूदने से पहले उसका छोटा शरीर अचानक बड़ा होने लगा अपने वास्तविक आकार में वापस आ गया और शरीर की ताकत जो मूल रूप से नश्वर दुन्या के नियौमों द्वारा दबा दी गई थी धीरे धीरे उसके पास वापस आ गई मैं शक्ती के अस्तित्व को महसूस कर सकता हूँ हान सेन पूल में भीग गया उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसका शरीर आख की राख में पुनरजन्म ले रहा हो और ब्रहमान में विभिन्न शक्तियों की उसकी धारणा उसके पास वापस आ गई हान सेन आश्चर अच्कित और प्रसन्न था और उसने चाहा कि वह छोटे सफेद चुहे को उठा कर चूम सके अच्छे लोगों को पुरस्कृत किया जाता है मेरा मास व्यर्थ नहीं गया छोटा सफेद चुहा स्पष्ट रूप से उसे पास आने का मौका नहीं देगा और हान सेन से बहुत दूर एक स्थान पर तैर गया लौकी की बेल के पास थोड़ी देर के बाद पूल में उसके शरीर को जलाने वाली लप्तों की भावना धीरे-धीरे गायब हो गई और ऐसा लगा कि अब उसके शरीर पर इसका कोई प्रभाव नहीं था हान सेन ने फिर पूल से छलांग लगाई और डौंगक सुआन युद्ध के मैदान को संगनित कर दिया जैसी की उमीद थी उसे जरा सी भी बाधा महसूस नहीं हुई, सब एक साथ बुला लिया गया ठीक वैसे ही जैसे जब हान सेन ने बाहर शक्ती का इस्तमाल किया था हान सेन अच्छे मूड में है और अगर वा अपनी शक्ती का उप्योग कर सकता है तो उसके पास किसी भी मजबूत आदमी के साथ प्रतिसपरधा करने की पूंजी होगी भले ही किन शीव आए उसके पास लड़ने की ताकत होगी उसने छोटे सफेद चुहे को कृतग्यता से देखा लेकिन देखा कि वहाँ पहले ही लौकी की बेल कि किनारे तैर चुका था और हिचकिचा रहा था कि उपर चड़ना है या नहीं जैसे कि उसने आखिरकार अपना मन बना लिया था उसके पंजे लौकी की बेल के पत्तों को चुग गय और छोटा सफेद चुहा काम उठा जैसे कि उसे बिजली का जटका लगा हो और बाहर उड़ गया हान सेन ने यह भी देखा कि चुहे कि शरीर पर सफेद बाल नंगी आखों से दिखाई देने वाली धीमी गती से काले हो गये जैसे कि उन्हें जुलसा दिया गया हो छोटा सफेद चुहा पूल के तल में कूद गया उसका शरीर ऐसा था जैसे कि वह जल गया हो और वह बिना हिलेडुले ही मर गया हो हान सेन चौक गया और जल्दी से डोंगक सुआन क्यूई फील्ड में छोटे सफेद चुहे को देखने के लिए दोड़ा लेकिन पाया कि उसकी जीवन शक्ती खत्म नहीं हुई थी और वह पूल में जल्दी से ठीक हो गया निश्चित रूप से कोक जैसा सफेद चुहा पूल में भीग गया था थोड़ी देर बाद जला हुआ रंग धीरे-धीरे फीका पड़ गया और उसका सफेद फर धीरे-धीरे ठीक हो गया और उसकी जीवन शक्ती और भी अधिक प्रबल हो गई उस पूल का पानी वास्तव में असाधारन है और इसमें मृतको को वापस जीवित करने की महानक्षमता है हान सेन आश्चर अचकित था और पूल में उगने वाली लौकी की लताओ के बारे में और भी अधिक उत्सुक था डौंगक सुआन की आभा के साथ लौकी की बेल को देखते हुए लेकिन केवल एक धुन्ध देख सकता हूँ और इसकी मूल संगचना को सपश्च रूप से नहीं देख सकता मैं और भी अधिक हैरान होने से नहीं बच सकता यहाँ लौकी की बेल क्या है यहाँ तक की मैं भी कोई सुराग नहीं देख सकता हान सेन आश्चर अचकित था जब उसने देखा की ठीक हो रहा छोटा सफेद चुहा लौकी की बेल की और भाग रहा है इस बार चुहे ने सीधे लौकी की बेल को काटने के लिए अपने दान्तों का इस्तमाल किया लेकिन जैसे ही लौकी की बेल को छूते ही वह बिजली के जटके से कोक में बदल गया और फिर से तालाप के तल में डूब गया थोड़ी देर बाद चुहा अपनी मूल अवस्था में वापस आ गया और फिर से लौकी की बेल की ओर दोड़ा यह कई बार दोहराया गया छोटा सफेद चुहा जानता था कि वह लौकी की बेल की शक्ती का विरोध नहीं कर सकता लेकिन वह बार-बार उपर की ओर दोड़ा मानो वह लोहा हो दिल चाहता है कि उसे काट खाऊ हान सेन भी लौकी की बेल के बारे में उच्छुक था और यहाँ देखने के लिए पानी में जाने वाला था कि क्या वह लौकी की बेल को छू सकता है लेकिन अचानक उसे एक हलकी सी आवाज सुनाई दी हान सेन चौक गया और जल्दी से चारो ओड देखा उसने देखा कि कांस्य हॉल का दर्वाजा बंध था और अंदर कोई आकृतिया नहीं थी लेकिन आवाज साफ सुनाई दे रही थी और यहां एक प्राचीन राक्षस की आवाज थी थोड़ा अवलोकन करने के बाद मैंने पाया की आवाज कोने में एक चुहे के बिल से आ रही थी जहां एक कांस्य स्तंब था हान सेन तुरं समझ गया कि ये कांस्य स्तंब सभी दिशाओं में फैले हुए थे जैसे कि वे ध्वनी चैनल हो प्राचीन दानव कहीं और बोल रहा होगा हो सकता है कि इस तरह का कोई चुहे का बिल भी हो इसलिए उसकी आवाज प्रसारित हो सकती है आवाज तेज नहीं थी लेकिन पाइप के प्रवर्धन के बाद यह स्पष्ट सुनाई दी हान सेन ने ध्यान से सुना जानना चाहा कि वह किस बारे में बात कर रहा था क्या तुम मुझे लूटने पर जोड देते हो प्राचीन दानव की आवाज थंडी थी और उसमें गुस्से का भाव था हान सेन बहुत हैरान था उसने प्राचीन दानव से बहुत कुछ निपता था लेकिन उसने कभी प्राचीन दानव को क्रोधित होते नहीं देखा था जब वह कैद में था तब भी प्राचीन दानव कभी क्रोधित नहीं हुआ प्राचीन दानव किस से बात कर रहा है क्या यह जान दावटियन है हान सेन ने खुद से बड़ बड़ाया जल्द ही हान सेन को जवाब पता चल गया चुहे के बिल से एक और आवाज आई और यह आवाज हान सेन को भी जानी भचानी लगी तुम्हारा क्या मतलब है कि मुझे तुम से या छीनना है राश्ट्रपती ने जो कुछ छोड़ा है उसमें से मेरा पहले से ही हिस्सा है या क्या तुम है लगता है कि केवल तुम प्राचीन दानव राश्ट्रपती द्वारा छोड़ी गई चीजों के हकदार हो एक चुम्बकिय और मोहक महिला की आवाज अगर यह महान स्वर्गिय दानव नहीं होता तो और कौन होता तुम खास तौर पर मेरे खिलाफ लड़ते थे और अब भी ऐसा ही है ऐसा लगता है कि तुम्हारे और मेरे बीच का अंत हो जाएगा प्राचीन दानव की उदासीन आवाज फिर से आई महान स्वर्गिय दानव वास्तव में नश्वर स्वर्ग में है और यहां तक की आया भी है अगर जांग दावटियन भी वापस आ जाता है तो यह वास्तव में जीवन्त हो जाएगा हान सेन की अभिव्यक्ती थोड़ी अजीब हो गई और उसे अचानक याद आया कि महान स्वर्गिय दानव ने कहा था कि वह और अन्य लोगों के उपाध्यक्ष के बीच मतभेथ था मूल रूप से हान सेन ने सोचा की यह जान दावटियन है लेकिन अब ऐसा लगता है कि महान आकाश दानव द्वारा उलिखित अन्य उपाध्यक्ष प्राचीन दानव होना चाहिए तुम इसे कैसे खत्म करना चाहते हो मुझे मारना ऐसा नहीं है कि मैं तुम्हें कम आकता हूँ जहां तक तुम्हारे वर्तमान स्तर का सवाल है तुम्हारे पास अभी वह ख्शमता नहीं है महान स्वर्गिय दानव ने तिरसकार पूर्वक कहा प्राचीन तुम पुराने राश्ट्रपती द्वारा छोड़ी गई चीजों को नहीं ले जाना चाहते यह ऐसी चीज नहीं है जिसे तुम्हें लेना चाहिए इसे अपने जीवन के साथ लेने में सावधान रहो और अपने जीवन के साथ इसका आनन लो अगर मैं इसे लेने के योग्य नहीं हूँ तो तुम और भी कम योग्य हो मत भूलो मैं दिव्य अराजकता समाज का पहला उपाध्यक्ष हूँ बड़े दानव ने कहा पहले उपाध्यक्ष के बारे में क्या यह तो छोडो की अराजक समाज पहले से ही नाम मात्र के लिए अस्तित्व में है भले ही वह अभी भी मौझूद हो उस चीज की रखवाली करने वाला उपाध्यक्ष जान दावट्यन होना चाहिए न कि तुम बड़े दानव गुमो ने तिरसकार पूर्वक कहा तो तुम्हे मुझे लूटना चाहिए महान स्वर्गिय दानव ने ठंडे स्वर में कहा यह सुनकर हान सेन ने पहले तो सोचा कि दोनों के बीच बड़ी लडाई होगी लेकिन गुमो ने अपना विशय बदल दिया और हलके से कहा मैं तुमसे लड़ना नहीं चाहता था लेकिन मुझे उस चीज का असली मालिक मिल चुका है मैंने उसे वापस करने के लिए यह वस्तु ली क्या तुम इस वस्तु के लिए उस व्यक्ती से प्रतिसपरधा करना चाहते हो जब तुमने कहा कि यहां मिल गई है तब तुमने इसे पाया मैं तुम पर क्यों विश्वास करूँ मैंने भी कहा कि मैंने उसे पा लिया है बड़े दानव ने निराशा से कहा प्राचीन दानव क्रोधित नहीं हुआ और जारी रखा जब ब्रहमांड फिर से शुरू हुआ तो राश्ट्रपती ने उसे ब्रहमांड के पुनरारंब से होने वाले नुकसान से बचने के लिए जीन ब्रहमांड में भेज दिया मुझे उस समय इसके बारे में पता था इसलिए मैंने जीन ब्रहमांड में पुनर्जन लेने का अवसर लिया बड़ा ब्रहमांड उसके ठिकाने की तलाश करो तो तुमने वास्तव में इसे पा लिया फिर मुझे बताओ वह कौन है और वह अब कहा है महान स्वर्गिय दानव ने मजाक उड़ाते हुए कहा उसका नाम बावेर है हो सकता है कि आपने इस नाम के बारे में नहीं सुना हो लेकिन आपको उस व्यक्ती के बारे में सुनना चाहिए जिसने उसे पाला हान सेन प्राचीन दानव ने कहा हान सेन ने यहाँ सुनकर चौक गया उसे उम्मीद नहीं थी कि वे दोनो लंबे समय तक बात करेंगे और जस व्यक्ति के बारे में वे बात कर रहे थे वह बाउर था वह अपने कानों को बंद करने से नहीं रोक सका और उसका दिल बहुत तेजी से धड़क रहा था उसे उनसे बाउर के बारे में सुनने की उम्मीद थी रहस्या महान स्वर्गिय दानव ने थोड़ी देर तक बात नहीं की केवल प्राचीन दानव को फिर से यहाँ कहते हुए सुनने के लिए आपकी अभिव्यक्ति को देखते हुए ऐसा लगता है की आप पहले से ही मास्टर बाउर से मिल चुके हैं तो क्या हुआ अगर आपने इसे पहले देखा है महान स्वर्गिय दानव ने थंडी सांस के साथ कहा जब आप यह भी जानते हैं की भगवान बाउर वापस आ गए हैं तो मुझ से लड़ने की क्या जरूरत है प्राचीन दानव ने कहा महान स्वर्गिय दानव ने तिरसकार में अपने होटो को दबाया और कहा बूडे दानव प्राचीन दानव तुम वास्तव में मुझे बहुत कम आखते हो है ना? कौन जानता? है कि तुमने वह चीज मास्टर बाउर के लिए ली थी या तुम इसे अपने लिए चाहते थे? भले ही तुम इसे मास्टर बाउर को देना चाहते हो यह ठीक है इसे पहले मेरे पास रखना चाहिए तुम मुझ पर विश्वास नहीं करते मैं तुम पर कैसे भरोसा कर सकता हूँ? गुमो ने वापस पूछा आखिरकार यह अभी भी इस बात पर निर्भर करता है कि किसकी मुठ्थी बड़ी है वैसे भी तुम और मैं लंबे समय से एक दूसरे को नापसन करते रहे हैं इसलिए चलो यहां जीवन और मृत्यू को विभाजित करते हैं बड़े दानव ने ठंडे स्वर में कहा इसके बाद हान सेन ने धमा के जैसी आवाजे सुनी और प्राचीन दानव और महान दानव ने स्पष्ट रूप से लड़ाई शुरू कर दी थी लडो मत चलो पहले इसे स्पष्ट करते हैं ठीक है हान सेन चिंतित था और माउस के छेट से गुजरने के लिए डोंगक सुआन आभा का उप्योग किया कश्टदायक पाइपलाइन से गुजरने के बाद उसने आखिरकार प्राचीन दानव और बड़े आकाश दानव का स्थान पाया वे हान सेन के कांस्य महल से 300 मीटर से भी कम दूरी पर एक अन्य कांस्य महल में स्थित हैं और वे जम कर लड़ रही हैं उन्हें नहीं पता था कि उन्होंने किस विधी का उप्योग किया और वे सभी नश्वर आकाश के उत्पीडन से छुटकारा पा गए बड़े आकाश दानव की आकृती भूत की तरह अनिश्चित थी लेकिन प्राचीन दानव एक पहाड की तरह अचल था और रक्षात्मक बना रहा हालां की यह स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है कि यद्यपी प्राचीन दानव की आनुवंशिक तकनीक अप्रत्याशित ए लेकिन क्योंकि सीमा तोडने की दर बहुत कम है यह बड़े द्वारा दबा दिया जाता है स्वर्गिय दानव और पलटवार की कोई संभावना नहीं है हार से पहले यह केवल समय की बात है दोनों की आनुवंशिक तकनीके अजीब और अप्रत्याशित हैं और सभी प्रकार की आनुवंशिक तकनीके प्राकृतिक लगती है अब तक उन्होंने कभी भी किसी भी आनुवंशिक तकनीक का बार-बार उप्योग नहीं किया है हान से इन दोनों से थोड़ा हैरान था आपने जो सीखा है वह व्यापक है? महान स्वर्गिय दानव लोगों को बहुत ज्यादा मत धमकाओ प्राचीन दानव जोर से चिलाने से खुद को रोक नहीं सका क्योंकि उसे और अधिक दबाया जा रहा था तो क्या हुआ अगर तुम खुद को धमकाते हो तुम करोडो वर्षों से पुनर जन्म लेते आये हो और तुमने केवल इस तर तक ही साधना की है तुम धमकाए जाने के लायक हो महान स्वर्गिय दानव ने मजाग किया ठीक है तो मैं तुम्हें बताता हूँ कि क्या मैं प्राचीन दानव धमकाना आसान है प्राचीन दानव वास्तव में क्रोधित लग रहा था और उसके शरीर से काली शैतानी उर्जा उठी और एक सुनहरी रोशनी और छाया थी जैसे कि एक प्राचीन बुद्ध ने अपने शरीर को ढख लिया तुरंत काली राक्षसी उर्जा को सुनहरे बुद्ध के प्रकाश में बदल दिया जब बड़े दानव की भूतिया ग्रे शक्ती सुनहरे बुद्ध के प्रकाश से तकराई तो वह पहले की तरह उसे दबा नहीं पाई बलकि केवल थोड़ा सा उपरी हाथ हासिल कर पाई डबल सोल बाउंडरी तोड़ना महान स्वर्गिय दानव ने आश्चरे से पूछा प्राचीन दानव ने ठंडे स्वर में कहा हाला की पुनरजन मौर पुनरजन ने मेरा बहुत समय बर्बाद किया है लेकिन यह पूरी तरह से निरर्थक नहीं है क्या आपको अभी भी राष्ट्रपती द्वारा शुरू में उल्लिखित अभ्यारन्य याद है मैं अभ्यारन्य में पुनरजन लिया था आप बहुत भाग्यशाली हैं कि आप उस भूमी में पुनरजन ले चुके हैं जहां पवित्र आत्मा की कल्पना की गई थी कोई आश्चर्य नहीं कि आपके पास दोहरी आत्माएं हो सकती हैं मुझे डर है कि यह एक सन्योग नहीं है है ना महान स्वर्गिय दानव ने प्राचीन दानव से लड़ते हुए कहा यही बात प्राचीन दानव पर भी लागू होती है जिसने लड़ते हुए उत्तर दिया बेशक या आकस्मिक नहीं है यही पर पुराने राश्ट्रपती ने मास्टर बाउर को भेजा था अगर मैं मास्टर बाउर को ढूनना चाहता हूं तो मैं केवल उसके रूप में पुनरजन्म ले सकता हूं लेकिन पुनरजन्म लेने में सक्षम होने के लिए मुझे आश्रय में प्रवेश करने में बहुत खर्च करना पड़ा और मेरी आत्मा लगभग गायब हो गई दुरभाग्य से भले ही आप पवित्र आत्मा के जन्मस्थान से लाब उठाते हूं फिर भी आप मेरे लिए कोई मुकाबला नहीं कर सकते महान स्वर्गिय दानव ने व्यंग्य किया मैं वास्तव में आपका प्रतिद्वन्द्वी नहीं हूं लेकिन अगर आप मुझे मारना चाहते हैं तो आपको एक बड़ी कीमत चुकानी होगी अगर जांग दावटियन इस समय वापस आता है तो क्या आपको लगता है कि आप अभी भी उस चीज को प्राप्त कर सकते हैं वह उस चीज में बहुत रुची रखता है मेरी इच्छा निश्चित रूप से तुमसे और मुझसे कम नहीं होगी प्राचीन दानव शब्दों से महान स्वर्गिय दानव को प्रभावित करना चाहता था लेकिन बड़ा दानव पूरी तरह से अविचलित था और जानलेवा तरीके से बोला तो जान दावटियन के लोटने से पहले तुम्हें मार डालूँगा बात करते समय मैंने महान स्वर्गिय दानव के हाथों से बने एक अजीब से हाथ के निशान को देखा और उसके हाथों से अजीब शक्ती के उतार चढ़ाव को देखा इससे पहले की हान सेन स्पष्ट रूप से देख पाता की आगे क्या हुआ उसने महसूस किया कि डौंगकसुआन की आभा तुरंथ दब गई थी पराचित होने के बाद वह इसके बारे में सब कुछ भूल गया जब हान सेन ने डौंगकसुआन की आभा को फिर से उसमें बढ़ाया तो उसने पाया की प्राचीन दानव की छाती में छेद हो गया था और उसके दिल से गुजरने वाले रक्त छिद्र में सुनेरा राक्षसी खून बह रहा था ऐसा लग रहा था कि वह शायद बच ना पाये और बड़े दानव की हालत बहुत अच्छी नहीं है उसके शरीर पर आभा बहुत कमजोर है यह बहुत कमजोर लग रही है और उसके मुंग के कोने से खून का निशान रिस रहा है तुम्हारे और मेरे बीच की शिकायते आखिरकार खत्म हो रही है महान स्वर्गिय दानव ने एक बार फिर अपने हाथों में ताकत जुटाई और प्राचीन दानव को अंतिम जटका देना चाहता था लेकिन इस समय मैंने एक कठोर आवाज सुनी यह वास्तव में कठिन काम है तुम दोनों तुम्हारे बिना मेरे लिए यह जगह ढूंडना वास्तव में मुश्किल होगा हान सेन चौक गया और उसने कांस्य हौल का कांस्य द्वार खुला देखा और जान दावटियन अंदर चला गया कृपया इस पुस्तक का पहला दोमेन नाम याद रखें साहित्य संग्रहालय के मोबाइल संसकरन की वेबसाइट दावटियन को जलाना प्राचीन दानव और महान स्वरगिय दानव दोनों के चहरे बदल गए दोनों उपाध्यक्षफ फैंचेंटियन आए और उन्होंने मुझे सूचित भी नहीं किया क्या वे बहुत ज्यादा संपर्क में नहीं है जान दावटियन ने व्यंग्यात्मक लहजे में कहा बड़ा दानव आकरशक धंग से मुस्कुराया उपाध्यक्ष ब्यूरियल आप जीन स्मारक गए थे अगर मैं नमस से कहना भी चाहू तो मुझे कोई नहीं मिल सकता ब्यूरियल दावटियन ने अपना सन्यम बनाए रखा लेकिन वह आदमी महान स्वर्गिय दानव की ओर बढ़ा उसे कैसे पता नहीं चल सकता था कि महान स्वर्गिय दानव और प्राचीन दानव पहले से ही नश्वर दुनिया में आचुके होंगे लेकिन वे तब तक बाहर नहीं आ सकते थे जब तक कि वह जीन स्मारक पर न चला जाए केवल उस स्थान को खोजने के लिए जहां पुराने राश्ट्रपती ने अपना शरीर दफनाया था या देखकर कि जान दावटियन की आभा अद्भुत थी जान दाव की शक्ती उसके शरीर के चारो और असली ड्रेगन की तरह लिप्ती हुई थी और उसके द्वारा उठाये गए हर कदम के साथ उसकी आभा मजबूत होती गई जाहिर है कि वह उससे लड़ना चाहता था इसलिए वह थोड़ा बदसूरत दिखने से खुद को नहीं रोक सका जांग दावटियन तुम्हारे और मेरे बीच कभी कोई शिकायत नहीं रही और हमने हमेशा कुए में पानी रखा है तो तुम मेरे लिए चीजे क्यों मुश्किल बना रहे हो दातियान मो चौक गया लेकिन फिर भी मीठी मुस्कान दी जान दावटियन की अभिव्यक्ति अप्रिवर्तित रही और वह अभी भी कदम दर कदम महान स्वर्गीय दानव के पास पहुँच रहा था वह फैंचेंटियन का स्वामी है हाला कि कांस्यस मारक का फैंचेंटियन की शक्ति को अलग करने पर एक निश्चित प्रभाव है फिर भी वह यहां महान शक्ति आशीरवाद प्राप्त कर सकता है लोग देवताओं की तरह हैं और उनकी आभा अधिक से अधिक अधिक अध्भुत होती जा रही है दातियान मो मैं आपको शर्मिंदा नहीं करना चाहता यह अफसोस की बात है कि राश्चुपती द्वारा केवल एक जीन बीच छोड़ा गया है क्रिपिया मुझे इसे आपके साथ साजा ना कर पाने के लिए क्षमा करें जान दावटियन ने कहा कि वह पहले ही आगे बढ़ चुका है और भयानक शक्ती एक दहाडते हुए असली ड्रेगन की तरह यह बड़े दानव की ओर बढ़ गया कांस्य हॉल में अनगिनत असली ड्रेगन की धूसर उर्जा भड़क उठी अगर यह तथ्यन न होता कि कांस्य हॉल साधारन नहीं था लगभग अमर था तो यह बहुत पहले ही राक में मिल गया होता हान सेन को केवल यह महसूस हुआ कि उसकी डौंगक सुआन आभा उस भयानक शक्ती द्वारा कुचल दी गई थी जिससे कांस्य हॉल की उसकी धारना धुन्धली हो गई थी बड़ा स्वर्गी यह दानव जल्दी से पीछे हट गया और एक ही समय में अंगिनत प्रेत में बदल गया वे प्रेत विस्फोट हो गए एक असली ड्रैगन की तरह दफन पत की शक्ती को नश्ट कर दिया लेकिन उसने खुद एक भूत की तरह जगा को चीर दिया और मुख्य हॉल के दरवाजे की और भाग गया महान स्वर्गिय दानव यहां रहो और राष्ट्रपती के साथ दफन हो जाओ जान दावटियन बाग को पहाड पर वापस नहीं जाने देगा महान स्वर्गिय दानव जैसा भयानक व्यक्ती उसकी जान तब नहीं लेगा जब वह कमजोर थी बड़ी मुसीबत होगी भयानक दफन पत की शक्ती लगभग हर चीज को कवर करती है, समय, वर्षो और हर चीज को शून्य में दफना देती है जैसे कि वह सब कुछ निगल सकती है महान स्वर्गिय दानव अपनी शक्ती को कम करने की कोशिश कर रहा है लेकिन वह जिस शक्ती से विसफोट कर सकता है वह जांग दावटियन की शक्ती से बहुत कमजोर है दो ताक्तों को आपस में टकराते देख जांग दावटियन ने पहले ही भारी फायदा उठा लिया है धमाका लेकिन अचानक जांग दावटियन के पीछे से एक चमकदार सुनहरी जादूई रोशनी उठी प्राचीन दानव जो पहले से ही गंभीर रूप से घायल और मर रहा था किसी बिंदू पर खड़ा हो गया उसके शरीर पर एक सुनहरी रोशनी थी जैसे की एक प्राचीन दानव देवता अंतहीन शापों के साथ दानव की हथेली जांग दावटियन की पीठ पर पटक दी लगभग उसी समय महान स्वर्गिय दानव की कमजोर शक्ती ने अचानक एक आश्चर्य जनक रूप प्रकट किया जैसे की स्वर्ग से राक्षसी उर्जा उत्री हो जान दावटियन की अभिव्यक्ती में भारी बदलाव आया और वह छिपकर हमला करने वाले प्राचीन दानव से निपटने के लिए अपनी कुछ शक्ती वापस लेना चाहता था लेकिन वह महान स्वर्गिय दानव की अजीब शक्ती में उल्जा हुआ था जिससे उसके लिए अपनी शक्ती वापस लेना असंभव हो गया धमाका बरींग दावटियन महान स्वर्गिय दानव की शक्ती से उल्जा हुआ था और पीठ पर प्राचीन दानव ने वार किया था वे तीनों तुरंथ उलज गए बरींग दावटियन के लंबे बाल इधर उधर उड़ रहे थे और उसके मुहा से खून बह रहा था स्थिती हान सेन केवल कांस्य हॉल में तीन ताक्तों की टक्कर को महसूस कर सकता था लेकिन वह सटीक स्थिती नहीं देख सकता था तीनों ताक्तों ने कांस्य हॉल को उल्टा कर दिया और डोंगक सुआन की आभा को भी पैर जमाना मुश्किल हो गया क्या तुम लोग वास्तव में मेरे खिलाफ साजिश रच रहे हो अप्रत्याशित रूप से महान स्वर्गिय दानव और प्राचीन दानव प्राकृतिक दुश्मन मुझसे अकेले निपटने के लिए सेना में शामिल हो जाएंगे जान दावटियन भैभीत और क्रोधित था मूल रूप से उसके पास एक अच्छी स्थिती थी लेकिन यहाँ एक पल मैं पूरी तरह से उलट गई आओ महान स्वर्गिय दानव बिल्कुल भी हिल नहीं रहा था और एक आकरशक मुस्कान के साथ कहा कोई रास्ता नहीं है जिसने इस जगह को तुम्हारा क्षेत्र बनाया है नश्वर दुन्या में तुम्हें मारने के लिए स्वाभाविक रूप से कुछ सोचना होगा प्राचीन दानव ने भी उदासीनता से कहा मैंने पुनर जन्म लिया और पुना खेती की और मैंने अभी कुछ समय पहले ही सीमा को तोड़ा है दूसरों के साथ हाथ मिला कर लड़ना ही सही और उचित है तुम्हांग द वारना इतना आसान नहीं होगा जांग दाउटियन सबसे खराब स्थिती में तुम सभी को मेरे साथ दफणा दिया जाएगा तुम क्यों परेशान हो रहे हो राश्ट्रपती ने तुम्हें केवल नश्वर दुनिया की रक्षा करने दिया लेकिन उसने तुम्हें भाग्य क के स्मारक का प्रवेश द्वार कहा है किसी ऐसी चीज के लिए अपना जीवन खोना वास्तव में इसके लायक है जो तुम्हारी नहीं है क्या यह सच है महान स्वर्गिय दानव ने गंभीरता से समझाया जान दावटियन ने थंडी आवाज में कहा ऐसा मत सोचो कि मैं नहीं जानता तुम दोनों सिर्फ निगरानी करने वाले हो और अंदर की चीजे राश्ट्रपती द्वारा युवा मास्टर के लिए छोड़ी जाती है जैसे ही युवा मास्टर शब्द निकले प्राचीन दोनों ने अपना रंग बदल लिया जोंग दावटियन ने दोनों के बीच रंग बदलते देखा और फिर से व्यंग्य किया ऐसा मत सोचो कि केवल तुम ही उस रहस्य को जानते हो मैं व्यर्थ नहीं जी रहा हूँ मैं उस वयस्क को जन देने के लिए बहुत जोखिम उठा और यहां सब कुछ यूवा मास्टर के लिए आरक्षित है और तुम्हें मेरी तरह इसे छूने का कोई अधिकार नहीं है अरे जांग दावटियन वास्तव में जान दावटियन है मैं तुम्हें कम आकता था मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम यूवा मास्टर के अस्तित् है इसलिए तुम्हारे पास छीनने के लिए कुछ भी नहीं है योगिताए महान स्वर्गिय दानव ने कहा हान सेन ने जो सुना वह चौकाने वाला था महान स्वर्गिय दानव और प्राचीन दानव ने कहा कि यहां की चीज़े बावएर की है और जैंग दावटियन ने कहा कि वे युवा मास्टर के लिए आरक्षित है क्या इसका मतलब यह नहीं है कि बावएर वास्तव में एक अराजक समाज है सबसे बड़ी बेटी हान सेन के दिमाग में कई विचार कौन धे चू कि बावएर अराजक समाज के अध्यक्ष की बेटी है इसलिए लोकिड और दातियानमों के लिए यह सामान्य है कि वे नहीं चाहते कि देवताओं को बावएर की असली पहचान का पता चले लेकिन दिव्य अराजकता समाज भी इसे गुप्त क्यों रखेगा इसके बारे में सोचते हुए मैंने जैन दावटियन को फिर से कहते सुना यदि युवा मास्टर अन्या लोगों का मास और खून है तो यह ठीक है लेकिन वह मेरे नश्वर दुश्मन का मास और खून है ऐसी पहचान के साथ भगवान का नेत्रित्व करने के लिए आपके पास क्या योग्यताए है अराजक्ता बैठक स्वाभाविक रूप से अराजक्ता बैठक की चीजों को संभालने की बारी उसकी नहीं है जब हान सेन ने यह सुना तो उसे अचानक लगा कि उसका दिमाग फट गया है वह आखिरकार जान गया कि बावेर के जैविक मातापिता कौन थे एक मात्र व्यक्ती जिसे शेन लुआंग हुई द्वारा शप्तबध दुश्मन कहां जा सकता था और जो शेन लुआंग हुई के पुराने अध्यक्ष को प्रभावित कर सकता था वह शायत केवल मंदिर का पिछला भगवान था बावेर के मातापिता अराजक्ता समाज के अध्यक्ष और मंदिर के पिछले भगवान निकले इस तरह का जन्म वास्तव में बहुत वीर है देवताओं की सबसे मजबूत दूसरी पीडी हान सेन को अपने अनुमान पर विश्वास नहीं हुआ लेकिन इसके अलावा वह वास्तव में किसी अन्य संभावना के बारे में नहीं सोच सकता था अब हान सेन को आखिरकार समझ में आ गया कि सभी जीव बावेर के प्रती दोस्ताना और विनम्र रवया क्यों दिखाते हैं उसकी आनुवन्शिक शक्ती को लगभग पूरे सकारात्मक और नकारात्मक ब्रहमान के पिरामिड के शीर्ष पर कहां जा सकता है कोई भी प्राणी आनुवन्शिक रूप से उसकी बराबरी नहीं कर सकता कांस्य हॉल के अंदर शक्ती लगातार बढ़ती जा रही थी हाला कि महान स्वर्गिय दानव और प्राचीन दानव का पल्डा भारी था लेकिन कुछ समय के लिए जान दावटियन को मारना मुश्किल था जान दावटियन आखिरकार नश्वर स्वर्ग का स्वामी है और प्राचीन दानव की शक्ती अभी तक पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है जिससे स्थिती गतिरोध में है हान सेन कांस्य हौल पर आक्रमन करने के लिए डोंग जुआन क्यूई फील्ड का उप्योग करता रहा और अधिक रहस्य सुनना चाहता था विशेश रूप से बावेर के बारे में डोंग जुआन की आभा कांस्य हौल में शक्ती द्वारा बार बार पराजित हुई हान सेन केवल घुसपैट करना जारी रख सका और अंदर से रुकरुक कर आवाजे सुनी अध्यक्ष के स्नेह के लिए मैं स्वीकार करता हूँ कि वहां यूवा मास्टर है लेकिन देवताओं के खून वाले व्यक्ती को हमारे शेनरान समाज पर शासन करने देना बिल्कुल असंभव है जान दावटियन की आवाज बीच बीच में आती रही अगर तुम दोनों वाकई युवा मास्टर के प्रती इतने वफादार हो तो मुझे डर है कि तुम जीन के बीच छीनने के लिए यहां नहीं आवगे है ना चुकि तुम सब एक जैसे हो तो मेरी आलोचना करने के लिए तुम्हारे पास क्या योग्यता है दावटियन मोजियाओं ने मुस्कुराते हुए कहा ठीक कहा हमें वास्तव में तुम्हारी आलोचना करने का कोई अधिकार नहीं है लेकिन जीन के बीच तुम्हें छीनने की अनुमती नहीं दी जा सकती इसलिए हम केवल खेद व्यक्त कर सकते हैं जान दावटियन ने बस थंडी सांस ली इसमें खेद व्यक्त करने की कोई बात नहीं है हमारे दिव्य अराजकता समाज का हमेशा शक्तिशाली लोगों द्वारा सम्मान किया जाता है अगर तुम में एक शमता है तो बसाओ और मुझे मार डालो मुझे उम्मीद नहीं थी कि दो उपसदस्य जो हमेशा जल्दी में रहते हैं एक अच्छा दिखावा करना इतना कायर होना और मुझे शर्मिंदा करना वास्तव में एक अच्छा विचार है महान स्वर्गिय दानव के बोलने से पहले प्राचीन दानव ने बीच मैं कहा यह सच है कि महान स्वर्गिय दानव और मैं असहमत है लेकिन हमारी असहमती केवल राजनीतिक विचारों में हमारी असमती के कारण है और कोई व्यक्तिगत शिकायत नहीं है स्वाभाविक रूप से जब हम बैठक में होते हैं तो हम एक ही स्थिती में होते हैं लेकिन अब अराजक समाज पहले से ही केवल नाम के लिए अस्थित्व में है और स्वाभाविक रूप से हमारे पास असहमत होने का कोई कारण नहीं है महान स्वर्गिय दानव गुमो के कथन से असहमत था और कहता रहा प्राचीन मो आपको इसे इतनी अच्छी तरह से कहने की जरूरत नहीं हैं आप और मैं दोनों चाहते हैं कि हम एक दूसरे को मार सकें लेकिन जीन बीजों के मामले में हमारे पास कुछ समान है यह केवल लाप के लिए है अगर हम पहले जान दावटियन से छुटकारा नहीं पाते हैं तो हम में से कोई भी जीन बीज नहीं पा सकता है इसलिए हमें सहयोग करना होगा हम्फ भले ही आप मुझे मार दें आप जीन बीज प्राप्त करने में सक्षम नहीं हो सकते हैं मत भूलना यह कुछ ऐसा है जो अध्यक्ष ने यूवा मास्टर के लिए छोड़ा है क्या आपको वास्तव में लगता है कि अध्यक्ष पीछे नहीं छोड़ेंगे जान दावटियन ने ठंडी सांस ली तो फिर तुम इसके बारे में चिंता करने के लिए परेशान मत हो बड़े दानव ने कहा शक्ती और अधिक हिंसक हो गई और फिर हान सेन ने जान दावटियन को एक दबी हुई कराह सुनाई कांस्य हॉल में शक्ती और भी अधिक शक्तिशाली रूप से बढ़ गई उसका छेद गहन उर्जा जैसे ही शेत्र हॉल में प्रवेश किया यह तुरंत नश्ट हो गया और खबर का पता लगाना मुश्किल था एक पल के लिए हिचकिचाहट के बाद हान सेन ने अपना सिर पूल में लौकी की बेल को देखने के लिए घुमाया और देखा की छोटा सफेद चुहां अभी भी हार मानने को तयार नहीं था बार-बार लौकी की बेल पर चड़ने की कोशिश कर रहा था लेकिन बार-बार असफल रहा हान सेन ने खुद से सोचा जेन दावटियन और अन्य जिस जीन बीश के बारे में बात कर रही है वा यह लौकी की बेल है है ना हान सेन ने लौकी की बेल को देखा और जितना अधिक वा इसके बारे में सोचता उतनी ही अधिक संभावना थी की बावेर लौकी से पैदा हुआ था अगर राश्ट्रपती शेन लुआन ने वास्तव में उसके लिए कुछ छोड़ा है तो लौकी की बेल छोड़ना सामान्य बात होगी यह अफसोस की बात है कि बावेर यहां नहीं है अन्य था चाहे यह सच हो या नहो आप पहले लौकी क की बेल को हटा सकते हैं हान सेन ने इस बारे में सोचा और उसका दिल अचानक हिल गया मुझे नहीं पता कि मैं भविश्य में फिर से यहां आऊंगा या नहीं क्यों न मैं पहले इसे आजमा कर देखू कि क्या आप इसे हटा सकते हैं अगर आप इसे हटा सकते हैं तो बाद म में बावेर को खोजने और उसे देने में बहुत देर नहीं होगी। अपने दिल में सोचते हुए हान सेन पूल की ओर चल पड़ा। उसने छोटे सफेद चुहे को लौकी की बेलों से कट कर मरते हुए देखा था। हान सेन ने लापरवाही करने की हिम्मत नहीं की। वह पहले पूल में घुसा और फिर लौकी की बेलों की ओर। हान सेन ने पहले ही अपना मन बना लिया था। अगर लौकी की बेल की शक्ती बहुत मजबूत है, तो वह भी इसका विरोध नहीं कर सकता। वह पूल के पानी की शक्ती का उप्योग चुहे की तरह घायल, शरीर की मरम्मत करने के लिए भी कर सकता है। जब वह लौकी की बेल के पास आया, तो हान सेन ने सीधे उसके शरीर को अलग कर दिया, और चार प्रकार की आनुवन्शिक तक्निकों ने एक ही समय में सीमा को तोड़ दिया, उसका पूरा शरीर काले कवच में लिप्टा हुआ था, लेकिन उसके शरीर के बाहर एक पारदर्शी, सफेद लौ जल रही थी, लौकी की बेल का एक पत्ता पकड़ लिया, हान सेन को लौकी के पत्तों को पकड़ते हुए देखकर, छोटे सफेद चुहे ने लौकी की बेलो की ओर दोड़ना बंद कर दिया और पानी पर तैरने लगा, बिना पलक जपकाए बड़ी आखों से हान सेन की हथेली को घूर रहा था यहां देखकर की हान सेन की उंगली लौकी के पत्ते को छोने वाली थी, हान सेन को थोड़ा असरज महसूस हुआ अंथ में उसने आगे, बढ़कर लौकी के पत्ते को पकड़ लिया आतंकवादी ताक्ते, लेकिन कालपनेक आतंकवादी हमला नहीं हुआ लौकी के पत्ते पर हान सेन की पकड़ किसी आम पत्ते से अलग नहीं थी, लौकी के पत्ते से कोई शक्ती नहीं फूटी अजीब बात यह है कि लौकी की बेल जो लंबे समय से चुप थी, इस पल एक जीवित चीज की तरह हिल रही, थी हरी बेले, धीरे धीरे हान सेन की हथेली के चारो और लिपट गई, और फिर उसकी कलाई के चारो और लिपट गई जैसे कोई सांप हान सेन की बाहपर हान सेन हिले नहीं क्योंकि उन्हें लौकी की बेल पर कोई दुर्भावना महसूस नहीं हुई और यहां तक कि उन्हें थोड़ी भूत आत्मियता का भी एहसास हुआ यहां लौकी की बेल वास्तव में बावेर से संबंधित है हान सेन को इस समय यकीन था कि यहां लौकी की बेल शायद वहा जीन बीज है जिसके बारे में महान स्वर्गी या दानव और अन्य लोग बात कर रहे थे छोटे सफेद चुहे का दुर्भाग्य अभी भी उसकी आखों के सामने है हान सेन को विश्वास नहीं होता की अराजक्ता के अध्यक्षद्वारा छोड़ी गई चीजे उसे इतनी आसानी से मिल जाएंगी और लौकी की बेल उसके करीब आने की पहल करेगी हान सेन के पास इसके बारे में सोचने के बाद केवल एक ही संभावना है और वह है बोवा के साथ उसके रिष्टे की वज़ा से हाला की हान सेन बाओर का जैविक पिता नहीं है लेकिन बाओर का जन्म उसके खून और ताकत को अवशोशित करके हुआ था बाओर की शक्ती का उपियोक करके अपने शरीर को फिर से आकार दिया बाओर की सांच सामान्य है लोकी की बेल धिरे-धिरे हान सेन के शरीर पर चड़ गई उसके शरीर के चारों और सांप की तरह लिपड़ गई और अंत में उस बेल की शाखा जिस पर छोटी नीली लौकी लटकी हुई थी, हान सेन के सामने फैल गई और छोटी लौकी हान सेन के माथे पर लटक गई उसके सामने, उसके चहरे के सामने जूल रही थी मानो, उसके शरीर को सूंग रही हो हान सेन को लौकी की बेल की दुर्भावना का एसास नहीं हुआ, लेकिन वह अभी भी थोड़ा घबराया हुआ था आखिरकार वह बाउर नहीं था और वह नहीं जानता था कि अंत में लौकी बेल उससे सहमत होगी या नहीं जब हान सेन गुप्त रूप से चिंतित था उसने देखा कि छोटा सियान लौकी एक दीपक की तरह था और लौकी के अंदर चमक के साथ जलाया गया था पूरे छोटे लौकी को एक सियान चमकदार दीपक की तरह रोशन कर रहा था हान सेन ने छोटी लौकी को देखा यह नहीं जानते हुए कि यहाँ प्रतिक्रिया अच्छी थी या बुरी लेकिन लौकी के अंदर से हान सेन ने एक अजीब उर्जा में उतार चढ़ाव महसूस किया जिसने हान सेन को अजीब और परिचित महसूस कराया यह उर्जा उतार चढ़ाव कुछ हद तक काले कवज के शक्ती उतार चढ़ाव के समान है लेकिन यह बिलकुल वैसा ही नहीं है और यह काले क्रिस्टल कवज के उतार चढ़ाव जितना मजबूत नहीं है यह कोमल और कोमल है एक ट्रिकल की तरह क्लिक करें जब हान सेन ने लौकी को ध्यान से देखा तो उसने अचानक देखा कि लौकी का तना तूट गया था और छोटी लौकी जो एक दीपक की तरह दिख रही थी लौकी की बेल से गिर गई जैसे ही लौकी बेल से अलग हुई असली हरी लौकी की बेल जल्दी से मुर्जा गई पूल के पानी में धुएं और धूल की तरह बिखर गई और पलक जपकते ही गायब हो गई और छोटी लौकी हान सेन के सामने तिर्ची लटकी हुई थी और अंदर की चमक धड़कते दिल या तिम्टिमाते जुगनू की तरह तिम्टिमा रही थी जब हान सेन इस बात को लेकर जिजक रहा था कि छोटी लौकी को पकड़ने के लिए आगे बढ़े या नहीं तो छोटा सफेद चुहा जो किनारे से देख रहा था आखिरकार खुद को रोक नहीं सका और पानी से बाहर कूड गया अपना मुंग खोला अपने तीखे दांत दिखाए और छोटी लौकी को काट लिया चुहे की हरक्ते बहुत तेज और बहुत अचानक थी और हान सेन का दिमाग हमेशा लौकी पर ही रहता था जब उसे पता चला तो उसे रोकने के लिए बहुत देर हो चुकी थी छोटे सफेद चुहे ने अपना मुंग चोड़ा किया और एक ही घूंट मैं हतेली के आकार की लौकी को निगल लिया लेकिन लौकी को अपने पेट में निगलने से पहले एक खड़-खड़ा हट की आवाज हुई और छोटे सफेद चुहे के दांत पूरे फर्ष पर तूट गए शरीर बाहर निकल गया और पूल मैं गिर गया जिससे कई फीट उंची छीनते पड़ी लौकी की बेलो द्वारा काले कोईले में बदल जाने से पहले के विपरीत इस बार चुहे का शरीर काले कोईले में नहीं बदला लेकिन यह काले कोईले से भी ज्यादा भयानक था उसका मास और खून का शरीर बर्फ से बना हुआ लग रहा था और पानी में प्रवेश करने के बाद यह जल्दी से पिघल गया पलक जपकते ही छोटे सफेद चुहे का शरीर पूरी तरह से पानी में पिघल गया और अब यह पूल के पानी से अलग नहीं हो सकता था हान सेन की खोपड़ी सुन्न हो गई छोटा सफेद चुहा कोई नश्वर चीज नहीं था और सीमाओं को तोड़ने की उसकी दर बहुत ज्यादा थी लेकिन लौकी को काटते ही वह पानी में बदल गया जो बहुत दरावना था हान सेन छोटी लौकी को पकड़ने में हिचकिचा रहा था लेकिन अब वह उसे आसानी से लेने से और भी डर रहा था क्लिक क्लिक सफेद चुहे में बदलने के बाद छोटी लौकी में एक नया बदलाव आया कांच की तरह लौकी के खोल पर कई दरारे दिखाई दी और दरारे तेजी से फैल रही थी मानों वे तूटने वाली हूँ निश्चित रूप से पलक जपकते ही लौकी का खोल पहले से ही दरारों से भरा हुआ था और अंत में एक क्लिक के साथ फट गया तूटी हुई लौकी को देखते ही हान सेन की आखे चौड़ी हो गई उसने वहाँ एक गहरे लाल रंग का लौकी का बीज तेरता हुआ देखा लौकी के तूटने के बाद लौकी का बीज हान सेन की ओर गिरा हान सेन ने अवचेतन रूप से उसे उठाने के लिए हाथ बढ़ाया और गहरे लाल रंग का लौकी का बीज उसकी हतिली में गिर गया उस पर चमक धीरे-धीरे गायब हो गई और जल्द ही यह एक बहुत ही साधारन दिखने वाले बीज में बदल गया यह लौकी का बीज वह जीन बीज होना चाहिए जिसे बड़े राक्षस छीनना चाते हैं ना लेकिन इस चीज का क्या उप्योग है क्या इसे सिर्फ तर्बूज के बीज के रूप में खाना ठीक है हान सेन ने लौकी के बीज लिए और बाइंदाय देखा लेकिन सहमत नहीं हुआ पता नहीं इसके साथ क्या करना है इस तरह के बीज की शकल कुछ हद तक कद्दू के बीज जैसी होती है लेकिन छिलका गहरे लाल रंग का होता है क्रिस्टल जैसा और जेड जैसा दिखता है जैसे की खून के जेड से तराशा गया हो लौकी के बीजो पर थोड़ी देड तक बार-बार शोद करने के बाद लेकिन समझ नहीं पाया की ऐसा क्यों है हान सेन को उन्हें अस्थाई रूप से दूर रखना पड़ा और पूल के किनारे चला गया यहां देखकर की छोटा सफेद चुहा फिर से नहीं दिखा यहां जानते हुए कि उसे वास्तव में मर जाना चाहिए वह थोड़ा दुखी हुए बिना नहीं रह सका वैसे भी छोटे सफेद चुहे ने भी उसकी बहुत मदद की थी इसलिए वह इस तरह अप्रत्याशित रूप से मर गया मुझे नहीं पता की छोटे सफेद चुहे की उत्पत्ती क्या है यहां कांस्यस मारक में स्वतंत्र रूप से आजा सकता है मुझे लगता है कि इसका शेन लुआन के राश्ट्रपती से कुछ लेना देना होना चाहिए हान सेन ने मन ही मन अनुमान लगाया लेकिन दुरभाग्य से उसके पास इसकी पुष्टी करने का कोई मौका नहीं ए फिर से चुहे के बिल में आकर हान सेन ने कांस्य स्तंब में छेट से गुजरने के लिए डोंगक सुआन आभा का उपयोग करने की कोशिश की और कांस्य हॉल में घुसने की कोशिश की जहां वे तीनों लड़े थे मुझे नहीं पता कि लड़ाई में उनका कोई नतीजा निकलता है या नहीं, हान सेन खुद से सोच रहा था, डॉंगक सुआन आभा के हॉल में प्रवेश करने के बाद, उसे किसी भी चीज से बाधा नहीं हुई, जिससे वह हॉल, मैं स्थिती को स्पष्ट रूप से देख सका, महान स्वर्गिय दानव, तीनों तीन पैरों पर खड़े हैं, प्रत्येक ने दूसरे दो का, हाथ पकड रखा है, और तीनों में एक अध्रिश्य शक्ती है, लोगों के बीच एक निरंतर प्रवा है, जो एक, नाजुक संतुलन बनाता है, दातियान मो, अब तुम खुश हो, तुमने एक ऐसे खेल मे दूसरों और खुद को नुकसान, पहुचाने पर जोड दिया जो निश्चित जीत थी, प्राचीन दानव ने ठंडे चहरे से कहा, तुम्हारा और मेरा युद्ध जल्दी, या बाद में होगा, और मैं बस आगे की योजना बना रहा हूँ, यदि तुम्हारे दिल में यही विचार नहीं, है, तो तुम मेरे स्वर्गिय दानव के विख्टनकारी दाफा को समय रहते कैसे रोक सकते हो, महान स्वर्गिय दानव का, चहरा अभी भी आकरशक था, लेकिन उसका चहरा बहुत सुन्दर नहीं था, बहुत पीला था, प्राचीन दानव ने कहा, कम, से कम म मैं जांग दावटियन से छुटकारा नहीं पा। गया घटनास्थल पर मौजूद स्थिती और उनकी बातचीत के अनुसार, हान सेन शायद अनुमान लगा सकते हैं कि यहां महान स्वरगी यह। दानव ही होगा जो जैन दावटियन का सिर काटने के महत्वपूर्ण क्षण में अचानक पानी के खिलाफ हो गया। वह लंबे समय से तयार था, लेकिन यह ऐसी स्थिती में बदल गया जहां तीनों पक्षन सन्यमित थे। जैन दावटियन ने गहरी आवाज में कहा, अगर यह इसी तरह चलता रहा, तो हम तीनों में से कोई भी इसका लाभ नहीं उठा पाएगा। हम इसे जाने क्यों नहीं देते, बस दिखावा करें कि आज जो हुआ वह कभी नहीं हुआ। और हम भविश में जीन बीज प्राप्त करने के लिए अपनी क्षमता का उप्योग करेंगे। आप खूपसूर्ती से सोचते हैं, या उल्लेक करने की आवश्शक्ता नहीं है, कि फैंचेंटियन आपका क्षेत्र है, आप हमें सुरक्षित रूप से जाने नहीं दे सकते, भले ही आप सुरक्षित रूप से निकल जाएं, आप मोर्टाल्टियन में पहला महीना जीतने व उठो, को सिकोड लिया और तिरसकार की नजर से कहा, प्राचीन दानव भी चुप था, जाहिर है कि वह हार मानने का इरादा नहीं रखता था, जान दावटियन ने देखा कि वह उन्हें मना नहीं सकता, उसने रुक कर खुद से कहा, क्या आप किन शिव को जानते हैं, तो क् अगर मैंने इसके बारे में सुना है, प्राचीन दानव और, महान स्वरगिय दानव नहीं जानते थे कि जान दावटियन का क्या मतलब था जब उसने अचानक इस समय किन शिव का उलेख किया, क्या आपको नहीं लगता कि यह व्यक्ती थोड़ा अजीब है, एक इंसान के र दिनिया में इस तर की साधना वाले कितने लोग हो सकते हैं, जान दावटियन ने धीरे से कहा, आप वास्तव में क्या कहना चाते, हैं दातियानमो को कुछ एहसास हुआ, उसने अपनी आखे जान दावटियन की और घुमाई और पूछा, जान दावटियन जल्दी, मैं नही था और धीरे से कहा, बड़े ब्रहमाण के पुन्रारंब के बाद मानव धीरे-धीरे उपर उठे और एक भयानक, रूप से मजबूत वुवेई ताववादी पूर्वज बाहर आया, मुझे संदेह था कि वह राश्ट्रुपती या मंदिर के पिछले स्वामी का पुनर्ज मरना चाहिए, वह सामराज्य ब्रहमाण में कैसे पुनर्जन्म ले सकता है, बड़े दानव ने कहा, यह सिध्धान्त रूप में सच है, लेकिन एक अजीब बात है कि वुवेई ताववादी पूर्वज के पास एक जीन शरीर है, जान दावटियन ने जारी, रखा, इस समय महान स्वर्गिय दानव और प्राचीन दानव दोनों ने अपने रंग थोड़े बदल दिये, जिस से एक गहरी सोच का भाव प्रकट हुआ प्राचीन दानव ने गहरी आवाज में पूछा, क्या आपको यकीन है कि उसके हाथ में प्राइमार्क है? क्रिप्या इस पुस्तक का पहला डोमेन नाम याद रखें साहित्य संग्रहालय के मोबाइल संसकरन की वेबसाइट M जान दावटियन ने सिरहिलाया, न केवल मुझे यकीन है कि वुवेई दावजू के हाथों में प्राइमार्क है, बलकी मुझे यह भी संदे है कि किन्शिव वुवेई दावजू का पुनरजन्म है रानवेन, महान स्वर्गिय दानव और प्राचीन दानव दोनों ने गहरे विचार दिखाए, जान दावटियन ने और कुछ नहीं कहा, और पूरा हॉल थोड़ी देर के लिए शान्थ हो गया, इतना शान्थ जैसे कि जमीन पर गिराई गई सुई लोगों के कान के परदे को जग जोड़ दे क्या किन? शिवुई वुवेई दाव का पूर्वज है, हान सेन भी अपने दिल में सोच रहा था, लेकिन उसे जवाब नहीं मिल पाया इसके बारे में सोचते समय, कांस्या हॉल में कुछ हुआ कांस्या हॉल में एक भयानक शक्ती का विस्फोट हुआ जिससे हान सेन का डोंगक्सुआन क्यूई क्षेत्र ढह गया, जिससे अंदर की स्थिती का निरिक्षण करना असंभव हो गया जब हान सेन ने फिर से कांस्या हॉल में स्थिती का निरिक्षण किया, तो उसने देखा की हॉल खाली था और वहाँ कोई लोग नहीं थे महान स्वर्गिय दानव, प्राचीन दानव और जन दावटियन सभी चले गए थे केवल जमीन पर बहुत सारा खून लगा था यह तीनों में से किसी एक या तीनों ने छोड़ा था हान सेन ने जल्दी से पूरे हॉल की खोज की और पाया की हॉल के चारों तरफ दरवाजे थे और तीन कांस्य दरवाजे खोले गए थे उसे नहीं पता था कि वे तीनों किस दरवाजे से निकले थे यहाँ डेस्टिनी स्मारक के अंदर है और एक अजीब शक्ती हस्तक्षेप कर रही है करने का कोई तरीका नहीं है डौंगक सुआन आभा भी कांस्य दीवार द्वारा अवरुद्ध हो जाएगी ऐसा लगता है कि हम केवल उसी तरह वापस जा सकते हैं हान से ने अपने रक्त और जीवन तंत्रिकाओं के साथ अपने शरीर को बदल दिया एक हड़ी रहिट साप की तरह वह चुहे के छेद में घुज गया कांस्य स्तंब की आंत्रिक दीवार पर चड़ गया और इसे खोल दिया उस हॉल में जाए जहां महान स्वर्गिय दानव और अन्या लोग एक नजर डालने के लिए अभी अभी गये थे लेकिन हान सेन अभी चुहे के बिल में घुसा ही था और आने और जाने से पहले उसने यांत्रिक ग्यर के घूमने की आवाज सुनी और वह जिस कांस्य मंदिर में था उसका दर्वाजा धीरे धीरे खोला गया हान सेन का दिल धड़क उठा और वह चुहे के बिल में सिकुड गया और कांस्य के दर्वाजे की ओर देखने लगा उसने देखा कि दर्वाजा धीरे धीरे ऊपर उठ रहा था और धीरे धीरे एक सुन्दर आकरिती दिखाई दे रही थी जो महान स्वर्गिय दानव थी महान स्वर्गिय दानव ने इतनी जल्दी यह जगह कैसे पाली हान सेन हैरान था और महान स्वर्गिय दानव द्वारा खोजे जाने से बचने के लिए पीछे हट गया महान स्वर्गिय दानव के मुख्य हॉल में प्रवेश करने के बाद उसने तुरंथ पूल की ओड देखा, खाली पूल को देखा जिसमें केवल आधा पूल पानी था और मदद नहीं कर सका लेकिन भौहें सिकोड ली, क्यों नहीं? राश्ट्रपती ने स्पष्ट रूप से कहा था कि वह इस पूल में जीन के बीज लगाएंगे, क्यों नहीं? महान स्वरगिय दानव पूल के किनारे चला गया और पूल के तल पर नीचे देखा, देखा कि पूल में पानी बिल्कुल साफ था और तल को एक नजर में देखा जा सकता था और वहां बिल्कुल भी बीज नहीं थे यहाँ वास्तव में अजीब ए? राश्ट्रपती के लिए मुझसे जूट बोलना असंभव है इसके अलावा यहाँ एक आनुवन्शिक स्टॉक समाधान है जीन बीज केवल यहाँ ही लगाएं जा सकते हैं क्यों नहीं? क्या यहाँ इसलिए है क्योंकि जब ब्रहमाण फिर से शुरू होता है तो समय बहुत जरूरी होता है क्या राश्ट्रपती ने आकर जीन बीज को तालाब में नहीं डाला? जीन बीज कहा होंगे? बड़ा दानव उठ गया और इधर उधर देखने लगा और उसकी नजर चुहे के बिल पर पड़ी हान सेन का दिल काम उठा हाला कि वह जानता था कि महान स्वर्गिय दानव चुहे के बिल को नोटिस करेगा फिर भी वह थोड़ा घबरा गया और पीछे हट गया वास्तव में भाग्य की गोली में एक छेद है ऐसा लगता है कि राश्ट्रपती द्वारा पाला गया खसाने की आखो वाला चुहा अभी भी जीवित है लेकिन खसाने की आखो वाले चुहे की ख्शमता के साथ यह जीन बीज प्राप्त करने के लिए परियाप्त नहीं होना चाहिए बड़ा दानव अपने आप में बढ़ बढ़ाया और चुहे के छेद की ओर चला गया जाहिर तौर पर पता लगाना चाहता था हान सेन ने गुफा की रहस्य में आभा के साथ अपने स्वयन के उतार चढ़ाव को ढाल लिया और चुपचाप कांस्य स्तंब के शीर्ष पर वापस चला गया उसी तरह लोटने की तयारी कर रहा था महान स्वर्गिय दानव ने अभी अभी अपने आप से जो कहा उससे हान सेन पहले ही पुष्टी कर सकता है कि उसे जो लौकी के बीज मिले हैं वे अराजक समाज के अध्यक्ष द्वारा छोड़े गए जीन बीज हैं लेकिन महान स्वर्गिय दानव चुहे के छेत तक पहुचने से पहले वह अचानक रुक गया और जलती आखों से कांस्य हॉल की सबसे भीत्री दीवार को देखा अजीब बात है मुझे याद है कि जब मैं पहले यहां आया था तो ऐसा नहीं होना चाहिए था महान स्वर्गिय दानव मुड़ा और चला गया और दीवार के सामने स्थिर खड़ा रहा लंबे समय तक गतिहीन जैसे कि वह कुछ देख रहा हूँ हान सेन जो पीछे हटने वाला था उच्सुक होने से खुद को नहीं रोक सका और तुरंत जाने के बजाए उसने धीरे-धीरे दीवार की ओर देखा पहले हान सेन का पूरा ध्यान लौकी की लताओं और ताला पर था उसने दीवार पर ध्यान नहीं दिया वह केवल इतना जानता था कि उस पर कुछ पैटर्न खुदे हुए थे अब उसने ध्यान से देखा और पाया कि खुदे हुए पैटर्न के अलावा दीवार पर वास्तव में एक जानवर का सिर था जानवर के सिर की राहत की नाक पर एक पत्थर की अंगूठी भी है महान स्वर्गिय दानव ने कुछ देड तक देखा अपना हात बढ़ाया ध्यान से पत्थर की अंगूठी को पकड़ा और उसे हलके से खीचा पत्थर की अंगूठी को उसने बाहर निकाला और फिर उसने गियर के घूमने की आवाज सुनी और दीवार धीरे-धीरे उपर उठी जिससे पीछे एक और कांस्य मंदर दिखाई दिया इसे एक और कांस्य मंदर नहीं कहा जाना चाहिए क्योंकि पीछे का कांस्य मंदर वास्तव में सामने के कांस्य मंदर से जुड़ा हुआ है, लेकिन कांस्य मंदर को दो भागों में विभाजत करने के लिए बीच में एक दीवार जोडी गई है, अब वह दीवार खड़ी हो गई थी, पूरा कांस्य मंदर दिखाई दिया मास्टर प्रेसिडेंट कांस्य की दीवार पूरी तरह से खड़ी नहीं हुई थी, और हान सेन ने नहीं देखा की हॉल में क्या था, इसलिए उसने बड़े राक्षस को हॉल में घुटने तेकते हुए, अपने पैरों को मोड़ते हुए, चिल्लाते हुए सुना, नहीं हो, सकत कैव सोसाइटी का पुराना अध्यक्ष अभी तक मरा नहीं है, हान सेन डर गया और उसे ठंडा पसीना आ, गया, और उसने जल्दी से अपने पीछे महल की ओर देखा, केवल महल के अंत में एक सोफे को देखने, के लिए, जिस पर एक सफेद धुन्ध पहने हुए एक आदम लेता था, एक महिला जो जेड की मूर्ती जितनी, सुन्दर थी, महिला की भौहें और आखें कुछ हद तक बावेर जैसी थी, वह बहुत सुन्दर थी, इस समय वह, सोफे पर अपनी तरफ से लेटी हुई थी, और उसका गाल एक हाथ पर टिका हुआ था, उसकी आखें थी जैसे की वह सो रही हुँ, लेकिन हान सेन ने करीब से देखा और राहत की सांस ली, हाला की महिला जीवित दिख रही थी, वह वास्तव में एक जेड नकाशी थी, एक जीवित व्यक्ती नहीं, मुझे उम्मीद नहीं थी, कि दिव्य अराजकता समाज की अध्यक्ष इतन सुन्दर महिला होगी, जेड मूर्ती को देखकर हान सेन आश्चरयचकित था, महान स्वरगिय, दानव ने भी सपश्ट रूप से इस रहस्य को खोज लिया, उसने भी राहत की लंबी सांस ली, अपने माथे, से थंडा पसीना पोंचा, और फिर जमीन से उठ खड़ा हुआ मास्टर प्रेसिडेंट, आपने मुझे वास्तव में मौत के घाट उतार दिया, दातियानमों ने अपनी छाती थपत पाई और कहा, हाला कि वह पहले से ही जानता था कि यह सिर्फ एक जेड मूर्ती थी, फिर भी उसने अपमान जनक होने की हिम्मत नहीं की, चुक्के से देखा, हान सेन भी सोफे, और जेड प्रतिमा को देख रहा था, और उसने देखा कि जेड प्रतिमा के दूसरे हाथ के नीचे एक किताब थी, किताब खोली गई थी, और हान सेन कवर नहीं देख सकता था, लेकिन वह कुछ सामगरी देख सकता था, हान सेन ने रहस्य में छेड आभा के साथ जल्दी से इसे देखा, और पुस्तक की सामगरी को सपष्ट रूप से, देखने के बाद उसका चहरा अचानक अजीब हो गया, आसमान में बायुजिंग, बारहवी म और पांच शहर, अमर मेरे शीर्ष को सहलाता है और बालों को दीरगायु प्राप्त करने के लिए बांधा जाता है, कोई रास्ता नहीं, यह कविता यहां, कैसे दिखाई दे सकती है, क्या यहां कहा जा सकता है कि परी जेड को बायुजिंग में बदल दिया गया, था और ब अगला अध्याय लोड करने के, लिए उपर खीचे एस, अगर शेनलुआन गिल्ड का पुराना अध्यक्ष अमर बैदी है और दूसरे लोग उसके बारे में बात करते हैं, तो इसका मतलब है कि बहुत कम उम्र में ही पुराना अध्यक्ष सकारात्मक और नकारात्मक ब्रहम प्रवेश कर चुका है और आनुवन्शिक ब्रहमांड में प्रवेश कर चुका है, रुको, हान सेन के दिमाग में अचानक प्रेरना की एक चमक कौन धी और उसने एक और अधिक भयानक संभावना के बारे में सोचा, क्या होगा अगर, दिव्य अराजक्ता समाज का पुरान अध्यक्ष मूल इससे कोई फर्क नहीं पड़ता हान सेन सिर्फ यह जानना चाहता है कि उसने बावएर के लिए जो लौकी के बीच छोड़े हैं, वे बावएर के लिए अच्छे हैं या बुरे महान स्वर्गिय दानव ने भी किताब देखी, उसने सिर्फ खुले हुए पन्ने को देखा, और किताब को हाथ लगाने की हिम्मत नहीं की, उसके दिल में अभी भी एक विस्मय की भावना थी, भले ही वह सिर्फ एक जेड मूर्ती थी, वह अपनी इच्छा से इशनिंदा करने की हिम्मत नहीं करेगी महान स्वर्गिय दानव ने सावधानी से सोफे से परहेस किया, और चारों और खोज की, यह कहते हुए कि यह एक खोज थी, लेकिन वास्तव में महान स्वर्गिय दानव ने कुछ भी छूने की हिम्मत नहीं की, और बस अपनी आखों से देखा हॉल में बहुत सारी चीजे हैं, जैसे तामबे की भट्टिया और तिपाई, कांस्य संगीत वाद्य अंत्र, किताबों की अलमारिया और बांस की परचिया, आदी, कई तरह की हैं, जब महान स्वर्गिय दानव ने कुछ देखा, तो उसका शरीर कापने से नहीं बच सका, और वह चिलाया, जादूई हृदय भट्टी, हान सेन ने डोंगक सुआन की आभा का उप्योग करके देखा, और पाया की जिस चीज ने महान स्वर्गिय दानव को अपना सन्यम खो दिया और पूरे शरीर को कापने पर मजबूर कर दिया वह लगभग 20 सेंटीमीटर व्यास वाला एक काले धातू का धूपदानी था, धूपबत्ती का आकार एक खोखले पैटर्न के साथ, एक दीरगवरित जैसा है, पूरा शरीर काला है, और मुझे नहीं पता की यह किस सामगरी से बना है, खोखले रहसे मैं पैटर्न में सफेद धूए का एक कल है, हान सेन को यह नहीं पता था की स्टोव के बारे, मैं इतना बढ़िया क्या था, लेकिन महान स्वरगिय दानव उच्सा से काम प्रहा था, और उसके हाथ शैतान हरिदय स्टोव, की और बढ़ने से खुद को रोक नहीं और धीरे-धीरे फैली हुई हतेलियों से, यह देखा जा सकता है कि इस समय उसके लिए निरणय लेना बहुत मुश्किल था, लेकिन अंत में वह अभी भी, प्रलोभन का विरोध नहीं कर सकी और दोनों हाथों से दानव हरिदय भट्ती को पकड़ लिया, छोटी लड़की, तुम यहां हो, लगभग उसी समय जब शैतान हरिदय स्टोव को उठाया गया था, हॉल में एक सुंदर और सुरुचिपूर्ण महिला की, आवाज सुनाई दी, क्लैंग, दातियानमो दंग रह गया, और जैसे कि उसे पता ही नहीं था कि उसके हाथ, में जादूई भट्ती जमीन पर गिर गई, उसने अविश्वास में अपना सिर घुमाया और जेड मूर्ती को देखा, जेड मूर्ती, अभी भी सोफे पर लेटी हुई है, और उसका शरीर अभी भी जेड से बना हुआ है, लेकिन उसकी आखें, जीवन शक्ती से भरी हुई है, और उसका चहरा भी जीवन शक्ती से भरा हुआ है, जैसे कि वह जीवित हो गया हो और वह मुस्कुरा रहा है और बड़े दानव को देख रहा है। छोटी लड़की, ऐसा मत करो, यहां मेरी बची हुई। आत्मा का एक छोटा सा हिस्सा है, अगर तुम बहुत उत्साहित हो गई और बची हुई आत्मा के इस रेशे को उड़ा दिया, तो मैं तुमसे बात नहीं कर पाऊंगा। बड़ा स्वर्गिय दानव, जो आम तौर पर आकरशक होता है और सभी जीवित प्राणियों के साथ खेल सकता है। अब एक छोटी लड़की की तरह है, चमकदार आखों के साथ जेड मूर्ती को देख रहा है, जैसे कि उत्तर के लिए प्रार्थना कर रहा। हो, शायद मैं सिर्फ एक बची हुई आत्मा हूं और मुझे कुछ चीजों के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। जेड मूर्ती ने आह भरी और फिर बड़े दानव से कहा, छोटी नानी, क्या तुमने मेरी बच्ची को देखा है? मैं देखता हूं, वह बहुत अच्छी है, बहुत सुन्दर है और आपके जैसी भी है, मेरे स्वामी और उसके पास। अद्वितिय प्रतिभा है, जो आपकी सभी खूबियों को विरासत में लेती है। पूरे ब्रहमान में उससे बहतर कोई नहीं है। बड़े दानव ने कहा, उत्कृष्टता जरूरी नहीं कि एक अच्छी चीज हो। मैं चाहूंगा कि वह एक साधारन बच्ची हो। और एक साधारन जीवन जिये, महान स्वर्गिय दानव के शब्दों को सुनने के बाद, जेड मूर्ती के चहरे पर एक, बहुत ही अजीब अभिव्यक्ती थी, जो खुशी और गर्व से भरी हुई थी, लेकिन अधिक चिंताजन्क लग रही थी। मेरे, स्वामी, क्या आप चिंतित है कि जीन मंदर यूवा मास्टर को समायोजित करने में सक्षम नहीं होगा? वास्तव में आपको बिलकुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है. अगर मेरा अनुमान सही है, तो नए मंदर मास्टर को यूवा मास्टर. बावेर की पहचान का अनुमान लगाना चाहिए था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, मुझे नहीं लगता कि आपको वास्तव में. इस बारे में चिंता करने की जरूरत है कि आप यूवा मास्टर बावेर के साथ क्या करेंगे, महान स्वर्गिय दानव ने सांत वना दी, क्या बावेर बच्चे का नाम है, जेड मूर्ती की अभिव्यक्ती अत्यन्त कोमल हो गई, मानो मात्रित्व की, चमक से चमक रही हो. महान ने कहा स्वर्गिय दानव, क्या वहां आदमी बावेर के साथ अच्छा व्यवहार करता है, जेड प्रतीमा ने, फिर पूछा, ठीक है, बहुत बढ़िया, मैं यंग मास्टर बावेर को अपनी बेटी की तरह मानता हूँ, और यंग मास्टर, बावेर भी उन पर बहु महसूस कराया, यह अच्छा है, जेड प्रतीमा ने यह कहते हुए धीरे से आह भरी, यह बहुत अच्छा होगा यदि बावेर वास्तव में एक साधारन मानव बच्ची होती, और उसे इतना कुछ सहन नहीं करना, पढ़ता, मेरे प्रभु, आपका क्या मतलब है, महान स्वर दानव ने हैरानी से जेड प्रतीमा को देखा और पूछा, जेड प्रतीमा ने धीरे से आह भरी, आखिरकार बावेर के शरीर में उसके जीन है, जीन मंदर में देवता मुझ से चाहे, जितनी भी नफरत क्यों ना करें, उसकी खातिर, वे बावेर के लिए चीजें मुश्क अराजकता समाज में कोई ऐसा होगा जो यूवा, स्वामी के प्रतिकूल होगा, महान स्वर्गिय दानव ने पूछा, जेड प्रतीमा ने फिर से अपना सिर हिलाया, हालांकी शेंचा हुई में, कई मजबूत लोग और अंगिनत महत्वाकांक्शी लोग हैं, वे सभी अभि प्रतिमानी लोग हैं, बड़े का पद वास्तव में मेरे बेटे को शर्मिंदा नहीं करेगा, एक विराम के बाद जेड प्रतिमा ने अपने चहरे पर एक आत्मसंतुष्ट और गर्वित भाव दिखाया, और जारी रखा, और मेरे बेटे के जीन के साथ, इस ब्रहमान में ऐसे बहुत कम लोग हैं, जो वास्तव, में उसे चोट पहुचा सकते हैं, तो फिर आप किस बात की चिंता कर रही हैं, मेरे स्वामी, महान स्वर्गिय, दानव ने जेड प्रतिमा को बहुत हैरान होकर देखा, कैयो सोसाइटी और जीन के मंदर के अलावा, वह वास्तव में किसी और के बारे में नहीं सोच सकती थी जो बाउर के लिए चीजों को मुश्किल बना सके, मैं एक, व्यक्ती के बारे में चिंतित हूँ, जेड मूर्ती बहुत देड तक चुप रही, फिर उसने कहा, केवल वही व्यक्ती बाउर को चोट पहुचा सकता है, भले ही वह अग्य से बच नहीं सकती, यह कैसे हो सकता है, वह व्यक्ती कौन है, दातियानमों ने अचम भित, होकर पूछा, यह सब उसकी कलपना से परे था, रेंजू, जेड मूर्ती ने धीरे से दो शब्द उगल दिये, महान, स्वर्गिय दानव दंग रह गया, उसने ऐसे इनसान क के बारे में कभी नहीं सुना था, और इन दो शब्दों के शाब्दिक अर्थ से इसका मतलब इंसानों का पूर्वज लग रहा था, हाला कि महान स्वर्गिय दानव की मानव इतिहास की समझ, के अनुसार मनुष्यों का कोई एकी कृत पूर्वज नहीं है, साथ सामराज्यो में सभी मनुष्यों के अपने पूर्वज हैं, और वे एक ही व्यक्ति नहीं है, जेड प्रतीमा को महान दानव के दिल में संदेह मालूम था, और उसने फिर कहा, वह इस नाम का उप्योग नहीं कर सकता है, और वह बहुत समय पहले पुनर्जन भी ले चुका है, मुझे नह नहीं पता कि इस जीवन में उसका नाम क्या है, लेकिन कोई फर्क नहीं पढ़ता कि वह कैसे पुनर्जन लेता है, चाहे उसकी प्रतीभा अच्छी हो या बुरी, उसकी ताकत मजबूत हो या कमजोर, लेकिन जब तक वह मेरे प्राइमार्क कवच का उप्योग कर सकता है, वह निस्संदे है, जब हान सेन ने यह सुना, तो उसका दिल हिंसक रूप, से सिकुड गया, और उसके दिमाग से एक नाम निकला, किन्शिव, अगला अध्याएं लोड करने के लिए उपर, किन्शिव, महान स्वर्गिय दानव भी लगभग उसी समय चिलाया, जेड प्रतिमा ने धीरे से कहा, मुझे नहीं पता की, इस जीवन में उसका नाम क्या है, और मुझे नहीं पता की आप किन्शिव के बारे में बात कर, रहे हैं, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता, वह निश्चित रूप से शिखर तक पहुँचने में सक्षम होगा, और केवल, बावेर ही उससे लड़ पाएगा, छोटी लड़की, बावेर को यहां लाओ और उसे जीन बीच चुनने दो, केवल इस तरह, से उसके पास जीतने का मौका हो सकता है, मेरे स्वामी, जीन रह गई, बाहर के पूल को देखा, और फिर उसका चहरा, अचानक बदल गया, असंभव, मेरे बच्चे को छोड़कर, कोई भी जीन बीच नहीं ले जा सकता, महान स्वर्गीय दानव तुरंट, चौक गया, क्या यहां हो सकता है, कि जीन बीच वास्तव में पहले पूल में जेड प्रतिमाने सिर, हिलाया, एक विचारशील नजर दिखाते हुए, इसे वहां रखना गलत नहीं है, कोड के रूप में बावेर के जीन के, बिना भले ही रेंजु आए, यहां असंभव होगा इसे ले जाओ, इसे कौन ले गया, चुंकि जेड की मूर्ती, बावेर की मा है, और सभी को रिष्टेदार माना जाता है, इसलिए मुझे स्पष्ट रूप से बोलने में सक्षम होना, चाहिए, हान सेन ने कुछ देर सोचा, और बाहर जाकर स्पष्ट रूप से बोलने का फैसला किया, वैसे, वहां जेड की मूर्ती से खुद को कुछ समझाने के उसने फिर से किसी को कांस्य हॉल में प्रवेश करते देखा, इस बार या, जान दावटियन था, मास्टर प्रेसिडेंट, जान दावटियन ने जेड की मूर्ती को देखा, और वह तुरंत एक घुटने पर जुखकर, सलामी देने लगा, ठीक महान स्वर्गिय दानव की तर जियाओ जान जान, आप भी यहाँ हैं, जेड की मूर्ती ने मुस्कुराहट के साथ जान दावटियन को देखा और कहा, हान सेन ने यह सुनते ही अपने शरीर पर रोंगटे खड़े, कर लिए, राश्ट्रपती शेनलुआन का नामकरण स्तर खुद के बराबर लगता है, य जान दावटियन जैसे राचसी व्यक्ती को जियाओ जान जान कहा जाता था, हान सेन को वास्तव में थोड़ा अस्वी कार्य लगा, जान दावटियन ने इसे गंभीरता से नहीं लिया और सलाम करने के बाद वह खड़ा हुआ और बोला, मास्टर प्रेसिडेंट, आप वास सव में अभी भी, इस दुनिया में है, जेड प्रतिमा ने अपना सिर हिलाया और कहा, यह मेरी बची हुई आत्मा का एक जोंका है, जो फैलने वाला है, आपके लिए आना ही सही है, मेरी बच्ची आप से भविश्य में उसका और अधिक ख्याल, रखने के लिए कहेगी, जा दावटियन गारंटी दे सकता हूं की, कोई भी आपके बच्चे को मेरे सामने गलत महसूस नहीं कराएगा, लेकिन कृपिया मुझे माफ करें, मेजबान, जेड प्रतिमा हलके, से मुस्कुराई, यह ठीक है, वे महत्वपूर्ण नहीं है, जब तक वह जीवित रह सकती है, तब तक परियाप्त है, आखिरकार, जेड प्रतिमा ने महल के बगल में कांस्य शेल्फ की और इशारा किया और कहा, वहां आपके लिए कुछ, बचा है, आपको इसे एक नजर में पहचानने में सक्षम होना चाहिए, जाकर इसे ले आओ, जान दावटियन ने देखा, उसक की आखें अचानक चमक उठीन और वहां मदद नहीं कर सका लेकिन चिलाया, तियांदाओ तुलू, सर, क्या आप वाकई मुझे, यह चीज देना चाहते हैं, जान दावटियन की आवाज काम उठी, जाहिर है कि उसके दिल में उत्सा नहीं बढ़, सकता था, अगर आप इसे चाहते हैं, तो यह आपका है, जेड मूर्ती ने हलके से कहा, जान दावटियन जैसे, लोग खुशी दिखाने से खुद को रोक नहीं पाए, कापते हुए हथेलियों से किताब को पकड़े हुए, फिर से एक, घुटने पर जुके और जेड मूर्ती को सलाम किया, त्रिप्य निश्चिंत रहें, मेरे स्वामी, जब तक मेरे पास जान दावटियन, हैं, मैं कभी भी किसी को यूवा स्वामी को परेशान नहीं करने दूँगा, यह अच्छी बात है अगर आपके पास, इस तरह का दिल है, लेकिन भगवान की इच्छा अपरत्याशित है, इसे जाने जेड मूर्ती ने हलके से कहा, जान दावटियन कुछ कहना चाहता था, लेकिन उसने कांस्य हौल के दरवाजे पर एक आवाज सुनी प्राचीन दानव राष्ट्रपती को, अपना सम्मान देता है, प्राचीन दानव आखिरकार इस कांस्य हौल में आया, और जान दावटिय की तरह, उसने अपने घुटनों को जुकाया और जेड मूर्ती को सलाम किया, हाला कि यह केवल एक जेड मूर्ती थी आत्मा की एक छोटी सी, किरन जुडी हुई थी, उसने इसे जरा भी अपवित्र करने की हिम्मत नहीं की, यह अच्छा है कि तुम यहां हो, जेड मूर्ती प्राची ने धीरे से आह भरी और कहा, मेरे पास ज्यादा समय नहीं है, और यह स्वर्ग से, आखिरी आशिरवाद है कि मैं जाने से पहले तुम तीनों को देखू, यह चीज तुम्हारे लिए छोड़ दी गई है, तुम जाकर पहले इसे ले आओ, और फिर मुझे तुम से कुछ कहना है, प्राचीन दानव ने मना नहीं किया, एक, कांस्य मेज की ओर चला गया, कांस्य मेज से कुछ लिया, उसे अपनी आस्तीन में रखा, और फिर उसे धन्यवाद, देने के लिए जेड मूर्ती को जुकाया, शुरुआत से लेकर अंत तक, प्राचीन दानव जैन एक अजीब भावना, पाई, मेरे स्वामी, अगर आपको कुछ कहना है, तो बस मुझे बताएं, जब प्राचीन दानव जेड मूर्ती के पास लोटा, तो महान स्वर्गिय दानव ने पहले बात की, जेड मूर्ती की नजर उन तीनों के चहरों पर पड़ी, और एक, नरम आ के साथ कहा, तुम तीनों मेरे साथ बड़े हुए हो, यद्यपी तुम्हारा मुझसे कोई रक्त संबंध नहीं है, फिर भी यह कहना अतिश्योक्ती नहीं होगी कि तुम मेरे बच्चे हो, मेरे स्वामी, हम पहले से ही आपको एक, करीबी रिष्टेदार के रूप में मानते हैं, महान स्वर्गिय दानव ने कहा, हाला कि जान दावटियन और गुमो ने कुछ नहीं कहा, लेकिन वे उनकी आखों में देख कर समझ गए कि जेड मूर्ती ने जो कहा, उससे उनका क्या मतलब, है, भावनाएं बहुत उतार चढ़ाव वाली होती हैं, लेकिन वे इसे जीवन में कभी किसी से नहीं पूछा, भले ही वह वही हो, मैंने उससे कभी कुछ नहीं मांगा, लेकिन आज मुझे आप तीनों से कुछ मांगना है, मेरे प्रभु अध्यक्ष, क्रिप्या मुझे अपने निर्देश दे, तीनों प्राचीन राक्षसों, ने एक साथ गंभ जक्ती उस समय एक नरम शब्द कहने को तयार होता, तो चीजें ऐसी स्थिती में समाप्त, नहीं होती, अब वह भीक मांगने के लिए तयार है, जो वास्तव में दुरलब है, यहां तक कि जो उस, समय जीन के मंदिर में पूरे ब्रहमान का प्रभारी था, मुझे डर है कि उ उसने उसे कभी यहां शब्द कहते, नहीं सुना, जीन बीज ढून रो और इसे मेरे बच्चे को दो, इसके बिना मेरा बच्चा जीवित नहीं रह सकता, जेड, प्रतीमा ने गंभीरता से कहा, क्या आपके पास जीन बीज नहीं है, जान दावटियन और गुमों ने पिछल नहीं सुनी थी, इसलिए उन्हें नहीं पता था कि जीन बीज खो गया था, मेरे पास अब समय नहीं है, छोटी लड़की को आपको बताने दो, बोलने के बाद युकसियांग ने उन तीनों को देख कर थोड़ा मुस्कुराया इस जीवन में, आपको जानना वाकई अच्छ वे तीनों काम पुठे और कुछ कहना चाहते थे, लेकिन उन्होंने देखा कि जेड मूर्ती ने अपनी आखें बंद कर ली थी, और जेड मूर्ती से एक आध्यात्मिक प्रकाश फैल गया था, मेरे प्रभू, महान, स्वर्गिय दानव की आखें चमक उठीन और वह चलाने से खुद को रोक नहीं सका, जान दावटियन और गुमो ने एक दूसरे को देखा और फिर से जेड मूर्ती को गहराई से प्रणाम किया, दातियानमो क्या हो रहा है, जीन बीच किसने लिया, सलाम करने के बाद, जांग दावटियन उठे और बड़े तियानमो को देखा और पूछा, महान स्वरगिय, दानव ने घटना के बारे में सब कुछ बताया और जान दावटियन और प्राचीन दानव एक दूसरे को निराशा में देखते, रहे, दातियानमो, जीन के बीजो को अकेले निगलने के विचार से हमसे जूट मत बोलो, वह चीज यूवा मास्ट की है, और हम में से कोई भी इसे नहीं ले सकता, जान दावटियन ने कहा, महान स्वरगिय, दानव ने ठंडी, आवाज में कहा, अगर तुम मुझ पर विश्वास नहीं करते तो कोई बात नहीं, तुम्हारे बिना भी, मैं मास्टर बावेर, के लिए जीन के बीज धून सकत हूँ, प्राचीन दानव ने कुछ नहीं कहा, लेकिन बस महल के चारो और, देखा, न जाने क्या सोच रहा था, चूकी जीन के बीज अब यहां नहीं है, इसलिए कृपिया वापस चले जाओ, फैन चेंटियन तुम दोनों का स्वागत नहीं करता, जान दावटियन ने भी ह पॉल में रखी चीजों को देखा, और दोनों से ठंडी आवाज में कहा, डावटियन को जला दो, अगर तुम इस तरह अकेले खाओगे तो तुम हैं भरपेट खाने का, दर नहीं है, डावटियन दानव ने तिरसकार पूर्वक मूं बनाया, जाहिर है कि वह भी उन चीजो का मूल्य अच्छी तरह से जानती थी, अगला अध्याएं लोड करने के लिए उपर खीचे एस, हान सेन मूल रूप से बाहर जाना चाहता था, लेकिन जान दावटियन और प्राचीन दानव के प्रकट होने के बाद, उसने यहां विचार छोड़ दिया, हाला कि जान दाव को खोजने और इसे बावेर को वापस करने का वादा किया था, लेकिन केवल वे ही जानते हैं कि वे वास्तव में क्या सोचते हैं, अगर हान सेन इस समय बाहर जाता और उन्हें यहां अनुमान लगाने देता कि जीन बीज उस पर था, तो परिनाम कहना मुश्किल होगा, मेर अपनी जैविक मा से मिलने का मौका भी नहीं मिला है, हान, सेन ने अंदर ही अंदर आह भरी, अंधेरे में छिप गया और बाहर की स्थिती का निरिक्षन करना जारी रखा, हान सेन को नहीं पता था कि शैनरान गिल लीडर द्वारा छोड़ी गई वस्तुए क्या थी, और व को देखकर यह निश्चित रूप से कोई साधारन चीज नहीं थी, चीज, उनके द्वारा छीनी गई तीन चीजों के अलावा, हॉल में कम से कम सो चीजे हैं, हाला कि उनमें से सभी मूल्यवान नहीं है, लेकिन जब तक एक या, दो मूल्यवान है, यहां लोगों को अपरा तो प्राचीन दानव ने मुढ कर हॉल के बाहर की ओड चल दिया, प्राचीन दानव, तुम कहा जा, रहे हो, महान स्वर्गिय दानव ने प्राचीन दानव की पीट से कहा, मुझे जो दिया जाना चाहिए, राश्ट्रपती ने मुझे, पहले ही दे दिया है, अगर यहां प्रतिक्रियाओं को अंदेखा कर दिया और जल्दी से हॉल छोड दिया, गायब हो, गया, जान दावटियन और दातियान मों दोनों ने चिंतनशील भाव दिखाए, उन्हें नहीं पता था कि प्राचीन दानव पीछे हटना चाहता, था और उन दोनों के हारने का इंतजार करना चाहता था, और फिर सौदा लेने के लिए आना चाहता था, या उन्हें कुछ मिल गया और उन्होंने यहां की चीजों को छूने की हिम्मत नहीं की, बड़े दानव ने महल, की चीजों पर नजर डाली, और अचानक हसा, प्राचीन दानव सही है, राश्ट्रपती मेरी मा की तरह है, मैंने मुझे, वह दिया है जो मुझे दिया जाना चाहिए, और मुझे वह नहीं देना चाहिए जो वह मुझे नहीं देती है, जाओ इसे ले आओ, और अगर तुम इसे चाहते हो तो इसे तुम्हारे पास छोड़ दो, बोलना समाप्त करने के, बाद, महान दानव भी पलड गया और जल्दी से हॉल से बाहर निकल गया। हॉल में केवल जान दावटियन को छोड़ दिया। महल में स्थिती स्पष्ट लग रही थी। लेकिन हान सेन ने मन ही मन प्रशंसा की की। प्राचीन दानव और महान स्वरगिय दानव वास्तव में बेहत कठिन चरित्र थे। वे सभी डरे हुए थे की राष्ट्रपती शेन। लुआन ने उन चीजों के साथ छेड़ छाड़ की थी और उन्होंने उन्हें लेने की हिम्मत नहीं की। इसलिए वे पीछे। हट गय और जान बूज कर चीजों को जांग दावटियन के पास छोड़ दिया और जांग दावटियन को अपना परीक्षन विशय बना दिया। अगर जान दावटियन ने वास्तव में उन चीजों को ले लिया और कुछ नहीं हुआ तो मुझे डर है कि जान दावटियन सभी चीजों को दूर नहीं ले जा सकेगा। जांग दावटियन ने सपष्ट महान स्वर्गिय दानव के दिमाग को समझ लिया और एक थंडी खराटे के साथ कहा तुम डर रहे हो लेकिन मैं जान दावटियन नहीं हूँ और जो मुझे जांग दावटियन से मिला है उसे कोई भी फिर से नहीं ले सकता बिना किसी हिचकिचाहट के जान दावटियन उन बेहत सतर्क थी उसने तलवार निकाली तलवार की नोक से सावधानी से एक जग उठाया और फिर से आगे बढ़ा हलका और मुलायम जग को धीरे धीरे उठाया गया जब तक कि वह जान दावटियन के हाथों में नहीं आ गया कुछ भी असामान्य नहीं हुआ जान दावटि दावटियन ने एक-एक करके सभी चीजे रख दी उसकी बड़ी आस्तीन एक अथा गड़े की तरह थी और जब कुछ भी उसमें डाला जाता था तो कोई लहर नहीं होती थी यह सिर्फ इतना था कि जान दावटियन कुछ भी लेते समय बेहत सावधान था और उसे अपनी आ कार हैं मैं इनका सबसे अच्छा उपयोग क्यों नहीं करता और मैं भविश्य में युवा स्वामी के लिए और अधिक कर सकता हूं जुआन दावटियन ने जेड मूर्ती को थोड़ा सा जुकाया और फिर चीजों के साथ महल छोड़ दिया जैसे ही जान दावटियन हौल से बाहर चला गया हौल का कांस्य द्वार धीरे धीरे बंद हो गया हान सेन अब बाहर जाने मैं हिचकिचा रहा था लेकिन आखिरकार उसने हार मान ली और चुहे के बिल से वापस जाने की योजना बना रहा था दातियान मो मुझे पता था कि तुम ऐसा करोगे गेट पूरी तरह से बंद होने से पहले हान सेन ने बाहर से जांग दावटियन की ठंडी चीक सुनी और फिर बलका एक भयानक प्रभाव हुआ हान सेन ने अपना सर थोड़ा हिलाया अगर यहाँ पहले होता तो वहां भी बाहर जाकर उन खजानों को छीनना चाहता लेकिन अब उसके शर कि यहाँ बाद बावएर के जीवन से जुड़ी है जीन के बीच के बिना बावएर शायद जीवित भी न रहे पाहे अब हान सेन बस जीन के बीजों को बावएर तक सुरक्षित पहुचाना चाहता है कोई भी गलती ना करना सबसे अच्छा है बून कांस्य द्वार पूरी तरह से बंद हो गया था और हान सेन जाने ही वाला था कि उसने अचानक जेड मूर्ती पर एक रहस्य में प्रभामंडल देखा जेड मूर्ती जिसने अपनी आखे बंद कर ली थी ने धीरे-धीरे अपनी आखे खोली चूंकि तुम यहां हो तो तुम बाहर आकर मुझ से क्य के बिल को देख रही थी जहां हान सेन छिपा हुआ था हान सेन अपने दिल में चौक गया यह व्यक्ति वास्तव में शक्तिशाली है यह केवल बची हुई आत्मा का एक छोटा सांज है और उसने वास्तव में तीन बड़े राक्षसों को धोका दिया उन्होंने सोचा कि बची हुई आत्मा का एक छोटा सांज चला गया है लेकिन उन्होंने नहीं सोचा था कि बची हुई आत्मा अभी भी वहां थी और यह केवल बची हुई आत्मा का एक छोटा सांज है जिसने मुझे पाया उन तीनों से कई गुना अधिक शक्तिशाली महान स्वरगिय दानव अरे प्राचीन राक्षस अभी यहां थे इसलिए मेरे लिए बाहर आकर आपको परिशान करना असुविधाजनक है हान सेन को हलकी खांसी आई वह चुहे के बिल से बाहर निकला और जेड मूर्ती को थोड़ा सा जुकाया जेड मूर्ती ने हान सेन को बड़ी दिल्चस्पी से देखा और थोड़ी देर बाद कहा आप बहुत अच्छे हैं क्या? हान सेन एक पल के लिए हैरान रह गया जेड मूर्ती के शब्द इतने अंतहीन थे कि उसे समझ में नहीं आया की कैसे जवाब दे? आप वही मिस्टर हान सेन हैं जिनोंने मेरी बेटी को गोद लिया है ना जेड मूर्ती ने हान सेन को जवाब नहीं दिया बलकि बस उसे मुस्कुराते हुए देखा मैं हान सेन हूँ मैं सर्शब्द लेने की हिम्मत नहीं कर सकता ब्रहमान की सबसे महान हस्तियों में से एक के सामने हान सेन ने इसे बहुत गंभीरता से लेने की हिम्मत नहीं की आप मेरी बेटी के पालन पोशन में दयालू रहे हैं न केवल आपको मिस्टर कहा जाना चाहिए, बलकि मुझे आपका धन्यवाद भी करना चाहिए, जेड मूर्ती रुकी और बोली, यदी, आपकी कोई इच्छा है, तो आप मुझे बता सकते हैं, और मैं तुम्हें संतुष्ट कर सकता है, हान सेन के. बोलने से पहले, जेड प्रतीमा ने फिर से पलके जपकाई और कहा, लेकिन अब मैं सिर्फ एक भूत हूँ, यह, बहुत शर्मनाक है, मुझे डर है कि मैं तुम्हें 100% तयार नहीं कर सकता, हान सेन के सिर में एक. काली रेखा थी, यह सोचकर कि शेन लुआन के महान राश्ट्रपती उसकी कलपना से थोड़ा अलग थे. मैं बावएर को अपनी बेटी की तरह मानता हूँ, इसलिए मुझे इच्छा करने की जरूरत नहीं है, लेकिन मुझे तुमसे कुछ सवाल पूछने. है? हान सेन ने कहा. मुझे बताओ, जेड प्रतीमा ने थोड़ा सिर हिलाया. आप क्यों कहते हैं कि बावएर जीन? बीज के बिना जीवित नहीं रह सकता है, और बावएर को उस व्यक्ति से क्यों लड़ना पड़ता है? हान सेन. ने वह सवाल पूछा जिसके बारे में वह सबसे अधिक चिंतित था. वास्तव में हान सेन को इस बारे में थोड़ा गुस्सा आया. कई तथाक्थित भाग्य अगली पीड़ी पर बड़ो द्वारा लगाए गए शिकायते थी. बावएर की मा के रूप में ऐसा लगता है कि अध्यक्ष शेन लुआन को बावएर को इतनी सारी चीजें सहन नहीं करने देनी चाहिए. Z स्टैच्यू ने हैरानी से हान सेन को देखा, फिर धीरे से आह भरी. यहां उसकी किस्मत है कि बावएर को आपने गोद लिया और यहां मेरी भी किस्मत है. कुछ देर रुखने के बाद, Z स्टैच्यू ने आह भरी और. कहां ऐसा नहीं है कि मुझे बावएर को उससे लड़ने देना चाहिए, लेकिन अगर मैंने उसे बताया कि बावएर मेरी बेटी है, तो वहां निश्चित रूप से बावएर को मारने की कोशिश करेगा. एक मा के रूप में मैं बस यहीं उम्मीद करती हूँ कि मेरी बेटी खुशी से रह सके, तो मैं कैसे उम्मीद कर सकती हूँ कि वहां दूसरों के साथ कड़ी महत करेगी. अगला अध्याएं लोड करने के लिए उपर खीचे S. उसे बावएर को क्यो मारना पड़ा, हान सेन कारण जानना चाहता था. जेड मूर्ती ने हान सेन की ओर देखा, और कहा, कारण अब महत्वपूर नहीं है. संक्षेप में आपको यह जानना होगा कि रेंजू बावर को कभी नहीं. जाने देगा, और अगर बावर के पास जीन बीज नहीं है, तो उसके पास रेंजू से लडने की क्षमता नहीं होगी. इसलिए कृप्या कोई बात नहीं. आपको बावर को जीन बीज भेजना होगा, ताकि उसके पास जीवित रहने का मौका हो. चिन्ता मत करो, मैं निश्चित रूप से बावर को जीन बीज भेजूँगा, और मैं कभी भी किसी को भी बावर को नुकसान नहीं पहुचाने दूँगा, चाहे वह कोई भी हो. हान सेन ने द्रेड आखों से कहा. लेकिन, जेड प्रतिमा ने अपना सिर हिलाया और कहा, आप पहले से ही बहुत मजबूत हैं, लेकिन रेंजू को हराना. असंभव है, बावर के अलावा जिसके पास जीन बीज है, ब्रहमांड में कोई अन्य प्राणी नहीं है, जो रेंजू से लड़ सकता है. यहाँ बावर की नियती है, इसलिए आपको जीवित रहना चाहिए और बावर को जीन बीज भेजना, चाहिए इससे पहले आपको धैर्य रखना चाहिए चाहिए कुछ भी हो, ब्रहमांड में कोई पूर्ण अजेता नहीं होनी चाहिए, ना, मैं हमेशा उसे हराने का एक त अपनी मदद के लिए और अधिक मजबूत लोगों को ढूंड सकता हूँ, हमेशा एक तरीका होगा, हान सेन ने कहा, चीजें इतनी सरल नहीं हैं, आप पूर्वजों की उत्पत्ती को नहीं समझते हैं, इसलिए आप ऐसा सोचते हैं, जेड छवी, एक पल के लिए चुप हो गई, और फिर आँ भरी, यदि आप वास्तव में बावेर की रक्षा करना चाहते हैं, तो आपको जीन बीज डालना होगा जो उसे लाया है, यह उसका सबसे बड़ा अवसर है, हान सेन ने, देखा कि शनरान के नेता ने अभी भी रेंजू के साथ अपनी शिकायतों के बार में बात करने से, इनकार कर दिया, यह जानते हुए कि उसे एक अकथनिया लथ होनी चाहिए, इसलिए उसने और कुछ नहीं पूछा, मैंने, देखा कि बावेर ने तैंतीसवे स्वर्ग में प्रवेश किया, लेकिन मुझे नहीं पता कि वह किस स्वर्ग में प्रवेश कर, गई, हान सेन ने जेड मूर्ती को देखा और कहा, यह अब उसकी सबसे बड़ी समस्या है, वह बावेर को नहीं ढूंड पा रहा है, सब कुछ खोखली बाते हैं, बावेर तैंतीसवे स्वर्ग में आ गया है, यह परेशानी वाली, बात है, जीन की गोली अपने मूल स्रोत पर वापस आ गई है, अगर मेरा असली शरीर यहां है, तो बावेर को खोजने का एक तरीका अभी भी है, यह अफसोस की बात है कि यह सिर्फ बची हुई आत्मा का एक छोटा सा अंच है, मुझे डर है कि यह जान बूज कर और शक्तिहीन है, मामले को बत्तर बनाने के, आप और महान स्वर्गी या दानव जो कहते हैं, उसके अनुसार किन्शिव शायद रेंजू का पुनरजन्म है, और उसकी ताकत शायद अपने चरम अवस्था में लोटने वाली है, एर यह बावेर की पहचान का अनुमान लगाने की बहुत संभावना है, जहां तक मुझे पता है किन्शिव में बच्पन में कोई साधना प्रतिभा नहीं थी, क्या वहाव वास्तव? में गेंजू का पुनरजन्म है, हान सेन ने कुछ संदेह के साथ पूछा, हाला कि यह कहां जाता है कि पुनरजन्म आत्मा से जुड़ी जानकारी को खत्म कर देगा, यह मानव प जानकारी ले जाएगा, खेती की योग्यता के बिना भी बंजर जंगल में पुनरजन्म लेना असंभव है, अगर किन्वानर ने किन्शिव को जबरन अपना खून नहीं दिया होता, तो किन्शिव को अभ्यास करने का मौका भी नहीं मिलता, क्या ऐसा व्यक्ती रेंजू का पुनरजन्म होगा, जेड मूर्ती ने कहा, यह भी सामान्य है, बावर के पिता और मैंने उसकी आत्मा के साथ छेड़ छाड़ की है, भले ही, उसका पुनरजन्म हो, वह कुछ प्रतिबंधों के अधीन होगा, और वह कभी भी अंतिम कदम नहीं उठा पाएगा, लेकिन उस आत्यह केवल समय की बात है, इससे पहले कि वह बाधाउं से छुटकारा पा सके, हो सकता है कि इस जीवन में वह पहले से ही बाधाउं से छुटकारा पा चुका हो, इसलिए वह निश्चित रूप से अंतिम कदम, उठाने में सक्षम होगा, उस समय केवल वही व्यक्ति उसस लड़ सकता है, जो मेरे और बाउर के पिता का ध्वन्द्व रखता है, जैनेटिक बेबी, हाला कि राश्च्रपती शेनलुआन का लहजा बहुत सपाट था, लेकिन वह बता सकती थी कि उसे बाउर पर गहरा गर्व और गर्व था, क्या यह सिर्फ दोहरी आनुवन्शिक विरासत नहीं होनी चाहिए, बाउर मेरे रक्तसार को अवशोशत करके पैदा हुई थी, उसके आनुवन्शिकी का एक हिस्सा होना चाहिए, हान सेन बस इसके बारे में सोच रहा था, इसलिए उसने यह कहने की हिम्मत नहीं की, बाहर आओ, जेड मूर्ती ने हान सेन को नही दिया, कुछ देर सोचने के बाद, उसने हान सेन को देखा और कहा, बाउर को खोजने का अब एक मात्र तरीका तुम पर गिरना है, कौन सा तरीका, हान सेन ने जल्दी से पूछा, तुम्हारे शरीर में बाउर की कुछ आनुवन्शिक जानकारी है, कुछ विशेश साधनों का उप्योग करके, तुम इन आनुवन्शिक जानकारी और, बाउर के बीच संबंध को उत्तेजित कर सकते हो, ताकि तुम समझ सको की वह कहा है, लेकिन ऐसा करने, में एक बड़ा छिपा हुआ खत्रा है, तुम्हारा शरीर बहुत बोज डालेगा, कम से कम यह तुम्हारी आनुवन्शिक जानकारी को गड़बड कर देगा, और सबसे खराब यह तुम्हारी आनुवन्शिक मूल जानकारी को बदल सकता है, जेड मूर्ती का हानसेन, कि इरादे को छिपाने का इरादा नहीं था, अगर कोई दूसरा रास्ता नहीं है, तो चलो यह करते हैं, इसके, अलावा, भले ही मैं यह समझ पाऊं कि बावेर कहा है, मैं 33 दिन की बाधा को पार नहीं कर सकता, और मैं अभी भी उसे नहीं ढूंड सकता, हानसेन ने कहा, इसे मेरे उपर छोड़ दो, जेड स्टैच्यू ने, कहा, उसकी भौहों के बीच धीरे-धीरे थोड़ी प्रेरना दिखाई दी, यह मेरी आखिरी ताकत है, जिसके बाद मैं पूरी तरह से खत्म हो जाऊंगा, और बावेर अपसे इसे तुम्हारे हवाले कर देगी, चिंता मत करो, मैंने पहले ही कहा, था कि मैं किसी को भी बावेर को चोट नहीं पहुचाने दूंगा, क्योंकि वह मेरी ब मूर्ती मुस्कुराई और बोली, बाई, यूजिंग मेरी साथी है, हाला कि हान सेन ने पहले ही अनुमान लगा लिया था कि दिव्य अराजकता समाज का नेता, जीन ब्रहमांड से हो सकता है, फिर भी जब उसने उसे अपने कानों से यह कहते सुना तो वह थोड़ा, चौंक में, देवताओं के शासन को नश्ट कर दिया, हान सेन और क्या पूछना चाहता था, लेकिन जेड मूर्ती से आभा उसके, शरीर से निकल कर सीधे हान सेन के माथे पर जागिरी, और उसी समय हान सेन के कान में एक, आवाज आई, मेरे पास तुम्हें देने के लिए कुछ नह अब मैं जिस पर पूरी तरह भरोसा कर सकता हूँ, वहाँ, तुम हो, लेकिन उससे पहले, तुम्हें धैर्य रखना चाहिए और अपने जीन बीज बावेर को देने चाहिए, इसके अलावा, अगर, आप दो बिलकुल विपरीत प्राइमार्क्स का सन्योजन देखते हैं, ए उस पर नहीं है, तो इसका मतलब है कि उसने इससे छुटकारा पा लिया है, प्रतिबंद के बिना आपको और बावेर को अधिक सावधान रहना होगा, एक शब्द कहने के बाद, आभा हान, सेन के माथे पर गिर गई, हान सेन को अचानक अपने मस्तिष्क में एक सपष्ट शक्ती पिघलती हुई महसूस हुई, और उसका शरीर ज्वाला मुखी विसफोट से उत्पन गर्मी से तुरंत पिघल गया, पूरे शरीर की सभी कोशिकाएं लोहे के रस, में बदल गई थी, एक काला और एक सफेद प्राइमार्क के दो टुकडे, हान सेन राष्ट्रपती शेनरान के अंतिम शब्दों के बारे में सोच रहे थे, और उसी समय, उनके दिमाग में वादा अंडे की उपस्तिती दिखाई दी, क्या यह? कहां जा सकता है कि वुवेई दाउजू रेंजू है, क्या वादा अंडा राष्ट्रपती शेन लुआन और क्यान पिंग मंदिर द्वारा, उनकी आत्मा में छोड़ा गया प्रतिबंध है, समय ने हान सेन को इसके बारे में सोचने का एक और मौका नहीं दिया, अध्यक्ष शेन लुआन की आध्यात्मिक शक्ती ने बारूद के केग में चिंगारी को प्रजवलित किया, जिससे हान सेन की आनुवनशिक जानकारी तुरंत विसफोट हो गई और आनुवनशिक जानकारी का हिस्सा मजबूत और प्रवर्धित हो गया, क्रिप्या इस पुस्तक का पहला डोमेन नाम याद रखें, साहित्य संग्रहालय के मोबाइल संसकरन की वेबसाइट, M. जब विसफोट की भावना धीरे-धीरे गायब हो गई, तो हान सेन का शरीर धीरे-धीरे शान्त हो गया, और यह उतना, गंभीर नहीं था जितना की चेर्मेन शेन लुआन ने कहा था, चेर्मेन शेन लुआन की आध्यात्मिक शक्ती के अंतिम हिस्से, ने केवल जीन को अन अनुवन्शिक जानकारी को भ्रमित नहीं किया, अनुकूलन के बाद हान सेन की धारणा की अस्पष्ट भावना मजबूत हो गई है, जिससे वह बावर के अनुमानित स्थान को स्पष्ट रूप से महसूस कर सकता है, इस तरह की धारणा क्षमता केवल उसके और बावर के बीच ही प्रभावी है, और अन्य पहलों में धारणा क्षमता को मजबूत नहीं किया गया है, यह इतनी धारणा क्षमता नहीं है, बलके यह एक गहरा आनुवन्शिक संबंध है, गिल्ट मास्टर शेनलुआन ने मुझसे जूट नहीं बोला, वह वास्तव में महसूस कर सक है कि बावर कहा है, हान सेन अपने दिल में खुश था, उसने हलके से महसूस किया कि बावर ने, भी उसके अस्तित्व को महसूस किया है और उसकी और आ रहा है, गिल्ट मास्टर शेनलुआन ने कहा कि, वह मेरे 33 दिवसिय शटल की समस्या को हल कर सकती है, लेकिन मुझे नही पता कि यह हल हो गई, है या नहीं, हान सेन ने अब कोई हिचकिचाहट नहीं दिखाई, जेड मूर्ती को प्रणाम किया और फिर चुहे के, बिल के साथ बाहर चला गया, उसने महान स्वर्गिय दानव पर कोई ध्यान नहीं दिया और हान सेन जिस रास्ते से आया था, उसी रास्ते से वापस चला गया और जल्द ही दुष्ट देवता की डाड़ी से अवरुध प्रवेश द्वार पर पहुँच गया, लेकिन इस बार हान सेन के दुष्ट देवता की मून्चों के करीब पहुँचने से पहले उन दुष्ट, देवताओं की मून्चे अपने आप पीछे हट गई, जैसे कि उनका सामना किसी प्लेग देवता से हुआ हो और वे, सभी उससे बचने से डर रहे हों। बावेर उपरी आकाश में था, हाला कि उसे नहीं पता था कि वह किस मन्जिल पर है, लेकिन उपरी आकाश में होने में कुछ भी गलत नहीं था। जब हान सेन फैंचेंटियन की बाधा के संपर्क में आया, तो उसने तुरंत बहुत दबाव महसूस किया, और फैंचेंटियन की नियमित शक्ती उसे दबाती हुई प्रतीत हुई। हाला कि उसने अचानक महसूस किया कि शरीर की कोशिकाओं से एक अजीब सी स्पष्ट आत्मा बह रही है और नश्वर दुनिया के नियमों की शक्ती पिघल गई, जिससे हान सेन सफलता पूर्वक बाधा को तोड़कर ग्यारवे स्वर्ग में प्रवेश कर गया। ग्यारवा स्वर्ग फूलों की दुनिया है, जो फूलों की लताओं और फूलों की शाखाओं से भरा हुआ है, आकाश में अंगिनत मधुमक्खिया या तितली जैसे कल्पित बौने उड़ रही हैं, जो मेहनत से अम्रे तिकठा कर रही हैं। जैसे ही हान से ने ग्यारवे स्वर्ग में प्रवेश किया, उसने महसूस किया की नियमों की एक अजीब सी शक्ती उस पर उतर रही है, लेकिन क्योंकी वह एक अजीब आध्यात्मिक उर्जा से सुरक्षित था, इसलिए नियम उसके शरीर पर आक्रमन नहीं करते थे, बलकि वहां थे, आध्यात्मिक शक्ती के सामन जस्य के तहत उसे स्वीकार कर लिया गया, गिल्ड मास्टर शेन लुआन वास्तव में असाधारण है, बची हुई आत्मा की एक छोटी, सी किरण में इतनी ताकत हो सकती है, हान सेन ने अपने दिल में प्रशंसा की, वास्तव में हा आजकता के नेता की आत्मा की शक्ती को कुछ हद तक कम करके आका है, इस प्रभाव का कारण, यह है कि अराजकता के नेता के पास महान अलोकिक शक्तियां होने के अलावा एक और महत्वपूर्ण कारण है, वह जीन समारक की मालकिन हुआ करती थी, 33 डेज की स्थापना भी उ इस जगह को उससे बहतर कोई नहीं जानता। पूरे दिन बिना किसी बाधा के हान सेन रुका नहीं और एक उच्च स्वर्ग की और दोड़ता रहा। बाउर का स्थान अभी भी उच्च था, ग्यारवे स्वर्ग के भीतर नहीं। हान सेन का स्वर्ग से स्वर्ग की और बढ़ना, तैतीस दिन की बाधा उसके कदमों को रोक नहीं सकी, आध्यात्मिक शक्ती स्वाभाविक रूप से बाधा के साथ, एकिकृत हो गई, जिससे बाधा हान सेन को अपना एक हिस्सा मान लेती है, ताकि वह आसानी से गुजर रही है, और हान सेन को लगभग महसूस हो रहा है, कि बाउर खुशी-खुशी उसकी ओर आ रही है, और दोनों के बीच केवल एक आकाश की परत है, स्वर्ग की, बाधा को फिर से तोड़ते हुए, हान सेन पंद्रावे स्वर्ग में आ गया, इस बार उसे स्पष्ट रूप से लगा, कि बाउर पास में है, निश्चित रूप से, हान सेन के बाउर को देखने से पहले, उसने बाउर की आवाज, सुनी, पिताजी, बाउर ने आखिरकार आपको पालिया, जब हान सेन ने बाउर को देखा, तो वह पहले ही दोड़ कर, आ चुकी थी, उसके पीछे फे सेन ने उसे गले लगाया और शिकायत की, मैंने तुम्हें फेंगजिया कैसल में मेरा इंतजार करने के लिए नहीं कहा, था, तुम यहां अकेले क्यों आई हो, यहां वास्तव में एक लड़ाई के लायक है, जैसे ही हान सेन ने, बाउर की, उसने अपना हाथ उठाया और ब बाउर शर्मा गई, यह वह बूड़ा जूठा है, जिसने कहा कि पिताजी, तुम यहां खत्रे में हो और उसने मुझसे तुम्हारी मदद करने के लिए कहा, यह जूठ है, पिताजी, तुम्हारे पास करने के लिए कुछ नहीं है, उस बूड़े जूठे की हिम्मत कैसे हु बूड़ा जूठा, तुम्हारा मतलब हान जिंगजी है, हान सेन चौक गया, बाउर को देख कर पूछा, अच्छा, यह वही बूड़ा जूठा है, बाउर ने सिर हिलाया और कहा, हान सेन का चहरा, थोड़ा अजीब तरह से बदल गया, और उसने खुच से सोचा, हान जिंगजी का क्या मतलब है, उसने बाउर को 33 दिनों के लिए यहां आने के लिए क्यों धोखा दिया, क्या वहाँ बाउर की असली पहचान जानता है, इसके, अलावा, हान क्या है, जिंगजी, कौन, हान सेन अभी भी हान जिंगजी के बारे में संदेह से भरा हुआ है, अब तक उसे यकीन नहीं है कि हान जिंगजी उसका खून का बड़ा भाई है या नहीं अचानक हान सेन का दिल काम पुठा और उसने जल्दी से बावर को उठाया और दूर चला गया धमा का आग का एक खंभा जमीन से आसमान में उठा जैसे कोई जर्ना फूट रहा हो लेकिन आग का खंभा शुद्ध ज्वाला था और यहां आसमान तक पहुँचने के बाद ही स्थिर हुआ हान सेन ने बावर को गले लगाया और एक दिशा में देखा उसने एक लाल जानवर देखा जिसकी पीठ पर पंक थे जो बाग जैसा दिख रहा था और उसकी पूँच पर एक ज्वाला जल रही थी यह एक चट्टान पर खड़ा था हान सेन और बावर को घूर रहा था तुम इस राजा के पंद्रहवे स्वर्ग में घुसने की हिम्मत करते हो तुम अपनी मौत की तलाश कर रहे हो सीमा तोडने वाला बाग की तरह दहाडा और दहाड की आवाज ने स्वर्ग को हिला दिया मैंने देखा कि पूरा पंद्रहवा स्वर्ग उसकी दहाड से हिल रहा था जैसे की कोई बड़ा भूकम पाया हो और आग की आखे आसपास की जमीन पर लगातार दरारे पड़ रही थी एक के बाद एक दस हजार जांग लप्ते निकल रही थी जिससे पूरा पंद्रहवा आसमान हिल रहा था आसमान में मानो यातना की जलक दिख रही थी और सीमा तोडने वाले जानवर के माथे पर एक अजीब सी ज्वाला जल रही थी और टिम्टिमा रही थी जो पूरे पंद्रहवे आसमान से गूंज रही थी पंद्रहवे आस्मान में आग की शक्ती लगातार सीमा तोडने वाले जानवर की और बरस रही थी इसने सीमा तोडने वाले जानवर की आभा और आभा को और भी भयानक बना दिया उसी समय, जीन टैबलेट पर पंद्रहवे आसमान पर लिखी पंक्ती जल उठी, एक लौ की तरह जल रही थी पहले आसमान पर किसी भी अन्य लेखन की तुलना में अधिक चमक रही थी पंद्रहवे आसमान का शासक, अंतिम पूँच वाला अगनी जानवर सकारात्मक और नकारात्मक ब्रहमांडों में सभी जातियों के प्राणियों ने आनुवनशिक स्मारक पर असमान पर देखी पंद्रहवे स्वर्ग का शासक कुछ दिन पहले ही प्रकट हुआ था और इस समय यह अचानक फिर से चमक उठा जो कुछ ऐसा था जो पहले कभी नहीं हुआ था स्वर्ग के सभी पिछले शासकों ने अपने नाम आनुवनशिक स्मारक पर तभी चमकाए जब उन्होंने पहले स्वर्ग पर कबजा कर लिया इस समय पंद्रहवे स्वर्ग के शासक का नाम फिर से तिम्टिमाया जाहिर तौर पर एक असाधारन अर्थ था जैसे ही पंद्रहवे स्वर्ग का नाम फिर से तिम्टिमाया तेतीस दिनों के उपर एक बड़ी कब्र की तरह आधी कमर की स्थिती में एक प्रभा मंडल प्रकाशित हुआ यदि आप ध्यान से गणना करते हैं तो यहाँ पता लगाना मुश्किल नहीं है कि वास्तव में पंद्रहवा स्वर्ग कहा है धमा का जैनेटिक टैबलेट चमकता है और टैबलेट की सता चार दिशाओं में शांदार छवियों का उचसर्जन करती है जो आग की लप्टों के समुद्र में शुद्धिकरण के दिश्य को दर्शाती है और आग की लप्टों के समुद्र की चट्टान पर चार पैरों वाला एक विशाल लाल जानवर जमीन पर हावी था उसका सिर उठा हुआ था और गडगडाहट की तरह दहाड रहा था और उसके माथे पर ची फेंटियन शासक का निशान चमक रहा था ब्रहमांड के पक्ष और विपक्ष में सभी जातियों के प्राणियों ने इस द्रिशी को देखा चाहे वे कितने भी मूर्ग क्यों नहूं वे पहले से ही अनुमान लगा सकते थे कि लाल रंग का विशाल जानवर पंद्रहवे स्वर्ग का शासक होना चाहिए अंतिम पूंच वाला अगनी जानवर और जेनेटिक टैबलेट दिखाता है स्क्रीन पर पंद्रहवां स्वर्ग ची फेंटियन होना चाहिए यह सिर्फ इतना है कि वे अभी भी नहीं समझ पाए हैं कि ची फेंटियन में ऐसा अचानक परिवर्तन क्यों हुआ है यहां तक कि जेनेटिक टैबलेट भी ची फेंटियन की छवी को दर्शाता है जो वास्तव में असाधारण है जल्थ ही उनके दिलों में संदेह का जवाब मिल गया क्योंकि आनुवनशिक स्मारक द्वारा प्रतिबिम्बित द्रिशि में कई आकृतिया फिर से दिखाई दी एक वयस्क व्यक्ती ने अपनी बाहों में पांच या छे साल की छोटी लड़की को पकड रखा था और छोटी लड़की ने अपनी बाहों में एक लाल बिल्ली का बच्चा पकड रखा था उसके पीछे पंखो वाली एक उड़ने वाली मचली थी छोटी लड़की और दो छोटे पालतू जानवर बहुत से लोगों को नहीं जानते हैं लेकिन आदमी ने दो ब्रहमांडो में कई जीवों पक्ष और विपक्ष को चिलाने के लिए मजबूर किया हान सेन वह पंद्रावे स्वर्ग में कैसे हो सकता है सोने के सिक्के आखिरकार बिखने वाले हैं आए देखें कि कौन यह कहने की हिम्मत करता है कि हमारे आनुवन्शिक ब्रहमांड में कोई नहीं है लेकिन वह पंद्रावे स्वर्ग में कैसे हो सकता है क्या उसे अन्य स्वर्गों के शासक का पद नहीं छीनना चाहिए यह सोने के सिक्के के मास्टर की शैली है यदि आप मास्टर बनना चाहते हैं तो आपको मास्टर बनने दे जब आप मास्टर बनेंगे तो मैं इसे पकड लूँगा अरे ऐसा लगता है कि यहां वास्तव में मामला है सोने के सिक्के का मास्टर उत्साहित होने वाला है सोने के सिक्कों के देवता शांत रहें ब्रहमांड के खिलाफ उन कमीनों को मूर्खता में ना डराए, जीन ब्रहमांड में बहुत चर्चा है। जीन ब्रहमांड में सबसे मजबूत व्यक्ती के रूप में इस समय उपरी और निचले कुलों में से अधिकांश हान सेम का समर्थन करते हैं। वह कमीना वास्तव में चिंता जनक है। आकाश उध्यान में हान युफेई ने अपने चश्मे को समायोजित किया और मुस्कुराते हुए कहा। किन जुआन, तांग जहनलियू और अन्य लोगों को यह देख कर राहत मिली की हान सेम। और बावेर सुरक्षित और स्वस्थ थ क्योंकि उन्होंने वांग युहांग को नहीं देखा था। वांग, युहांग हान सेन की तलाश में 33 दिनों तक दोड़ता रहा, लेकिन हान सेन दिखाई दिया, और वांग युहांग को कोई खबर नहीं मिली। इंपीरियल युनिवर्स में कई शक्तिशाली लोग भी हैं, जो हान सेन पर चर्चा कर रहे हैं। खासकर किन किंगडम में, जब कई लोग हान सेन को जेनेटिक टैबलेट पर दिखाई देते हैं, तो उनके भाव काफी। जटिल होते हैं। वह बड़ा विश्वास घाती च पहुचाएं। महान किन सामराज्य के एक वफादार वयोवरिध ने दांत पीस्ते हुए प्रार्थना की। सानमू के प्रवेश किये हुए 33 दिन हो गए हैं। क्या वह मास्टर का पध हतियाने जा रहा है। किन बाई। उत्साहित दिख रहा था। हाथ में तर्बूज के बीजों की एक प्लेट पकड़े हुए नाटक देखते हुए तर्बूज के बीज खा रहा था। किन हुआंग की अभिव्यक्ति अधिक जटिल थी। उसका जीवन गिनेचने था और हान सेन की अनुपस्थिती के दौरान उसका स्वास्थ्य और भी खराब होता जा रहा था और वह जानता था कि वह जल्द ही मर जाएगा। वह हान सेन और किन बाई के रिष्टे का फाइदा उठा कर किन बाई को किन के समराट के रूप में पद दिलाने का इरादा रखता है। लेकिन हान सेन बहुत ही अनियंतरित और अत्यधिक स्वैच्छाचारी है जिससे उसे बड़ी। जिम्मेदारी सौंपना थोड़ा मुश्किल लगता है। यह बहुत अच्छा होगा अगर हान सेन का स्वभाव मास्टर जियान जैसा ही हो। इस समय किन हुआं को अपने शिक्षक जियान बुगु की बहुत याद आती थी। जीन मंदिर और मंदिरों में ऐसे। कई देवता भी हैं जो इस लड़ाई पर ध्यान दे रही हैं और वे सामान्य प्राणियों से ज्यादा जानते हैं। जीन टैबलेट जीन मंदिर के समान ही एक खजाना है और यह भविश्य में स्वर्प को दबाने के लिए जीन मंदिर की जगह भी ले सकता है। तैंतीस दिनों में अब हर मास्टर भविश्य में एक मास्टर भगवान होगा। मास्टर में कोई भी बदलाव भविश्य के पैटर्न को प्रभावित करेगा। इतना ही नहीं इस लड़ाई में हान सेन की दुरघटना भी शामिल थी। वे यह भी देखना चाहते थे कि हान सेन कितनी दूर जा सकता है मंदिर के भगवान नेची फेन तियान में हान सेन को बड़ी दिल्चस्पी से देखा और खुद से कहा यहाँ आदमी फिर से सुधर गया है क्या वहाँ वहाँ कदम उठा सकता है और वास्तव में किन शियू का सामना कर सकता है और किन शियू जिसका उलेख मंदिर के मास्टर ने किया था इस समय भी इस लड़ाई को देख रहा है प्रमुक स्वर्क के नए मास्टर सभी इस लड़ाई पर ध्यान दे रहे हैं बहुत से मास्टर्स को यह नहीं पता कि ऐसा नहीं है कि उन्होंने मास्टर का पद जीत लिया है यह दुनिया हमेशा उनकी रहेगी जब तक हान सेन अंतिम पूंच वाले अगनी जानवर के सामने खड़े नहीं हुए जीन टैबलेट ने इतनी बड़ी हरकत की उन्हें तभी एहसास हुआ कि मास्टर को चुनौती भी दी जा सकती है और उन्हें गिराया भी जा सकता है अपनी क्षमताओं को अधिक आकना सीमा तोडने की दर अल्टिमेट टेलफायर बीस्ट नब्बे पांच से उपर पहुँच गया है हान सेन को अल्टिमेट टेलफायर बीस्ट को क्यों चुनौती देनी चाहिए एक भयानक प्राणी जो अल्टिमेट टेलफायर बीस्ट को जानता था ने एक आवाज निकाली जिसने पूरे क्षेत्र को चौंका दिया भले ही उसके पास नब्बेपांच से अधिक की सीमा तोडने की दर भी हो यह बेकार है वह अभी भी हारना सुनिश्चित है अल्टिमेट टेलफायर बीस्ट चीफ एंटियन का स्वामी है और यह चीफ एंटियन की शक्ती से धन्य एक अगनिप्रकार की सीमा तोडने वाला जानवर भी है फिर हान सेन ने इसे चुनोती देने की हिम्मत की वह अपनी मृत्यू की तलाश कर रहा है एक और भयानक प्राणी ने चू राज्य की भूमी से एक आवाज निकाली जिसने पूरे चू राज्य को हिला दिया यह सही है आकाश के शासक की गरिमा को भढ़काना बहुत आसान है मुझे डर है कि वह बच्चा पूरा शरीर भी नहीं छोड़ पाएगा शाही ब्रहमान के कई सीमा तोडने वाले जानवर बोल पड़े जब से वुवेई दावजू ने वुवेई दाव पैलेस की स्थापना की है तब से मनुष्य ने धीरे धीरे सामराज्य के ब्रहमान के प्रभुत्व पर कबजा कर लिया है और आनुवन्शिक प्रजातियों को हमेशा से ही उत्पीड तौर शोशित किया गया है अब जब की ब्रहमान में भारी बदलाव हो रहे है ज्यादा तर आत्माएं आनुवन्शिक प्रजातियों के कबजे में हैं जिससे आनुवन्शिक प्रजातिया एक छलांग आगे के विकास से गुजर रही है और मनुष्यों के साथ प्रतिस परधा करने के लिए एक फीकी गती है Ultimate Tailfire Beast और हान सेन के बीच की लड़ाई में उसी आनुवन्शिक प्रजाती के वे सीमा तोड़ने वाले जानवर स्वाभाविक रूप से Ultimate Tailfire Beast के लिए बोलने के लिए तयार है अपनी खुद की शक्तिशाली ताकत दिखाने के अलावा उनके पास मनुश्यों को चौकाने का विचार भी है हाला की मनुश्यों में असंतोष की आवाजे हैं लेकिन इस समय कोई भी हान सेन के लिए बोलने के लिए खड़ा नहीं हुआ किन राज्य के अधिकान्श लोग हान सेन को एक गद्दार मानते हैं और अन्य छे सामराज्यों के पास कोई नहीं है हान सेन की अच्छी छवी इसलिए उसके लिए खड़े होकर बोलना असंभव है फैंग फैमिली कैसल में केवल बहने फैंग फैफी और जाओ की बहने ही हान सेन के बारे में चिंतित थी जियान बुगु अभी भी हमेशा की तरह काम कर रहा था उस याड की देखभाल कर रहा था जहां हान सेन और बावे रहते थे जब उसने हान सेन को जीन समारक की छवी पर दिखाई देते देखा तो उसने अपना काम रोक दिया और शून्य में देखा परम पूंच वाले अगनी जानवर ने अपने पंक फैलाएं और अपना मुह चोडा किया लेकिन उसने लप्ते नहीं उगली इसके बजाए आग के असीम समुद्र की लप्ते उसके मुं में भर गई एक अंतहीन धारा में उसके शरीर में भर गई जानवर का शरीर जो मूल रूप से सिर्फ एक आग की पूंच थी उपर और नीचे जल गई आग के समुद्र की सांस के साथ उसके शरीर पर लप्ते और अधिक जोड़दार हो गई जैसे की एक विशाल ज्वाला जानवर एक चटान पर कदम रख रहा हो यहां तक की चटान भी उसके पैरों के नीचे पिघल गई ऐसा लगता है की वह लोहे के रस की तरह टपक रहा है और रह रहा है जैसा की आकाश के शासक से उमीद थी ची फेंटियन की शक्ती के आशिरवाद के तहट पूंच वाले अगनी जानवर की सीमा तोड़ने की दर एक बार फिर बढ़ गई है यहां द्रिशे देखकर किसी ने कहा दोंग वाले अगनी जानवर का शरीर लप्टों से भरा हुआ था और उसकी आखें मैगमा की तरह और भी गर्म थी उसने हान सेन को दबंगई से देखा और अपना मुँ खोलकर लप्टों का एक कौर बाहर थूग दिया लप्टों का वह कौर बेहत असाधारण है दोंग वाले अगनी जानवर के मुँ से निकलते ही इसने अगनी प्रणाली के नियमों से संबंधित ब्रहमांड में सभी ब्रहमांडिय ग्यर को तुरं सक्रिय कर दिया और अगनी की शक्ती से अन्य नियमों को बाहर कर दिया गया जिससे अगनी की एक पूर्ण नियम सीमा गांट बन गई, यह पूर्ण सीमा भंग करने वाली, शक्ती है जिसका उप्योग केवल 90 से अधिक की सीमा भंग दर वाले सीमा भंग करने वाले प्राणी ही कर सकते हैं, जो कि पूर्ण क्षेत्र के असीम रूप से करीब है, आस्मान से लप्ते गिर्ती देख सभी नियमों की जगह अगनी के नियम आ गए और लप्ते दुनिया की हर चीज को जलाने के लिए परियाप्त थी हान सेन का पीछे हटने का कोई इरादा नहीं था बरफीली मानस्पेशियों और जेड हड्यों की शक्ती ने सीमा को तोड़ दिया और रहस्य में बरफीले जेड पैटर्न उभरे जो बरफीले जेड के गोले में बदल गए हान सेन बावएर और दो पालतू जानवरों की रक्षा की सीमा तोडने की दर का केवल 60% इस तरह की लडाई में कोई रहस्य नहीं है लडाई को देखने वाले सीमा तोडने वाले में बदल सकता है और एक पूर्ण अवरोध के स्तर तक नहीं पहुँच सकता है वे सभी अपने दिलों में हसे ताकत का एक स्तर गायब है और पूंच वाले अगनी जानवर को ची फेंटियन की ताकत का आशीरवाद मिला है इस लडाई में कोई रहस्या नहीं है धमा का प्र अंथान सेन के संधनित बर्फ के जेट कवर को डुबो दिया और अंतहीन लप्टों ने पृत्वी को तबाह कर दिया पूरे स्कारलिट बर्निंग हेवन को एक ज्वलंत शुद्धिकरण में बदल दिया सब कुछ पिघला दिया ऐसी भयानक गती को देख कर हर कोई अपने दिलों में काम पुठा पूंच वाला अगनी जानवर अब आग की लप्टों के प्रभारी एक दिव्य जानवर की तरह है और यहां डर महसूस करने के लिए बेकाबू है ऐसा लगता है कि जब तक यहां इच्छुक है यहां असीम आपदाओं को नीचे ला सकता है और पूर असीम ज्वाला के शुद्धिकरण में बर्फ की रोशनी का एक टुकडा उभरा और एक पवित्र आकृती आग की लप्टों से बाहर निकली जहां भी आकृती चलती यहां तक की प्रतीत होता है कि जो लप्टे जलाई जा सकती थी वे जम जाती थी और टेंटेकल जैसी बर सीमा तोडने वाले जानवर चौक गए और अविश्वास में हान सेन को देखने लगे। साथ से अधिक की सीमा तोडने की दर की तुलना नब्बे से अधिक की तोडने की दर से की जाती है। और ऐसा लगता है कि वे परस पर निरोधक विशेश्टाए हैं। यहाँ वास्तव में अविश्वस्निय है कि वे पूँच वाले अगनी जानवर की लप्टों का विरोध कर सकते हैं। हाला कि सीमा तोडने की दर वास्तविक युद्ध शक्ती का प्रतिनिधित्व नहीं करती हैं। लेकिन स्तरों में अंतर है और यहाँ एक पारस पर एक सन्यम विशेश्टा है इसलिए इसे दूर करना मुश्किल है। पूँच वाले अगनी जानवर की पुतलिया भी सिकुड गई और गुस्से से भरी दहाड के नीचे पूरे स्कारलिट बर्निंग स्काई की लप्ते आस्मान छू गई जिससे हान सेन पर दबाव डालने वाली लप्ते और भी हिंसक और बेचैन हो गई। हान सेन अभी भी पवित्र, शुद्ध और स्पष्ट है जैसे कि वह दुनिया से संबंधित नहीं है। उसके शरीर पर बर्फ की जेड की शक्ती लप्तों से लड़ती है जिससे दो अलग-अलग दुनियाएं बनती हैं। हान सेन के सामने लप्तों ने प्रित्वी को घेर लिया एक मैगमा जवाला और हान सेन के पीछे बर्फ के क्रिस्टिल की एक जमी हुई सडक। एक स्तर के अंतर वाली दो शक्तियां अप्रत्याशित रूप से उपरी हाथ हासल नहीं कर सकी और वे थोड़ी। देर के लिए वहां गतिरोध में रही। दूर के ग्रह पर एक धातु का मंदिर जंगल और धारा के पास। चुपचाप खड़ा है। एक महिला धारा के किनारे पत्थर पर बैठी है। अपने कोमल पैरों को धारा में डाल कर आराम से पानी को लात मार रही है। नाले से कुछी दूर एक सफेद बालों वाला आदमी आग पर धीरे-धीरे। मचली भून रहा था। महिला ने अपनी थोड़ी को एक हाथ से टिकाया, थोड़ा उपर देखा, हान सेन को देखा। जो पूंच वाले अगनी जानवर से लड रहा था, अपने होटों को सिकोडते हुए बोली, क्या मूर्ख है, मुझे इस। स्तर तक गौंगहान सूत्र का अभ्यास करने में इतना समय लगा, सफेद बालो वाला आदमी मुस्कुराया और बोला, पुरुष शरीर, के साथ गौंगहान सूत्र की साधना करना, उसके लिए पहले से ही भाग्यशाली माना जाता है कि वह अपने शरीर, पर काट न सके। सफेद बालो वाला आदमी मुस्कुराया और कुछ नहीं बोला, वह महिला के मजबूत व्यक्तित्व से बहुत परिचित था, ऐसा नहीं, था कि वह वास्तव में हान सेन के प्रदर्शन से असंतुष्ट थी, लेकिन बस चाहती थी कि हान सेन बहतर, प्रदर्शन करें, क्या बेवकूफ है, उसने कितना बढ़िया गौांगान सूत्र इस्तिमाल किया है, एक छोटी सी लौ भी नहीं बुझाई, जा सकती, यहां वाकई मुझे शर्मिंदा कर रहा है, महिला ने अपने होटों को सिकोड कर फिर से शिकायत की, लेकिन उसकी आखे सिकुड गई, ऐ ऐसा लगता है कि वह थोड़ी मुस्कुराई है, सफेद बालों वाले आदमी ने कहा, अगर तूम, सच में असंतुष्ठ हो, तो तूम उसे सिखा सकती हो, ताकि वह जान सके कि असली गौांगान सूत्र क्या है, महिला ने अपना सिर हिलाया और सुनकर आ भरिया, इसे भूल पानी बहुत गंडा है, इसलिए चलो इसे मिलाना, बंद कर दे, सफेद बालों वाला आदमी मुस्कुराया और कुछ नहीं कहा, लेकिन उसने महिला को ग्रिल्ड मचली थमा दी, महिला ने ग्रिल्ड मचली ली और एक निवाला खाया, लेकिन उसने अभी भी हान सेन को अभ्यास थोड़ा अजीब है, यह मेरे से अलग है, थोड़ा अंतर, एक नया तरीका है, और मुझे नहीं पता कि जब वह सीमा तक अभ्यास कर लेगा, तो क्या खास होगा, एक ही आनुवंशिक तकनीक, अलग-अलग लोग इसका अभ्यास करते हैं, इसमें अंतर होगा, प परिनामों का अलग होना सामान्य है, सफेद बालों वाले आदमी ने कहा, तु मुझे बताओ, अगर वह और मैं दोनों चरम पर अभ्यास करते हैं, तो किसका गौांगन सूत्र अधिक मजबूत है, महिला ने दिल्चस्पी से, सफेद बालों वाले आदमी को देखा और पू उसका चहरा इमान्दारी से भरा हुआ था, महिला ने एक कट बनाया, और जब उसने कुछ नहीं कहा, तो उसने फिर से पूछा, मुझे इमान्दारी से जवाब दो, लापरवाही मत करो, सफेद बालों वाले आदमी ने, मुस्कुराते हुए कहा, मैं सच कह रहा हूँ अगर आप गौांगन की शुद्ध शक्ती के बारे में बात करते हैं, तो आप स्वाभाविक रूप से बहतर हैं, लेकिन अगर यह दिल्चस्प है, तो मुझे लगता है कि गौांगन सूत्र का, उसका अनुकूलित संसकरण अधिक दिल्चस्प है, दिल्चस्प, महिला ने अंगिनत संभावनाएं हैं, लोग एक नजर में इसे नहीं समझ सकते, उन्हें अग्यात की खोच करने की उम्मीद है, सफेद बालों वाले व्यक्ती ने अपनी आखों में चमक के साथ यहां कहा, यह इस तरह है, जैसे ही सफेद बालों वाले व्यक्ती ने बोलना समाप्त क उसने चीफ एंटियन की समान रूप, से मेल खाने वाली स्थिती में बदलाव देखा, हान सेन के शरीर पर बर्फ के जेड की शक्ती अचानक सिकुड गई, और बाहर रखी गई बर्फ के जेड की ढाल भी उसी के अनुसार सिकुड गई, संतुलित स्थिती तूट गई, और अशांत लपते तुरंथ नीचे गिर गई, हान सेन की पवित्र आकरिती को फिर से डुबो दिया, लडाई को देखने, वाले सभी जातियों के जीव हैरान रहे गए, यह सोचकर की टेलफायर बीस्ट का उपरी हाथ था और उसने हान, सेन को हरा दिया, सीमा तोडने वाले ज सूरत भाव थे, अगर जीन यूनिवर्स द्वारा पहचाने जाने वाले सबसे मजबूत भी हार गए, तो उन्हें जटका बहुत बड़ा होगा, सानमो और बावेर, क्या वे ठीक हैं, किन बाई भी चिंतित दिख रहे थे, कृप्या, इसका पहला डोमेन नाम याद रखें साहित्य संग्रहालय के मोबाईल संसकरन की वेबसाइट, एम, जब सभी की भावनाएं अलग थी, तो उन्होंने फिर से एक बदलाव देखा, लप्टो के समुद्र में एक भमवर अप्रत्याशित, रूप से प्रकट हुआ, और लप्टो का एक बड़ाक्षेत्र भमवर मे घुस गया, जल्द ही, सभी ने भमवर में, हान सेन की पवित्र आकरिती देखी, लेकिन यह उनके विश्वास से थोड़ा अलग था, हान सेन ज्वाला शक्ती से पिघल, नहीं गया था, लेकिन बहुत अजीब हो गया था, उसका शरीर अभी भी बर्फ जैसी धाल से सुरक् सामान्य है, अशांत ज्वाला शंक, के छिद्र में घुस गई, शंक के अंदर सरपिल संगचना के साथ बह रही थी, और यहा हान सेन के, शरीर के चारो और चक्कर लगा रहे अगनी ड्रेगन की एक श्रिंखला की तरह लग रहा था, लप्टो की शक्ती, लगातार अंदर आ रही थी, जिससे ढाल में ज्वाला भंवर तेजी से और तेजी से बह रही थी, प्रवा के, दौरान ज्वाला को बर्फ जेड की शक्ती द्वारा दबाया और नियंतरित किया गया था, और मात्रा को और अधिक संकुचित किया गया था, जिसससे एक अजीब भंवर बन गया था. सभी लप्ते शंक के आकार की ढाल में लगातार घूम रही हैं और वास्तव में हान सेन के शरीर के करीब नहीं आ सकती हैं. मैं देखता हूं कि तुम कितना पकड सकते हो यह द्रिशे देख कर उंच वाले अगनी जानवर ने रुखने का इरादा नहीं किया, बलकि इसके बजाए. उपहास किया, जिससे लप्ते हान सेन की और और भी हिंसक रूप से बढ़ने लगी. चीफ एंटियन के पास सब कुछ नहीं था, लेकिन लप्तों की कमी नहीं थी, जो सीधे हान सेन की शंक धाल को विस्फोट कर सकती. थी. पारदर्शी शंक धाल के अंदर अधिक से अधिक लप्ते हैं, जो पूरे शंक को लाल रंग में बदल देती हैं, जैसे कि लाल क्रिस्टल से उकेरा गया हो. अंदर की लप्ते लाल और गर्म हैं, और पहले से ही सुनहरे और सफेद हो गए हैं, जिससे लोग बहुत खुश हैं. मुझे चिंता है कि धाल कभी भी तो से पिघल सकती है. हान सेन की अभिव्यक्ती बिलकुल नहीं बदली. वर्तमान स्थिती खतरनाक लगती है, लेकिन यहां वास्तव में उतनी. खतरनाक नहीं है जितनी बाहरी लोग सोचते हैं. उन्होंने शंक के अंदर कई अलग-अलग पाइपों को विभाजित करने के लिए. सफेद भेड परी की खोखली संगचना का उप्योग किया. ऐसा लगता है कि अंदर केवल एक ही ज्वाला घूम रही है, लेकिन वास्तव में इसे कई ज्वालाओं में विभाजित किया गया है. यहां घूमते हुए इसे संपीडित करता है. बेशक यहां केवल पहला कदम है. हान सेन वास्तव में जो करना चाहता है, वह इन ज्वालाओं को नियंतरित नहीं करना. ए? जब पूरा शंख धाल बैंगनी और सफेद हो गया, तो हान सेन की आखों में एक थंडी रोशनी चमक. उठी और उसने अपना हात बढ़ाया, और शंख धाल अचानक उपर उठ गई, हवा में छोटी और छोटी होती गई, और अंत में एक प्रक्षेपय के आकार में बदल गई छोटा शंख हान सेन के हाथों में गिर गया. छोटे, शंख के अंदर की ज्वाला को अत्यदिक उच्च सांद्रता में संपीडित किया गया है. हान सेन ने पूँच वा उठ वाले अगनी जानवर की और उच्चाला. उठ वाले अगनी जानवर ने स्वाभाविक रूप से शंख में भयानक ज्वाला शक्ती को महसूस किया, लेकिन वह डरा नहीं, और एक व्यंग्यात्मक लहजे में कहा, तुम मुझे हराने के लिए मेरी शक्ती का उप्योग क करने के. लिए बहुत भोले हो, भले ही तुम ज्वाला की शक्ती को सीमा तक दबा दो, लेकिन जब तक यह ज्वाला की शक्ती है, तुम्हें मेरे सामने जुकना होगा, चाहे वह कितनी भी शक्तिशाली क्यों न हो, यह मुझे आधा अंक, भी नुकसान नहीं पहुचाएग तुमने ऐसा करके मेरी मदद की है, इतनी उच्च तीवरता वाली संपीडित ज्वाला तुम्हें सीधे मारने, के लिए परियाप्त है, जैसे ही उसने ऐसा कहा, उच्वाले अगनी जानवर ने एक भयानक ज्वलन तीर फैंका, जिसका लक्ष शंक को कुचलना था, अंदर बहने वाली संपीडित ज्वालाओं को छोड़ना था, ज्वालाओं को इसके द्वारा उप्योग करने देना था, और एक पलटवार के साथ हान सेन को जलाकर मार डालना था, अशिक्षित होना भयानक है, मजबूत अंगो और, सरल दिमाग वाला मूर्क, हान सेन ने पूच ज्वाले अगनी जानवर को ठंडे पन से देखा, और हिला नहीं, धमाका, ज्वलन्त, तीर सीधे शंक पर लगा, और बाहरी ज्वलन्त तीर और आंतरिक ज्वाला की परस पर क्रिया के तहत, शंक तुरंत फट, गया, और अंदर की बैंगनी स्वेद ज्वाला एक पल में भ धिर गए, मनुष्य इतने भोले हैं, वे वास्तव में पूंच की आग को मारने के लिए संपीडित लप्टों का उप्योग करना चाते हैं, क्या वह नहीं जानता की, ची फेंटियन के शासक के, रूप में पूंच की आग का जानवर आग का देवता है, और कोई भी लो उसे नुकसान नहीं पहुचा सकती, है, जानवर ने तिरसकार पूर्वक कहा, कई शक्तिशाली प्राणियों को लगा की हान सेन का कदम शायद गलत था, स्कारलेट बर्निंग, लौड का सामना करते हुए, ज्वाला का हमला बिलकुल भी बेकार था, संपीडित ज्वाला बहुत अस्थिर थी, इसने केवल एक, पल में अद्वितिय भयानक शक्ति जारी की, और फिर जल्दी से फैल गई, जब बैंगनी स्वेद ज्वाला शान्त हुई, तो सभी ने आखिरकार युद्ध के मैदान की स्थिती देखी, हान सेन अभी भी सुरक्षित खड़ा था, उसने ब अप्टों को उसमें निर्देशित कर, रही थी और घूम रही थी, जिससे विस्फोटक बल का अधिकांश प्रभाव दूर हो गया, हाला की पूंच वाला अगनी जान्वर, भी हवा में खड़ा था, लेकिन उसके शरीर में छेद हो गय थे, मैगमा जैसा जान्वर का खून बह रहा, था, और यहां तक की उसकी एक आख भी छेदी हुई थी, यह कैसे संभव है, कई भयानक जीवों ने, अविश्वास के भाव दिखाए, हाला की तांग जहनलियू ने हस्ते हुए कहा, वे सीमा तोडने वाले वास्तव में है रशिक्षित, क्या वे, गोलियों का इ बलकि उर्जा द्वारा संचालित, पदार्थ है, उंच वाले अगनी जानवर पर मैगमा जैसा रक्त बह गया, और यह एक और तूफान बनाने के लिए, आकाश में दहाडने लगा, लेकिन जैसे ही यह दहाडने लगा, इसका पूरा शरीर अचानक धह गया, और इसके पू पूंच वाले अगनी जानवर का विशाल शरीर नीचे गिर गया, उबलते मैगमा समुद्र में धंस गया, और धीरे धीरे डूब गया, जब कई भयानक जीव चकित थे, तो प्रकाश की, एक धारा मैगमा से उड़ी और जल्दी से हान सेन के सामने आ गई, यह एक रहस्य मे अभिशा पैटर्न था, जो मूल रूप से पूंच वाले अगनी जानवर के माथे पर छपा था, जो ची फेन का प्रतिनिधित्व करता था, स्वर्ग की इच्छा स्वर्ग के शासक का संकेत है, अब जब यहा हान सेन के पास आया, तो कोई भी, जानता है कि क्या हुआ, हान स सेन ने ची फेन तियान के नए गुरू के रूप में पूंच वाले अगनी, जानवर की जगा लेली है, सीमा तोडने वाले अंतिम पूंच वाले अगनी जानवर का शिकार करना और सीमा तोडने, वाले जीन को खोजना, उसी समय हान सेन के दिमाग में एक सूचना गूंजी, हान सेन ने अपने सामने आकाश के शासक की छाप को देखा, अपनी हतेली को फैलाया और छाप तुरंद उसकी हतेली में गिर गई, जैसे की वह उसकी हतेली की तवचा में समा गई हो यह सब हो जाने के बाद, पूरी लाल रंग की जलती, हुई लो आग की लप्टों में बदल गई, लेकिन हान सेन को कोई चोट नहीं लगी, ऐसा लग रहा था, कि स्वर्ग और पृत्वी के बीच आतिशबाजी खिल रही थी, जो आग के नए स्वामी के जन का जश्न मना रही थी, जीन टैबलेट पर छवी वही समाप्थ हो गई, और आकाश के शासक की रैंकिंग फिर से दिखाई दी, पंद्रहवे स्वर्ग पर लिखावट अभी भी चमक रही थी, लेकिन पूंच वाले अगनी जानवर का नाम अब वहा नहीं था, पंद्रहवे स्वर्ग का शासक हान सेन शब्दों की यह पंक्ती ब्रहमान के पक्ष और विपक्ष को दरशाती है, जो अंगिनत प्रानियों का ध्यान आकरशित करती है, और जीन ब्रहमान में कई जातियों के प्रानी बहुत खुश होते हैं अन्त में जीन ब्रहमान के एक प्राणी ने मास्टर की स्थिती पर कबजा कर लिया और यह उस प्राणी को मार कर प्राप्त किया गया जो पहले से ही मास्टर बन चुका था जिसने जीन ब्रहमान में सभी जातियों की आत्माओं को उपर उठा दिया. यहाँ वास्तव में एक दरावना आदमी है इसकी सीमा तोडने की दर केवल साथ है और इसे केवल कुछ तरीकों का उप्योग करके आसानी से मारा जा सकता है अधिक सीमा तोडने वाले प्राणियों में बहुत जटिल भावनाय होती है हान सेन की लडाई ने कई कमजोर सीमा तोडने वालों को कमजोर के साथ मजबूत को हराने की उमीद दी लेकिन अगर वे हान सेन के स्तर को प्राप्ट करना चाते हैं तो वे केवल नकल पर भरोसा नहीं कर सकते हान सेन ने टेलफायर बीस्ट के फटे हुए शरीर को खोद कर निकाला हाला कि पूरे शरीर पर घाव थे फिर भी यह जेड की तरह क्रिस्टल की तरह साफ था मास और हड्या लाल गर्म लोहे की तरह थी जो इसकी मजबूत काया को दर्शाती थी सीमा तोडने वाले जीन को खोदने के बाद बची हुई लाशों को लापरवाही से छोटी उडने वाली मचली और बिल्ली के बच्चे को फैंक दिया गया जिन्होंने सीधे सीमा तोडने वाले जीन को निगल लिया पूंच वाला अगनी जानवर 95% से अधिक की सीमा तोडने की दर के साथ सीमा तोडने वाला जानवर होने के योग्य है इसने हान सेन के सीमा तोडने वाले जीन को अचानक आठंग बढ़ा दिया और फसल काफी सम्रिद थी बाओर यह तुम्हारे लिए है हान सेन बाओर को एक ऐसी जगा ले गया जहां कोई नहीं था और चीफ एंटियन के गुरू के रूप मैं अपनी स्थिती का उप्योग चीफ एंटियन के नियोमों को अवरुद करने के लिए किया और फिर उसने पाया की लौकी के बीज बाओर को दिये गए थे बाओर ने हान सेन के हाथ में लौकी के बीज को बड़ी बड़ी आखों से देखा और संदेह से पूछा पिताजी यह क्या है मुझे यह जाना फचाना एहसास क्यों हो रहा है मुझे यह यह लौकी की बेल पर लौकी में मिला था तुम भी लौकी से ही निकले हो शायद इसका तुम से कुछ लेना देना हो हान से ने बाउर को शेनलुआन के राश्ट्रपती के बारे में नहीं बताया अब जबकि शेनलुआन के राश्ट्रपती की बची हुई आत्मा गायब हो गई है बावर को यह बताना उसे और भी ज्यादा दुखी कर देगा, इसलिए बहतर है कि इसे न कहा जाए धन्यवाद पिताजी, बाव ने खुशी-खुशी लौकी के बीज ले लिए हान सेन के, हाथों में मौजूद साधारन लौकी के बीज बावर के हाथों में तुरंट अजीब तरह से बदल गए बीज जीवित हो, गए, अंकुरित हुए और तेजी से बढ़े, और जल्द ही लौकी की बेल में बदल गए, और बावर की ओर उलज गए हान सेन ने हस्तक्षिप नहीं किया लेकिन बस किनारे से देखते रहे अगर लौकी की बेल बाउर को कोई नुकसान पहुचाती तो वह तुरंट उसे नश्ट कर देता दूसरी और बाउर के चहरे पर एक खुशी का भाव था लौकी की बेल को अपने शरीर के चारो और लिपता हुआ देख रही थी लौकी की बेल लगातार अंकुरित होती रही और मून्चे विक्सित करती रही खुद को एक जीवित चीज की तरह बुनती रही और जल्द ही एक रतन कवच में बदल गई जिसे बावर ने पहना बेटे का शरीर जब बेल का कवच पूरा हो गया तो लौकी की बेल मुर्जाने लगी और पत्तियां धूल की तरह गिरने लगी और हरी बेले धीरे धीरे सूखे रंग में बदल गई पीले से भूरे और फिर भूरे से भूरे काले रंग में जब रतन कवच पूरी तरह से बदलना बंध हो गया तो यहाँ पहले से ही एक ग्रे रतन कवच में बदल गया था जिसने बस बावर के छोटे शरीर को इसमें लपेटा था यहाँ अनोखा और उत्तम लग रहा था और यहाँ वास्तव में दर्जी द्वारा बनाया गया था बावर ने कुछ बार हिलने की कोशिश की और रतन कवच का उसकी शारिरिक गतिविधियों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा यहाँ बहुत हलका और निपुन था यहाँ रतन कवच इतना दिल्चस्प है मुझे लगता है जैसे मैं इसके विचार सुन सकता हूँ बावर ने यहाँ कहते हुए अपना हाथ बढ़ाया और रतन कवच उसके हाथ की ओर तैर गया और इसे जल्दी से रतन में बुना गया हथोडा बावर लगातार बदलती रही और रतन कवच उसके मन के अनुसार चाकू बंदूक, तलवार, चाबुक और अन्य चीजों में बदलता रहा यहाँ तक की गैटलिंग भी इससे बदल सकता था और हान सेन अवाक रह गया बावर, बस इधर उधर मत खेलो चलो देखते हैं कि क्या इस चीज में वास्तव में शक्ती है, हान सेन ने बावर से कहा वह बेल कवच से कोई विशेश रूप से मजबूत शक्ती महसूस नहीं कर सका, लेकिन उसे लगा कि यह कुछ हद तक काले क्रिस्टल कवच की आभा के समान था लेकिन यह कुछ हद तक अलग था और उसे नहीं पता था कि इसमें किस तरह की शक्ती होगी हाला की, चुंकि इसे राश्ट्रपती शेन लुआन ने अपनी बेटी को छोड़ा था, इसलिए यहाँ असाधारण होना चाहिए हान सेन यहाँ जानने के लिए इंतजार नहीं कर सकता था कि रतन कवच कितना शक्तिशाली था बावेर ने कुछ देर सोचा, रतन कवच को एक बड़े रतन हथोडे में बदल दिया और उसे बगल में एक बड़ी चटाण पर पटक दिया धमाका, रतन हथोडे ने चटाण पर जोड़दार आवाज करते हुए प्रहार किया और हान सेन की आखे चौड़ी हो गई उसकी चौड़ी आखे रतन हथोडे की महान शक्ती के कारण नहीं थी चट्टान बिलकुल भी नहीं तूटी इसके बजाए रतन हथोडा वापस उचला और बावेर के अपने सिर पर लगा जब वहाँ जमीन पर गिरा तो उसका छोटा सिर उसके शरीर के साथ कुछ बार हिल गया थोड़ा चक्कर आ रहा था मैं जा रहा हूँ चेर्मेन शेनलुआन एक मूर्ख है आपने अपनी बेटी के लिए ऐसी चीज क्यों छोड़ी हान से ना तो हान सका और नहीं रो सका हाला कि वह यह भी जानता था कि इसमें कुछ गड़बड होनी चाहिए और शेनलुआन के अध्यक्ष के लिए अपनी बेटी को बेकार चीजों से धोका देना असंभव था बावेर ने अपना सिर हिलाया गुसे से उठा और रतन हथोड़ा फिर से उठाया और इसे पहले वाले पत्थर की और और अधिक बल से पटक दिया केवल एक धमाका हुआ लेकिन पत्थर को अभी भी कोई नुकसान नहीं हुआ था लेकिन रतन हतोडा बाउर के हाथ से उड़कर दूर जमीन पर जा गिरा रुखने से पहले यह कई बार उचला हान सेन और बाउर दंग रह गए यह पहली बार था जब उन्होंने ऐसा बेकार हतियार देखा था बाउर की ताकत के साथ एक साधारण फैंटी तलवार भी उस पत्थर को काटने के लिए परियाप्त थी लेकिन रतन हतोडा उस पर कोई निशान नहीं छोड़ पाया हार मानने को तयार नहीं बाउर ने रतन हतोडा वापस बुलाया इसे चाकू, तलवार, बंदूक, कांटे और अन्या हतियारों में बदल दिया उन्हें एक-एक करके परखा और परिणाम सभी थेवही दाशी इसे नुकसान नहीं पहुचा सकती यहां क्या हो रहा है हान सेन जानता था कि शायद बाउर को इसका असली उप्योग नहीं पता था इसलिए वहां बाउर को पहले इसे दूर रखने दे सकता था और बाद मैं धीरे-धीरे इसका अध्यान कर सकता था बाउर ने गुसे में बेंत को जमीन पर फैंक दिया लेकिन बेंत फिर से उलज गई, रतन कवच में बदल गई और बाउर के शरीर को लपेट लिया बाउर, वापस जाओ और पहले इसके बारे में बात करू मेरी सहमती के बिना, तुम्हें अगली बार तैतीस दिनों के लिए प्रवेश की अनुमती नहीं है, हान सेन ने बाउर, बिल्ली का बच्चा और उडने वाली बिल्ली को उठाया और उन्हें तैतीस दिनों के लिए बाहर भेजने वाला था वह अब चीफ एंटियन का शासक है वह लोगों को चीफ एंटियन में स्वतंत्र रूप से अंदर और बाहर ला सकता है और वह खुद भी जा सकता है लेकिन हान सेन के जाने से पहले उसने अचानक चीफ एंटियन पर एक भयानक आभा उतरती हुई महसूस की और नरग जैसी दमनकारी शक्ती ने तुरंत पूरे चीफ एंटियन को भर दिया हान सेन का चेहरा अचानक बदल गया हाला कि उसने नहीं देखा था कि वह कौन था, उसने ऐसा भयानक दबाव कुछ बार नहीं देखा था ऐसी ताकत वाले लोग निश्चित रूप से साधारन चरित्र नहीं होते लेकिन जब हान सेन ने स्पष्ट रूप से देखा कि कौन आ रहा है तो उसकी अभिव्यक्ती बदल गई और इसे बहुत बदसूरत भी कहा जा सकता है आसमान से सुनहरी रोशनी की एक किरन गिर्टी हुई दिखाई दी और एक सफेद सफेद पोशाक में गोरी लड़की धिरे-धिरे एक परी की तरह उतरी जैसे देवताओं की दुनिया से एक पवित्र देवी उतर रही हो हान सेन ने एक नजर में उसे पहचान लिया यह गोरी वानर थी लेकिन उसने पहले ही वानर को काले बालों वाली अवस्था में बदल दिया था, अब वह फिर से गोरी क्यों है? गोरी वानर की ठंडी आखों को देखकर, हान सेन को पता था कि वह फिर से मुसीबत में है किन्शिव कमीने ने वानर को फिर से इस थंडी हत्या मशीन में बदल दिया क्या वहां नहीं समझता की काले बालो वाली वानर खुश है हान सेन को पता था कि किन शियों ने ऐसा किया होगा वानर फिर से सुनहरे बालों की ओर मुड़ गई और अपने दिल में बहुत नाराज होने से नहीं बच सकी लगभग उसी समय हान सेन के दिल में भी एक अशुक चेतावनी का संकेत था मिस्टर बाई ने हिसाब लगाया है कि मेरे तैतीस दिनों में कोई विपत्ती आनी चाहिए और यहां विपत्ती वानर पर नहीं आनी चाहिए है न गोरी वानर के चहरे पर कोई भाव नहीं है उसकी आखे थंडी और खाली है और जब वह हान सेन को देखती है तो उसका ध्यान उस पर नहीं लगता वानर हान सेन ने धीरे से पुकारा लेकिन वानर के भावहीन चहरे को देख कर वह समझ गया कि गोरी वानर उससे उतनी जुड़ी नहीं थी जितनी काले बालों वाली वानर वानर के शरीर पर सुनहरी लप्टे उठीन और उसके सुनहरे बाल तुरंत खड़े हो गए एक पल में वा एक देवदूद देवी से एक भयानक चुड़ेल में बदल गई हान सेन का दिल धड़क उठा इस बार गोरी वानर पहले से थोड़ी अलग लग रही थी हाला कि उसकी शक्ती अभी भी ईश्वर विरोधी आत्मा शरीर में थी हान सेन उसे उसके ईश्वर विरोधी आत्मा शरीर में थोड़ा महसूस कर सकता था काले क्रिस्टल कवच से परिचित शक्ती का एक निशान आ रहा था वानर ने हान सेन को घूरा और धीरे-धीरे अपनी बाह को उठाया जैसे कि वह न्याय की तलवार हो और सीधे हान सेन पर वार किया उसकी बाह से एक सुनहरी लौ निकली और एक ब्लेड में बदल गई जब इसे काटा गया तो यह स्वर्ख से एक सुनहरी सजा की तरह था इसने एक पल में सभी नियमों और प्रतिबंधों को काट दिया और सीधे हान सेन के सिर के उपर गिर गया हान सेन ने इंच हुई तलवार निकाली और उसी समय एलियनाइजड बैटल बॉड़ी को चालू कर दिया इंच हुई तलवार का ब्लेड वानर की सुनहरी रोशनी से टकराया और एक भयानक शौक वेव तुरंत भड़क उठी कुनुई तलवार को पकड़े हुए हान सेन ने जमीन पर सैकडो मील लंबी एक खाई खीची और उसकी अभिव्यक्ती थोड़ी बदल गई वानर किन शियू ने तुम्हारे साथ क्या किया वह स्पष्ट रूप से महसूस कर सकता था कि वानर का वार न केवल एंटिगॉड स्पिरिट बॉड़ी की शक्ती थी बलकि काले क्रिस्टिल कवच से प्राप्त शक्ती भी थी काले क्रिस्टिल कवच की शक्ती के साथ वानर हालां की भगवान विरोधी आत्मा शरीर ने सीमा को नहीं तोड़ा, लेकिन यह सामान्य सीमा तोड़ने वाले प्राणियों की तुल्ना में अधिक भयानक युद्ध शक्ती के साथ फट गया भले ही सिर और पूंच वाला अगनी जानवर पुनर जीवित हो जाए, लेकिन यह इस स्लैश की शक्ती को रोकने में सक्षम नहीं हो सकता है वानर चुप था और एक फ्लैश में वह एक हत्या मशीन की तरह हान सेन के पास आया और फिर से हान सेन की ओर वार किया हान सेन ने अपनी पूरी ताकत के साथ अलक्तलग युद्ध शरीर की शक्ती को विस्फोट कर दिया और उसके हाथ में इंचैश तलवार फट गई उसने वानर से गतिरोध तक लड़ने की पूरी कोशिश की वानर लगभक सहज ग्यान से लड़ रहा और यह लड़ाई का तरीका हान सेन की लड़ाई के तरीके से बहुत मिलता जुलता है जो उसकी अपनी प्रतिक्रिया की सीमा को पार करता है और कोई भी इसका फाइदा नहीं उठा सकता है दोनों पक्षों ने एक पल में प्रतिक्रिया की बिना दिमाग से सोचे समझे जियान गौंग और जिन गौंग लडाई में फटते रहे उसी तकनीक से हान सेन की ताकत वानर जितनी मजबूत नहीं है और उसे नुकसान में रखा गया है हाला की हान सेन के कौशल वानर से बहतर है विभिन्न कौशल का उप्योग करके उन्होंने एक अजे स्थिती बनाए रखी है लेकिन हान सेन स्पष्ट रूप से महसूस कर सकते हैं कि युद्ध के दौरान वानर की ताकत अभी भी बदल रही है मजबूत उसका पूरा शरीर सुनेरे पवित्र तेज में नहाया हुआ लग रहा था उसके दिव्य शरीर का हर इंच दिव्य तेज बिखेर रहा था ऐसा लग रहा था कि शक्ती का हर तक्राव उसके शरीर को और अधिक तेजस्वी बना सकता है और जितना अधिक वह लड़ती, उतनी ही मजबूत होती जाती किन शिव ने उसके साथ क्या किया? उसके पास काले क्रिस्टल कवच की शक्ती क्यों है? हान सेन ने भौहे सिकोडी अपने इस्तमाल के लिए शक्ती जब हान सेन के पास पहले ब्लैक क्रिस्टल कवच था तो वह केवल एलियन प्रजातियों के विकास को बढ़ावा देने के लिए ब्लैक क्रिस्टल कवच की शक्ती का उप्योग कर सकता था लेकिन एक बात अजीब है ब्लैक क्रिस्टल कवच की शक्ती एलियन प्राणियों एलियन प्रजातियों और आनुवन्शिक प्रजातियों के लिए प्रभावी लगती है, लेकिन केवल मनुश्यों पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है भले ही हान सेन ने इसे निगल लिया हो, लेकिन इसकी शक्ती हान सेन को विक्सित होने में मदद नहीं कर पाएगी इसका एक मात्र लाब हान सेन को जीन स्टोरी का अभ्यास करने में मदद करना था, बस इतना ही अगर Black Crystal कवच वास्तव में अराजकता के नेता के पास है तो किन शीव Black Crystal कवच का उप्योग करने में सक्षम क्यों है? क्या वह मानव पूरवज है जिसे अराजकता के नेता ने कहा था हान सेंड हैरान? था? कब? हान सेन ने वानर के हाथ के वार को फिर से रोक दिया और शून्य में पीछे हट गया इंचग्रे तलवार पकड़े हुए हाथ थोड़ा काम प्रहा था प्रभाव से उत्पन्बल बहुत मजबूत था लडाई के कुछ ही मिंटों में वानर की ताकत लगभग दोगुनी हो गई और यहां अभी भी बढ़ रही है बावेर पहले जाकर मेरा इंतजार करो हान सेन ने बावेर को बाहर फैंक दिया उसे अपनी पूरी ताकत से लड़ना था नहीं तो आज तबाही मच सकती थी बावेर को हान सेन ने दूर फैंक दिया और छोटी उड़ने वाली मचली और बिल्ली के बच्चे के साथ दूर चला गया बावेर बड़ी हुई छोटी उड़ने वाली मचली की पीट पर सवार होकर बिल्ली के बच्चे के साथ लड़ाई देखता रहा हान सेन ने दोनों हाथों में कुनुई तलवार पकड़ी हुई थी उसकी आखे रोशनी से भरी हुई थी और पूरी दुनिया उसकी आखों में कणों की तरह बन गई थी साथ ही उसने तलवार को चाकू की तरह इस्तमाल करके आस्मान के नीचे तलवार की तक्नीक को काट दिया आस्मान के नीचे चाकू और वस्तुए सभी शत्रंज के मोहरे हैं हान सेन ने अपनी प्रतिक्रिया से लड़ना छोड़ दिया उसका दिमाग बेथाशा डौड रहा था तलवार और अमनुष्य मनुष्य और प्रित्वी प्रित्वी और आकाश सब एक पूरे हैं लोग खेल में हैं खुद को शुरुआती बिंदु के रूप में उप्योग करते हुए पूरी स्थिती में बदलावों को प्रभावित करते हैं हान सेन के चाकू कौशल अव्यवस्थित लग रहे थे पहला चाकू वानर के महत्वपूर्ण अंगो पर निशाना नहीं लगा रहा था और कई चलती हुई प्रक्षेपवक्र थोड़े असपश्ट लग रहे थे आम लोग केवल यही सोचेंगे कि हान सेन खिलवाड कर रहा है हाला कि यह कृपान तकनीक किन शिव की नजर में आ गई जो 33 दिन से अधिक की थी और किन शिव ने हलके से कहा यह एक बहुत ही दिलचस्प कृपान तकनीक है लेकिन इस तरह की कृपान तकनीक केवल कुछ समय तक ही विरोध कर सकती है लेकिन वान वान को हराना असंभव है बेटा, वानर के लिए यह सबसे अच्छा होगा कि वह अपने हाथों से इस शिकायत को सुलझा ले बोलते समय किन शिव वानर के बाएं हाथ पर नजर डालने से खुद को रोक नहीं पाई उसके बाएं हाथ की छोटी उंगली पर उसने काले क्रिस्टिल की तरह नकाशिदार अंगूठी पहनी हुई थी जो एक हलकी और गहरी चमक बिखेर रही थी हान सेन के हाथ में इंच भर की तलवारे एक दूसरे पर चड़ी हुई थी उसे नहीं पता था कि उसने कितनी तलवारे काट दी थी वह अचानत पीछे हड़ गया युद्ध के घेरे को छोड़ दिया और तलवार को दोनों हाथों से पकड़ कर आगे की और वार किया धमाका पूरे ची फेंतियान में आग की लपते फैल गई और अंगिनत फेंतियान ली यान जलकर ज्वाला के चाकूओं में बदल गए और वानर की और उनमत होकर वार करने लगे वानर की आखे स्थिर थी और उसके शरीर पर सुनहरी चमक बढ़ गई और उसकी और वार करने वाले सभी ज्वाला के चाकू सुनहरी रोशनी से वाशपी कृत हो गए यह सिर्फ इतना है कि बहुत सारे ज्वाला के चाकू है जैसे स्वर्ग और पृत्वी के बीच आग की एक नदी लगातार वानर की और लुढक रही है और नश्ट हो चुके ज्वाला के चाकू जल्दी से फिर से आकार ले लेते हैं जिससे ज्यांग वानर की अंतहीन मौत हो जाती है आकाश के नीचे हान सेन की तलवार की तकनीक का इस्तिमाल सीमा तक किया गया है और उसने ची फेंटियन के शासक के रूप में अपने अधिकार का भी सीमा तक इस्तिमाल किया है अंतहीन ज्वलन तलवार नदी बेथाशा कट रही थी नदी का मध्य भाग धीरे-धीरे घिस रहा था और उसके शरीर पर सुनहरी रोशनी धीरे-धीरे मंद पड़ रही थी यहाँ देखकर कि वानर के शरीर पर सुनहरी रोशनी धीरे-धीरे कमजोर हो रही थी और ज्वाला चाकू नदी अधिक से अधिक भयंकर होती जा रही थी हान सेन के चहरे पर कोई सकारात्मक बदलाव नहीं आया आज उसे हमेशा अपने दिल में थोड़ी बेचेनी महसूस होती थी लेकिन उसे नहीं पता था कि बेचेनी कहां से आई थी क्लिक करें क्रिपान उर्जा की एक लोवानर के शरीर पर सुनहरी रोशनी को तोड़ती हुई और वानर के कंधे पर कट गई प्रिय प्रवेश करने और एक अच्छी समीक्षा देने के लिए क्लिक करें जितना अधिक स्कोर उतनी ही तेजी से अपडेट ऐसा कहा जाता है कि जिनोंने नया पूरा स्कोर दिया उन्हें अंत में एक सुन्दर पतनी मिली मोबाइल स्टेशन अपग्रेड पते का नया संसकरन देटा और बुकमार कम्प्यूटर स्टेशन के साथ सिंक्रनाईज किये गए है कोई विज्यापन नहीं ताजा पढ़ना खून फूट पड़ा और वानर के दैविय शरीर पर खून का एक पतला धबबा लग गया इसके बाद प्रचंड ज्वाला में क्रिपान आभा वानर के शरीर की सुरक्षा के सुनहरे प्रकाश को چीरती हुई उपर की ओर बही और क्रिपान आभा ने एक के बाद एक उसके कपड़ों को चीरते हुए उसके शरीर पर छोटे छोटे घाव कर दिये हाला की हर घाव मामूली होता है लेकिन ज्वलंत क्रिपान उर्जा अंतहीन होती है और अधिक क्रिपान उर्जा तूटती है और वानर को बहुत बड़ा जटका लगता है उसके शरीर पर और भी घाव होते हैं और बर्फ सफेद महल के परिधान पर खून खिलता ए जैसे की थोड़ा सा खूनी बेर का फूल वानर के दिव्य शरीर को धीरे धीरे चीरते हुए देखकर हान सेन की बेचैनी और भी तीवर हो गई उसने अवचेतन रूप से कुन हुई तलवार को कसकर पकड़ लिया और वानर को घुड़ता रहा कुछ देखने की उम्मीद में इससे पहले की हान सेन कुछ देख पाता वानर का शरीर अचानक धुन्धला लगने लगा और ज्वाला चाकु सीधे उसके शरीर से निकल गया और धुन्धला वानर आग के समुद्र से गुजर कर हान सेन की आखों में दिखाई दिया सेन के सामने उसके शरीर के सभी घाव ठीक हो गय थे और यहां तक कि उसके कपड़े भी बरकरार थे जैसे कि उसे कभी चोट ही ना लगी हो हाथ का चाकू गिर गया और वानर का भामक शरीर एक थोज शरीर में बदल गया हान सेन लंबे समय से तयार था और इंच ग्रे तलवार वानर की हथेली से टकराई और उसके खिलाफ वार किया कब इंच हुई तलवार वानर की हथेली से टकराई लेकिन लगभग अविनाशी इंच हुई तलवार वानर के पतले और पतले हाथ को नहीं काट सकी जो सुनहरे चमक से चमक रहा था हान सेन को केवल एक अजे शक्ती आती हुई महसूस हुई और उसने अपने शरीर को अचानक शूने में वापस सरका दिया शरीर ने प्रतिरोध को तोड़ दिया और एक सघन वायू विस्फोट किया वायू विस्फोट से उसके कपड़े फट गए जिससे उसका पूरा शरीर दिखाई देने लगा मजबूत मानस्पेशिया अभी जिस तरह की शक्ती है सुपर स्पिरिट बॉड़ी की शक्ती हान सेन ने वानर को उग्र आखों से देखा वह चाल जिसमें स्पिरिट बॉड़ी अच्छी है लेकिन वानर सीमा को तोड़ने में सक्षम नहीं थी वह सुपर गॉड स्पिरिट बॉड़ी की शक्ती का उप्योग क्यो कर सकती है? हान सेन हैरान था यह सिर्फ इतना है कि वानर ने उसे सोचने का समय नहीं दिया और फिर से हान सेन की ओर वार किया हान सेन ने तलवार से उसका स्वागत किया लेकिन वानर का शरीर फिर से एक आभासी शरीर में बदल गया और हान सेन के करीब जाने के बाद यह फिर से एक वास्तविक्ता बन गया हाथ के चाकू ने हान सेन की गर्दन पर वार किया हान सेन को इसकी लंबे समय से उम्मीद थी और तुरंट सुपर गौड स्पिरिट बॉडी की स्थिती में आ गया उसका शरीर प्रकाश और छाया में बदल गया वानर के वार से बचने की कोशिश कर रहा था खून तेजी से बढ़ रहा था और अचानक हान सेन की गर्दन पर खून का धबबा दिखाई दिया उसका सुपर गौड बॉडी वानर के हाथ से बच नहीं सका सौभाग्य से हान सेन बस कोशिश कर रहा था और वह पहले ही महत्वपूर्ण बिंदु से बच गया था उसने उसका सिर काटने की हिम्मत नहीं की अन्य था इस सिर काटने के बाद हान सेन का सिर काट दिया जा सकता था कुछ गड़बड है यह गलत है वानर जो सीमा नहीं तोड़ता वह सुपर गौड स्पिरिट बॉडी और एंटी गॉड स्पिरिट बॉडी का उप्योग करने के बीच स्वतंत्र रूप से स्विच कैसे कर सकता है? हान सेन की आकृती तेजी से चमक उठी, बार-बार वानर के हमलों को चक्मा देते हुए, लेकिन वह मन ही मन सोच रहा था सोच वानर, जो दो शक्तियों के बीच स्वतंत्र रूप से स्विच कर सकती है, अधिक आक्रामक हो गई है और उसकी दो शक्तियां बेहत शक्तिशाली हैं, और वह हान सेन के सुपर गौड बॉडी को हलके से रोक सकती ए, जिससे हान सेन की स्थिती और अधिक खतरनाक हो जाती है वानर को फिर से वार करते हुए देखकर और हान सेन पीछे हटने में असमर्थ था हान सेन की आखों में एक थंडी रोशनी चमक उठी, उसके शरीर की सांस अचानक बदल गई और उसके शरीर से सबसे आदिम के करीब एक भयानक शक्ती फूट पड़ी इंच ग्रे तलवार पर तलवार की रोशनी में संगनित होकर उसने विनाशकारी बल के साथ किन वानर की और वार किया एंटी जीन कहानी की शक्ती सबसे भयानक और विनाशकारी शक्ती है अजे इंच एश तलवार और हान सेन की एक हाथ की कवरब तकनीक के साथ यह लगभग सबसे मजबूत हमला शक्ती है जिसे हान सेन विस्फोट कर सकता है क्लिक करें कुन हुई तलवार ने किन वानर के हाथ के पीछे काट दिया जैसे एक चेंसो धातु से टक्रा रहा हो चिंगारिया, फूटीन और स्ट्रीमर उड़ गए यदि आप ध्यान से देखें तो आप पाएंगे कि जिस स्थान पर कुन हुई तलवार ने काटा हान सेन वानर को देख रहा था उसे हमेशा लगता था कि वानर के साथ कुछ गड़बड और आखिरकार उसने अंगूठी को लॉक कर दिया हाला कि अंगूठी में थोड़ी सी भी सांस नहीं दिख रही थी लेकिन हान सेन को सहज ही लगा कि इसमें कुछ गड़बड है अंत में इंच हुई तलवार की शक्ती से काली क्रिस्टल की अंगूठी कट गई और किन वानर की उंगली से गिर गई दो हिस्सों में विभाजित हो गई और नीचे गिर गई जैसे ही काली क्रिस्टल की अंगूठी तूट गई और उसके शरीर से अलग हो गई किन वानर एक पल के लिए स्तब्ध रहे गई और वह वहीं जम गई उसके शरीर पर सुनहरी रोशनी धीरे-धीरे फीकी पढ़ गई और सुनहरे बाल काले होने लगे क्या तुम्हें इतनी जल्दी पता चल गया? लेकिन यह सही है या कोई अतिशोक्ती नहीं है कि कोई ऐसा व्यक्ती हो जिससे वानर संपर्क कर सके किन शिव ने खुद से कहा लेकिन उसकी आखे बिलकुल नहीं बदली मानो हान सेन ने काले क्रिस्टल की अंगूठी को काटना उतनी ही जल्दी कर दिया जितना उसने उम्मीद की थी मेरे स्वामी, क्या आप मिस वानर को वापस लाने के लिए मार खोलने जा रहे? है, स्वर्गीय समराट किन शिव के पास आए, जुके और निर्देश मांगे जब वानर ने चीफ एंटियन में प्रवेश किया तो उसने आकाश को जब्द करने के लिए लडाई शुरू नहीं की लेकिन स्वर्ग के समराट ने अपनी पहचान और 33 दिन के आत्मा बच्चे की शक्ती का उप्योग करके वानर को सीधे चीफ एंटियन भिज दिया किन शिव और स्वर्गीय समराट के अलावा केवल चीफ एंटियन के अंदर के लोग ही देख सकते हैं कि अब चीफ एंटियन में क्या हो रहा है? कोई जरूरत नहीं किन शिव ने उदासीनता से कहा उसकी आखे अभी भी स्वर्गीय समराट द्वारा खोले गए आध्यात्मिक दरपन के माध्यम से चीफ एंटियन में लडाई देख रही थी हान सेन ने सुनहरे बालो वाले वानर को काले बालो वाले वानर के पास जाते देखा और जब उसने अचानक काले क्रिस्टल की अंगूठी देखी जिसे उसने काटा था तो वहां मन ही मन खुश हो गया एक काली धुंद उठी और काली धुंद में बदल गई वानर की ओर बढ़ रही थी बाहर निकलो हान सेन की आखे तेज थी और उसने काली धुंद को हथेली से थप थपाया एक खोखली संरचना वाले बर्फ के जेड कवर ने काली धुंद को ढग दिया धमाका लेकिन अगले ही पल काली धुंद ने सीधे बर्फ के जेड कवर को तोड़ दिया वानर के सामने दोडी और सीधे वानर के मुह में घुस गई। हान सेन का चहरा बदसूरत था लेकिन वह उसे रोकने में असमर्थ था। बिना किसी हिचकिचाहट के उसने तलवार से वानर की गर्दन पर वार किया काली धुंद को उसके पेट में घुसने से रोकने की कोशिश की, लेकिन वानर, जो अभी भी अचंभित था, अचानक अजीब तरह से पीछे की और खिसक गया. उसकी हरक्ते अजीब और समच से परे थी. उसका शरीर बिलकुल भी नहीं हिल रहा था, लेकिन वहा भूत की तरह पीछे की और खिसक गयी. इस फिसलन के साथ हान सेन की इंच ग्रे तलवार हवा में गिर गई जब हान सेन की नजर वानर के चहरे पर पड़ी तो उसने पाया कि उसकी आँखे पूरी तरह से काली पुतलियों से भरी हुई थी जो बेहत भूतिया और डरावनी लग रही थी पहले से भी ज्यादा भयानक खोखली सुनहरी पुतलिया और भी ज्यादा भयानक है हान सेन कुनुई तलवार पकड़े हुए था और फिर से तलवार से हमला करना चाहता था लेकिन उसने देखा कि वानर के पीछे से दो चमकीली रोशनिया निकल रही है उसकी पीट पर मौजूद कपड़ों को तोड रही है और तितलियों की तरह उड़ रही है दो दिव्य रोशनिया एक सोने की और एक चांदी की वानर की पीट से दो पंखों की तरह फैली हुई थी जो एक भयानक आभा बिखेर रही थी सुपर गौड्ड स्पिरिट बॉड़ी और एंटी गौड्ड स्पिरिट बॉड़ी की शक्ती एक साथ एक शरीर में मौजूद हैं और उनोंने सीमा को नहीं तोड़ा, नहीं उनोंने एक दूसरे के साथ संघर्ष किया। यह कैसे संभव है हान सेनने वानर के पीछे चौकाने वाले हलके पंखो की जोड़ी को देखा। सीधे उपर, प्रिये प्रवेश करने के लिए क्लिक करें और एक अच्छी समीक्षा दें। जितना अधिक स्कोर, उतनी ही तेजी से अपडेट। ऐसा कहा जाता है कि जिनोंने नया पूरा स्कोर दिया, उन्हें अंत में एक सुन्दर पतनी मिली। मोबाइल स्टेशन अपग्रेट पते का नया संसकरण, देटा और बुकमार कम्प्यूटर स्टेशन के साथ सिंक्रनाईज किये गए हैं, कोई विज्यापन नहीं ताजा पढ़ना। वानर आस्मान को चीर देने वाले दो प्रकाश पंखो को खीच रही है, और प्रकाश पंखो के जोडे के बीच, के संबंध के कारण, उसके शरीर का एक हिस्सा जो प्रतिबिम्बित होता है, वह सुनेरा चमक रहा है, जबकि दूसरा, हिस्सा बर्फ की तरह चांदी जैसा स वे आखें, जो काली पुतलियों से भरी हुई थी, सीधे हान सेन, को घूर रही थी, बेहत भूतिया दिख रही थी, क्या किन शिव पागल है, उसने वानर के साथ क्या किया, हान सेन ने चुपके से भौहें सिकोडी, यहां देखते हुए कि किन शिव किन वानर से कितना प्य सating नहीं करेगा, हाला कि किन वानर की वर्तमान स्थिती स्पष्ट रूप से बहुत अजीब है, वह वास्तव में यहां नहीं समझ पा रहा है कि किन शिव ने किन वानर को ऐसा क्यों बनाया, हान सेन को नहीं पता था, जब से उसने किन वानर के बाल वापस काले करवाए है, क ए? किन्शिव ने सता पर कुछ भी व्यक्त नहीं किया और अभी भी किन्वानर के साथ को मलता से. पेश आया, लेकिन अंत में उसने कुछ कठोर कदम उठाए, जिससे किन्वानर फिर से अपने सुनरे बालो वाली अवस्था में आ गई. यही कारण था कि किन्शिव ने किन्वानर से हान सेन को खत्म करने के लिए कहने का फैसला किया. वह यहाँ बरदाश्ट नहीं कर सका कि किन्वानर के दिमाग में उससे ज्यादा महत्वपूर्ण कोई. था. किन्वानर हवा में लटकी हुई थी. उसके पंक उसकी पीट पर हलके से हिल रहे थे. उसके हाथ. एक प्रार्थना करने वाले देवदूद की तरह एक साथ बंदे हुए थे. यह सिर्फ इतना था कि किन्वानर के चहरे पर विश्वास और वफादारी की कमी थी. और उसकी आखें एक ठंडे भाव के साथ सीधे हान सेन को घूर रही थी. हाला कि उसके मुड़े हुए हाथों से एक अजीब चमक खिली, जो सुपर गौड बॉडी का सफेद रंग. नहीं था, नहीं उल्टे सुपर गौड बॉडी का सुनहरा रंग. सीमा तोडने वाली शक्ती? यह थोड़ा गलत लगता है. हान सेन ने किन वानर की हथेली को देखा, अजीब शक्ती के उतार चढ़ाव को महसूस किया. अपने स्वयं के सुपर, गौड आत्मा शरीर द्वारा सीमा को तोडने के बाद यह एक शुद आत्मा शरीर बन जाएगा, जो दुनिया के सभी. पदा द्वारा उत्पन्न शक्ती स्पष्ट रूप से आध्यात्मिक शक्ती नहीं है, लेकिन इसमें एक सुपर गौड आत्मा शरीर और एक ईश्वर विरोधी. आत्मा शरीर की आभा है. क्या सुपर गौड आत्मा शरीर के लिए तोडने का कोई और तरीका है? हान सेन ने आश् लेकिन यहां आध्यात्मिक शक्ती नहीं थी. आप किन वानर की हतेली पर एक पारदर्शी शक्ती को बढ़ते और फैलते हुए? देख सकते थे. उसके हाथ पारदर्शी शक्ती से रंगे जाने के बाद वे क्रिस्टल स्पष्ट हो गए. पारदर्शी शक्ती के विस्तार के साथ उसका पूरा शरीर यहां तक की उसके पीछे के हलके पंखों की जोड़ी भी धीरे-धीरे पारदर्शी क्रिस्टल में बदल गई. अब किन वानर लगभग पारदर्शी क्रिस्टल की मूर्ती की तरह लग रही थी? केवल उसकी पुतलिया काली. रह गई. यदि आप ध और जब आप ध्यान से देखेंगे तो आपको उसका लगभग पारदर्शी शरीर दिखाई. देगा. क्या वास्तव में सुपर स्पिरिट बॉड़ी के लिए सीमा तोड़ने का कोई और तरीका है? हान सेन यहां देखकर. चौक गया की किन वानर ने वास्तव में सीमा तोड तोडने की दो अलग-अलग शक्तियां बनाई. हान सेन को नहीं पता था कि सीमा तोडने की उसकी शक्ती या किन वानर की सीमा तोडने की शक्ती सही थी. लेकिन किन वानर से निकलने वाली भयानक आभा ने हान सेन की खत्रे की घंटी जोर से बजा दी. जिस क्षन किन वानर अपने हाथ अलग किये, हान सेन को अचानक अपने पूरे शरीर में रोंगटे खड़े होने लगे। जैसे की कुछ अशुब होने वाला था बिना किसी हिचकिचाहट के, उसने सीधे सुपर गौड स्पिरिट बॉडी की सीमा तोडने वाली। स्थिती को सक्रिय कर दिया और ए उसे बचने का कोई मौका नहीं मिला। हान सेन असहाय होकर देखता रहा कि लगभग पारदर्शी हथेली उसकी चाती में घुज गई और उसके शरीर में घुज गई। जब किन वानर की हथेली पीछे हटी, तो हान सेन ने पाया कि उसके आत्मा शरीर में छेद हो गया। थ थी। सीमा तोडने की उसकी शक्ती मेरे शुद आत्मा शरीर को चोट पहुचा सकती है। हान सेन की आकरती तेजी से आगे बढ़ी और जब वह आगे बढ़ रहा था, तो शतिग्रस्त आत्मा शरीर पहले से ही अपने आप ठीक हो गया था। किन वानर ने हान सेन को कुछ सं दे। के साथ देखा और अगले ही पल अजीब शरीर फिर से आगे बढ़ा। इस बार हान सेन पहले से ही तयार था, उसकी आकरती को घूर रहा था, उसके हमले के प्रक्षपवक्र का अनुमान लगाने की उम्मीद कर रहा था। लेकिन फिर भी, जिस क्षण किन वानर ने अ जानता था कि उसके लिए किन वानर के हमले से बचाव करना असंभव था, इसलिए उसने अपने घायल आत्मा शरीर को अंदेखा कर दिया और अपनी सारी ताकत किन वानर के अजीब शरीर पर केंद्रित कर दी, हान सेन को केवल ऐसा महसूस हुआ जैसे उसकी हथेली तरल तकराना, लेकिन जब मुठी किन वानर के शरीर में घुसी, तो उसे लगा कि उसका शरीर नरम और हड़ी रहित था, और मुठी उसमें डूबी हुई लग रही थी, पानी ओसत, ए, धमा का, हान सेन खीचना चाहता था अपनी मुठी बाहर निकाली, और फिर किन वानर के शर शिश की, लेकिन अचानक ऐसा लगा जैसे उसके शरीर को बिजली का जटका लगा हो, और उसका, आध्यात्मिक शरीर एक पल में लकवाग्रस्त और एंठना हुआ था, और उसकी मुठी को चूसने वाली एक हलकी चूशन थी, जिससे वह किन वानर के शरीर से बाहर निकलने में असमर्थ हो गया, इससे भी अधिक अजीब बात यह है, कि किन वानर हान सेन के समान ही लग रही थी, उसका शरीर बिजली के जटके की तरह हिल रहा, था, और वहा हान सेन की चाती में घुसी हतेली को वापस नहीं ले पा रही थी, यह द्रिशे देखकर, किन शिव का चे सीमा तोडने की शक्ती और, वानर की सीमा तोडने की शक्ती अप्रत्याशित रूप से अजीब तरह से प्रतिध्वनित हुई, यहां तक की किन शिव भी, अब क्या हो रहा था, यहां नहीं देख पा रहा था, उसने काले क्रिस्टल कवच से एक काले क्रिस्टल की, अंगू प्रॉठी के प्राइमार्क की शक्ती का उप्योग करके किनवानर को सफलता पूर्वक, सीमा तोडने में मदद की, और सीमा तोडने के बाद किनवानर की ताकत, खुद किनशियों ने भी इसे कम आकने की हिम्मत नहीं की, उसने शुरू में सोचा था कि ऐसे किनवानर को हान सेन को मारने के लिए बहुत ज्यादा हाथ पेर बरबाद करने की जरूरत नहीं होगी लेकिन कौन जानता था कि हान सेन की सीमा तोडने की शक्ती किनवानर की सीमा तोडने की शक्ती से प्रतिध्वनित होगी और किन वानर भी बहुत प्रभावित हुई ऐसा लग रहा था कि उसने हान सेन की तरह ही लडाई जारी रखने की क्षमता अस्थाई रूप से खो दी थी स्वर्ग के समराठ ची फेंटियन के लिए रास्ता खोलो किन शिव नहीं चाहता था कि किन वानर किसी भी खत्रे में पड़े इसलिए उसने किन वानर को हान सेन को खुद हटाने देने की अपनी योजना छोड़ दी और हान सेन की परेशानी को हल करने के लिए खुद ची फेंटियन के पास जाना चाहता था लेकिन इससे पहले की स्वर्ग के समराट जवाब दे पाते उसने देखा कि ची फेंटियन में उत्परिवर्तन और पुनर जन हुआ था और हान सेन और किन वानर के शरीर धीरे-धीरे ओवरलैप हो रहे थे दो लोग एक दूसरे के आमने सामने आते हैं उनके शरीर करीब और करीब होते जा रहे हैं जैसे की वे एक दूसरे से चिपके हुए हैं जैसे की आमने सामने जुड़े हुए जुडवा बच्चे और जिस क्षेतर में उनके शरीर स्पर्श करते हैं और जुड़ते हैं वह बड़ा और बड़ा होता जा रहा है प्रियर प्रवेश करने के लिए क्लिक करें और एक अच्छी समीक्षा दें जितना अधिक स्कोर होगा अपडेट उतनी ही तेजी से होगा ऐसा कहा जाता है कि जिनोंने नया पूरा स्कोर दिया उन्हें अंत में एक सुन्दर पत्नी मिली मोबाइल स्टेशन अपग्रेड पते का नया संसकरण देटा और बुकमार कम्प्यूटर स्टेशन के साथ सिंक्रनाइज किये गए हैं कोई विज्यापन नहीं ताजा पढ़ना किन शिवकेची फेंटियन में आने और प्रवेश करने से पहले हान सेन और किन वानर के शरीर पूरी तरह से ओवरलैप हो गए थे जैसे कि वे एक व्यक्ति बन गए हो ओवरलैप किये गए शरीर में दो लोग बहुत दर्द में लग रहे थे उन्होंने आसमान की ओर देखा और दहाड लगाई उनके शरीर से भयानक शक्ति के उतार जढ़ाव फूट पड़े एक पल में शून्य को चीरते हुए और वे सीधे शून्य में भाग गए पलक जपकते ही गायब हो गए वे कहा गए किन शूने भौहें सिकोडी और स्वर्गिय समराट को देखा बहुत बुरा महसूस कर रहा था स्वर्गिय समराट के एक विचार के साथ आध्यात्मिक दर्पन पर छवी बदल गई और यह अपची फेन तियान के भीतर नहीं था बलकि एक और स्वर्ग था मैंने ओवरलैप किये गए हान सेन दो को देखा उनके शरीर हवा में घुज गए स्वर्ग की परद दरपरद गुजर गए और वे तेजी से 33 दिनों की और आ गए 33 दिन की बाधा बिलकुल भी मौजूद नहीं थी उस भयानक शरीर को यात्रा करने से रोकने मैं पूरी तरह से असमर्थ थी पलक जपकते ही हान सेन और किन वानर का एक साथ रखा हुआ शरीर 33 दिन के जीन समारक के सामने आ गया और उसने सिर्फ भौतिक शरीर से 33 दिन को भेद दिया यहां तक कि 33 दिन के स्वामी भी ऐसा नहीं कर सकते थे किन शिव जीन टेबलेट के सामने खड़ा था हवा में से आते हुए पारदर्शी शरीर को घूर रहा था उस शरीर में किन वानर की आत्मा को पहचानने की कोशिश कर रहा था किन शिव पारदर्शी शरीर किन शिव के सामने आया समय समय पर दिखाई देता और गायब हो जाता एक टिम्टिमाती रोशनी की तरह जो किसी भी समय पूरी तरह से गायब हो जाती थी वानर, क्या तुम अभी? भी वहाँ हो, किन शियू ने शरीर को घूरते हुए पूछा मैं? मैं हूँ? पारदर्शी शरीर दर्द में लग रहा था और उसने अपने बालों को धक लिया और एक दहाड लगाई जैसे कि वह पागल हो और उसकी मुठिया शून्य में फट गई शून्य से एक अद्रिश्य शक्ती फूट पड़ी, जो नगन आंखों के लिए अद्रिश्य एक शौक वेव में बदल गई और चारो और फैल गई, सब कुछ नश्ट कर दिया, यहां तक की आत्मा भी स्वर्ग के सम्राट को उस शक्ती के प्रभाव का खामियाजा सबसे पहले भुगतना पड़ा अपनी लगभग एक सौ परसेंट सीमा तोडने की दरके साथ, वह शौक वेव की शक्ती का विरोध नहीं कर सका उसका शरीर तुरंत फट गया और उसकी आत्मा उसकी आत्मा के साथ ही मिठने वाली थी धमा का किन शिव आगे बढ़ा और उसका शरीर काले क्रिस्टल कवच में लिप्टा हुआ स्वर्ग के सम्राट के सामने खड़ा था एक हथेली को फैलाए हुए जैसे कि उसकी हथेली से एक अद्रिश्य दीवार उगाई हो जो जबरदस्ती शौक वेव को रोक रही हो हान सेन की चेतना ने धीरे-धीरे ओवरलैपिंग बॉडी को नियंत्रित किया जब उसने किन शिव को अपने सामने देखा तो उसने बिना किसी हिचकिचाहट के किन शिव को मुक्का मारा एक अद्रिश्य शक्ती एक पल में किन शिव के सामने आ गई और उसकी मुठ्वी सीधे किन शिव के काले क्रिस्टल कवच से टकराई जिससे किन शिव का शरीर पीछे की और खिसक गया किन शिव का चहरा थोड़ा बदल गया जब से उसने सफलता पूर्वक काले क्रिस्टल कवच को नियंत्रित किया, उसने कभी भी अपने शरीर पर बल के प्रभाव को महसूस नहीं किया था हान सेन और किन वानेर का एक साथ होना उसकी उम्मीद से परे था इससे पहले कि किन शियो कोई कदम उठा पाता, हान सेन ने फिर से हमला करने के लिए अपनी हथेली हिलाई उसने केवल महसूस किया कि उसका पूरा शरीर विस्फोटक शक्ती से भरा हुआ था, जैसे कि एक ही मुक्का दुनिया को हिला सकता है किन शियो की आखे स्थेर थी, और उसकी हथेली हिल रही थी, यहां तक, कि हान सेन की हथेली को भी रोक रही थी हान सेन का पूरा शरीर एक हत्या मशीन की तरह, था, जो किन शियो पर एक तूफानी हमला कर रहा था उंगलिया, हत्यलिया, मुठ्या, कोहनी, घुटने, शरीर का लगभग कोई, भी हिस्सा, शक्तिशाली और अद्वितिया मारक शमता के साथ फट सकता था कोई भी वार एक देवस्तर की शक्ति को नश्ट करने के लिए पर्याप्त है, लेकिन इन सभी हमलों को किन शियो की हत्यलियों ने रोक दिया किन शियो के हाथ आहों की एक अटूट दीवार की तरह है हान सेन का आक्रमन चाहे कितना भी भयंकर क्यों न हो, उसे आधा कदम पीछे हटाना मुश्किल था किन शियों ने सिर्फ बचाव किया और हमला नहीं किया वह हान सेन को देख रहा था, क्योकि यह शरीर सिर्फ हान सेन का ही नहीं था, बलकि किन वानर का भी था, इसलिए किन शियों ने लंबे समय तक जवाबी हमला नहीं किया हान सेन को इसकी कोई परवान नहीं थी अब उसे सिर्फ अपने शरीर में शक्ती का उभार महसूस हो रहा था जैसे ज्वाला मुखी कभी भी फट सकता है अगर उसने अपने शरीर में शक्ती का उभार नहीं किया तो उसे लगा कि वहाँ फटने वाला है इसके अलावा उसे हलका सा लगा कि उसके शरीर में कोई शक्ती है जो उसे उकसा रही है जिससे वहा काले क्रिस्टल कवच को तोड़ने के लिए बहुत उत्सुख हो रहा है और पतंगों को आग की लप्टों की और उड़ाने की इच्छा कर रहा है हान सेन वानर के शरीर को छोड़ दो मैं तुम्हें जीवित रहने दे सकता हूँ किन्शिव ने हान सेन के हमले का विरोध करते हुए ठंडे स्वर में कहा हान सेन ने एक शब्द भी नहीं कहा उसके शरीर से निकलने वाली शक्ती ने उसे ऐसा महसूस कराया कि उसका शरीर पिघलने वाला है. सिर्फ लड़ते, रहने और अपनी शक्ती का उभारने से ही वह बहतर महसूस कर सकता था. धमा का, एक और मुक्का किन्शिव की हतेली पर लगा. इस बार किन्शिव को उसकी शक्ती ने आधा कदम पीछे धकेल दिया और काले क्रिस्टिल कवच में लहरेंग दिखाई दी किन्शिव ने थोड़ा सा मुह सिकोडा हान सेन और किन वानर के पुनर मिलन से उत्पन्श शक्ती पहले से ही उसकी उम्मीदों से अधिक थी जब हान सेन फिर से हमला करने के लिए आया तो किन्शिव आखिरकार आगे बढ़ा उसने हान सेन की मुठ्थी को चक्मा दिया और हान सेन के पीछे दिखाई दिया एक हाथ ने हान सेन की गर्दन को जकड लिया और भयानक शक्ती ने सीधे उसे लपेट लिया यहान सेन के शरीर को चोट पहुचाई जिससे वा हिलने में असमर्थ हो गया वानर के शरीर को छोड़ कर यह तुम्हारे बचने का आखिरी मौका है किन्शिव ने हान सेन के पीछे से ठंडे स्वर में कहा सच में हान सेन की आकरिती चमकी और हवा में गायब हो गई और किन्शिव का पावर लौक अचानक विफल हो गया जब हान सेन का शरीर फिर से प्रकट हुआ तो वह पहले से ही किन शिव के सिर के ऊपर था और उसके लंबे पैर युद्ध के कुलहाडी की तरह नीचे गिर रहे थे किन शिव ने हान सेन के वार को रोकने के लिए अपना हाथ उठाया भयानक बल तक्राव ने अंतरिक्ष में लहरेंग पैदा कर दी और ब्रहमांडिय गिर नश्ठ हो गए और बिखर गए हान सेन की आकरिती टिम्टिमा रही थी जब वह गायब हो गया तो किन शिव की शक्ती उसे लौक नहीं कर सकी दोनों ने उनमत्त होकर लडाई की जिस सिर्थ थर्टी थर्ड हेवन में अंतरिक्ष में कमपन होने लगा आनुवनशिक स्मारक को छोड़ कर कोई भी पदार्थ उनके शक्ती उतार्चढाव के हमले का विरोध नहीं कर सकता हान सेन को पता था कि किन शिव की शक्ती भयानक थी लेकिन उसने यह उम्मीद नहीं की थी कि यह इतनी भयानक होगी उसके शरीर के किन वानर के शरीर के साथ ओवरलैप होने के बाद जो शक्ती फूटी, वह उसके सुनहरे दिनों से कहीं ज्यादा थी, लेकिन किन शिव को लगता है कि अभी भी उससे निपटने की गुंजाइश है हान सेन को यह भी संदेह था कि अगर किन शिव ने किन वानर के स्वास्थे की, परवाह नहीं की होती, तो शायद उसकी स्थिती अपसे भी बत्तर होती वास्तव में हान सेन को नहीं पता था कि किन शिव को भी उतना ही जटका लगा था जितना उसे लगा था हाला कि किन शिव खुद मजबूत है लेकिन अब वह इतना शक्तिशाली क्यों है इसका कारण यह काला क्रिस्टल कवच है हान सेन और किन वानर का एक साथ होना केवल शारिरिक शक्ती पर निर्भर करते हुए अब उसका मुकाबला कर सकता है किन शियो के सबसे शक्तिशाली काल में भी उसका शरीर इस तर तक नहीं पहुँच पाया था इतनी शारिरिक शक्ती के साथ भौतिक शरीर के साथ वह कदम उठाना लगभग संभव है किन शिव की आखों में धीरे-धीरे भाव कम होते गए यदि यह शक्ति किन वानर की है तो किन शिव स्वाभाविक रूप से ऐसा करने के लिए तयार है और वह किन वानर को हर कीमत पर यह कदम उठाने में मदद भी कर सकती है लेकिन अब इस शक्ति का आधा हिस्सा हान सेन का है और हान सेन अभी भी शरीर की सक्रिय स्थिती पर कबजा कर लेता है यह सोच कर किन शिव की आखे थंडी हो गई प्रिय प्रवेश करने के लिए क्लिक करें और एक अच्छी समीक्षा दे जितना अधिक स्कोर उतनी ही तेजी से अपडेट ऐसा कहा जाता है कि जिनोंने नया पूरा स्कोर दिया उन्हें अंत में एक सुन्दर पत्नी मिली मोबाइल स्टेशन अपग्रेट पते का नया संसकरण देटा और बुकमार कंप्यूटर स्टेशन के साथ सिंक्रनाइस किये गए हैं कोई विज्यापन नहीं ताजा पढ़ना किन शिव का शरीर एक भटकती आत्मा की तरह है और हान सेन का आक्रमन बिजली के तूफान की तरह है लगभग हर जगह लेकिन वह अभी भी किन शिव को हिला नहीं सकता काले कवच से कसकर लिप्टा हुआ शरीर बगीचे में टहलता हुआ लग रहा था हान सेन के आक्रमन को अद्रिश्य रूप से दूर कर रहा था भले ही हान सेन ने इस अजीब शरीर की शक्ती को चरम सीमा तक लागू किया था फिर भी सफलता हासिल करना मुश्किल था और वह अभी भी किन शिव को चोट नहीं पहुँचा सका किन शिव की आखे अचानक केंद्रित हो गई काला क्रिस्टल कवच सिकुड गया और एक हथेली तेजी से शून्य में फट गई मुठी के चारो और लिप्ते काले क्रिस्टल कवच पर एक काला प्रभामंडल दिखाई दिया धमा का हान सेन का शरीर जो अभी अभी शून्य से बाहर आया था छाती पर मुक्का मारा गया इस मुक्के की शक्ती ने केवल हान सेन के शरीर को पीछे हटने पर मजबूर किया और वह गंभीर रूप से घायल नहीं हुआ लेकिन इस मुक्के के नीचे किन शिव की मुठी पर लगा काला क्रिस्टल कवच अचानक फट गया मानो उसमें जान हो वह काले क्रिस्टल कवच के टुकडो में बदल गया और हान सेन के शरीर को जकड लिया पलक जपकते ही हान सेन के पूरे शरीर को लपेट लिया काले क्रिस्टल कवच के टुकडो को जोड कर बनाए गए कवच के अंदर हान सेन धुन्धला होने के बाद काले क्रिस्टल कवच की कैज से बाहर निकलना चाहता था लेकिन धुन्धला होने के बाद भी उसका शरीर काले क्रिस्टल कवच की कैद से मुक्त नहीं हो सका यह बेकार है यह आनुवन्शिक कवच प्राइमार्क से बना है पूरी दुनिया की आनुवन्शिक जानकारी इसमें समाहित है दुनिया की सारी शक्ती इसके तारकिक गण्ना के भीतर है इस दुनिया में कोई भी शक्ती वास्तव में इसे धमकी नहीं दे सकती है किन शिव ने हान सेन को देखा जो कवच में कैद था और कहा हान सेन अविश्वास से शक्ती से बाहर निकलता रहा लेकिन चाहे उसकी शक्ती कितनी भी फट जाए काला क्रिस्टल कवच उदासीन रहा मानो दुनिया को नश्ट करने वाली शक्ती काले क्रिस्टल कवच के लिए बस एक शक्ती हीन लहर थी हाला कि यह भी काला क्रिस्टल कवच था हान सेन को अपने शरीर पर काले क्रिस्टल कवच में परिचत आभा महसूस नहीं हुई हान सेन, अगर तुम अभी वानेर का शरीर छोड़ दो, तो मैं तुम्हें जीने का मौका दे सकता हूँ किन शिव ने हान सेन को उदासीनता से देखा मुझे कभी दूसरों से जीने का मौका मिलने की उम्मीद नहीं है हान सेन की आभा लगातार फूटती रही और उसकी ताकत और मजबूत होती गई शरीर नंगा हो गया किन शिव ने हलके से कहा मैंने अभी आपको बताया की प्राइमार्क दुनिया का स्रोत है जब तक यह इस दुनिया में मौजूद शक्ती है चाहे आपकी शक्ती कितनी भी बदल जाए यह इसकी शक्ती को नहीं तोड सक्ती और इसे प्रभावित कर सक्ती है शक्ती के केवल दो प्रकार है एक ब्रहमांड को फिर से शुरू करने की शक्ती है जो की ऐसी क्षमता है जो केवल पुन्रारम भस्तर के देवताओं के पास हो सकती है भले ही आपकी सीमा तोडने की दर 100% तक पहुँच जाए आप देवताओं को फिर से शुरू करने की तरह ब्रहमांड को फिर से शुरू नहीं कर सकते महान ब्रहमान का पुन्रारंब प्राइमार को नश्ट नहीं कर सकता एक ऐसी शक्ती भी है जो इस दुनिया को पार करती है और दुनिया को पार करती है और प्राइमार को हराना संभव है दुर्भाग्य से अब तक कोई भी वह कदम नहीं उठा पाया है हान सेन ने एक शब्द भी नहीं कहा बस अपने शरीर की शक्ती को पागलपन की हद तक विस्फोट कर दिया उसे महसूस हो रहा था कि इस शरीर में अभी भी एक बहुत शक्तिशाली शक्ती है लेकिन वह अभी तक इसका पूरी तरह से इस्तिमाल नहीं कर पाया था यह देखकर की हान सेन चुप रहा किन शिव की आखे धीरे धीरे तेज होती गई और उसने बोलना बंद कर दिया उसने एक हाथ हान सेन के सर के उपर रखा और उसके शरीर पर काला क्रिस्टल कवच एक अजीब काली चमक के साथ चमक उठा वानर के शरीर को छोड़ कर यह तुम्हारा आखिरी मौका है किन शिव ने हान सेन की आखों में देखा और हर शब्द बोला एक मात्र उत्तर हान सेन की विस्फो टक शक्ती थी उसके शरीर के बाहर काला क्रिस्टल कवच खड़ खड़ा रहा था लेकिन यह अभी भी उसके शरीर को कसकर कैद कर रहा था किन शिव ने अब और नहीं बोला उसकी आखे चमक उठीन और काले क्रिस्टल कवच पर एक रहस्य में आदेश श्रिंखला प्रभामंडल भह गया जिससे हान सेन के चारो और का काला क्रिस्टल कवच भी तिम्टिमाने लगा हान सेन के चारो और लिप्टा काला क्रिस्टल कवच अचानक सिकुड गया जिसने हान सेन के शरीर को कसकर कैद कर लिया शरीर उसी समय हान सेन को लगा कि कवच के अंदर अंगिनत सुयां उसके शरीर और नसों को छेद रही हैं और फिर यह एक सुई बैरिल की तरह लग रहा था उसके शरीर में एक निश्चित पदार्थ का पागलपन भरा निशकर्शन तुम भी एक बार प्राइमार कवच के मालिक थे लेकिन दुर्भाग्य से तुम कभी भी इसके मालिक नहीं बन पाओगे अकेले ही जान पाओगे कि यह कितना शक्तिशाली है अब तुम इसकी असली शक्ती का अनुभव करो किन शियो ने उदासीनता से कहा हान सेन ने आखिरकार कहा चाहे यह प्राइमार कवच कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो यह तुम्हारे किन शियो की उतक्रिष्ट कृती नहीं है तुम्हें इस पर गर्व करने का क्या अधिकार है किन शियो ने ये शब्द सुनकर हलके से मुस्कुराया ऐसा लगता है कि तुम पहले से ही प्राइमार कवच की उत्पत्ति जानते हो यह सही है यह प्राइमार कवच मूल रूप से राष्ट्रपती शेन लुआंग का था और इसे पूरे ब्रहमांड के आनुवन्शिक मूल के साथ बनाया गया था सर्वच कवच यह इस कवच के साथ है कि अध्यक्ष शेन लुआन जीन के मंदिर के सामने खड़े हो सकते हैं और यहां तक कि जीन के मंदिर को भी पीछे छोड़ सकते है क्या गिल्ड मास्टर शेन लुआन जीन समारक पर भरोसा नहीं कर रहे है हान सेन ने कहा ऐसा लगता है कि आपका ज्यान सही है, बहुत सीमित है जीन समारक का उप्योग जीन मंदिर को बदलने के लिए किया जाता है हालांकि यह शक्तिशाली है, लेकिन इसका उप्योग एक व्यक्ति द्वारा नहीं किया जाएगा यह ब्रहमांड के पक्ष और विपक्ष को प्रबंधित करने के लिए उप्योग किया जाने वाला एक उपकरण है और यह शक्ति का प्रतीक है किन? शिव ने कहा तो यहाँ बात है हान सेन को लगा कि उसकी शक्ति लगातार उसके शरीर के बाहर काले क्रिस्टल कवच द्वारा खीची जा रही थी लेकिन इस तरह के निशकर्शन ने न केवल उसके शरीर में शक्ति को समाप्त किया बल्कि उसे वास्तव में इस शरीर की शक्ती का एहसास कराया. बहुत सारी शक्ती छीन लिये जाने के, बाद भी इस शरीर में शक्ती अभी भी समुद्र की तरह अंतहीन थी. किन शिव के शरीर पर काला क्रिस्टिल कवच रहस्य में अभिशा पैटर्न के साथ चमक रहा था, जो लगातार दिखाई और गायब हो रहे थे, जैसे की अंगिनत. कोड घूम रहे थे, और उसकी आखे भी मंत्रमुग्द कर रही थी. किन शिव हान सेन के शरीर से आनुवनशिक जानकारी निकालना चाहता था, और सीधे उस शरीर से हान सेन की आनुवनशिक जानकारी को मिटाना चाहता था, जिससे वानेर, स्वाभाविक रूप से निकल जाए. यह काले क्रिस्टल कवच की अनूठी क्षमता है ब्लैक क्रिस्टल कवच के अलावा ऐसी कोई शक्ती नहीं है जो सभी जीवित चीजों की आनुवन्शिक जानकारी का विशलेशन कर सके केवल ब्लैक क्रिस्टल कवच ही ऐसा कर सकता है हाला कि हान सेन के शरीर से बड़ी मात्रा में आनुवन्शिक जानकारी निकालने के बाद किन्शिव ने ब्लैक क्रिस्टल कवच की क्षमता की गण्ना जारी रखी लेकिन वह अभी भी गण्ना पूरी नहीं कर पाया यह कैसे? संभव है इस समय किन्शिव भी हैरान था? प्राइमार कवच महान ब्रहमान के जीन पूल के बराबर है यहां तक कि आत्मा के जीन भी शामिल है किसी प्राणी की आनुवन्शिक जानकारी का विशलेशन करने की बात तो दूर यहां तक कि किसी जाती के विकास सितिहास का विशलेशन करने के लिए भी इतना लंबा समय पर्याप्त है लेकिन अब तक प्राइमार कवज अभी भी उनमत गणना और विशलेशन की प्रक्रिया में है एसा लगता है कि हान सेन के शरीर में नहिद जानकारी की मात्रा इतनी बड़ी है कि यहां ओवरलोड होने वाली है और विशलेशन पूरा करने में बहुत लंबा समय लग गया है इस शरीर के साथ क्या हो रहा है? वानेर और हान सेन के शरीर को मिला कर इतना भयानक जीन कैसे बनाया जा सकता है किन शियू ने जटिल अभिव्यक्ती के साथ कवच में फंसे हान सेन को देखा प्रियर प्रवेश करने के लिए क्लिक करें और एक अच्छी समीक्षा दें जितना अधिक स्कोर उतनी ही तेजी से अपडेट ऐसा कहा जाता है कि जिनोंने नया पूरा स्कोर दिया उन्हें अंत में एक सुन्दर पत्मी मिली मोबाइल स्टेशन अपग्रेट पते का नया संसकरण डेटा और बुकमार कम्प्यूटर स्टेशन के साथ सिंक्रनाईज किये गए है कोई विज्यापन नहीं ताजा पढ़ना जैसे ही किन शिव भौहें सिकोड रहा था उसे अचानक आत्मा से धड़कन महसूस हुई जिससे किन शिव का चहरा एकदम बदल गया लानत है किन शिव के शरीर पर काला क्रिस्टल कवच अचानक अनियंतरित रूप से हिलने लगा क्लिक हान सेन के चारो और लिपते काले क्रिस्टल कवच पर कई अंतराल अपने आप खुल गए और एक जानी भचानी शक्ती उसमें प्रवाहित हुई यह वह है हान सेन को अचानक लगा कि वह जानी भचानी शक्ती वह चेतना थी जिसे उसने प्राइमार्क के कवच के साथ महसूस किया था उस चेतना के हान सेन के शरीर पर काले क्रिस्टल कवच में प्रवाहित होने के बाद वह काला क्रिस्टल कवच जिसने मूल रूप से हान सेन को रोका था अब एक अजीब शक्ती को उगल रहा था और इसके बजाए हान सेन की मदद बन गया हान सेन बहुत खुश हुआ और तुरंट अपनी ताकत जुटाई और किन शिव को मुक्का मारा जो उसके सामने था किन शिव ने मुक्का सहा और तुरंट उसका पूरा शरीर उल्टा हो गया हवा में हवा की एक लहर खीची और वह रुखने से पहले सैकडो मील पीछे हट गया किन शिव चौक गया और अविश्वास से हान सेन को देखा या वहा हान सेन को नहीं देख रहा था बलकि हान सेन पर काले क्रिस्टल कवच को भी देख रहा था लुआन, तुमने वास्तव में उसके लिए प्राइमार कवच के लिए मुझसे प्रतिस्पर्धा करना छोड़ दिया, किन शिव के चहरे पर आश्चर्य की जलक दिखाई दि, लेकिन उसकी आँखे धीरे धीरे तेज हो गई, हान सेन के शरीर पर काले क्रिस्टल कवच को घूरते हुए हान, सेन के शरीर पर काला क्रिस्टल कवच अपने आप बिखर गया, हान सेन के शरीर से गिर गया, और फिर से एक स्त्री जैसा काला क्रिस्टल कवच बन गया यहां काला क्रिस्टल कवच लगभग वैसा ही है जैसा की हान सेन ने पहली बार देखा था लेकिन अब कवच पर और अधिक जान है स्त्री जैसा काला क्रिस्टल कवच किन शिव को देखकर बोला, क्या यह वही नहीं है जो तुम चाहते थे? क्या तुम हमेशा इसे पाना नहीं चाहते? थे, अब तुम आखिरकार सफल हो गए, आखिरकार स्त्री जैसा काला क्रिस्टल कवच फिर से हान सेन को देखकर बोला हान सेन, हम आखिरकार फिर से मिल गए क्या तुम अराजक समाज के अध्यक्ष हो हाला कि हान सेन ने पहले ही उसकी पहचान का अनुमान लगा लिया था लेकिन वह पूछने से खुद को रोक नहीं पाया मैं लुआन हूँ तुम्हारे शरीर पर मेरी आध्यात्मिक चेतना का एक निशान है संभवता जिन्होंने मेरी बची हुई आत्मा को देखा है उन्हें मेरी पहचान पहले से ही पता होनी चाहिए लुआन ने कहा हान सेन कुछ कहना चाहता था लेकिन उसके बोलने से पहले लुआन ने कहा अभी बोलने का समय नहीं है तुम और मैं पहले उसे मार देंगे यह हमारा सबसे अच्छा मौका है हान सेन के बोलने से पहले वहां मौजूद किन शियू ने थंडी आवाज में कहा लुआन तुमने प्राइमार के कवच का नियंतरन छोड़ दिया है क्या तुम्हें लगता है कि तुम अपनी थोड़ी सी शक्ती से मुझे हरा सकती हो मैं नहीं कर सकता लेकिन हम कर सकते हैं बकवास करते हुए शरीर हान सेन की और बढ़ा और काले क्रिस्टल कवच ने सीधे हान सेन के शरीर को लपेट लिया अपना शरीर मुझे पूरी तरह से इस्तिमाल करने के लिए दे दो इस शरीर की शक्ती कलपना से परे है मेरी नियंतरन क्षमता के साथ इस शरीर की शक्ती का उप्योग करके किन शिव को मारा जा सकता है जिसके पास प्राइमार का कवच है यहां भविश्य में बोवर से लड़ने से बचने का एक मात्र मौका है जब हान सेन के शरीर के चारो ओर काला क्रिस्टल कवच लिप्टा हुआ था तब हान सेन के दिमाग में भी अराजक आवाजे गूंज रही थी ठीक है मुझे क्या करना चाहिए हान सेन को बावेर की रक्षा करने के लुआन के द्रिट संकल पर कोई संदेह नहीं था अपने शरीर और दिमाग को छोड़ दो और सब कुछ मुझ पर छोड़ दो अराजक आवाज हान सेन के दिमाग में गूंज रही थी और उसी समय हान सेन को लगा कि उसके शरीर में शक्ती बेथाशा बढ़ रही है जो उसके बाहर काले क्रिस्टल कवच के साथ विलीन हो रही है मूल रूप से काला कवच एक पल में हान सेन के शरीर के समान पारदर्शी रंग में बदल गया जैसे की हीरे से ढाला गया हो एक चमकदार आभा बिखेर रहा हो हान सेन को लगता है कि उसकी चेतना स्पष्ठ है और वह अपने शरीर को नियंतरित कर सकता है लेकिन उसका शरीर उसी समय एक अन्य चेतना दवारा नियंतरित होता है यह ऐसास बहुत अजीब ए यह ऐसा है जैसे कोई गेम खेलते समय दो हैंडल एक ही चरितर को नियंतरित कर सकते हैं लेकिन कुछ अंतर है हाला कि हान सेन अब इसे नियंत्रित नहीं करता है, लेकिन वह इस शरीर में सभी भावनाओं को महसूस कर सकता है किन शिव को भी बहुत बड़ा खत्रा महसूस हो रहा था, उसकी अभिव्यक्ती बेहत गरिमापूर्ण थी और उसके शरीर पर काले क्रिस्टल कवच की शक्ती घूम रही थी, जिससे उसकी अपनी ताकत चरम सीमा पर पहुँच गई लुआन, तुम भोलेपन से नहीं सोचते कि तुम सिर्फ उस शरीर से मुझे और प्राइमार कवच को हरा सकते हो, है न, किन शिव की गती और भी मजबूत होती गई, और आसपास का शून्य उसकी शक्ती से प्रभावित हुआ गंभीर विकृतिया पैदा हुई उसके चारों और कई द्रिश्य दिखाई दिये, जैसे मृगत्रिशनाए लुआन ने उदासीनता से कहा, यह तुम ही हो जो निर्दोश हो, मैंने प्राइमार कवच बनाया है, इसे मुझसे भैतर कोई नहीं जानता, लेकिन तुम नहीं समझते कि यह शरीर कितना भयानक है फिर चाहे शरीर कितना भी मजबूत क्यों न हो, इसका क्या फाइदा क्या यह हो सकता है कि वह शारेरिक रूप से अंतिम चरण को तोड़ सके, किन शिव ने तिरसकार पूर्वक कहा कुछ भी संभव है लुआन ने हलके से कहा, और उसी समय आगे बढ़ा उसके कदम के साथ, पूरी दुनिया उसके कदमों के साथ आगे बढ़ती हुई प्रतीत होती है और पारदर्शी शक्ती भी उसी समय किन शिव की ओर दबाव डाल रही है यह गलत नहीं है कि आपने प्राइमार कवच बनाया है लेकिन मैं ही एक मात्र व्यक्ती हूँ जो वास्तव में इसकी शक्ती को आगे बढ़ा सकता हूँ सीमा तक किन शिव की आखे बिना किसी जिजक के सक्त थी और उसके शरीर से बेजोड काली शक्ती फूट पड़ी दोनों ताक्ते तैतीस दिनों के भीतर टक्रा गई जिससे पूरा तैतीस स्वर्ग एक अजीब आधी अंधेरी और आधी पारदर्शी दुन्या में बदल गया तुम सही हो केवल तुम ही प्राइमार कवच की शक्ती को सीमा तक धकेल सकते हो दुर्भाग्य से तुमने अभी तक वह कदम नहीं उठाया है तुमने प्राइमार कवच प्राप्त कर लिया है लेकिन तुम्हारा शरीर अभी तक सीमा तक नहीं पहुचा है पुनह आरंबस्तर तुमने अभी तक वह कदम नहीं उठाया है इसलिए आज तुम केवल मर सकते हो और तुम्हें पुनर्जन का मौका नहीं मिलेगा बकवास करते हुए उसने एक और कदम उठाया क्लिक इस कदम पर जहां आधी अंधेरी दुनिया अस्तव्यस थी वहां बड़े पैमाने पर दरारे और पतन थे अस्तव्यस पच्चिन किन शिव की और कदम दर कदम बढ़ते रहे हर बार जब वह एक कदम उठाती तो अंधेरी शक्ती बहुत धह जाती किन शिव के पूरे शरीर की शक्ती लगातार फूटती रही लेकिन वह लुआन के आगे बढ़ते कदमों को रोक नहीं सका यहां कैसे संभव है क्या तुम्हारे पास वह कदम उठाने के लिए वास्तव में एक भौतिक शरीर है किन शिव के हावभाव आखिरकार बदल गए लेकिन एक मुसकान फिर से चमक उठी और उसने खुझ से कहा जैसा की वानेर से उम्मीद थी किन शिव मर जाओ लुआन ने किन शिव को कोई मौका नहीं दिया फिर से बाहर निकल आया पूरी अंधेरी शक्ती पूरी तरह से ढह गई और किन शिव के काले क्रिस्टल कवच पर कई दरारे दिखाई दी जो किसी भी समय बिखरने लगती थी और लुआन की मुक्का पहले ही किन शिव के सिर पर लग चुका था पूरी दुनिया इस मुक्के पर सिमट गई लगती है जो बेजोड ताकत के साथ उतर रहा है किन शिव पूरी दुनिया की ताकत से दबा हुआ था लेकिन उसका शरीर अभी भी सीधा था बिना किसी डर के उसने मुस्कुराते हुए अपनी आखे बंद की और कहा लुआन यह तुम नहीं हो जो मुझे मार सकते हो इस दुनिया में केवल वानर ही मुझे मार सकती है यही मुझे उसे वापस देना चाहिए मौत तो मौत है लुआन अविचल था और उसकी मुठिया हिंसक रूप से बंबारी करती रही हम्मा लेकिन जिस समय लुआन की मुठि किन शियू के सिर पर लगने वाली थी वह अचानक रुप गया और लुआन का पूरा शरीर काप उठा अच्छा नहीं हान सेन को पहले ही एहसास हो गया था कि क्या हुआ है यहाँ वानर की इच्छा है यहाँ शरीर न केवल उसका है हान सेन बलकी वानर का भी है वह किन शियू की अपनी बहन है एक लड़की जो किन शियू के लिए सब कुछ देने को तयार थी वह अपने शरीर को किन शियू को कैसे मार सकती थी प्रिये प्रवेश करने के लिए क्लिक करें और एक अच्छी समीक्षा दे जितना अधिक स्कोर उतनी ही तेजी से अपडेट ऐसा कहा जाता है कि जिनोंने नया पूरा स्कोर दिया उन्हें अंत में एक सुंदर पत्नी मिली मोबाइल स्टेशन अपग्रेड पते का नया संसकरन देटा और बुकमार कम्प्यूटर स्टेशन के साथ सिंक्रनाईज किये गए है कोई विज्यापन नहीं ताजा पढ़ना धमा का उस द्रिड इच्छा शक्ती के साथ हान सेन का बॉडी शेन शरीर अचानक बिखर गया कौंग्शा लिट्रेचर नेटवर्क हान सेन वानेर और लुआन यी तीन भागों में विभाजित हो गए और एक पल में तीन अलग-अलग दिशाओं में उच्छल गए मूल रूप से बना भयानक बलक्षेत्र बिना किसी निशान के गायब हो गया किन शिव की आखे थंडी चमक उठीन और काला क्रिस्टल कवच फिर से सक्रिय हो गया वह आदमी हान सेन के सामने एक शैतान की तरह प्रकट हुआ और हान सेन के माथे की ओर इशारा किया हान सेन अभी भी शुद आत्मा अवस्था में था और उसके दिमाग में एक विचार आया ब्रहमांड के नियमों के प्रतिबंधों को तोड़ कर दूर जाना चाहता था लेकिन काले क्रिस्टल कवच की शक्ती शुद आत्मा शरीर को भी सीमित कर सकती है पूरा स्थान कैद नहीं है और हान सेन के शुद आत्मा शरीर को दूर नहीं किया जा सकता है। यहां जानते हुए कि वह जीवन और। मृत्यू के महत्वपूर्ण बिंदू पर था, हान सेन ने अपने दांत पीस लिए और बिना किसी हिचकिचाहट के शुद्धात्मा अवस्था को छोड़ दिया। उसी समय इसने उसके बॉडी शेन, शरीर को लपेट लिया। उसकी रक्त वाहिकाएं और नसे उबल रही थी और उसकी मानस्पेशिया और हड्या बरफीली थंडी थी। हान सेन ने एक पल में अपनी ताकत को सीमा, तक धकेल दिया और किन शियो की उंगलियों पर मुक्का मारा। जब मुठी उंगलियों से टकराई तो हान सेन को लगा जैसे उसे बिजली का जटका लगा हो। मुठ्थी उंगलियों पर चूसी गई और उसकी अपनी शरीर की शेन शक्ती। अनियंत्रित रूप से किन शिव की ओर बहने लगी। मैंने पहले ही कहा है कि प्राइमार कवच ब्रहमान का स्रोत। है? चाहें आपकी शक्ती कैसे भी बदल जाए। जब तक यह ब्रहमान के नि इस्थी बंधित रहेंगे। मैं चाहता हूँ कि आप जीवित रहें। अगर मैं चाहता हूँ कि आप मर जाएं तो आपको। मरना होगा। किन शियु ने हान सेन को उदासीनता से देखा। भले ही किन शियु यह न कहें हान सेन। बहुत स्पष्ठ है। उसके पास एक बार प्राइमार कवच था और उसने प्राइमार कवच का उप्योग एक अलग प्राणी के शरीर को विक्सित करने के लिए किया था और एक आत्मा शरीर जैसे की एक जानवर की आत्मा को भी विक्सित किया था बिना किसी उर्जा का उपभोग किये अब इस बारे में सोचते हुए, अगर ब्रहमांड का स्रोत ना होता, जिसमें ब्रहमांड में सभी चीजों की आनुवनशिक जानकारी के सभी क्रम समाहित हो सकते हैं, तो ऐसा करना असंभव होता, लेकिन जब हान सेन ने खुद इस तरह की शक्ती का सामना किया, तो उसे भी इससे निपटना मुश्किल लगा, अगर तुम चूसना चाहते हो, तो तुम्हें चूसना चाहिए, हान सेन पीछे नहीं हटा, बलकि आगे बढ़ा, उसके लंबे बाल लहरा रहे थे, उसकी पूरी, शरीर की शेन, युद्ध शक्ती बढ़ रही थी, और उसकी शरीर की शेन, शक्ती पागलपन से फट गई, जबरन किन शिव को मारने की कोशिश कर रही थी हिलाओ, हाला की काले क्रिस्टल कवच पर अभिशा प्रेखाय बह रही थी, चाहे हान सेन कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो, वे सभी काले क्रिस्टल कवच द्वारा अवशोशित हो गए थे, हान सेन की शक्ती जितनी मजबूत होगी, इसे अवशोशित करने के बाद काले क्रिस्टल कवच का विकास उतना ही शक्तिशाली होगा काला क्रिस्टल कवज एक राक्षस की तरह है जो अनंत रूप से विक्सित हो सकता है इस पर पढ़ने वाली कोई भी शक्ती, शरीर की शेन, इसके विकास के लिए पोशक तत्व बन जाएगी जिससे यह और अधिक मजबूत हो जाएगा हान सेन की ताकत ने न केवल उसे नुकसान नहीं पहुँचाया, बलकि इसके बजाय काले क्रिस्टल कवज या किन शिव के लिए एक शक्तिशाली मदद बन गई हाला की केवल एक पल बीता था हान सेन को लगा की उसका बोडी शेन, शरीर बेहत खाली हो गया था, जैसे कि वह खाली होने वाला था इस तर तक विक्सित होने में सक्षम होने के लिए आपको बहुत अच्छा माना जा सकता है इस तत्य को देखते हुए कि आपने वानर, प्रेम का ख्याल रखा है फिर से मेरा दुश्मन मत बनो, किनस शिव ने कहा, उसने अपना दूसरा हाथ उठाया, धीरे धीरे इसे मुठी में बांधा, और हान सेन के सिर पर बंबारी की मत करो, अचानक एक, जियाओ जियाओ, चिल्लाहट सुनी, और एक आकरिती को भागते हुए और हान सेन के सामने को रोकते हुए देखा, यहाँ वानर था जो हान सेन से, अलग हो गया था यहाँ सिर्फ इतना है कि वानर की आखे अब साफ हैं, और उसके लंबे बाल धीरे-धीरे, काले हो रही हैं यह स्पष्ठ है कि वो कभीले के वानर की इच्छा किन वानर की इच्छा को दबाती है और एक प्रमुख स्थान रखती है भाई किन शिव, मैं आपसे विंती करता हूँ, भाई को चोट मत पहुचाओ उसे जाने दो, अगर तुम्हें यह पसंद नहीं है, तो मैं उसे फिर कभी नहीं देखूँगा वानर हान सेन के सामने खड़ा था और फूट-फूट कर विंती कर रहा था किन शिव ने आंसु भरे वानर को देखा, धीरे से अपनी मुठ्थी नीचे की चहरे पर एक सौम्य मुस्कान के साथ आगे बढ़ा और वानर के बालों को सहलाया और कहा, वानर, जब तक तुम चाहो, मैं जो चाहो कर सकता हूँ जैसे ही उसने यह कहा, किन शिव ने हान सेन की मुठ्थी पर अपनी उंगली वापस खीच ली अपना हाथ वानर की कमर के चारो और लपेटने के लिये बढ़ाया और वानर के साथ दूर चला गया भाई किन शिव, शुक्रिया, मैं भविश्य में आपकी बाद जरूर सुनूंगा वानर ने पीछे खड़े हान सेन की ओर देखा, शेन, और जोर से कहा, जल्दी करो, ऐसा दोबारा मत करना चलो, वानर, किन शिव ने धीरे से वानर को खीचा और कहा जिस क्षण वानर ने अपना सिर पीछे घुमाया किन शिव के दूसरे हाथ ने चुपचाप एक मूख शक्ती निकाली जो लंबे समय से जमा थी और तुरंथ हान, सेन पर बंबारी की जो शून्य में लटके हुए थे हान सेन वानर जितना भोला नहीं था उसने लंबे समय से सोचा था कि किन शिव उसे कभी जाने नहीं देगा हवा में बिना किसी आवाज के अंगिनत काले शाप पैटन से बनी एक प्रकाश किरण को आते देखकर उसे हिम्मत जुटानी पड़ी उसके दान तूट गए और फिर से फट गए शक्ती के अवशेशों ने प्रकाश की भयानक किरण का सामना किया अंतरिक्ष में खामोश शक्ती के उतार चढ़ाव फूट पड़े और पूरा विश्व उस रहस्य में शक्ती से अस्तव्यस्थ हो गया वानर जिसे किन शिव ले गई थी उसे शक्ती के थोड़े से भी उतार चढ़ाव का एहसास नहीं हुआ और वह उस भयानक आपदा से पूरी तरह अंजान थी जो उसकी पीठ पीछे हो रही थी उसे किन शियों ने तैतीस दिनों के लिए ले जाया था क्रैक, क्रैक, हान सेन, शेन, के शरीर पर मौझूद डोंगक सुआन कवच भयानक शक्ती के नीचे बिखर गया मानस्पेशियां, मास और हड्डिया फट गई और अत्याचारी पर आया युद्ध शरीर भयानक शक्ती को रोक नहीं सका हवा में से काली रोशनी की एक धारा निकली यह काला क्रिस्टिल कवच था जो अराजक्ता में बदल गया बस इतना है कि चावबिन, ऐसे चेन में सिर्फ एक आत्मा शरीर बचा है और प्राइमार के कवच के त्याग के साथ उसकी ताकत ज्यादा नहीं बची है हान सेन खुद भी कमजोर है और दोनों की सन्युक्त ताकत अभी भी मजबूत है उस भयानत प्रहार का विरोध करने में असमर्थ हान सेन की बोडी शेन हड्या चीख रही थी और काप रही थी और बोडी शेन बाहर का काला क्रिस्टिल कवच बोडी शेन भी एक के बाद एक दरारे दिखा रहा था और वह तूटने ही वाला था मैं अपनी पूरी कोशिश करने जा रहा हूँ हान सेन को लगा कि उसका शरीर तूटने वाला है वह दहार उठा और जबरदस्ती सुपर स्पिरिट बोडी की सीमा को तोडने की स्थिती में प्रवेश करने वाला था और आखिरकार एक मौके के लिए लडने वाला था हाला कि उसे अचानक अपने शरीर से एक शक्ती आती हुई महसूस हुई वह शक्ती अजीब और अकतनिय थी और इसने एक पल में दुनिया को उलट दिया किन्शियू के भयानक प्रहार को जबरन प्रकाश की एक शान्तिपूर्ण किरन में बदल दिया गया वादा अंडा हान सेन को अचानक अहसास हुआ कि उसके शरीर में क्या शक्ती है वादा अंडा कुछ समय से नहीं हिला था हान सेन को लगा कि यह खुद ही परिश्कृत हो गया है तभी उसे एहसास हुआ कि वादा अंडा अभी भी उसके बौडी शेन शरीर में था इस समय तेजी से घूम रहा था एक अजीब सी ताकत बिखेर रहा था यह चीज वास्तव में तुम्हारे बौडी शेन शरीर में है तुम वाकई किसमत वाले हो चलो लुआन भी थोड़ा हैरान था लेकिन फिर भी उसने हान सेन से जाने का आग रह किया हान सेन ने संकोच करने की हिम्मत नहीं की अपने कमजोर शरीर को घसीटा जबरदस्ती सूपर गौड स्पिरिट बौडी की अवस्था में प्रवेश किया और तैतीस दिनों के लिए सीमा को तोड़ दिया वादे का अंडा वास्तव में उसके उपर है किन शियों ने थोड़ा भौहे सिकोडी और तैतीस स्वर्ग की दिशा में देखा उसका चहरा थोड़ा भद्दा था लेकिन वानर ने उसकी बाह पकड रखी थी किन शियों की आखे थोड़ी हिली फिर भी उसने तैतीस दिनों में वापस जाने का विचार छोड़ दिया प्राइमार कवच का मैंने पूरी तरह से उप्योग कर लिया है मैं उन्हें किसी भी समय मार सकता हूँ और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं उन्हें कुछ और दिन जीने दूँ किन शियों ने अपनी आखे सिकोड ली लेकिन फिर भी लापरवाही से एक संदेश टाइप किया किन शियों के प्रती वफादार भयानक जीवों ने किन शियों का संदेश प्राप्त किया और तुरंत कारवाई की प्रिये प्रवेश करने के लिए क्लिक करें और एक अच्छी समीक्षा दें जितना अधिक स्कोर होगा, अपडेट उतनी ही तेजी से होगा ऐसा कहा जाता है कि जिनोंने नया पूरा स्कोर दिया, उन्हें अंत में एक सुन्दर पत्नी मिली मोबाइल स्टेशन अपग्रेट पते का नया संसकरण, डेटा और बुकमार्क कम्प्यूटर स्टेशन के साथ सिंक्रनाईज किये गए हैं, कोई विज्ञापन नहीं ताजा पढ़ना हान सेन ने जबरन तैतीस दिनों के लिए दर्वाजा खोला और चीफेन तियान के भगवान के रूप में चीफेन तियान में वापस टेलिपोर्ट किया पिताजी, बाओर ने हान सेन को देखा और तुरंट उसका अभिवादन किया बाओर चलो, हान सेन ने बाओर को ऊपर खीचा और चीफेन तियान को छोड़ने वाला था इससे पहले की हान सेन कोई कारवाई कर पाता, चीफ एंटियन ने एक के बाद एक ब्लैक होल जैसे अंतरिक्ष मार्ख खोल दिये और भयानक जीव ब्लैक होल से बाहर आ गए हान सेन, हम फिर से मिलते हैं, एक अजीब सी आवाज आई और मैंने देखा कि कैयो सोसाइटी के एल्डर शेंग ब्लैक होल से बाहर आ रही हैं और उनके साथ कैयो सोसाइटी के कई अन्य बुजर्ग भी थे उनमें से एक लोकिड है, जिससे हान सेन परिचित है हान सेन ने एल्डर शेंग को अन्देखा किया, बावयर को पकड़ लिया और ची फेंटियन के भगवान के रूप में अपनी पहचान का उपियोग करके ची फेंटियन से दूर टेलिपोर्ट करने वाला था, लेकिन उसने एक भयानक जानवर की दहाड सुनी और पूरा ची फेंटियन दहाड उठा, कमपन जारी रहा, अन्तरिक्ष अव्यवस्थित हो गया, और हान सेन ची फेंटियन को छोड नहीं सका एक, असली ड्रैगन जैसा सीमा तोडने वाला जानवर अन्तरिक्ष से आया, जहां भी उसका शरीर गया, समय और स्थान विकृत हो गये, पूरी तरह से कैद, हान सेन, बहतर होगा कि आप आज्याकारी होकर मरें, अगर आप मुझे अकेले अपने लिए अपना, सर्वश्रे एक सक्त आवाज सुनी, एल्डर, शैंग अवचेतन रूप से अपना सिर घुमा कर देखना चाते थे, लेकिन उन्होंने देखा कि एक कागश का चाकू पहले ही, काटा जा चुका था, उनका द्रिष्टिकोन लड़ खड़ा रहा था, एक सिर हवा में उड़ गया था, और उनका चहरा अविश्वा से भरा हुआ था जब तक की वे मर नहीं गए, दिव्य अराजकता समाज के अन्य बुजर्ग भी लोकिड को देखकर हैरान थे, जिसने एल्डर, शैंग का सिर काट दिया था, मेरे स्वामी, इसे यहां मेरे पास छोड़ दो, हान, सेन, पहले अपने स्वामी को ले जाओ, ल की दिशा में जुग गया, फिर अराजकता का सामना करने के लिए एक कागश का चाकू पकड़े हुए घूम गया, कई भयानक जीव, हान, सेन, जानता था कि लोकिड की सलामी उसके लिए नहीं थी, बलकि उसके शरीर पर काले, क्रिस्टल कवच के लिए थी, यानी अराजकत के नेता को सलामी, हाला कि वह जानता था कि लोकिड कभी वापस नहीं, आएगा, हान, सेन, अब बेहत कमजोर हो गया था, भले ही वह रुका और लोकिड के साथ लड़ा, लेकिन इससे, उसे केवल कुछ अतरिक्त जीवन की कीमत चुकानी पड़ेगी, एक शब्द भी कहे ब हान सेन ने बावेर को उठाया, अपनी आखिरी ताकत जुटाई, और जबरन उस जगह की ओर दोड़ा जहां अंतरिक्ष दोलन कर रहा था, असली ड्रैगन जैसा, दिखने वाला भयानक जानवर दहारता हुआ हान सेन को निगल गया, लगभक उसी समय, एक साथ बहुत सारे सीमा तोडने वाले, जानवर दोडे, लोकिड की आखों में एक थंडी रोशनी चमकी, और उसने अपना हाथ खोला, और कागज के टुकडे बर्फ, के टुकडों की तरह उड़ गए, दोनों हाथों की उंगलिया कैंची में बदल गई, कागज के टुकडों के बीच में, क् पल में कागज के टुकडों को सिलहूट में काट दिया, सिलहूट भयानक जीवों में बदल गए, और कई सीमा तोडने वाले जानवरों का स्वागत किया, उनमें से अधिकांश को रोक दिया, लोकिड, तुम राश्ट्रपती के दुश्मन, बनने की हिम्मत करते हो, क्या त सोसाइटी के एक बुजुर्ग, ने लोकिड को ठंडी निगाह से देखा और सवाल किया, लोकिड के मूं का कोना तिरसकारपूर्ण चाप में थोड़ा मुडा, मेरे साथ, लोकिड, क्यों सोसाइटी का हमेशा केवल एक ही अध्यक्ष होगा, और वह मास्टर रैन है, आखि चुँकि तुम मरना चाहते हो, इसलिए हम तुम्हारी मदद नहीं कर सकते, क्यों सोसाइटी के बुजुर्गों ने थंडे तरीके से अपने हाथ हिलाए, और अधिक सीमा तोडने वाले जानवर लोकिड की ओर दोडे, हान सेन ने अपने दांद पीस लिए और, अपने पीछे मुड कर न देखे, फिर भी वह कलपना, कर सकता था कि उसके पीछे क्या चल रहा था, इसे मुझे दे दो, हान सेन ने बची हुई आखिरी, ताकत को इकठा किया, और असली ड्रैगन जैसे दुनिया तोडने वाले पर मुक्का मारा, एक हाथ से आस्मान को ढखने, के कौशल के तहट, शक्तिशाली बल ने सीधे दुनिया तोडने वाले के शरीर को छेद दिया, विशाल शरीर की छाती में खून का एक छेद है, उस प्रभाव के साथ, हान सेन सीमा तोडने वाले के शरीर से गुजरा और, 33 दिन दूर चला गया, 33 दिनों के समराठ के बेटे किन शिव की मदद से, 33 दिनों का कोई, भी दिन हान सेन के लिए सुरक्षित नहीं है, 33 दिनों से आगे जाने पर ही उसके बचने का मौका, मिल सकता है, लेकिन इससे पहले की हान सेन चीफ फेंटियन से बाहर निकलता, उसने एक आकरिती को अपना रास्ता, रोकते हुए देखा, शेनलुआन हुई के चार राजाओं में से एक, मुझे तुम्हारा जीवन पीछे छोडने का आदेश दिया गया था, आकरिती शून्य से आई, लेकिन समय उसके पैरों के नीचे जम गया, हान सेन यह देख कर भैभीत हो गया की, उसका शरीर आगे की और बढ़ रहा था, लेकिन उसके आसपास की हर चीज अप्रिवर्तित थी, मानो पूरा स्थान उसके, उपर जम गया हुँ, वह समय प्रणाली का एक सीमा तोड़ने वाला प्राणी है, सीमा तोड़ने की दर असीम रूप से 100% के करीब हैं, यह है प्राइमार्क के कवच की मदद से ही इस तरह के सीमा तोड़ने वाले प्राणी को बनाना संभव है, हान सेन के दिमाग में अराजक आवाज गूंजी हान सेन ने चुपके से कराहते हुए कहा उसकी ताकत लगभग खत्म हो चुकी थी इसलिए उसके पास इस तरह के शीर शस्तरिय सीमा तोडने वाले जानवर से निपटने की ताकत नहीं थी समय मेरे लिए एक तराजू की तरह है अनन्त यूग और हजारों साल सिर्फ मेरी उंगलियों के बीच है लेकिन तुम्हारा तराजू मेरे द्वारा मिटा दिया जाएगा और समय की लंबी नदी में हमेशा के लिए गायब हो जाएगा एच ने उदासीनता से कहा उसके सामने उसकी उंगलिया खाली थी जा करें हान सेन को अचानक लगा कि उसके आसपास का समय जम गया है जैसे कि वह समय के प्रवाह के बिना एक स्थिर स्थान में पूरी तरह से फंस गया हो अचानक हान सेन को लगा कि समय और स्थान ने अपनी जीवन तता वापस पाली है और आसपास का समय बहने लगा है क्या हो रहा है हान सेन हैरान था और उसी समय उसने एक आवाज सुनी अगर तुम समय के साथ खेलना चाहते हो तो तुम अभी भी बहुत पीछे हो मेरे सामने किसी को भी समय को नियंतरित करने का अधिकार नहीं है समय की लंबी नदी के साथ एक पतली आकृती आई ऐसा लग रहा था कि वहा बहुत धीरे चल रही है लेकिन यह बहुत तेज लग रही थी वहा पलक जपकते की हान सेन के पास से गुजर गई और जहां वह चली वहा जमे हुए समय का पैमाना तुरंत सामान्य हो गया जैसे कोई गलेशियर पिघल रहा हो देवी सेटसुना हान सेन ने गर्वित आकृती को स्पष्ट रूप से देखा और थोड़ा आश्चर यचकित हुए बिना नहीं रह सका यहां गती की देवी स्पष्ट रूप से उसके धन के देवता मंदिर में नहीं है बलकि गती की देवी है जो बारा विनाशकारी देवताओं में से एक है हान सेन ने कभी नहीं सोचा था कि देवी क्षणिक इस समय प्रकट होंगी और ऐसा लग रहा था कि वह उसकी मदद करने के लिए वहां थी तुम क्या देख रहे हो? क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम है एक अंतहीन समय चक्र मैं डाल दूँ देवी सेटसुना ने हान सेन की ओर देखे बिना कहा धन्यवाद हान सेन को नहीं पता था कि देवी सेटसुना ने उसकी मदद क्यों की लेकिन अब कुछ भी कहने का समय नहीं था इसलिए वह पल्टा और बावेर को अपनी बाहों में लेकर चला गया रुको एच का चहरा उदास था हान सेन को रोकने की कोशिश कर रहा था लेकिन जैसे ही वह आगे बढ़ा उसे देवी सेटसुना ने रोक दिया इतनी जल्दी में मरने की जल्दी मत करो तुम्हारा जीवन मेरा है देवी सेटसुना ने हलके से कहा क्रिप्या इस पुस्तक का पहला डोमेन नाम याद रखें साहित्य संग्रहालय के मोबाइल संसकरन की वेबसाइट M.PRIE प्रवेश करने के लिए क्लिक करें और एक अच्छी समीक्षा दें जितना अधिक स्कोर होगा उतनी ही तेजी से अपडेट होगा ऐसा कहा जाता है कि जिन्होंने नया पूरा स्कोर दिया उन्हें अंत में एक सुन्दर पतनी मिली मोबाइल स्टेशन अपग्रेट पते का नया संसकरन डेटा और बुकमार कंप्यूटर स्टेशन के साथ सिंक्रनाईज किये गए हैं कोई विज्यापन नहीं ताजा पढ़ना हान सेन आखिरकार ची फेंटियन से बाहर निकल गया लेकिन तैतीस दिन बाद और भी सीमा तोडने वाली लोग आहे और तारो वाले आकाश को जवार की तरह निगल गये कुआंगशा लिटरेचर नेटवर कचानक पूरी दुनिया चमक उठी और चमकदार रोशनी ने पूरे ब्रहमान को रोशन कर दिया लेकिन केवल जहां रोशनी सबसे मजबूत थी वहां कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था मैं प्रकाश में अंधकार की तलाश कर रहा हूँ पवित्रता के नीचे केवल गंदगी नहीं हो सकती है शायद यहीं आखिरी सहन शीलता है प्रकाश में एक देवी धीरे-धीरे चली तारो वाले आकाश के मार्क को रोशन कर रही थी प्रकाश की देवी हान सेन और भी हैरान था देवी सेथ सुना उसे बचाने के लिए बाहर आई जिसने उसे आश्चर यच्कित कर दिया उसे उम्मीद नहीं थी कि प्रकाश की देवी आईगी अब क्रिप्या मुझे अंधकार की देवी कहीं प्रकाश की देवी के मुम के कोने पर एक दुष्ट मुसकान थी प्रकाश, शेन, खिल गया और सारा प्रकाश एक पल में मिट गया और पूरी दुनिया असीम अंधकार में गिर गई अगर अंधेरा नहीं है तो रोशनी कहा से आएगी रोशनी का अनुसरन करो यही वह स्थान होगा जहां तुम जाना चाहते हो हान से ने अंधेरे में अपना मार्ग दर्शन करने के लिए एक छोटी आध्यात्मिक रोशनी देखी और प्रकाश की देवी की आवाज सुनी और जल्दी से आध्यात्मिक रोशनी का पीछा करते हुए भाग गया और चला गया पूरी दुनिया अंधेरे में थी और जवार की तरह सीमा तोड़ने वाले यह नहीं देख पा रहे थे कि हान सेन और दूसरे कहा थे वे सिरहीन मुर्गियों की तरह इधर उधर भाग रहे थे और एक दूसरे को मार भी रहे थे प्रकाश की देवी अपनी टाओ चाले बंद करो तुम्हारी उजवल दुनिया मेरे सामने कुछ भी नहीं है एक निर्देई आवाज आई और उसी समय अंधेरे में एक शक्ती तेजी से फैल गई यह सिर्फ इतना था कि यह एक जीन प्रजाती थी जिसके पूरे शरीर पर लाल सिर था एक गेंडा की तरह जिस पर लाल रोशनी खिल रही थी शेन जहां भी जाती थी सब कुछ लाल रंग की परत में बदल देती थी सीमा तोडने वाले जो काले क्षेतर में कुछ भी नहीं देख सकते थे अपने आसपास की हर चीज को सपश्ट रूप से लाल रंग में देख सकते थे हाला की यहां वास्तविक द्रिश्य से थोड़ा अलग था लेकिन इसने उन्हें हान सेन के स्थान की खोज करने से नहीं रोका जेन, डी एन जी, दंग, बो इससे पहले की हान सेन प्रतिक्रिया कर पाता उसने अपने पीछे एक विशालकाए, बोडी शेन आकरिती को खड़ा देखा और दिव्य आवाज नीचे लुढ़क गई एक मुक्का के साथ शून्य की ओर विस्फोट किया ऐसा लगा जैसे पूरे शून्य में सुनामी आ गई हो सीमा तोड़ने वाले जानवरों के समूह उस मुक्के से भह गए और शून्य में फैंक दिये गए, जिससे आसपास का क्षेत्र तुरंट एक बड़े निर्वात में बदल गया युद्ध के उनमादी देवता, हान से ने तुरंट भगवान की पीठ को पहचान लिया जो बारा विनाश देवताओं में से एक है चलो चलें, युद्ध के देवता ने अपना सिर नहीं घुमाया, उनका राजसी, बोडी शेन शरीर वापसी करने वाले जानवरों के समूह को रोकने के लिए एक विशाल दीवार की तरह लग रहा था और गडगड़ाहट की आवाज ने थोड़ी देर के लिए दुनिया को हिला दिया धन्यवाद, हान सेन को नहीं पता था कि ये देवता उसकी मदद करने क्यों आये थे, लेकिन अब समय बर्बाद करने का समय नहीं है, इसलिए उसने बस उन्हें धन्यवाद दिया और चला गया दिखावा मत करो, तुम वो नहीं हो जिसे हम बचाना चाहते हैं एक थंडी आवाज आई शून्य देवता को पता नहीं था कि कब वहा हान सेन के पीछे प्रकट हुआ शरीर शेन और अपने हाथ की हथेली में एक आत्मरक्षा बंदूक पकड़ली शून्य से एक सुनहरा तीर निकला अगर उसने सुनहरा तीर नहीं पकड़ा होता तो हान सेन की पीठ में गोली लग जाती हान सेन ने एक व्यंग्यात्मक मुसकान के साथ अपना सिरहिलाया, मुड़ा, एसे चेन और हवा में आगे बढ़ना जारी रखा आखिरकार सीमा तोडने वाले जानवरों की घेराबंदी से बाहर निकल गया और तैती स्वर्ग के आसपास पहले से ही अराजकता थी या सिर्फ इतना है कि हान सेन के दिमाग में एक अराजक आवाज आई चलो चलते हैं बावेर, बॉडी, शेन के शरीर में उसके पिता का खून है जिसे आधे जीन देवता मंदिर दियान का खून माना जा सकता है वे पीछे बैठ कर बावेर को किन शिव के हाथों में गिरते नहीं देखेंगे हाला की किन शिव को होशा सकता है और वह बावेर, शेन की पहचान का अनुमान लगा सकता है इसलिए हमें जल्द से जल्द वहां से चले जाना चाहिए हम कहा जा रहे हैं हान सेन ने पूझा किन शिव की क्षमता और वर्तमान शक्ती के साथ वह वास्तव में यहां नहीं सोच सकता था कि अगर किन शिव उसे मारना चाहती है तो वह कहां छिप सकता है अभ्यारन्या अब केवल अभ्यारन्य में जाकर ही हम अस्थाई रूप से कुछ समय के लिए लड़ सकते हैं किन शिव ने प्राइमार कवच को पूरी तरह से नियंतरित कर लिया है लेकिन उसका बोड़ी शेन शरीर अभी तक पुन्रारंब स्तर तक नहीं पहुचा है इससे पहले उसने ताकत के साथ वह आखिरी कदम नहीं उठाया था लुआन ने कहा आखिरी कदम क्या है हान सेन ने पूछा अभी बात करने का समय नहीं है चलो पहले आश्रे में चलते हैं ताकि किन शिव द्वारा बावेर के ठिकाने का पता लगाने से बचा जा सके लुआन ने कहा हान सेन के पास बावेर को पहले अभ्यारने में वापस ले जाने के अलावा कोई विकल्प नहीं था दो ब्रहमान पहले ही खत्म हो चुके थे लेकिन अभ्यारन ये शांत था और हवा सुन्दर थी जैसे की कुछ भी नहीं हुआ था हान सेन ने एलायंस में अपने घर लोटने के लिए स्टार तेलिपोर्ट का इस्तिमाल किया और तुरंत जमीन पर बैठ गया फिर कभी उठने की इच्छा नहीं हुई उसकी बिजली की खपत बहुत गंभीर थी और रंत में वह स्टार तेलिपोर्ट का उप्योग अपनी कीमत पर कर रहा था अपनी जान की परवाह किये बिना बाउयर हान सेन के बगल में खड़ा था हान सेन शेन पर काले क्रिस्टल कवच को बड़ी आँखों से संदेह में देख रहा था क्लिक काला क्रिस्टल कवच एक पल में बिखर गया हान सेन के शरीर से गिर गया और एक स्त्री के एक टुकडे के कवज का रूप ले लिया, जो बावएर के सिर को छूने के लिए आगे बढ़ा। बावएर की आखों में संदे था, लेकिन उसने आज्याकारी रूप से इसे टाला नहीं। लुआन, क्या हो रहा है? हान सेन जमीन पर बैठ गया। और हाफते हुए पूछा, लुआन ने अपने कंधे उचकाएं और कहा, वास्तव में यह कुछ भी नहीं है, यह सिर्फ इतना है कि मैंने कुछ ऐसा किया जिससे किन्शिव, नहीं, यह कहा जाना चाहिए कि इसने पूर्वज को बहुत क्रोधित, प्रेम, कर दिया, इसलिए व बहुत क्रोधित था, नकेवल मुझे मारना चाहता था, मैं भी बावेर को मारना, चाहता था, हान सेन ने लुआन को एक जटिल भाव से देखा, उसे नहीं पता था कि लुआन ने रेन, जू के साथ क्या किया था, इतने सारे पुनर जन्मों के बाद भी, उसने इसे जाने सेने से इनकार कर दिया, वह लुआन की बेटी को भी मारना चाहता था, किन शियो के व्यक्तित्व के साथ, बच्चों की इस तरह की हत्या करना असंभव नहीं है, लेकिन अगर कोई बहुत खास कारण नहीं है, तो किन शियो निश्चित रूप से ऐसा करने की जहमत नहीं उ देखो, यह सिर्फ मेरी गलती नहीं है, उस समय बावेर के पिता लुआन को उसके लीक के बारे में पता लग रहा था, इसलिए उसने जल्दी से बात करना बंद कर दिया और इसके बजाय कहा, वैसे भी आपको बस यह जानने की जरूरत है, किन शियो निश्चित रूप से बावेर को जाने नहीं देगी, मूल रूप से आप और उस वानर की काया एक साथ जुड़ी हुई थी, और आप मुश्किल से किन शियो को हरा सकते थे जिसने वह कदम नहीं उठाया, दुरभाग्य से वानर के मन में किन शियो किन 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 के लिए गहरी भावना है, आपके ल पहले कि आप वह कदम उठाएं, किन शियो के लिए आपको ऐसा दूसरा मौका देना असंभव है, तो अब हमें क्या करना चाहिए, हान से ने पूछा, यहाँ बावेर पर निर्भर है, और अब वहाँ अकेली है जिसके पास किन शियो को हराने का मौका है, लोआन ने बावे का उलेक किया था, उसका मतलब लौकी के बीज थे, है न, हान सेन, ने अजीब भाव से कहा, वहाँ बेताशा हसा और बोला, यहाँ लौकी का बीज नहीं है, बलकि एक सुपर जीन, बीज है जिस पर बावेर और उसके पिताने मिलकर शोध किया है, दुर्भाग्य से यहाँ केवल एक अर्धतयार उतपाद है, और यहाँ अभी तक पूरी तरह से सफल नहीं हुआ है, लेकिन इस बारे में चिंता करने की कोई आवशकता नहीं है, बावेर मेरी और मेरे पिता की मालिक है, उसके पिता के जीन, उसके जीन का उप्योग करके, सुपर गौड जीन बीज समय है, वे निश्चित रूप से सफल होंगे, भले, कि किन शिव वह कदम उठा ले, बावेर में लडने की ताकत होगी, क्या कोई और रास्ता नहीं है, हान, सेन बावेर पर इतनी भारी जिम्मेदारी नहीं डालना चाहता था, लुआन ने आह भरी, अगर दस हजारवी भावना, कामुकता, भी है, तो मैं बावर को जोखिम नहीं लेने दूँगा, दुर्भाग्य से किन शिव बहुत खास है, और केवल बावर ही, उसे हरा सकता है, फिर उसने हान सेन को बेतरतीब ढंग से देखा, जैसे कि उसने हान सेन के दिमाग को समझ लिया हो, अपना सिर हिलाया और कहा, आपको असंतुष्ट होने की जरूरत नहीं है, मैं बस एक बाद, कहता हूँ, आपको पता चल जाएगा कि किन शिव की असली ताकत कितनी भयानक है, आपने जो जीन स्टोरी विक्सित की है, वह वास्तव में किन शिव का पहला जीवन है, जिसे रेन जू ने बनाया था, क्या, जीन स्टोरी, किन शिव द्वारा बनाई गई थी, हान सेन की आखें चौड़ी हो गई, और वह अविश्वस्निय रूप से घूरने लगा, उसका मू लगभग एक अंडा पीट सकता था, प्रिये, प्रवेश करने के लिए क्लिक करें, और एक अच्छी सम दें, जितना अधिक स्कोर, उतनी ही तेजी से अपडेट, ऐसा कहा जाता है कि जिनोंने नया पूरा स्कोर दिया, उन्हें अंत, में एक सुंदर पत्नी मिली, मोबाइल स्टेशन उन्यन पते का नया संसकरण, डेटा और बुकमार कम्प्यूटर स्टेशन के साथ किये जाते हैं, कोई विज्ञापन नहीं ताजा पढ़ना